Blender 3D और 3D animation की आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है because इस स्किल को सीखने के बाद आप वीएफएक्स इंडस्ट्री में जा सकते हैं, एनिमेटेड मूवीज़ बना सकते हैं, प्रोडक्ट विजुअलाइजेशन कर सकते हैं, आर्किटेक्चर विजुअलाइजेशन कर सकते हैं और बहुत कुछ। द अपॉर्चुनिटीज़ आर एंडलेस, मगर मसला ये है कि हम 3D animation सीखें कहाँ से। वेल, मैं लाया हूँ आपके लिए एक फोर मंथ ऑनलाइन कोर्स जो आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने से लेकर हाइपर रियलिस्टिक एनिमेशन और रेंडर्स बनाने सिखाएगा। अगर आपने अपनी ज़िंदगी में कभी भी 3D animation नहीं की या फिर आप एक बिगिनर ब्लेंडर यूज़र हैं तो ये कोर्स आपके लिए परफेक्ट है because इसमें आपको मैं मॉडलिंग, टेक्सचरिंग, लाइटिंग, एनिमेशन और रेंडरिंग डिटेल में सिखाऊंगा और आपको इस लेवल तक ले आऊँगा कि आप आराम से फ्रीलांसिंग शुरू कर सकते हैं। अगर हम बात करें कोर्स आउटलाइन की तो ये कोर्स एक प्रोजेक्ट बेस्ड कोर्स है और आपको हर हफ्ते तकरीबन दो नए प्रोजेक्ट्स मिलेंगे और इसके साथ आपको असाइनमेंट्स भी मिलेंगे ताकि आप अपना प्रोग्रेस ट्रैक कर सकें। अब इस कोर्स में प्रोजेक्ट्स तो काफ़ी सारे हैं, मगर मेन प्रोजेक्ट्स में ये रियलिस्टिक रूबिक्स क्यूब, ये चेस सीन, ये realistic light bulb scene, realistic Mercedes की गराज एनिमेशन और हाईवे एनिमेशन और ये रियलिस्टिक सुप्रा के रेंडर्स भी शामिल हैं। अब इन रेंडर्स को बनाने के बाद हम फिजिक्स सिमुलेशंस की तरफ चलेंगे जिसमें आप ये वाली एनिमेशन बनाना सीखेंगे और फाइनली आप प्रोडक्ट विजुअलाइजेशन और इसके साथ साथ आर्किटेक्चर विजुअलाइजेशन भी सीखेंगे। तो अगर आप 3D animation सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो अभी इस कोर्स में एनरोल करें। Thank you. अस्सलाम वालेकुम everybody, welcome to this course. सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कोर्स को सब्सक्राइब करने का। और अभी मैंने ब्लेंडर खोला हुआ है, लेकिन अभी ऑब्वियसली आपके पास ब्लेंडर इंस्टॉल तो नहीं हुआ हुआ होगा, तो फर्स्ट मैं आपको इंस्टॉल करना सिखाऊंगा, उसके बाद हम ब्लेंडर शुरू करेंगे। तो उसके लिए हम जाएंगे क्रोम में। क्रोम में मैं लिखूँगा ब्लेंडर, ब्लेंडर और बस सीधा ब्लेंडर लिखेंगे आप तो ऊपर पर आ जाएगा आपका ब्लेंडर डॉट ओ आर जी। तो ये आपने खोलनी है वेबसाइट। अच्छा, तो वेबसाइट जब खुल जाएगी फिर आपने क्या करना है कि यहाँ पे डाउनलोड ब्लेंडर पे दबाना है। डाउनलोड ब्लेंडर आपने क्लिक किया, उसके बाद ये डाउनलोड ब्लेंडर 3.1.2, ये वर्जन क्या पता अगर आप फ्यूचर में देख रहे हैं तो क्या पता आगे कोई नया वर्जन आ गया हो, लेकिन आप इस ट्यूटोरियल को फिर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर ये ट्यूटोरियल जो है पूरा कोर्स जो है अगर ये आउटडेटेड हो गया तो मैं इंशाल्लाह फिर से दोबारा रिकॉर्ड करके अपडेट कर लूँगा। और जो आप ये करेंगे तो इंस्टॉल शुरू हो जाएगी, फिर आपको उसके बाद इंस्टॉल करना होगा ऐसे, तो वो तो ऑब्वियसली आप कर लेंगे इंशाल्लाह। बस आपने जो इंस्टॉल इंस्टॉल वाला मेन्यू खुलेगा उसको आपने नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है और फिर आपने इंस्टॉल कर लेना। अगर आपको कोई मसला आ रहा है तो आप फेसबुक ग्रुप पे डाल सकते हैं हमारा जो है, या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर लें ताकि फिर मैं आपकी हेल्प कर दूँगा। तो ये है, डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगी। मेरा असल में इंटरनेट थोड़ा भी स्लो चल रहा है, एनीवेज तो मैं इसे बंद कर देता हूँ। तो जब आपका ब्लेंडर इंस्टॉल हो गया तो आप खोलेंगे ब्लेंडर तो ऐसा आपको इंटरफेस मिलेगा। अब अभी काफ़ी लाइक ये मुश्किल लग रहा होगा, काफ़ी आपको फील हो रहा होगा कि यार ये बड़ा कोई मुश्किल सॉफ्टवेयर है, लेकिन असल में ऐसी बात नहीं है। नाइन्टी परसेंट जो चीज़ें हैं उनको हम हाथ भी नहीं लगाएंगे, ठीक है। जो आपकी मेजॉरिटी जो आपकी थ्री डी एनिमेशन होती है ना, वो आपकी सिर्फ टेन या ट्वेंटी परसेंट चीज़ों से हो जाती है, जो कि हम आराम से इंशाल्लाह अगले तीन चार महीनों में सीख जाएंगे, कोई मसला नहीं है। अच्छा, एक और चीज़ जो है कि मेरी रिक्वेस्ट आप सबसे ये है कि इस वीडियो को और हर वीडियो को आपने एटलीस्ट दो या तीन बार देखना है, बिकॉज़ ब्लेंडर एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर है, आसान सॉफ्टवेयर नहीं है।
आप हर चीज़ को अगर दो दो तीन तीन बार देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे तो फिर आप प्रॉपरली अंडरस्टैंड कर पाएंगे और फिर आपकी जो बेस है ना, बेस आपकी अच्छी बिल्ड हो जाएगी। अब ब्लेंडर या किसी और सॉफ्टवेयर की अगर हम बात करते हैं ना, उसकी बेस ही आपकी मेन चीज़ होती है। अगर आप अगर आपकी बेस अच्छी बन गई ना तो आगे वाली चीज़ें जो होंगी ना वो आप खुद ही सीख सकते हैं, ठीक है। आपको उसके उसके लिए मेरी ज़रूरत नहीं होगी या किसी और वीडियो की ज़रूरत नहीं होगी। तो अगर आपकी बेसिक्स अच्छी बेस बेस अच्छी बन जाएगी तो फिर आप आगे आराम से मतलब अपनी क्रिएटिव फ्रीडम के हिसाब से आप काम कर सकते हैं। तो ये मेरी रिक्वेस्ट होगी, शुरू में क्या पता थोड़ा पेनफुल हो, क्या पता थोड़ा आपको दिल ना चाहे, लेकिन हर वीडियो को दो या तीन बार एटलीस्ट आपने देखना है इंशाल्लाह। अगर आपको लग रहा है मैं थोड़ा स्लो समझा रहा हूँ तो आप इस वीडियो को वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख सकते हैं, या अगर लग रहा है मैं तेज़ समझा रहा हूँ तो उससे आप ज़रा स्लो स्पीड पे भी सुन सकते हैं, तो वो आप ऑब्वियसली आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो ये बात हो गई यहाँ पे। तो सबसे पहले आप आप देख सकते हैं मैं इसे मूव कर रहा हूँ, लेकिन आप ये मूव नहीं कर सकते, अभी आपको पता नहीं मूव किस तरह करना है। तो मैं आपको पहले ज़रा इंटरफेस से आ, आ, मिलवाता हूँ कि किस तरह का क्या क्या टूल्स हैं यहाँ पे, फिर मैं आपको मूव करना सिखाऊंगा, फिर हम मॉडलिंग वगैरह करेंगे, थोड़ा बेसिक मैं आपको सिखाऊंगा। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ आते यहाँ आते हैं और टॉप लेफ्ट कॉर्नर की तरफ, यहाँ पे आपको ये टूल्स वगैरह मिलेंगे, ठीक है। ये जो है इसको कहते हैं सिलेक्शन टूल। अब इसको अगर मैं दबा के रखूँगा ना तो इसमें आपके पास तीन चार ऑप्शन आएंगे। अगर मैं पहले वाले पे रहूँ ना, पहले नहीं सॉरी इस बॉक्स वाले पे रहूँ, तो फिर मैं अगर लेफ़्ट क्लिक करके कोई भी चीज़ सेलेक्ट करता हूँ ना ऐसे बॉक्स के साथ, तो फिर वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। अब ये क्यूब जो है यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया है। अगर मैं आके इसको सेलेक्ट करता हूँ तो फिर ये सेलेक्ट हो जाएगा। और इस लाइट को करता हूँ लेट से, या बाय the way अगर आपको नहीं समझ आ रहा है क्या चीज़ें हैं तो आप आराम से समझ जाएंगे जब कोर्स इंशाल्लाह प्रॉपर्ली स्टार्ट होगा, लेकिन अभी ज़रा इंट्रोडक्शन मैं आपको करा रहा हूँ। तो अगर मैं इन सबको सेलेक्ट करता हूँ तो ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बॉक्स सिलेक्शन टूल है। अगर आपके पास दूसरे सिलेक्शन टूल्स में अगर आप जाएँ, सर्कल सिलेक्शन टूल है। अब इससे मैं लाइक मैंने इसे दबा दिया ना, लेफ्ट क्लिक अगर किया मैंने, उसके बाद मैं जिस भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आता हूँ ना वो सिलेक्ट हो जाएगा। ये सिलेक्ट हो गया, फिर अभी अभी दबा हुई है, अभी दबा हुई है, ठीक है। तो मैं जब इसके ऊपर आऊँगा तो ये भी सिलेक्ट हो जाएगा, इसके ऊपर आऊँगा ये भी सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह ये काम करता है। और जो तीसरा वाला और जो चौथा वाला ऑप्शन है आखिरी, वो है लासो सेलेक्ट टूल, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें ना आपका पूरा एक बेसिकली आप शेप बनाएंगे, उस शेप के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो अगर मैं लेट से यहाँ से शेप शुरू करता हूँ, ये मैं गया यहाँ पे ऐसे मैंने ये शेप बना लिया, तो इसके अंदर जो भी चीज़ें होंगी वो सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। अगर मैं इसके ऊपर ऐसे आता हूँ तो फिर ये सिलेक्ट हो जाएगा। अगर मैं सबके ऊपर शेप बना देता हूँ तो ये सारे सिलेक्ट हो जाएंगे। तो ये काफ़ी हेल्पफुल टूल्स होते हैं, आगे चल के आपको काफ़ी काम आएंगे। अभी क्या पता आपको समझ ना आ रहा हो कि इनको हम किस तरह यूज़ करेंगे, लेकिन आगे चल के इंशाल्लाह हम मैं आपको समझा दूंगा तो आप समझ जाएंगे। तो ये तीन आपके पास सिलेक्शन टूल्स हैं। बाकी ट्वीक वाला तो है कि नॉर्मल जिस तरह माउस होता है ना, आप कोई भी चीज़ सेलेक्ट करते हैं फिर उनको आप मूव वगैरह कर सकते हैं और सारा कुछ। अब आते हैं हम अगले टूल्स की तरफ, ये जो नीचे वाले हैं। सबसे पहले आपके पास है मूव टूल। अगर आपने इसको सेलेक्ट करके, ये जो आपका सेलेक्ट हुआ हुआ होगा, आप किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लिक करेंगे ना, आपके पास ये आ जाएंगे, एरोज़ आ जाएंगे, ठीक है। ब्लू एरो होता है जी एक्सिस का, जेड एक्सिस का, जो ग्रीन एरो होता है वो होता है वाई एक्सिस का और एक्स होता है जो वो होता है एक्स एक्सिस का। अब ये एक्सिस जो किस तरह काम करती हैं, आपकी थ्री डी व्यू पोर्ट में एक्सिस होती हैं तीन, जिनके हिसाब से आप उन्हें फिर मूव कर सकते हैं उन स्पेसिफिक एक्सिस में। अगर मैं लेट से रेड वाले एरो को दबा के अगर मैं मूव करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये मेरा एक्स एक्सिस में मूव हो रहा है। अगर मैं कहीं भी माउस को करूँ सिर्फ एक्स एक्सिस में ही मूव होगा, कहीं और नहीं मूव होगा। अगर मैं इसे जहाँ पे छोड़ूंगा वहाँ पे रुक जाएगा फिर ये, ठीक है। अगर मैं कंट्रोल ज़ी दबाता हूँ और वापस कर देता हूँ, इसे अंडू कर देता हूँ, तो फिर आप देख सकते हैं अगर मैं वाई में करूँ मूव तो सिर्फ वाई में मूव होगा। अगर मैं दोबारा इसे सिर्फ ज़ी में मूव करना चाहूँ तो मैं ज़ी में भी इसे मूव कर सकता हूँ। तो ये इस तरह हो सकता है। और अगर लेट से आपने दो एक्सिस में साइमल्टेनियसली मूव करना है, लेट से मैंने एक्स और वाई एक्सिस में साइमल्टेनियसली मूव करना है, तो फिर ये जो आप ब्लू बॉक्स दिख रहे हैं ना छोटा सा, इसको आप क्लिक करेंगे, ठीक है, और फिर आप सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस में मूव कर सकते हैं, ठीक है। और सिमिलरली अगर मैं सिर्फ सिमिलरली अगर मैं सिर्फ वाई और जी एक्सिस में मूव करना चाहता हूँ तो मैं इस रेड वाले बॉक्स को सिलेक्ट करके फिर मैं ऐसे मूव कर सकता हूँ इसे, ठीक है। और अगर मैं सिमिलरली अगर इस ग्रीन बॉक्स को दबाता हूँ तो सिर्फ इन दो एक्सिस में जो कि है जी एक्सिस और एक्स एक्सिस, इनमें सिर्फ मूव होगा, ठीक है। तो ये आपका मूव टूल हो गया। इसको हम इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे बिकॉज मूव करने के लिए हम एक और चीज़ यूज़ करते हैं, उसको कहते हैं ग्रैब टूल, ठीक है। ग्रैब टूल होता है आप सिंपल किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करें और उसके लिए आपको मूव टूल सेलेक्ट करने की ज़रूरत भी नहीं है। लेट से मैं अगर सेलेक्ट बॉक्स में ही हूँ, ठीक है, अगर मैं जी दबाता हूँ ना अपने कीबोर्ड पे जी, तो फिर आप देख सकते हैं मैं कहीं भी इसे फ्रीली मूव कर सकता हूँ, ठीक है, फ्रीली। लेकिन इस तरह ऑब्वियसली रिकमेंडेड नहीं होता कि आप फ्रीली आई मीन कहीं भी मूव कर रहे हो। अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ तो वापस अपनी पोजीशन पे आ जाएगा और लेफ्ट क्लिक करता हूँ उसके बाद तो फिर अपनी जो जिस पोजीशन में मैं इसे छोड़ूंगा वहाँ पे वो रुक जाएगा, ठीक है। अगर मैं लेट से जी दबाता हूँ, यहाँ पे आके लेफ्ट क्लिक कर देता हूँ तो वहीं पे रहेगा आपका, ठीक है। और लेट से अगर ग्रैब टूल से मैंने इसे सिर्फ एक्स एक्सिस में मूव करना है तो फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं जी दबाऊँगा, अब तो मैं किसी कहीं भी मूव कर सकता हूँ, और फिर मैं उसके बाद एक्स दबा दूँगा तो फिर ये सिर्फ एक्स एक्सिस में कन्फाइन हो जाएगा, ठीक है। और लेट से अगर मैं कहता हूँ नहीं यार मुझे एक्स पे नहीं करना, मुझे वाई पे करना है, तो फिर मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं सिर्फ सिंपल वाई दबा दूंगा और फिर वाई में स्विच हो जाएगा। और अगर मैंने जी में करना है तो जी में भी स्विच कर सकता हूँ मैं, ठीक है। इस तरह का इसका सीन होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने जी एक्सिस में शुरू से मैंने जी एक्सिस पे मूव करना है तो जी जी और ये करूँगा। और मैं यूजली यही वाला यूज़ करता हूँ। काफ़ी लोग मूव टूल भी यूज़ करते हैं लेकिन वो थोड़ा सा स्लो होता है। अगर आप एडवांस यूज़र्स की बात करें तो मोस्टली एडवांस यूज़र्स जो होते हैं सारे वो ग्रैब टूल यूज़ करते हैं। अगले हम टूल के पास हैं तो हम ये है रोटेशन टूल। अब रोटेशन टूल जो है बिल्कुल वैसे ही है जैसे लग रहा है। आप सेलेक्ट करेंगे ऑब्जेक्ट को, या आपके पास आ जाएंगी, सर्कल्स बने आएंगे। अब किसी भी सर्कल को सिलेक्ट करके मैं करूँगा तो रोटेट होगा आपका उस हिसाब से, ठीक है। और अगर मैं एक्स एक्सिस में करता हूँ तो इस तरह होगा, जी एक्सिस में करता हूँ तो इस तरह होगा, ठीक है। अब इसका दोबारा से एक और जो इसका वो है रोटेट टूल, आप एक और तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो है सिंपल आर दबा के। आर में दबाऊँगा तो फ्रीली ऐसे रोटेट होगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं आर दबा के फिर मैं एक्स दबा देता हूँ तो सिर्फ एक्स एक्सिस में रोटेट होगा, ठीक है। या फिर मैं अगर वाई दबाता हूँ सिर्फ वाई में होगा, या फिर अगर जी दबाता हूँ सिर्फ जी में होगा। तो ये मेनली हम टूल यूज़ करेंगे। उसके अलावा आपके पास आता है स्केल टूल। स्केल टूल भी एग्जैक्टली इसी तरह है, अगर मैं एक्स एक्सिस में इंक्रीज़ करता हूँ स्केल तो इस तरफ बढ़ेगा, साइज़ बड़ी होगी इसकी, और अगर मैं इसको ऐसे करता हूँ तो इसकी ऐसे साइज़ बड़ी होगी, और ऐसे करूँगा तो ऐसे साइज़ की बड़ी होगी, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक्स हैं, आपको अभी क्या पता समझ ना आ रहा हो कि हम इसे किस तरह यूज़ करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह ये काफ़ी हमारे लिए हेल्पफुल होंगी। लेकिन स्केल टूल को भी यूज़ करने का एक और तरीका है, वो है किसी ऑब्जेक्ट को आप सेलेक्ट करें, बेशक आप किसी भी मोड में हो, आप एस दबाएंगे और फिर आपका यूनिफॉर्मली स्केल होगा, ठीक है। अगर मैंने सिर्फ एक्स एक्सिस में स्केल करना है तो मैं एक्स दबाऊंगा और फिर इसे इंक्रीज़ करूँगा, ठीक है। यहाँ फिर वाई दबा के कर सकता हूँ, यहाँ फिर जी दबा के कर सकता हूँ। तो ये आप बेसिक्स होपफुली आप समझ समझ गए होंगे। ये क्या कर दिया मैंने, एनीवेज बेसिक्स आप समझ गए होंगे। तो अब चलते हैं हम आखिरी टूल की तरफ। आखिरी टूल है हमारा ये ट्रांसफॉर्म टूल। अब इसमें क्या होगा, किसी भी ऑब्जेक्ट को आप सेलेक्ट करेंगे ना, आपको तीनों ऑप्शंस मूव, रोटेट और स्केल के तीनों ऑप्शन साथ मिलेंगे। आप रोटेट भी कर सकते हैं इसे कैसे भी, और आप इसे स्केल भी कर सकते हैं और मूव भी कर सकते हैं, मतलब सारे ऑप्शन आपको साथ ही मिलेंगे। लेकिन ये बहुत ही कोई रेयरली यूज़ होता है, मैं तो यूज़ बिल्कुल नहीं करता, मतलब मैं तो यूजली वही करता हूँ, लाइक जो ग्रैब टूल और रोटेट टूल और स्केल टूल को मैं कीबोर्ड के शॉर्टकट से यूज़ करता हूँ। तो ये सीन है इसका। उसके अलावा ये जो है एनोटेशन के टूल्स हैं, इनको आप इतना इन पर गौर ना करें अभी फ़िलहाल। तो उसके अलावा हम आते हैं अगली तरफ, एक और चीज़ की तरफ, जो है हमारा ये वाला साइड। अब ये वाली जो साइड है ना, इस पर क्या होगा, इस पर आपको डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ मिलेंगी आपके ऑब्जेक्ट के रिलेटेड, ठीक है। जो भी आपके ऑब्जेक्ट्स होंगे, जो भी आपके फॉर एग्जांपल अगर मैं क्यूब की बात करता हूँ तो इस क्यूब में अगर मैं यहाँ पे आऊँ, ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टीज़ में आऊँ, तो इसकी जो साइज़ है ना, साइज़ है, रोटेशन है और इसका जो पोजीशन है वो यहाँ पे मुझे मिल जाएगी सारी ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टीज़ में, ठीक है। ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ कहते हैं इसे आई गेस, ठीक है। तो अब मैं लेट से अगर यहाँ से मैं इंक्रीज़ कर सकता हूँ, अगर मैं लेट से रोटेशन में जाऊँ और वाई में मैं इंक्रीज़ कर दूँ तो देख सकते हैं आप ऑब्जेक्ट हमारा रोटेट हो रहा है। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं और मूव भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन ये यूजली बहुत रेयरली यूज़ होती हैं और ये एनिमेशन में आगे चल के क्या पता हम यूज़ करें, लेकिन अभी फ़िलहाल तो हमारा इसका कोई काम नहीं है। तो बार बार सेव क्यों कर रहा हूँ मैं <laughs> एनीवेज। तो इसके अलावा हम चलते हैं आगे इसकी तरफ। ये मॉडिफायर्स मेन्यू है हमारा। अब मॉडिफायर मेन्यू जो है ना, अभी आपको मैं नहीं समझाऊंगा बिकॉज़ ये थोड़ा एडवांस्ड है, हम आगे चल के इंशाल्लाह सीखेंगे। लेकिन ये आप जहन में रखें कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा मेन्यू है। यहाँ पे हम अपना काफ़ी ज़्यादा काम करेंगे मॉडलिंग में, स्पेशली मॉडलिंग में आप फॉर एग्जांपल डुप्लीकेट करना है अपने ऑब्जेक्ट्स को, अपने ऑब्जेक्ट्स को स्मूथ करना है, तो काफ़ी चीज़ें हम इसमें डिफरेंट कर सकते हैं। तो वो मैं इंशाल्लाह आगे चल के आपको सिखाऊंगा। अभी बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए मैं बाद में बताऊंगा इंशाल्लाह। बाकी अब यहाँ पे आते हैं मटीरियल मेन्यू ये है, यहाँ पे आप मटीरियल्स ऐड कर सकते हैं, टेक्सचर्स ऐड कर सकते हैं, तो ये भी इसको भी इंशाल्लाह हम बाद में प्रॉपर्ली कवर करेंगे। आ, बाकी ये मोस्टली जो है ना, अपनी आपको उनकी ज़रूरत खास एज सच नहीं पड़ेगी। आगे चल के अगर आप बहुत ही एडवांस जाते हैं फिर आपको क्या पता कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़े, लेकिन अभी फ़िलहाल तो इतनी एज सच नहीं पड़ेगी। बाकी अगर हम यहाँ पे रेंडर प्रॉपर्टीज़ में आते हैं, यहाँ पे आप अपना रेंडर इंजन डिफाइन कर सकते हैं, आप डिफरेंट जो चीज़ें हैं अपने रेंडर के रिलेटेड वो आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन अभी वही बात है कि मैं इंशाल्लाह बाद में आपको प्रॉपर्ली सिखाऊंगा। अभी फ़िलहाल मैं अगर अगर मैंने आपको बताने बैठ गया तो <laughs> ये पहली वीडियो ही बहुत लंबी हो जाएगी और आप कुछ समझ नहीं पाएंगे सही से।
तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अपने व्यू पोर्ट में मूव किस तरह करते हैं। कि अभी तो देखें हम एक ही एंगल से देख रहे हैं ना, लेकिन ये 3D सॉफ्टवेयर है, इसमें आप 3D व्यू ऑब्वियसली आपके पास होगा। तो इस तरह जैसे देख सकते हैं मैं मूव कर रहा हूँ, लेकिन ये किस तरह करना है मैं आपको बताता हूँ। तो अभी आपने अगर आपने ऐसे पैन करना है ना, आपने क्या करना होगा, अपने माउस के मिडल बटन, मिडल माउस बटन को प्रेस करके आप मूव कर सकते हैं। लेकिन ऑब्वियसली मुझे पता है काफ़ी लोग आप में से लैपटॉप्स पे होंगे जिनके पास मिडल माउस बटन नहीं होगा लैपटॉप का, माउस का ऑब्वियसली। तो उसके लिए आपने क्या करना होगा, उसके लिए आपने जाना होगा एडिट में, प्रेफरेंसेस, और यहाँ पे आके आपने अगर जाते हैं आप इनपुट में, तो फिर अगर आप इस बटन को दबाते हैं ना एमुलेट थ्री बटन माउस, तो फिर इसमें मैं आपको बताता हूँ होगा क्या। होगा ये कि हम ऑल्ट दबाएंगे, ऑल्ट अपने कीबोर्ड पे, ठीक है, और फिर हम लेफ्ट क्लिक करके मूव करेंगे ना, तो फिर हमारा वही चीज़ होगी, ठीक है, वही हम आराम से पैन कर सकते हैं, जो ऑर्बिट व्यू होता है हम कर सकते हैं आराम से। और बाय द वे अगर आप कंप्यूटर पे भी है ना, तो फिर मैं, फिर भी मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप यही वाला यूज़ करें, बिकॉज मिडल माउस बटन ये होता है अक्सर अक्सर औक़ात जो माउसेज होते हैं आपके आ, उनके लाइक ख़राब हो जाते हैं। मेरा पहले जी फोर ओ टू मेरे पास माउस था, उसका ख़राब हो गया था मिडल माउस बटन, तो फिर मैंने इस पर स्विच कर लिया था। तो अभी मैं ऑल्दो मेरे पास अब एम एक्स मास्टर है, एम एक्स मास्टर थ्री, तो अब लेकिन फिर भी मैं वही वाला यूज़ करता हूँ, एमुलेट थ्री बटन माउस वाला। तो ऑल्ट दबा के आप लेफ्ट क्लिक करके मूव कर सकते हैं, ये बहुत ही आसान है, मिडल माउस बटन से बहुत बेहतर है, ठीक है। और अगर आपने पैन करना है, आपने ये चीज़ करनी है अगर ऐसे, तो फिर आप इसे इस तरह करेंगे कि आप ऑल्ट दबाएंगे, साथ में शिफ्ट दबाएंगे आप, ठीक है, ऑल्ट और शिफ्ट दोनों दबे होंगे, और फिर आप लेफ्ट लेफ्ट क्लिक करके आप मूव कर सकते हैं आराम से, ठीक है। इस तरह का इसका सीन है। और अगर लेट से आपने जूम करना है, जूम तो आप आराम से स्क्रॉल व्हील से कर सकते हैं, स्क्रॉल व्हील, लेकिन अगर आपके पास, अगर आप लैपटॉप पे हैं और स्क्रॉल व्हील नहीं है आपके पास, फिर आप ये करेंगे, फिर आप कंट्रोल दबाएंगे और आप ऑल्ट दबाएंगे साथ, कंट्रोल और ऑल्ट दोनों दबा के फिर आप लेफ्ट माउस बटन क्लिक करके और आप फिर ऐसे आगे जूम कर सकते हैं। लेकिन ये मैं रेकमेंड करूँगा आप माउस यूज़ करें इसके साथ, बिकॉज जूमिंग माउस के साथ बहुत आसान होती है, लैपटॉप से थोड़ी आपको मुश्किल क्या पता लगे। तो ये सीन है मूव करने का। अब आप थोड़ा सा आई वुड सजेस्ट कि आप थोड़ा सा फेमिलियर हो जाए अपने आप को, ज़रा मतलब थोड़ा आदी कर लें इसका कि आप मतलब एक आराम से आप किसी फ्रिक्शन के बगैर मूव कर सकें, बिकॉज एज लॉन्ग एज अगर आप मूव नहीं कर सकते ना इसमें फ्रीली, अपने लाइक आपका आपकी अगर सेंस नहीं बन जाता ना, सिक्स सेंस आपका नहीं बन जाता ना कि आप मूव आराम से कर पाएँ, तब तक आप 3D सॉफ्टवेयर के साथ फेमिलियर नहीं होंगे और कंफर्टेबल नहीं होंगे आप। और शुरू में क्या पता आपको थोड़ा मसला है कि यार आपको लगे कि यार ये जो कंट्रोल्स हैं काफ़ी थोड़े अजीब से हैं, तो शुरू में ऑब्वियसली सबको ये लगता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर आपको आदत पड़ जाती है। और आई सजेस्ट कि बस आप ऐसे रैंडमली ना थोड़ा मूव करें ताकि आपको फिर थोड़ी बहुत आदत पड़ जाए आपको इसकी आ, किस तरह मूव करते हैं, आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। तो ये सीन है इसका। तो आगे फिर हम चलते हैं। तो अगली चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा वो होगी यहाँ पे सीन कलेक्शन, ठीक है। इसको कहते हैं, इसको कहते हैं वर्ल्ड आउटलाइनर, ठीक है। अब आउटलाइनर में क्या होता है, जो भी आपके ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे पड़े होंगे ना आपके 3D व्यू पोर्ट में, वो सारे ऑब्जेक्ट्स आपको यहाँ पे नज़र आएंगे, ठीक है। लेट्स से अगर हमने गाड़ी बनानी है, हमने यहाँ पे गाड़ी ले आए हैं, तो गाड़ी का हमें पता कैसे लगेगा कि यार हमें हमारी व्यू पोर्ट में गाड़ी है। लेट्स से अगर मेरी कैमरा, मेरा कैमरा जो है वो ऐसे हुआ हुआ है, अब मुझे गाड़ी नज़र तो नहीं आ रही ना, लेकिन मुझे ऑब्वियसली ये पता है कि यार मेरे सीन में गाड़ी है। वो किस तरह कि मैं यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ पे आपका कार ऑब्जेक्ट ऑब्वियसली जो भी आप आपने ऑब्जेक्ट इंपोर्ट किया होगा या खुद बनाया होगा वो आपका यहाँ पे होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमारे पास एक कैमरा है। एक सेकंड मैं ज़रा वापस उस पर ले आऊँ। उप्स, ये क्या हो रहा है, एक सेकंड।
ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे वापस आते हैं तो अच्छा, इसको बाय the way ignore कीजिएगा, ये टाइमलाइन है, ये एनिमेशन के लिए यूज़ होती है, मैं आपको बाद में इसका प्रॉपर्ली समझाऊंगा, ठीक है। अभी आप इसे इग्नोर करें। आ, इसको आपने बेसिकली सीन ये कि अभी आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास कैमरा है एक, आ, ये कैमरा है, ठीक है। अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये देख सकते हैं आप सेलेक्ट हो गया, फिर इसे मूव कर सकता हूँ या जो भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास एक कैमरा हो गया और यहाँ पे एक लाइट हो गई है हमारे पास। अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे लाइट हाईलाइट हो जाती है और ये बीच में ऑब्वियसली एक क्यूब पड़ा हुआ है। अब आप देख सकते हैं हम जो भी यहाँ पे ऐड करेंगे ना, फॉर एग्जांपल अगर मैं एक ऑब्जेक्ट इसमें ऐड करता हूँ, मैं लेट से एक सर्कल ऐड कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको जी और फिर जी दबाऊँगा, ऊपर मूव करूँगा, ये देख सकते हैं आप हमारे पास स्फेयर आ गया, ठीक है, स्फेयर आ गया हमारे पास। अभी मैंने कैसे ऐड किया मैं आपको बता दूँ दो मिनट में, ठीक है। अभी मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, तो मैंने सेलेक्ट किया और मैंने डिलीट वाला बटन दबा दिया, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट्स ऐड किस तरह करते हैं, हम जाते हैं यहाँ पे ऐड में, ठीक है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, मैश में जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। आप प्लेन ऐड कर सकते हैं, क्यूब ऐड कर सकते हैं, सर्कल ऐड कर सकते हैं, यूवी स्फेयर और आइकोस्फेयर में इतना ज़्यादा कोई डिफरेंस होता नहीं है, लेकिन आप हम यूजुअली यूवी स्फेयर ही यूज़ करेंगे, ठीक है। uh, इसका थोड़ा सा मैश का डिफरेंस होता है, मतलब जो हल्का सा आपका टोपोलॉजी होती है वो थोड़ी डिफरेंट होती है, लेकिन वो उसमें आप अभी ना ही जाएँ तो बेहतर है, थोड़ा एडवांस टॉपिक है वो। तो आ, उसके अलावा हम सिलेंडर भी ऐड कर सकते हैं, हम इसमें कोन भी ऐड कर सकते हैं, टोरस ऐड कर सकते हैं, लाइक डिफरेंट हमारे पास शेप्स होंगे ना, तो उन सबको हम ऐड कर सकते हैं। मेरी ज़रा कॉल आ रही है, <laughs> मैं चेक कर लूँ एक सेकंड। तो यहाँ पे जाके आप कोई भी ऑब्जेक्ट्स ऐड कर सकते हैं और जो भी मॉडलिंग करेंगे हम वो इन ऑब्जेक्ट्स पे बेस्ड होंगी, ठीक है। जो प्रिमिटिव मॉडलिंग होती है ना, हार्ड सरफेस मॉडलिंग, वो हमारी इसी इन्हीं ऑब्जेक्ट से होगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जाके एक और क्यूब ऐड करता हूँ तो आप देख सकते हैं अभी आपको नज़र नहीं आ रहा बिकॉज उसी के ऊपर एग्जैक्ट पोजीशन पे आया है। अगर मैं जी और फिर जी दबाता हूँ, ऊपर से लाता हूँ, तो फिर आप देख सकते हैं कि एक और हमारे पास क्यूब आ गया है, ठीक है। तो इस तरह का इसमें सीन होता है। आप कोई भी ऑब्जेक्ट ऐड कर सकते हैं। एक और तरीका मैं आपको ऐड करने का बताऊंगा, वो होगा शिफ्ट और फिर ए दबाएंगे ना तो आपको वही मेन्यू जहाँ पे आप होंगे वहाँ पे खुलाएगा। तो आप वहीं से जाके फिर लेट से हम सिलेंडर ऐड करते हैं, तो उसको जी और फिर um, मैं लेट से अगर दबाता हूँ एक्स दबाता हूँ और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो इस तरह के आपके पास सारे शेप्स वगैरह आ जाएंगे और इन शेप्स से फिर हम चीज़ें बिल्ड करेंगे और हम आगे इंशाल्लाह सीखेंगे। और सो अब जो हम सीखेंगे, हम सीखेंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं इनको एक्चुअली मॉडिफाई किस तरह करते हैं, क्योंकि अभी तो आप देख सकते हैं क्यूब है ना एक, अब इस क्यूब में से और चीज़ें किस तरह कैसे बनाई जा सकती हैं, बिकॉज हम ऑब्वियसली क्यूब तो रेंडर नहीं करेंगे ना। आई मीन आप क्यूब के एनिमेशन बना सकते हैं लेकिन इतनी इंटरेस्टिंग नहीं होगी, तो इसे अगर आपने और चीज़ें बनानी है तो आप किस तरह बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक इंट्रोड्यूस कराऊंगा मोड से। अब सबसे पहले आप अगर यहाँ पे आएंगे ना टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, आप देखेंगे ये है ऑब्जेक्ट मोड, ठीक है। इसको अगर आप क्लिक करेंगे आपके पास ये सारे मोड्स आ जाएंगे, ठीक है। पहले पहले ऑब्जेक्ट मोड, फिर आता है एडिट मोड, फिर आता है स्कल्प्ट मोड, और ये बाकी जो सारे ना इनको अभी फ़िलहाल इग्नोर करें। आ, हम ये तीन ही मेनली इन कोर्स में पढ़ेंगे बिकॉज बाकी सारे इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है अभी फ़िलहाल, ठीक है, आपके लेवल पे। तो अभी हम आते हैं एडिट मोड में, ठीक है। अब जैसे हम एडिट मोड में आएंगे, आप पहले तो आप देखेंगे आपके पास एक्स्ट्रा ये साइड से टूल्स आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन ये भी इतने कोई ख़ास एज सच यूज़फुल नहीं होते, हम शॉर्टकट से यूज़ करेंगे जिनसे आ, हम इंशाल्लाह अपना काम अचीव कर लेंगे। तो अभी अगर मैं मूव करता हूँ, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ना पॉइंट्स आ गए हैं एजेस पे। आप किसी भी लाइक कॉर्नर पे जाऊँ, एज पे जाऊँ, ये पॉइंट आ गया, ठीक है। और ये सारा जो है थोड़ा सा ऑरेंज कलर्स का बन गया, ठीक है।
तो अभी अगर मैं कहीं बाहर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं वापस ग्रे हो गया। अब इसका मतलब है कि अभी कुछ भी सिलेक्ट नहीं हुआ हुआ। अगर मैं ए दबाता हूँ, ए से क्या हुआ, सारी चीज़ें सेलेक्ट हो जाएंगी, ठीक है। अब जो चीज़ सेलेक्ट होती है ना वो ऑरेंज हो जाती है आपकी। अब फॉर एग्जांपल मैं अगर इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ तो ये देख सकते हैं आप, ये पॉइंट वाइट हो गया और इसके इर्द गिर्द हल्का सा आपको ऑरेंज नज़र आ रहा होगा, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि ये पॉइंट सेलेक्ट हुआ है, ठीक है। <clears throat> दोबारा अगर मैं ए दबाता हूँ तो ये सारे पॉइंट जो हैं आप देख सकते हैं सेलेक्ट हो गए। अब लेट से मैंने दो पॉइंट सेलेक्ट करना है, फिर मैं क्या करूँगा, वही जो पॉइंट वो जो बॉक्स सिलेक्शन टूल था कि मैं इसे बॉक्स बना दूँ, या फिर ये जो सारे हमने सीखे थे कि यहाँ मैं, मैं सर्कल बना लूँ ऐसे, या फिर मैं जाके लास्ट टूल से ऐसे सेलेक्ट कर लूँ ऐसे, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शन होगा। मैं तो यूजुअली बॉक्स सेलेक्ट यूज़ करता हूँ, कभी-कभी अगर आपको ज़रूरत पड़ जाए तो आप कर सकते हैं दूसरे भी। तो अभी इसका मकसद क्या है, हम क्यों सेलेक्ट करें चीज़ें। अब फॉर एग्जांपल मैंने इससे इससे फॉर एग्जांपल एक बेसिक सी गाड़ी बनानी है, ठीक है। अब गाड़ी बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं इन दोनों से इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, और इनको मैं जी दबाऊँगा फिर वाई दबाऊँगा, इससे मैं मूव करूँगा ऐसे। इसी अब देख सकते हैं आप सिर्फ ये दो पॉइंट्स ही मूव हो रहे हैं, ठीक है। अब मैं लेट से इसे यहाँ पे ले आता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं ले आया और अब मैंने लेट से इन चारों पॉइंट्स को उठा के और मैं थोड़े नीचे लाना है बिकॉज़ ये बहुत लंबी गाड़ी लग रही है, ठीक है। मैं इन सबको सेलेक्ट करूँगा चारों को, और आप देख सकते हैं अगर मैं जी और फिर जी दबाऊँ तो नीचे आ जाएगा ये, ठीक है। अब इसको नीचे ले आया, या फिर मैं ये भी कर सकता था कि नीचे वाले नीचे जाके नीचे वाले चारों पॉइंट्स को सिलेक्ट करके इनको मैं ऊपर ले आता, जी जी, इनफैक्ट मैं ये करना पसंद करूँगा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं गाड़ी का ऊपर वाला हिस्सा बन गया। अब मैं इसको पीछे से अगर ये पॉइंट सेलेक्ट करके इन्हें ज़रा जी और फिर वाई दबा के थोड़ा पीछे ले आऊँ तो ये देख सकते हैं गाड़ी का ऊपर वाला हिस्सा बन गया, ठीक है। <clears throat> अब हमने क्या करना है, अब हमने गाड़ी का नीचे वाला हिस्सा बनाना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं आपको अब और टूल्स से इंट्रोड्यूस कराऊंगा। वो टूल्स हैं हमारे सिलेक्शन टूल्स बेसिकली, ठीक है। अभी जो हम पॉइंट सिलेक्शन टूल में थे ना, इसको कहते हैं वर्टेक्स सेलेक्ट टूल, ठीक है। अब इसमें आप सिर्फ इंडिविजुअल पॉइंट सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरा जो है ऑप्शन वो है आपके पास एज सिलेक्शन टूल, ठीक है, एज सेलेक्ट। अब इसको अगर मैं दबाऊंगा टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे आके, यहाँ पे आके, तो फिर आप देख सकते हैं कि अब हमारे पास वो पॉइंट्स जो थे वो चले गए। अब हम एजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं, ये एज सेलेक्ट कर ली, या फिर ये कर ली, या फिर ये एज सेलेक्ट कर ली। अगर मैं ए दबाऊंगा तो सारी ऑब्वियसली एजेस सेलेक्ट हो जाएंगी। तो इस तरह से आप मल्टीपल एजेस सेलेक्ट कर सकते हैं। आप, आपने एक दबाया और फिर आपने शिफ्ट शिफ्ट होल्ड कर लिया, फिर आपने दूसरी सेलेक्ट कर ली। इस तरह मल्टीपल हम एजेस जो हैं सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर आप वही बॉक्स सेलेक्ट टूल वाला भी कर सकते हैं, या फिर कोई भी सिलेक्शन मोड ऑप्शन जो आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। अब ये एज सिलेक्शन मोड आ गया। अब तीसरा जो ऑप्शन है आपके पास जो हम यूज़ करने वाले हैं अभी, वो है फेस सेलेक्ट मोड, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं आऊँ, ये जो फेस बना हुआ छोटा सा, तो इस पर अगर मैं आऊँ तो फिर आप देख सकते हैं फिर मैं इंडिविजुअल फेसेस को सेलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। अब मैंने फेस सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, इस तरह से मैं कर सकता हूँ। अब वही चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो कि बॉक्स सिलेक्शन टूल और सारे जो मैंने आपको बताए थे पहले, ठीक है। अब ये हो गया।
इसके बाद मैंने गाड़ी का नीचे वाला हिस्सा बनाना है, वो मैं किस तरह बनाऊँ। अब मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि हम बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, एक इंपॉर्टेंट टूल है काफ़ी, इसको कहते हैं एक्सट्रूड। एक्सट्रूड का मतलब होता है किसी चीज़ को निकालना, ठीक है, बाहर मतलब एक्सटेंड करना उसे। अब अगर मैं इस नीचे वाले फेस को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और मैं अपने कीबोर्ड पे ई दबाता हूँ, ई दबाता हूँ और नीचे ड्रैग करता हूँ, ये देख सकते हैं ये जो नीचे वाला फेस है एक्सटेंड हो रहा है, नीचे ब-, बढ़ रहा है, ठीक है। अब मैं लेट से इसे, इसे इतना ले आता हूँ फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो अब होगा ये कि ये जो फेस नीचे था ना, अ, जो या नीचे वाला फेस था वो नीचे बढ़ के आ गया, ठीक है, और हमारे पास चार और नए फेसेस बन गए हैं यहाँ पे, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये हो गया। अब लेट से मैंने गाड़ी का आगे वाला हिस्सा बनाना है, इस वाले फेस को सेलेक्ट करके मैं ई दबाऊंगा, ये आगे से आ जाएगा, ठीक है। और फिर अगर आपने मेहरान या कल्टस बनानी है तो आप यहीं पे छोड़ दें, <laughs> अदरवाइज़ अगर आपने कोई और गाड़ी बनानी है तो आप नीचे पीछे से यहाँ से भी एक्सट्रूड कर लें, ठीक है। अब ये आपका हो गया। अ, अब आगे से मैं क्या करना चाहूँगा, आगे से मैं एज सेलेक्ट मोड में जाऊँगा, इस वाली एज को सेलेक्ट करके ना जी और ज़ी थोड़ा सा मैं नीचे लाना चाहूँगा, और इस वाली को भी मैं हल्का सा नीचे लाना चाहूँगा, ठीक है। इस तरह से मैंने कर लिया। आप देख सकते हैं गाड़ी का जो बेसिक शेप है वो बन गया हमारा। तो मैं आपको ये, ये गाड़ी बना के दिखाने का मकसद ये था कि मैं आपको टूल्स वगैरह इंट्रोड्यूस करा सकूँ थोड़े से। तो अब ऑब्वियसली इस तरह की गाड़ी तो नहीं हम बनाएंगे, <laughs> ऑब्वियसली थोड़ी एडवांस होगी गाड़ी हमारी, आ, अगर हम आगे जाके हमें कोई बनाई। अब अगला जो टूल मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ वो है बेवल टूल। अब बेवल टूल को हम यूजुअली बहुत कम ही यूज़ करेंगे बिकॉज हम मॉडिफायर्स के थ्रू हम बेवल करेंगे अपने ऑब्जेक्ट्स को, लेकिन ऑब्वियसली आपको आना तो चाहिए ना बेवल टूल तो, और कभी कभी हम यूज़ कर भी लेंगे एनीवेज। तो अगर फॉर एग्जांपल ये जो एक एज है, ठीक है, ये बहुत शार्प एज है ना, सारी एजेस आप देख सकते हैं बहुत ही शार्प हैं इसमें। तो अगर मैंने लेट से किसी एज को स्मूथ करना है तो स्मूथ मैं इस तरह करूँगा, मैं उस एज को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, और मैं कंट्रोल और बी दबाऊँगा अपने कीबोर्ड पे। अब अगर मैं इसे मूव करता हूँ आप देख सकते हैं ये एक एज दो एजेस में कन्वर्ट हो गई है, ठीक है। अ, अब मैं अगर अपने स्क्रॉल व्हील से, अ, ऊपर करता जाता हूँ ना, एक एक स्टेप लेके ऊपर जाता जाता हूँ, ये देख सकते हैं आप नंबर ऑफ़ एजेस जो जिनमें कन्वर्ट हो रहा है वो ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। और अगर मैं अपना माउस, अ, मूव करूँ तो फिर मैं उसको कंट्रोल कर सकता हूँ कि कितना मैंने बेवल करना है इसे। अगर मैं इंक्रीज़ करूँ इसमें सेगमेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो ये काफ़ी स्मूथ कट हो जाएगा। अगर मैं इसे कम करूँ तो ये बहुत कम भी हो सकता है, लेकिन वो हमारे हाथ में है। अभी मैं इसे लेट से इतना सा बेवल करता हूँ, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि, अ, अगर मैं, अ, दोबारा ऑब्जेक्ट मोड में जाऊँ तो फिर आप देख सकते हैं ये इस तरह का बन गया है। अब ऑब्वियसली ये स्मूथ तो नहीं है, अगर इसे स्मूथ करना है तो फिर हम दोबारा एडिट मोड में जाएंगे। अ, by the way edit mode में जाने का एक और जो शॉर्टकट है वो है टैब दबाना। अब अगर, अगर आप अपने कीबोर्ड पर टैब दबाते हैं तो फिर आप डायरेक्टली एडिट मोड में चले जाएंगे। तो लेकिन अभी, अभी तो मैं कंट्रोल ज़ी करके अंडू करूँगा और मैं इसको लाइक अंडू मैंने यहाँ तक कर लिया। अब दोबारा से मैं इसे बेवल करूँगा कंट्रोल और बी दबा के, और फिर इस बार मैं सेगमेंट्स को बढ़ा दूँगा। स्क्रॉल व्हील, अ, अगर आप ऊपर करते हैं इस तरह से होगा, ठीक है। और अगर मैं टैब दबा के दोबारा वापस नॉर्मल मोड में आता हूँ, आप देख सकते हैं आगे वाली जो एज है काफ़ी स्मूथ हो गई है, ठीक है। लेकिन बाकी एजेस जो हैं वो ऑब्वियसली शार्प हैं अभी तक। तो इसको इस तरह करते हैं कि पीछे वाली भी स्मूथ कर लेते हैं, सिर्फ आपको दिखाने के लिए। ऑब्वियसली हम इस तरह की गाड़ी तो नहीं बनाएंगे, बेकार लग रही है, <laughs> लेकिन, आ, दोबारा कंट्रोल बी। और इस बार जो आपने पिछली बार जितने सेट किए होंगे ना सेगमेंट्स, अगर आप दूसरी बार करते हैं तो उतने ही सेगमेंट्स आपके सेट हुए हुए होंगे, तो उतने में रखूँगा। इसको इतना सा कर लेते हैं, ठीक है। अ, और ये आप देख सकते हैं हमारी थोड़ी सी जो गाड़ी है वो बेहतर लगना शुरू हो गई है।
अगर हम चाहें दोनों ऊपर वालों को भी कर सकते हैं। अगर हम दो एजेस को साथ बेवल करना चाहते हैं तो वो भी हमारे लिए पॉसिबल होगा। हमने, मैंने आगे वाली एज सेलेक्ट की और फिर मैंने शिफ्ट दबाया और फिर मैंने पीछे वाली सेलेक्ट कर ली। यहाँ पे इसको करने का एक और तरीका होता वो होता कि बॉक्स सेलेक्ट से आप इन दोनों को सेलेक्ट कर लो। एक मैंने गलती से वो भी सेलेक्ट कर ली नीचे वाली, लेकिन इन दोनों को सिर्फ सेलेक्ट करो और फिर आप कंट्रोल बी दबा के और इनको बेवल साथ ही कर सकते हो आप। तो इससे आपको थोड़ा टाइम बच जाएगा जो, और मतलब अच्छा शॉर्टकट है। तो अब आप देख सकते हैं हमारी गाड़ी इस तरह की बन गई है। तो अब फर्स्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने अपनी पहली गाड़ी बनाई है ब्लेंडर के अंदर। उम्मीद है आपको मज़ा आ रहा होगा ये सीखने में। और अगर आपको कोई मसला है तो आप फेसबुक ग्रुप पे डाल सकते हैं। आ, इस कोर्स के थ्रू आउट किसी भी सेक्शन में अगर आपको कोई भी मसला होता है ना, आप सिर्फ सिंपल फेसबुक ग्रुप पे डालें और या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट करें तो मैं आपको हेल्प कर दूँगा, कोई मसला नहीं है। तो अभी आपको बेसिकली बेसिक शेप्स बनाना आ गए हैं ब्लेंडर में, ठीक है। अगर मैं इसे डिलीट करता हूँ सेलेक्ट करके, आप देख सकते हैं क्यूब यहाँ पे सेलेक्ट हुआ है। इसको पकड़ के अगर मैं डिलीट दबा देता हूँ अपने कीबोर्ड पे, तो फिर अगर मैं लेट से कोई नया मैश ऐड करता हूँ, लेट से मैं इस बार ऐड करता हूँ, हम चलें अभी तक अभी के लिए क्यूब भी ऐड करते हैं, ठीक है। अब इस बार लेट से मैंने बनाना है कोई, लेट से कोई घर बनाना छोटा सा, ठीक है। अब छोटा सा घर बनाने के लिए मैंने क्या करना होगा कि मैंने सबसे पहले तो मैं नीचे जाऊँगा, नीचे वाली सारी एजेस को सेलेक्ट करूँगा और इन्हें ऊपर लेके आऊँगा, जी और ज़ी ऐसे ऊपर ले आया मैं, ठीक है। फिर मैं ऊपर फेस सेलेक्ट मोड में जाऊँगा, ऊपर वाले फेस फेस को सेलेक्ट करूँगा, इसे एक्सट्रूड करके थोड़ा सा ऊपर लाऊँगा, ठीक है। ये ऊपर वाला पोर्शन बन गया घर का। और फिर मैं थोड़ा सा और एक्सट्रूड करके और वैसे स्केल डाउन करूँगा ताकि इस तरह का एक सिंपल सा घर बन जाए हमारा, ठीक है। अब ये आपको मैंने बिल्कुल ही बेसिक आइडिया दिया है कि मतलब आप इस तरह की चीज़ें बना सकते हैं। और फॉर एग्जांपल अगर आपने लेट से इस घर के बीच में दरवाज़ा बनाना है, ठीक है। अब दरवाज़ा किस तरह बनाएंगे वो थोड़ा सा वहाँ पे ट्रिकी हो जाता है, तो वो मैं आपको बताऊँगा किस तरह करना है। आ, उसके लिए आपने क्या करना होगा, उसके लिए आपने एक चीज़ यूज़ करनी होगी, उसको कहते हैं लूप कट। अब लूप कट क्या होता है, अगर आप अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल और फिर आर दबाएंगे और किसी भी एज के ऊपर जाएंगे ना, तो फिर आपको ऑरेंज येलो कलर की एक लाइन नज़र आएगी, ठीक है। अब इस ऑरेंज कलर की लाइन लेट से अगर मैं यहाँ जाता हूँ तो यहाँ एक और ऑरेंज येलो लाइन बन गई है, यहाँ जाता हूँ एक और बन गई है, लाइक हर जगह पे काफ़ी जगहों पे आपको डिफरेंट लाइंस मिलेंगी, ठीक है। अब अभी आपने क्लिक नहीं करना, ठीक है। अभी इस लाइन का मकसद है कि यहाँ पे एक और कट बना देगा, ठीक है। यहाँ पे समझो आपने मैश को लिया और बीच में से आपने काट दिया उसे, ठीक है। अब मैं लेट से यहाँ पे लेफ्ट क्लिक करता हूँ, ठीक है, और फिर मैं इसे मूव कर सकता हूँ। मैं कट, मैंने कट ये कहाँ पे लगाना है। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कट लगाना चाह रहा हूँ एक, ठीक है, यहाँ पे मैंने लगा दिया एक। अब मैं दोबारा कंट्रोल आर करता हूँ, एक और कट लगाता हूँ, वो मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। अब इस कट लगाने का मकसद क्या है मैं आपको अभी एक मिनट में बताता हूँ। अभी आप देख सक-, देख सकते हैं कि सारा जो कट है ना, ये थ्रू आउट इस पूरे ऑब्जेक्ट के 360 डिग्री में आ, हर तरफ से कट लग गया, ठीक है। अब इस कट का फ़ायदा ये है कि हमारे पास एक्स्ट्रा फेसेस आ गए, ठीक है। अब मैं लेट से फेस सेलेक्ट मोड में जाता हूँ और यहाँ पे ये वाला फेस मैं सेलेक्ट करता हूँ। तो अभी अगर मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ तो आप समझ सकते हैं कि ये बेसिकली हमारा एक दरवाज़ा बन गया है और ये हमारा दूसरी तरफ से भी दरवाज़ा बन गया हमारा, ठीक है। तो अब सीन ये है कि हम लेट से मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और मैं इसको आ, इसको मैं लेट से अगर ये फेस सेलेक्ट करके मैं अपनी कीबोर्ड पर डिलीट का बटन दबाता हूँ। अब डिलीट करने में ना आपके पास ऑप्शन आएंगी बहुत ज़्यादा, ठीक है। अभी के लिए आप इनके बारे में बिल्कुल भी टेंशन ना लें, इंशाल्लाह आगे चल के मैं आपको समझा दूंगा कि किस, किस तरह यूज़ होती हैं। अभी के लिए आपसे सिर्फ फेसेस को दबाना है। फेसेस से क्या होगा कि आपका जो फेस है ना, ये वाला जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है, ये फेस डिलीट, डिलीट हो जाएगा। अब मैं इसे फेस दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये बेसिकली बीच में से शेप कट गया है, ठीक है। ये बीच में से खाली एक जगह हमारे पास बच गई है, ठीक है। अब इसको आप as a as a door आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये समझो आपका दरवाज़ा बन गया है। अभी ऑब्वियसली अच्छा तो नहीं लग रहा, तो इसे अच्छा बनाने के लिए हम एक और काम कर सकते थे कि हम कंट्रोल ज़ी अगर मैं दबाता हूँ, अंडू करता हूँ मैं, ठीक है, तो इस दरवाज़े को सेलेक्ट करके हम इसे डायरेक्टली डिलीट नहीं करते, ठीक है। हम इसे क्या करते हैं, हम पहले ई दबाते हैं, थोड़ा सा हल्का सा इसे बाहर एक्सट्रूड कर सकते हैं, ठीक है। बाय द वे आप ना अंदर भी एक्सट्रूड कर सकते हो। अगर मैं इसे अंडू करूँ और मैं एक्सट्रूड करके अंदर ले जाऊँ तो आप अंदर की तरफ भी एक्सट्रूड कर सकते हो, ठीक है। राइट क्लिक दबाने से आपका एक्सट्रूड जो है या कोई भी चीज़ जो होती है वो रीसेट हो जाती है, ठीक है। अगर आपने लेट से गलती से एक्सट्रूड दबा दिया और आप बाहर ले अंदर ले गए, ठीक है, तो फिर अगर राइट क्लिक दबाऊंगा तो फिर वो रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और मैं इसे लेट से अगर एक्सट्रूड दबा के और बाहर थोड़ा सा एक्सट्रूड करता हूँ, ठीक है। अब होगा क्या कि मैंने अगर यहाँ पे डिलीट करता हूँ ना मैं, तो यहाँ पे एक और फेस डिलीट हो जाएगा, लेकिन ये थोड़ा सा बेहतर लग रहा है कि बाहर से एक मतलब दरवाज़ा बना हुआ है हमारा, तो लेकिन <laughs> ऑब्वियसली अभी भी अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं इसे दोबारा अंडू करूँगा। इनफैक्ट मैं इसे थोड़ा रीडू कर लेता हूँ इस तरह, ठीक है। यहाँ पे जब हम थे ना, instead of deleting this directly हम क्या करेंगे कि हम इसे पहले इंसेट करेंगे। अब मैं आपको एक नया टूल इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ, इंसेट। अब अगर मैं अपनी कीबोर्ड पे आई दबाता हूँ ना, तो ये फेस जो है ना, ये फेस छोटा होता जाएगा इस तरह, ठीक है। इंसेट करके आप फेस को छोटा कर सकते हैं। आ, तो मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं इसे यहाँ तक ले आता हूँ, ठीक है, ऐसे ले आता हूँ मैं, और फिर मैं इसे दोबारा एक्सट्रूड करता हूँ। अगर मैं इसे वापस दोबारा एक्सट्रूड करता हूँ तो फिर आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ तक ले जाऊँ इसे और फिर मैं इसे अगर डिलीट कर दूँ, फेस को सिलेक्ट, फेस सेलेक्ट हुआ वही है, डिलीट में अगर इसे कर दूँ तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर हमारा दरवाज़ा लग रहा है, ठीक है। अगर मैं टैब दबा के एडिट मोड से आप बाहर आऊँ तो ये आप देख सकते हैं हमारा काफ़ी लाइक पहले से तो बहुत बेहतर लग रहा है हमारा घर, ठीक है। अब ऑब्वियसली इतना अच्छा फिर भी नहीं लग रहा, हम इसे बेहतर इंशाल्लाह बनाएंगे, आ, लेकिन अभी के लिए इतना ठीक है। तो आ, ये मैंने आपको नए टूल्स कुछ इंट्रोड्यूस कराने के लिए किया था। एक्सट्रूड एक टूल है, ठीक है, इंसर्ट एक टूल है, और उसके अलावा आपका जो सिलेक्शन के टूल्स हैं सारे पॉइंट सिलेक्शन के, टैब दबा के एडिट मोड में है, तो आप देख सकते हैं सारे जो मतलब हम सेलेक्ट करने वाले टूल्स हैं। प्लस में आ, आप स्केल कर सकते हैं इंडिविजुअली, आप फेसेस को सेलेक्ट करके स्केल वगैरह भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं लेट से, हाँ एक चीज़ मैं करना चाहूँगा कि मुझे लेट से ये जो चीज़ है ना, अब हम घर में एंटर होते हैं तो ऐसे ऊपर वाला तो नहीं होता ना, मतलब थोड़ा ऊपर तो नहीं हुआ होता ना स्लैब, तो हम क्या करेंगे, मैं फेस को सिलेक्ट करूँगा, फेस मोड को, इस फेस को सेलेक्ट करूँगा और जी जी और इसे थोड़ा सा नीचे मूव कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर लग रहा है। आ, उसके अलावा एक और चीज़ अगर मैं करना चाहूँ वो ये होगी कि लेट से मैं आ, इस वाले फेस को छोटा करना चाहता हूँ फॉर सम रीज़न, ठीक है। मैं इसे सेलेक्ट करके छोटा करूँगा तो ये इस तरह का यूनिक काफ़ी शेप बन गया है। और मुझे नहीं पता आप ये क्यों करना चाहेंगे, लेकिन अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आ, लेकिन एनीवे मैं आपको दिखाना ये चाह रहा था कि आप फेसेस को इंडिविजुअली फेसेस को या फिर एजेस को आप छोटा कर सकते हैं, ठीक है। इसको मैंने पकड़ के मगर मैंने छोटा कर दिया तो ये इस तरह का इसका शेप इंटरेस्टिंग काफ़ी बन जाएगा। तो ये बात होगी यहाँ पे। तो इसे मैं अब डिलीट कर देता हूँ। और आज का जो आपका असाइनमेंट है वो है आपका कि आपने एक परफ्यूम बॉटल बनानी है, ठीक है। आप किसी भी स्टाइल की परफ्यूम बॉटल बना सकते हैं, प्रेफरेबली उसको स्मूथ आउट करना है आपने बेवल टूल से, और प्लस में आपने कोशिश करनी है जितनी बेहतर से बेहतर लग सके वो आपने बनाना है उसे। रेंडर वगैरह ऑब्वियसली आप नहीं करेंगे, टेक्सचर्स नहीं करेंगे, रेंडर्स नहीं करेंगे, बिकॉज़ अभी आपको ऑब्वियसली वो नहीं आता। तो उसके अलावा ये है कि अभी आपने पहले असाइनमेंट बनाना है वो, ठीक है, असाइनमेंट आपने करना है वो। उसके बाद जो अगली वीडियो है जिसमें आपको मैं वो असाइनमेंट बनाना सिखाऊंगा खुद, ठीक है, जो मैंने अपनी परफ्यूम बॉटल अपने Instagram के पेज पे डाली थी, मैं उसको सिखाऊंगा आपको बनाना। तो पहले मैं रेकमेंड करूँगा वो वो वीडियो डायरेक्टली ना देखें, पहले आप प्रोजेक्ट करें अपना, उसके बाद उस वीडियो पे आएँ, ठीक है, ताकि फिर आपकी एक बार मतलब हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस हो जाए ना कि आपको समझ आ जाए कि यार किस तरह चीज़ बनाते हैं, किस तरह क्या होता है वगैरह सारा कुछ ना। तो वीडियोज़ में आपको रिकमेंड करूँगा जल्दी जल्दी आप ना ना देखते जाएँ, पहले आप प्रॉपरली एक बार वीडियो देखें, ठीक है, अटैम्प्ट करने की कोशिश करें उसे खुद, प्रैक्टिकली आपको समझ आएगी ना चीज़, और फिर दोबारा उस वीडियो को देखें आप करने के बाद, ताकि आपकी मतलब आपके जहन में बैठती जाए चीज़। स्पेशली जो पहली कुछ वीडियोज़ होंगी ना उनके लिए मैं रिकमेंड करूँगा, क्योंकि अगर आपकी बेस अच्छी बन जाएगी तो आगे चल के आप आराम आराम से सीख सकते हैं चीज़ें। तो चलिए अगली वीडियो की तरफ चलते हैं जिसमें आपको सिखाऊंगा परफ्यूम बॉटल बनाना। और तो इस वीडियो में हम परफ्यूम बॉटल बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा ऐड मैश और एक क्यूब ऐड कर लेते हैं हम, ठीक है। अब इस क्यूब को सबसे पहले तो हम शेप करते हैं, ठीक है। अब इसका शेप हम इस तरह करते हैं कि टैप करके एडिट मोड में जाते हैं, आ, बल्कि इसको पहले हम वैसे ही इसके बगैर ही कर लेते हैं, ठीक है। एस दबाऊंगा और ज़ी दबाऊंगा मैं, ताकि इस तरह से हमारी जो साइज़ है वो थोड़ी हल्की सी छोटी हो जाए, ठीक है। इस तरह की हमारी बॉटल होगी। अब मैं क्या करूँगा, टैब दबा के एडिट मोड में जाऊँगा, फेस सेलेक्ट कर लेते हैं, नीचे वाला फेस सेलेक्ट करते हैं और इसको थोड़ा सा ना छोटा कर लेता हूँ मैं, हल्का सा। अगर इस तरह का मैं शेप बना दूँ इसका, और इसको अगर मैं एस और फिर वाई दबाऊँ, वाई एक्स में थोड़ा सा छोटा कर लूँ, समथिंग लाइक दैट, और फिर मैं जी और फिर मैं ज़ी दबाऊँ ताकि मैं थोड़ा ऊपर भी आ जाए। इस तरह का हमारा अगर शेप बन जाए तो काफ़ी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा साइज़ हम बढ़ा सकते हैं इसकी, समथिंग लाइक दैट। अब ऑब्वियसली ये मेरी ये मेरा डिज़ाइन है, ये मुझे लग रहा था काफ़ी अच्छा लग रहा था तो इसलिए मैंने ये बनाया है। ऑब्वियसली आप कुछ और बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। तो अभी हम पहले इसको पूरा ब्लॉक मॉडल बनाते हैं इसका, उसके बाद हम स्मूथिंग वगैरह करेंगे और वो सारा सीन हम बाद में करेंगे। तो ये हमारा हो गया। उसके बाद हम ऐड करते हैं एक सिलेंडर। सिलेंडर हम ऊपर ऐड करते हैं, इसको स्केल डाउन करूँगा अगर मैं, और इसको मैं अगर ऊपर जाके जी ज़ी और यहाँ पे ऊपर ले आऊँ, ऐसे मैं यहाँ पे इतनी साइज़ का रखूँगा और जी जी थोड़ा सा इस तरह से, ये मेरे ख्याल में अच्छा लग रहा है। आ, जी जी हल्का सा इसे नीचे ले आऊँ। अब मैं इसको डुप्लीकेट करूँगा। अब डुप्लीकेट किस तरह करते हैं? डुप्लीकेट करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन हैं। एक तो है आप इसको सेलेक्ट करें, कंट्रोल सी दबाएँ, ठीक है, और फिर आप कंट्रोल वी दोबारा दबा दें। अब अगर मैं इसे जी से पकड़ के और हटाऊँगा तो ये देख सकते हैं आप एक और हमारे पास बन गया, ठीक है। लेकिन मैं सिलेंडर वन को डिलीट करूँगा जो डुप्लीकेट बना था हमारा। इसकी जगह एक और ऑप्शन जो बेहतर ऑप्शन है मेरे इन माई ओपिनियन, वो ये है आप शिफ्ट और डी दबाएँ। शिफ्ट और डी आपने दबा दिया, फिर ये डुप्लीकेट मेरे पास ऑटोमेटिकली आ गया, ठीक है। अब मैं इसे कहीं पे भी प्लेस कर सकता हूँ, अपनी मेरी मर्ज़ी है जहाँ पे प्लेस करना चाहूँ मैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा ऊपर ले आऊँगा, ठीक है। अब मैं इसको जी दबाऊँगा ना, जी एक्सिस में कन्फाइन हो जाएगा ये, तो हल्का से ऊपर ले आता हूँ और फिर मैं इसकी इसकी साइज़ छोटी कर देता हूँ, समथिंग लाइक that. इसे थोड़ा और ऊपर ले आता हूँ, ठीक है। ऐसा ये एक्चुअली बहुत छोटा लग रहा है, तो फिर मैं इसे क्या करूँगा, जी और जी एक बार फिर मैं इसे थोड़ा ऊपर ले आता हूँ, something like that should probably be good. हम ऐसा कर सकते हैं पूरी बॉटल को ना, पूरी बॉटल पकड़ के इसे थोड़ा छोटा कर देते हैं पूरी बॉटल को इस तरह से, और फिर हम इसे ऊपर भी ले आते हैं जी जी इस तरह मेरे ख्याल में अच्छा लग रहा है काफ़ी। अब एक चीज़ मैं इसमें ये करना चाहूँगा कि अभी आप देख सकते हैं ये सिर्फ मैंने अंदर वाला स्प्रे वाला बनाया है, अब इसका बाहर से मैं एक कवर भी लगाना चाहता हूँ इसके ऊपर। तो कवर मैं ऐड भी कर सकता हूँ, लेकिन इसी को मैं अगर डुप्लीकेट कर लूँ, शिफ्ट डी जी, इसको मैं अगर ऊपर ले आऊँ और स्केल अप से करूँ मैं, इस तरह का मेरा कवर बन गया है। और इसको मैं हल्का सा अगर जी जी थोड़ा ऊपर ले आऊँ तो इस तरह की हमारी बॉटल बेसिकली तैयार है। अगर मैं इसको पकड़ के और एच दबाता हूँ, एच होता है हाइड के लिए, एच अगर दबाता हूँ तो ये हाइड हो जाएगा, और मैं अगर ऑल्ट एच दबाता हूँ, ठीक है, ऑल्ट और एच साथ दबाता हूँ तो फिर ये वापस आ जाएगा। कंट्रोल एस से आप सेव कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को अगर आप करना चाहते हैं। मैं अभी इसे सेव नहीं करा फ़िलहाल। तो अब हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ, जो है हमारा इसे स्मूथ करना। अब स्मूथ हम इससे इस तरह करेंगे कि हम बेसिकली क्या करेंगे, आ, मैं एक, किसी भी एक फेस को सिलेक्ट करता हूँ, हम पहले जाते हैं एज मोड में, ठीक है। अब मैं अब मैं ए दबाऊँगा, ए से all face all edges will be selected. फिर मैं कंट्रोल बी अगर दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं सारा जो सारी बॉटल जो है ना साथ ही आपकी वो हो रही है, बेवल हो रही है, ठीक है, मतलब साथ ही थोड़ी स्मूथ हो रही है। तो इतना अगर हम करें ऐसे और फिर हम इसके सेगमेंट्स इंक्रीज़ कर दें ताकि थोड़ी स्मूथ हो जाए, तो इस तरह का सही रहेगा। अब एक मैं आपको मसला हाईलाइट कराता हूँ और उस मसले का फिर मैं आपको हल भी बताऊँगा। मसला ये, अभी अगर आप देखेंगे तो ये इतना अच्छा नहीं लग रहा, मतलब दो इसमें मसले हैं। एक मसला ये कि बहुत ही इसमें शार्प एजेस हैं, ठीक है, मतलब ये शार्प एजेस नज़र आ रही हैं काफ़ी, और प्लस में इस फेस में भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी शार्प लग रहा है ये, मतलब साइडों से जो एजेस हैं काफ़ी स्मूथ नहीं है, ठीक है। तो उसको हल करने के लिए और एक और मसला जो हमें नज़र आ रहा है वो मसला ये है कि अभी आप देख सकते हैं ये जो अगर इस कॉर्नर से हम देखें ना तो ये इतनी सीधी नहीं लग रही, यहाँ से थोड़ा कम बेवल हुआ हुआ है, यहाँ से थोड़ा ज़्यादा बेवल हुआ हुआ है, थोड़ा अनइवन वाली फीलिंग आ रही है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं अंडू करूँगा पहले तो, हम बेवल नहीं करते अभी फ़िलहाल, ठीक है। टैप करके एडिट मोड से बाहर निकलें। तो अब मैं इसको बेवल करने से पहले करूँगा ये कि इसका जो स्केल है ना, अगर मैं इसकी ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ और इसका स्केल देखता हूँ तो अब इसका स्केल ना ज़ीरो पॉइंट फोर यहाँ से है, ज़ीरो पॉइंट सेवन यहाँ से है, मतलब यूनिफॉर्मिटी नहीं है उसमें, ठीक है। सब सारे स्केल्स डिफरेंट हैं। अब अगर मैं मैंने इसको सेम करना है ना, अगर आप कोई भी मैश को एडिट कर रहे हैं या फिर कोई जाके बेवल मॉडिफायर लगा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो इसके लिए ज़रूरी ये होता है, अगर आपको सही रिजल्ट चाहिए ना तो उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि आपके स्केल सारे वन हों, ठीक है, सारे वन वन हों, ठीक है, जो डिफ़ॉल्ट पोजीशन होती है उसकी। अब ये ब्लेंडर में थोड़ा सा मसला है कि क्यों होने चाहिए, इसकी कोई लॉजिक है नहीं एज सच, लेकिन होने चाहिए बस, ठीक है। तो हम इसको करेंगे इस तरह कि हम हम दबाएंगे कंट्रोल ए, ठीक है। अब इसमें अप्लाई का ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा। इसमें अगर मैं स्केल अप्लाई करता हूँ ना, फिर आप देख सकते हैं सारे वन हो जाएंगे, ठीक है। और अगर मैं अब अगर आप देखें यहाँ पे लोकेशन वगैरह ये भी थोड़े से लाइक मैसअप हुए हैं, जी वाली लोकेशन जो है थोड़ी सी अजीब है, तो इसको मैं कंट्रोल ए दबा के अगर मैं लोकेशन करता हूँ तो वो भी ज़ीरो हो जाएगा। और अगर आपने सारे साथ करने हैं तो कंट्रोल ए दबा के और आप ऑल ट्रांसफॉर्मेशन को दबाएंगे तो रोटेशन, लोटे, लोकेशन, रोटेशन, लोकेशन और स्केल जो है तीनों आपके एक साथ ही हो जाएंगे। तो इस तरह करना ज़रूरी होता है आपको बेवल करने से पहले। तो अगर मैं अब टैब दबा के अब मैं बेवल करता हूँ इसे, अब देख, अब आप देख सकते हैं बड़ा ही एक यूनिफॉर्म तरीके से और अच्छे तरीके से हमारा बेवल हो रहा है, ठीक है। इतना मेरे ख्याल में काफ़ी रहेगा। अब दूसरा मसला जो था हमारा वो अभी तक है, वो ये है कि एजेस जो हैं इसमें काफ़ी शार्प हैं। ये आप देख सकते हैं करीब से अगर हम देखें तो काफ़ी लाइक शार्प एजेस हैं, स्मूथ नहीं है ये। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम इसे राइट क्लिक करेंगे और ये आपको पहला पहला जो ऑप्शन मिलेगा ना शेड स्मूथ, इसको अगर मैं दबाऊँगा तो इंस्टेंटली आप देख सकते हैं ये बहुत ही स्मूथ हो गया, ठीक है। आ, ये बहुत ही आसान एक हल है इसका। और इस तरह ऑब्वियसली आप हर ऑब्जेक्ट जो बनाएंगे ना ब्लेंडर में, ऑलमोस्ट हर ऑब्जेक्ट को आप शेड स्मूथ करेंगे, ठीक है। तो आ, अपना प्रोजेक्ट सेव कर लें अगर आप साथ साथ फॉलो करें तो। और प्लस में दूसरे अब चीज़ की तरफ आते हैं, दूसरी चीज़ है हमारी ये, ये वाली, ठीक है। अब इससे अगर मैं शेड स्मूथ करता हूँ, ये देखेंगे बहुत ही अजीब इसकी शेडिंग हो जाएगी, बहुत ही इसका मतलब बुरा लग रहा है बहुत, ठीक है, दिल से कहना बहुत बुरा लग रहा है। तो आ, इसको हल करने के लिए, इसका मसला, इस मसले को हल करने के लिए हम यहाँ पे आएंगे, ये जो ग्रीन कलर का आपका ट्रायंगल बना हुआ है इस पे आएंगे आप, और फिर आप यहाँ पे आके नॉर्मल्स में आएंगे, ठीक है। नॉर्मल्स में आके आप इसे अगर ऑटो स्मूथ को दबाते हैं ना, ठीक है। अब इसकी लॉजिक क्या है, कैसे काम करता है, ये थोड़ा एडवांस्ड है, इसलिए मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए बस आप ये जहन में रखें कि आपने इस ग्रीन ट्रायंगल की तरफ आना है, ठीक है। जब भी आप किसी सिलेंडर को स्मूथ कर रहे हैं तो आपने ग्रीन ट्रायंगल की तरफ आना है, नॉर्मल्स में जाना है और आपने ऑटो स्मूथ को टिक कर देना है। अब ये जो सेटिंग है इसको आपने बिल्कुल छेड़ना नहीं है, तो फिर आप देखेंगे आराम से ये स्मूथ हो जाएगा। अगर मैं इसे टर्न ऑफ करता हूँ तो ये देख सकते हैं कितना फजूल लग रहा है, लेकिन अगर मैं इसे ऑन करता हूँ तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अब मैं इसे पकड़ के एच एच दबा दूँगा, हाइड कर दूँगा, तो हम वही चीज़ इन दोनों के साथ भी कर लेते हैं। इसको सेलेक्ट करते हैं, वही जगह पे आके ऑटो स्मूथ, आ, लेकिन हमने पहले इसे शेड स्मूथ किया नहीं है। इसे अभी चेक ऑफ करें, शेड स्मूथ और फिर ऑटो स्मूथ करें इसे, राइट क्लिक शेड स्मूथ और फिर ऑटो स्मूथ, ठीक है। अगर हम ऑल्ट एच दबाते हैं तो ये आप देख सकते हैं वापस हमारे पास आ गए, ठीक है। तो ये हमारी बेसिकली परफ्यूम की बॉटल ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अ, बस में ये करना होगा कि ये जो चीज़ें इनको भी हम ज़रा स्मूथ कर लेते हैं। अब जो सिलेंडर की टोपोलॉजी होती है, जो मतलब सिलेंडर के जो एजेस होती हैं वो ऑब्वियसली थोड़ी डिफरेंट होती हैं। अगर मैं टैब दबा के एडिट मोड में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं इस तरह के इसके कुछ एजेस होते हैं। इसका ऊपर से एक फेस होता है, फेस सेलेक्ट अगर मोड में जाऊँ ऊपर से फेस होता है और साइड में काफ़ी ज़्यादा फेसेस होते हैं, ठीक है। तो करेंगे ये कि हम एज सेलेक्ट मोड में जाएंगे। अब एजेस सेलेक्ट करने के लिए क्या करना है, हमने इसको स्मूथ करने के लिए करना ये होगा कि सारी एजेस बारी बारी सेलेक्ट करनी पड़ेंगी, ठीक है। हमें इसको दबाया, शिफ्ट दबाया, शिफ्ट दबाया, ठीक है, ऐसे आप जाते रहो। ये बहुत ही लंबा तरीका है, बहुत ही ख्वारी वाला तरीका है, इसलिए मैं आपको इसका शॉर्टकट बताने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप किसी भी एज को पकड़ के आप डबल क्लिक करते हो ना, तो उसका पूरा जो लूप होगा ना, वो सारा जो लूप जहाँ से मतलब, जहाँ से एंड हो रहा है, ठीक है, वहाँ तक सारा सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं फॉर एग्जांपल इसको किसी में भी, इनमें से किसी को भी डबल क्लिक करता हूँ तो ये सारा लूप सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पहले पुराने वर्जन में डिफरेंट होता था थोड़ा सा, शिफ्ट दबा के नहीं, और सॉरी ऑल्ट दबा के क्लिक करना होता था, लेकिन अब इन्होंने लेटेस्ट वर्जन में चेंज किया है कि डबल क्लिक करके आप सेलेक्ट कर सकते हो इसे, ठीक है। सारा जब सेलेक्ट हो गया, आप वही सिंपल चीज़ करो, कंट्रोल बी दबाओ, ठीक है, और इसे थोड़ा सा बेवल कर दो, ज़्यादा मत करना, ज़्यादा इतना अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा हल्का सा सटल इफेक्ट देता है जो कि बहुत अच्छा लगता है। इस तरह काफ़ी अच्छा लग रहा है हमारा मॉडल ये। आ, अब ऑब्वियसली अभी इस वक्त ना असली नहीं लग रहा है ये मॉडल, क्योंकि हमने इसे असली बनाने की कोशिश नहीं की अभी। आ, जब हम रेंडर करेंगे, इसे लाइटिंग करेंगे, टेक्सचरिंग करेंगे, जो आगे जो कि आगे हम इंशाल्लाह सीखेंगे, आ, तो फिर इंशाल्लाह ये बेहतर लगेगा काफ़ी। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। आ, इसको अगर मैं एच करके हाइड करके और इनको भी कर दूँ बेवल, इनको डबल क्लिक करूँ, कंट्रोल बी, हल्का सा बेवल किया, ठीक है, कंट्रोल बी, हल्का सा ऐसे भी कर दिया, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही फिट लग रहा है। तो हम करेंगे, जब हम लाइटिंग सीखेंगे ना, तब हम इसी परफ्यूम के मॉडल को लेके इसी को लाइट करेंगे, ठीक है, ताकि आपकी एक ही चीज़ बनी हुई हो, उसी चीज़ को आप आगे काम कर रहे हो। और इंशाल्लाह आखिर में जो हमारा रिजल्ट होगा वो तकरीबन इसके बराबर होगा, ठीक है। ये जो चीज़ है ना, ये मैंने बनाया था पहले, इसके बराबर हमारा तकरीबन काफ़ी इसके आ, इसके इससे सिमिलर होगा, ठीक है, काफ़ी हमारा जो फाइनल रेंडर होगा, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं ऊपर से बॉटल थोड़ी, बॉटल का जो शेप है हल्का सा डिफरेंट है, तो हम वैसे ही कर लेते हैं एक्चुअली। ऑल्ट एच दबाएंगे और इसको हम टैब में जाके, टैब के बगैर ही हम कर सकते हैं, एस दबाएंगे, जी दबाएंगे, हम इसे थोड़ा छोटा करेंगे और फिर हम इसे जी दबाएंगे और जी दबाएंगे, थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे हम इसे, और यहाँ पे जाके हम इसकी साइज़ थोड़ी सी इंक्रीज़ कर सकते हैं जी में, ऐसे, ठीक है। अभी एक मसला आप नोटिस करेंगे कि नीचे से बेवल नहीं किया था हमने, तो इसको नीचे से भी पकड़ के बेवल कर देते हैं हम, ताकि हम ये नीचे से भी सही लगे।
परफेक्ट हो गया, ठीक है। ये बहुत अच्छा लग रहा है अभी फ़िलहाल। और अगर आपने साथ फॉलो अलॉन्ग किया है तो कंग्रेचुलेशन, आपको मुबारक हो, आपने अपना पहली परफ्यूम बनाई है मॉडल, और इंशाल्लाह आगे भी आप और चीज़ें बनाएंगे काफ़ी। तो अभी इस प्रोजेक्ट को सेव कर लें और अभी आप यहीं पे इसे छोड़ दें। एक चीज़ बल्कि मैं ऐड करना चाहूँगा इसमें कि हम अगर यहाँ पे जाके एक प्लेन ऐड करते हैं ना, मैश में जाके अगर एक प्लेन ऐड करते हैं, प्लेन क्या होती है, एक सिंपल एक समझो फेस होता है, ठीक है, एक साइड होती है उसकी, सिर्फ टू डी शेप होता है प्लेन। अगर मैं इसे जी जी ला के ऊपर लाऊँ आर और फिर मैं वाई दबाऊँ तो फिर इसे मैं रोटेट कर सकता हूँ। इसे इतना तकरीबन मैं रोटेट करूँ अगर, और फिर मैं इसे आगे ले आऊँ जी एक्स। ये ऑब्वियसली थोड़ा सा आपको क्या पता मुश्किल लग रहा हो कि आपको मूव करना थोड़ा सा आ, समझ ना आ रहा हो अभी, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता as as you practice, as you get comfortable comfortable with Blender, आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह आपका सही होता रहेगा। इतना तकरीबन मैं इसे आई बॉल करके आ, इसे इसके लिए पैरेलल ला दूँगा, ठीक है। फिर मैं इसे छोटा करूँगा साइज़ में और मैं इसे फिर थोड़ा सा आगे लाता हूँ, जी एक्स हल्का सा मैं इसे आगे लाऊँगा, ठीक है। और आप देख सकते हैं हमने लेबल इसके ऊपर वाला बना दिया, ठीक है। अब मैं इसको पकड़ के फॉर एग्जांपल एक छोटा कर दूँ थोड़ा सा, स्केल मैं इसकी वाई में इंक्रीज़ कर दूँ लेट से इस तरह से, जिस तरह मैंने इसमें बनाई हुई थी। अब लेकिन इसमें आप देखेंगे एक चीज़ नोटिस करेंगे कि इसकी इसकी जो एजेस है ना वो थोड़ी राउंड है, ठीक है। तो उसकी एजेस राउंड करने का तरीका ये होता है, इसमें भी हम इसमें भी हम वही चीज़ करेंगे, हम बेवल करेंगे, ठीक है। टैब में गया, आ, मैंने इसको पॉइंट सेलेक्ट मोड में गया और कंट्रोल बी दबाऊंगा, लेकिन कंट्रोल बी से कुछ होगा नहीं, ठीक है। मैं मैंने जान के किया था ताकि मैं आपको बता सकूं कि कंट्रोल बी से पॉइंट्स को आप बेवल नहीं कर सकते। पॉइंट्स को बेवल करने के लिए आपने एक और चीज़ यूज़ करनी पड़ती है, कंट्रोल शिफ्ट और बी। अब मैं अगर करूँगा ना, आप देख सकते हैं कि बेवल हो रहा है उस हिसाब से। लेकिन अभी वही मसला है कि यहाँ से थोड़ा ज़्यादा बेवल हो रहा है, इस साइड से थोड़ा कम हो रहा है, यहाँ से कम हो रहा है, यहाँ से ज़्यादा हो रहा है। और उसका मतलब, उसका ये रीज़न यही है कि हमारा जो स्केल है, अगर हम यहाँ पे जाएँ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ में, स्केल हमारा आगे पीछे हुआ हुआ है, ठीक है। बस सिंपल आपने कंट्रोल ए दबाना है, ऑल ट्रांसफॉर्मेशन कर दें, और फिर एक्चुअली इसे अंडू कर लेते हैं। पहले आपने करना था control A, all transformation apply कर दें। अब आप दोबारा जाएंगे इसमें और अब आप कंट्रोल शिफ्ट पी अगर दबाएँ तो आप देख सकते हैं बिल्कुल यूनिफॉर्मली और सीधे तरीक़े से इंसानों की तरह वो कर रहा है, ठीक है, अपना काम कर रहा है। इस तरह किया और हल्का सा इंक्रीज़ कर दिया ये, और मैं एक सेकेंड थोड़े से आगे लाना चाहूँगा, जी एक्स हल्का सा इसे आगे ले आते हैं इस तरह से, ठीक है। अब आपने इसको एग्जैक्टली किस तरह फ्लश करना है वो आगे मैं आपको बताऊंगा जब हम मॉडिफायर्स करेंगे। अभी के लिए लेकिन इतना, इतना ही काफ़ी है। अगर मैं आपको अभी बता दूंगा आप थोड़ा क्या पता कंफ्यूज हो जाए। तो ये बस यहीं पे हम इसे छोड़ते हैं और इसे थोड़ा सा ऊपर लाना चाहिए मेरे ख्याल में, जी जी हल्का सा ऊपर ले आएँ इस तरह से, लेकिन फिर ये अंदर चला जाएगा इसके, तो इसे बाहर भी लाना पड़ेगा।
ऐसे, ठीक है। ये हमारा परफ्यूम बॉटल बन गया अभी के लिए। अब इसको टेक्सचर वगैरह हम करेंगे बाद में, लाइटिंग करेंगे इस पर। ये जो फ्लोर है ये भी इंशाल्लाह आगे चल के कोर्स में बनाना सीखेंगे। तो पहला हमारा जो रेंडर होगा इंशाल्लाह यही वाला होगा। आ, तो अभी के लिए मैं अगर आपको करिकुलम दिखा दूँ तो हमने ब्लेंडर बेसिक्स जो है इंट्रोडक्शन वगैरह वो कर लिया है, ठीक है। हमने टेक उठा के मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। मैश मॉडलिंग फंडामेंटल जो है कि creating manipulating mesh objects, fundamental modelling tools and mesh selection tools, ये हमने मोस्टली कवर कर ली हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें जो है रहती हैं अभी, वो मैं आपको इंशाल्लाह आगे चल के ना साथ साथ मैं आपको कराता जाऊँगा, वो ज़्यादा मतलब नेचुरल फील हो रहा था उस उस तरह से। तो ये ज़रा मैंने अपने लिए नोट बनाया था तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। प्लस में हाँ, आपका असाइनमेंट जो है ना इस हफ्ते का, आपका असाइनमेंट है कि आपने मूवीज़ कुछ ऐसी देखनी है जिनमें आपको आर्टिस्टिक सेंस आपका थोड़ा बेहतर बने, ठीक है। आपका जो जो एक आर्ट आर्टिस्ट का सेंस होता है ना कि यार क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या चीज़ अच्छी नहीं लग रही और किस तरह से आर्ट बनाते हैं, वो आपको थोड़ा सेंस डेवलप हो, ठीक है। अब वो चीज़ ऐसी नहीं है कि आपको कोई कोर्स सिखा देगा या कोई बंदा सिखा देगा आपको, वो आपका naturally as time over time आपका जैसे आपको एक्सपीरियंस होता जाता है, जैसे आप मूवीज़ देखते हैं या फिर कोई आर्ट वर्क देखते हैं दूसरे लोगों का, फिर आपका ऐसा ऐसा बिल्ड होता जाता है। और मैं ये नहीं कह रहा कि मेरा कोई आर्टिस्टिक स्टाइल जो है बहुत ही कोई फिट है, मैं खुद अभी एक स्टूडेंट हूँ, ठीक है, ब्लेंडर ब्लेंडर का, और आ, मैं खुद अपने आर्टिस्टिक स्टाइल को बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन कुछ मूवीज़ मैं आपको रेकमेंड करूँगा और कुछ आर्ट वर्क मैं आपको Instagram के कुछ अकाउंट्स फॉलो करने को बोलूँगा जिनको आपने देखना है। सबसे पहले तो आप मुझे फॉलो कर लें Instagram पे, ठीक है, Nafay 3D, लाइक मैं डालता रहता हूँ चीज़ें डिफरेंट, तो आपको इंस्पिरेशन यहाँ से मिलती रहेगी। तो सबसे पहले जो आपको जो मैं आपको रेकमेंड करूँगा वो है ब्लेंडर गुरु। ब्लेंडर गुरु ये बंदा है जिससे मैंने सीखा था। एक्चुअली इसका नाम ब्लेंडर गुरु नहीं है, Instagram पे इसका नाम है आ, क्या नाम था, एंड्रयू प्राइस मेरे ख्याल में, एंड्रयू प्राइस, हाँ ये इस बंदे को आपने पहले से पहले सबसे पहले फॉलो करना है, ठीक है। इस बंदे की काफ़ी अच्छी आर्ट है, ये अपलोड करता रहता है डिफरेंट चीज़ें बना के, ठीक है। उसके अलावा आपने करना है डेरिक एलियट को फॉलो। डेरिक एलियट ये भी काफ़ी अच्छा अच्छा आर्ट वर्क बनाता है। um, इसके आर्ट वर्क एक्चुअली मुझे बेहतर लगता है काफ़ी काफ़ी लोगों से, और इसकी मैंने खुद भी काफ़ी इंस्पिरेशन ली है इससे, काफ़ी ट्यूटोरियल्स वगैरह इसके देखे हैं, सीखा मैंने इससे, तो ये हो गया। उसके अलावा आप देख सकते हैं सी जी, अगर आपको मीम्स का इंटरेस्ट है तो <laughs> सी जी आई मीम्स देख लें थोड़ा, ऐसे क्या पता आपकी बेहतर होती जाए स्किल्स। सी जी कुकी को भी आपने फॉलो करना है, ठीक है। इसको मैं भी नहीं करता, पता नहीं क्यों, लेकिन लाइक इसका भी काफ़ी मज़े का आर्ट वर्क आप देख सकते हैं। ये जो है बिल्कुल ही बेसिक मॉडल है, ठीक है, बहुत आसानी से हम बना सकते हैं चीज़ें ये, बस कि एक लाइटिंग और टेक्सचरिंग का सारा कमाल है, इससे फिर असली लगता है। तो ये चेस्ट पीस जैसे आप देख सकते हैं बिल्कुल ही बेसिक है, सिंपल है, ठीक है। तो इस तरह की आपको इंस्पिरेशन मिलेगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता आपका जो है आर्टिस्टिक स्टाइल वो बेहतर होता जाएगा। तो और आप और अकाउंट्स के लिए आप एक काम करें, मेरी फॉलोइंग में जाएँ, ठीक है। फॉलोइंग में आप जाएंगे ना, यहाँ पे जितने भी अकाउंट्स हैं ना तकरीबन सारे थ्री डी आर्ट वाले अकाउंट्स हैं, ठीक है, जो थ्री डी एनिमेशन बनाते हैं, मॉडलिंग करते हैं वगैरह इस तरह से ना। तो आप उन्हें फॉलो करेंगे तो फिर वो आपको लाइक लाइक इंस्पिरेशन मिलती रहेगी। तो उसके अलावा बस ये है कि अभी आपने ये बना लिया, इसको फर्स्टली कंग्रेचुलेशन आपको, और फिर इंशाल्लाह मिलेंगे हम अगली वीडियो में। अगली वीडियो में फिर हम कवर करेंगे अपने फंडामेंटल्स ऑफ लाइटिंग वगैरह, लाइटिंग का सारा वो है, और प्लस में शेडिंग वगैरह का भी आपको थोड़ा सिखाऊंगा, और रेंडरिंग किस तरह होती है और इस तरह से वो आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में बताऊंगा।
तो अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम everybody, welcome back to the course. आज के इस आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे लाइटिंग के बेसिक्स ना। अभी पिछले वीक हमने क्या बनाया था, हमने ये आ, बनाया था परफ्यूम बॉटल, ठीक है। अब इस पर ना लाइट्स ऐड करते हैं। तो पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ लाइटिंग होती क्या और हम करते क्यों हैं। अब बात यह है कि किसी भी चीज़ को रियलिस्टिक बनाने के लिए ना उस पर लाइट्स एक्ट करना ज़रूरी होती है। अब ये फॉर एग्जांपल हमने ये बना तो दिया है, ठीक है, लेकिन अगर मैं इसे रेंडर करूँ, रेंडर इससे करते हैं, ये जो बटन है ना इससे रेंडर होता है आपका, तो अभी आप देखेंगे हमारी सीन में एक लाइट है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइट है। लेकिन अगर मैं इसे डिलीट करूँ तो आप देख सकते हैं ये कैसा लग रहा है, मतलब कुछ इसमें लाइट आ ही नहीं रही इसमें कोई, ठीक है, तो ये मतलब बिल्कुल ब्लैक ही लग रहा है। तो इसलिए मैं ऐड में जाऊँगा, लाइट को क्लिक करूँगा और यहाँ से आप लाइट्स ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब लेट से मैं अगर एक पॉइंट पॉइंट लाइट ऐड करता हूँ, ठीक है, मैं आपको सारी लाइट्स का बारी बारी बताऊँगा पर्पस क्या होता है। अब इसको मैं जी और जी और एक्स दबाऊँ, इधर ले आऊँ, ठीक है, जी जी दबाऊँ, ऊपर ले जाऊँ, और आप देख सकते हैं हल्की हल्की लाइट फील हो रही है इसमें। लेकिन अगर मैं इसे और करीब लेके जाऊँ तो आप देख सकते हैं ये ऊपर से इसमें ऐसे फीलिंग आ रही है जैसे ऊपर से कोई लाइट आ रही है इस पर, ठीक है। तो बिल्कुल जिस तरह असल में लाइट्स काम करती है ना, इसमें भी इसी तरह काम करती हैं लाइट्स, ठीक है। तो यहाँ से चलें एक लाइट लगा दी हमने, आ, इसको अगर हम शिफ्ट डी दबाएँ और फिर हम इसे वाई एक्सिस में लेके जाएँ, इधर लेके जाएँ और जी और एक्स करें, थोड़ा पीछे ले जाएँ, और देख सकते हैं दोनों लाइट्स इस पर काम कर रही हैं और ये काफ़ी अच्छा हमें लुक दे रहा है, ठीक है। लेकिन अब मैं आपको थोड़ी लाइट्स की बेसिक्स बताता हूँ। अब आपने लेट से लाइट की इंटेंसिटी को चेंज करना है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल ये देख सकते हैं कितनी बहुत लाइक वो है ना, काफ़ी डार्क है, ठीक है। अगर इसको आपने इंटेंसिटी को लाइट की इंक्रीज़ करना है, फिर आप क्या करेंगे, फिर आप इधर आएंगे, आपने पहले तो मेक श्योर करना है कि लाइट सिलेक्टेड हो, ठीक है। लाइट सिलेक्टेड होगी, फिर आपने यहाँ पे ग्रीन कलर की जो ग्रीन कलर का बल्ब बना है ना, इसको आपने क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर, ठीक है। पावर को अगर मैं लेट से हंड्रेड वाट्स कर देता हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी इंक्रीज़ होगी इंटेंसिटी, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने लेट से कलर्स का वाइट ना करना हो, कलर चेंज करना हो, तो आप कलर को दबाएँ और कलर आप कोई भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब वो जो ऑब्जेक्ट पे लाइट पड़ी है वो उस कलर की लाइट पड़ी है, ठीक है। प्लस में इन चीज़ों को भी आप रहने दें, ठीक है, थोड़ी सी एडवांस चीज़ें इनको ये आज से अभी फ़िलहाल हमें काम में नहीं आएंगी। अभी सिर्फ हम फिफ्टी इंटेंसिटी रख लेते हैं, ठीक है, लेट से, और कलर्स का हम वापस वाइट पे ले आते हैं। इसको बाय the way अगर आपने एग्जैक्टली वाइट पे लाना है, ऐसे आप ऐसे करने से बेहतर है कि सैचुरेशन की एस वाली जो वैल्यू है ना, इसको ज़ीरो कर दें और एच वाली वैल्यू को भी ज़ीरो कर दें, ठीक है। और वी को हंड्रेड परसेंट रहने दें, ये एग्जैक्टली आपको ऑटोमेटिकली आपका वाइट कलर बन जाता है। अगर मैं इसको ऐसे ले जाऊँ और ये आप देख सकते हैं काफ़ी हमें अच्छी लाइटिंग लग रही है, लेकिन इसको थोड़ा सा हम इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। अब ये हो गई पॉइंट लाइट। लाइटिंग जो हम यूजुअली यूज़ करते हैं पॉइंट लाइट नहीं होती, क्योंकि पॉइंट लाइट इतनी ज़्यादा रियलिस्टिक नहीं लगती। हम जो असल में लाइट यूज़ करते हैं ना, मैं इन दोनों को अगर डिलीट करूँ, हम असल में लाइट यूज़ करते हैं एरिया लाइट। अगर मैं लाइट में जाऊँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं एरिया लाइट, एक सेकंड, ठीक है, एरिया लाइट में ऐड करता हूँ, जी एक्स इधर ले आऊँ, जी जी ऊपर ले जाऊँ, ठीक है। आप देख सकते हैं इसमें ना क्या होता है, इसमें एक पॉइंट से लाइट नहीं आ रही होती, एक पूरा एरिया होता है जिस पूरे एरिया में से लाइट आ रही होती है। अब आपने लेट से एरिया इंक्रीज़ करना है, एस दबाएँ और स्केल अप कर सकते हैं आप इसे आराम से। प्लस में ये आप देखेंगे ये लाइन इसमें से निकल रही है और ये येलो कलर का डॉट है, इसका क्या काम है? ये बेसिकली आपकी लाइट की डायरेक्शन को चेंज करता है, ठीक है। जो पॉइंट लाइट होती है उसमें यूनिवर्सली लाइक हर जगह पर लाइट जा रही होती है उसमें से। जिस तरह एक बल्ब होता है, बल्ब में से तो हर जगह लाइट जा रही होती है ना, ये सिर्फ एक डायरेक्शन में लाइट फेंकता है, ठीक है। आ, तो इसको मैं अगर पकड़ के यहाँ पे ले आऊँ लेट से यहाँ पे, ठीक है, तो ये मतलब ये जो लाइट है ना ये फिर इसको इस पर एक्ट करेगी, ठीक है, इस पर डायरेक्टली मतलब फोकस्ड है इस पर। तो अगर मैं लेट से इसे यहाँ पे, ये चले यहाँ पे अगर मैं ले जाऊँ, ठीक है, और फिर मैं इसका फोकस जो है यहाँ पे कर दूँ, और इसकी जो पावर है, बाय द वे पावर और कलर की कलर की सेटिंग्स जो हैं वो एरिया लाइट में भी सेम ही होती हैं। अगर मैं इसे एक लेट से कर देता हूँ फिफ्टी वाट्स कर देता हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी इसमें अच्छा लुक दे रहा है ये, ठीक है। अब यूजुअली होता ही है लाइटिंग ना आपने सीधा ऊपर से या सामने से नहीं मारनी होती, ठीक है, क्योंकि उसमें फिर आपको लुक इतना अच्छा नहीं आता। मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। अच्छा, अब एग्जांपल के तौर पे आप इस इमेज को देखें, ठीक है, इस इमेज में क्या हो रहा है कि इस इमेज में बिल्कुल सीधा आगे से लाइट आ रही है, ठीक है, जो, जो आप देख सकते हैं कितना बुरा लुक आ रहा है, क्योंकि हर जगह नेक भी सेम सेम नेक को भी सेम लाइट लगी हुई है, फेस को भी सेम लाइट है, हेयर बालों को भी सेम लाइट है, ठीक है, तो इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट नहीं क्रिएट हो रही, ठीक है। प्लस में एक और बात है कि आपके जो शेडोज़ है ना, शेडोज़ यहाँ पे बन रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे नोज़ की जगह पे शेडोज़ बन रहे हैं, जो मतलब फेस का जो बैड फॉर्म है ना उसको हाईलाइट कर रहे हैं, ठीक है। आ, अगर आप फॉर एग्जाम्पल इसके कॉन्ट्रास्ट में इसको देखती हैं, इसको देखते हैं, ठीक है, तो इससे होगा ये कि इसमें जो लाइट है ना वो ऊपर की तरफ प्लेस हुई हुई है, ठीक है, मतलब समझ इस जगह पे प्लेस हुई है, ठीक है, जिस तरह हमने किया ना यहाँ पे कि ये जो सब्जेक्ट हमारे यहाँ पे, ठीक है, ये समझो वो लड़की है, ठीक है, और आपकी जो लाइट है ना वो तकरीबन यहाँ कहीं प्लेस हुई हुई है। इसको अगर मैं रोटेट करता हूँ जी एक्सिस पे इस तरह से, और फिर मैं इसे एक्स में थोड़ा पीछे ले आता हूँ, समझे इस तरह से लाइट वो प्लेस हुई हुई है, ठीक है। इससे होता क्या है कि इससे ना आपका जो फेस का जो फॉर्म है बहुत अच्छा हाईलाइट होता है, ठीक है। और अगर आप इसकी बात करते हैं तो बहुत ही लाइक साइड पे ले गए, ठीक है, प्लस में इसकी इंटेंसिटी जो है ना, इंटेंसिटी इंक्रीज़ हुई है लाइट की, और प्लस में जो साइज़ है लाइट की वो छोटी है। अब मैं आपको बताता हूँ साइज़ से क्या फ़र्क पड़ता है। जितनी आपकी लाइट छोटी होगी ना साइज़ उसकी, अगर मैं छोटी करता हूँ उसके जो शेडोज़ होंगे ना, अभी आपको क्या पता फील ना हो रहा हो, लेकिन उसके शेडो ज़्यादा हार्श बनते हैं। अभी आप देख सकते हैं ये जो शेडो है ना काफ़ी हार्श बन रहा है, ठीक है। अगर मैं इसे इंक्रीज़ करता हूँ साइज़ को तो देख सकते हैं हल्का सा सॉफ्ट हो गया ये, ठीक है। जब हम प्रॉपरली असली रेंडर इंजन में हम साइकिल्स में से रेंडर करेंगे तो क्वालिटी और बेहतर हो जाएगी, लेकिन अभी आप देख सकते हैं थोड़ा फ्लिकरिंग कर रही है हल्की सी, जो क्वालिटी का मसला है, तो ये इंशाल्लाह हल हो जाएगा। लेकिन अगर मैं इसकी साइज़ बहुत ही छोटी कर देता हूँ, ये देख सकते हैं आप कितना शार्प हमारा ये एरिया बन गया। लेकिन अगर हम शेडो वाला एरिया और अगर हम इसे बहुत ही इंक्रीज़ कर दें, फिर आप देख सकते हैं कितना लाइक ये बहुत ही ब्लर हो गया, बहुत ही सॉफ्ट हमें लाइटिंग दे रहा है। तो यूजुअली अगर आपको इंसानों के रेंडर्स करने हैं या फॉर एग्जांपल किसी प्रोडक्ट के करने हैं, ठीक है, जैसे परफ्यूम के, तो फिर आपको सॉफ्ट लाइटिंग चाहिए होती है। अगर आपने नेचर के रेंडर्स करने हैं, आउटडोर रेंडर्स करने हैं, उसमें तो क्या होता है, सन आपकी आपका जो ओनली लाइट सोर्स होता है वो सन होता है, ठीक है। तो उसमें तो आपको हार्श लाइटिंग करनी पड़ती है बिकॉज़ उसमें सन का जो रेडियस होता है अर्थ के कंपैरेटिवली काफ़ी कम होता है। तो आप देख सकते हैं ये एक दूसरे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब इसका एग्जाम्पल अगर हम ले लें, इसमें क्या है कि इसमें सिर्फ एक लाइट, एक साइड से लाइट हमें लग रही है हमारे फेस पे, यहाँ से बहुत ज़्यादा डार्क है। अब इसमें क्या हो रहा है, ये डिपेंड करता है आपके पर्पज़ पे। अगर आपने लेट से कोई बहुत ही कोई हॉरर काइंड ऑफ रेंडर बनाना है, ठीक है, तो फिर इस तरह की लाइटिंग चल सकती है जिसमें कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा हो। लेकिन अगर आपने कोई ब्यूटी शॉट करना है तो उसमें क्या होगा कि उसमें आपने फिल लाइट ऐड करनी होगी। अब मैं आपको बताता हूँ फिल लाइट होती क्या है। अब फॉर एग्जांपल यहाँ से आपने रेंडर, यहाँ से आपने लाइट लगा दी, ठीक है। अब इसका सीन ये हो रहा है कि इस जगह से आप देख सकते हैं बिल्कुल ही डार्क है, यहाँ से बिल्कुल ही डार्क है, ठीक है। तो इसको फिल करने के लिए हमें एक और लाइट बनानी पड़ेगी। अगर मैं इसे शिफ्ट डी करता हूँ और मैं इसे वाई ऐसे ले जाता हूँ, फिर मैं एक्स की तरफ ले जाऊँ, थोड़ा सा अगर मैं जी जी करके नीचे ले आऊँ और ऐसे रोटेट करके ऐसे पीछे ले जाऊँ, और फिर मैं इसका जो एम है वो यहाँ पे रख दूँ फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं ये जो है ना, इसकी थोड़ी इंटेंसिटी कम करनी पड़ेगी। आपकी फिल लाइट की हमेशा जो इंटेंसिटी होती है ना वो थोड़ी कम होती है आपकी की लाइट से। इसको की लाइट कहते हैं, जो मेन लाइट आपकी होती है ना। समझिए अगर यहाँ पे हम रख दें और इसकी इंटेंसिटी जो हम टेन कर दें, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये वाले एरियाज़ उतने डार्क नहीं है, ठीक है। अगर हम लेट से यहाँ से रेंडर, यहाँ से हम जो हमारा फाइनल रेंडर है वो हम देखते हैं, तो फिर ये अगर मैं इस लाइट को हाइड कर दूँ, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही डार्क है, ठीक है। ये अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि हमारी, हम कोई हॉरर रेंडर की तरफ नहीं जा रहे ना, हमें तो लाइक अच्छा लाइक ऐसे दिखाना है। तो इसमें अगर हम ऐड करते हैं वो, by the way hide H से होता है, एच कीबोर्ड पे दबाएंगे और ऑल्ट एच दबाएंगे ना अगर आप कीबोर्ड पे, तो फिर अनहाइड हो जाएंगी जितनी भी चीज़ें आपकी हाइड हुई हुई होंगी, ठीक है। तो ये आपका इसका सीन है। तो अभी मैं जो आपको बता रहा हूँ वो उसको कहते हैं थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप, ठीक है, थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप। अभी हमारे पास दो लाइट्स हैं, तो थ्री तीसरी लाइट कौन सी होगी? पहली लाइट होती है आपकी की लाइट, दूसरी लाइट होती है आपकी फिल लाइट, तीसरी लाइट जो होती है ना वो आपकी होती है बैक लाइट, ठीक है, उसे रिम लाइट भी कुछ लोग कहते हैं। अगर मैं एक और लाइट ऐड करूँ या इन्हीं को लाइक डुप्लीकेट कर लेते हैं, शिफ्ट डी और शिफ्ट जी ताकि एक्स और वाई एक्सिस में मूव करूँ, और फिर इसका मैं जो एम है पीछे से कर दूँ। ये होती है बिल्कुल पीछे से आ रही होती है लाइट, ठीक है, और यूजुअली थोड़ा नीचे से भी आ रही होती है। तो इसका पर्पज़ जो होता है ना, अगर मैं इसकी इंटेंसिटी हंड्रेड कर दूँ, वो होता है कि एक सेकेंड, इसको अगर मैं पोजीशन थोड़ा सा इस तरह से करूँ कि ये चलिए यहीं पे कर देता हूँ। अगर मैं लेट से यहाँ से रेंडर कर रहा हूँ, ठीक है, तो अगर मैं इसको हाइड करूँ इस लाइट को, तो आप देख सकते हैं यहाँ से ना कोई हाईलाइट नहीं हो रहा। फॉर एग्जांपल अगर ये बैकग्राउंड पूरा ब्लैक होता, ठीक है, अगर मैं इस बैकग्राउंड को ब्लैक करूँ, ये मैं बाय the way आपको बताऊँगा बैकग्राउंड को ब्लैक करना, अभी आप इसको इस पर गौर ना करें इतना।
आप देख सकते हैं अगर मैं इन व्यू पोर्ट गाइड्स को ऑफ़ करूँ, सिर्फ अगर ये रेंडर हम देखें तो यहाँ से ना हल्की सी जो अगर आपका पीछे में बैकग्राउंड में कुछ ग्रेडियंट लगा देता ना तो इतना ज़्यादा डिफ्रेंशिएट ना होता हमारा बैकग्राउंड से, ठीक है। अगर मैं ऑल्ट एच दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये हल्की सी जो लाइट आ रही है ना आखिर में, हल्की सी जो ये सेपरेशन आ रही है यहाँ से भी अगर आप देख सकते हैं, अगर मैं एच दबाऊँ तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही ब्लैक हो गया, ठीक है। और ये ऑल्ट एच करूँ तो हल्की सी जो लाइट आ रही है, बहुत सटल इफेक्ट होता है, लेकिन इसकी वजह से हम एक बैक लाइट ऐड करते हैं। अ, अगर हम इन चीज़ों को वापस लाएँ और बैकग्राउंड को अगर हम वापस जैसा था पहले वैसे ही कर दें, ये मैं आपको बताऊंगा कि बैकग्राउंड हम किस तरह चेंज कर सकते हैं अपना सारा वो बाद में, अ, अभी के लिए इतने काफ़ी है। अच्छा, तो अ, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप बन गया, ठीक है। ये की लाइट कहते हैं इसे, इसे फिल लाइट कहते हैं, इसे रिम लाइट कहते हैं। अगर आप किसी फोटोग्राफी में जाते हैं, अगर आप कोई फिल्म मेकिंग कर रहे हैं तो उसमें भी आपका एग्जैक्ट यही फिलोसफी जो यूज़ होती है। अभी ये बहुत ही फेमस लाइटिंग सेटअप है, इनफैक्ट सबसे ज़्यादा फेमस यही है, थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप, ठीक है। यहाँ पे की लाइट आती है आपकी, यहाँ पे आपका कैमरा होता है, यहाँ की लाइट होती है, यहाँ फिल लाइट होती है, यहाँ पे बैक लाइट होती है, ठीक है। आ, आप देख सकते हैं ये जो बैक लाइट है वो ये हल्की सी जो लाइट लाइट आ रही है ना पीछे से, हल्का सा जो ये हाईलाइट करी है इसके फॉर्म को, इसको कहते हैं रिम लाइट। और इवन आप रिम लाइट किसी और कलर की भी कर सकते हैं, जैसे इस पिक्चर में यहाँ से ये जो है ये एक डिफरेंट कलर की लाइट आ रही है, तो ये आपका काफ़ी लाइक लुक को इम्प्रूव करता है। तो थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप ये हो गया। अच्छा, अब मैं आपको इंट्रोड्यूस करूँगा इन रेंडर मोड से, रेंडर प्रीव्यू मोड जिन्हें कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम जो नॉर्मली जिस मोड में यूजुअली मॉडलिंग करते हैं, जिसमें चीज़ें बनाते हैं हम, वो होती है होता है ये वाला मोड, ठीक है, व्यू पोर्ट शेडिंग मोड कहते हैं इसे, ठीक है। अब अगर आपने लेट से इसकी जो टोपोलॉजी है, इसकी वायर फ्रेम्स जो हैं वो आपने देखने हैं, तो फिर आप इस मोड को दबाएंगे और फिर आप आप देख सकते हैं जिस जो भी इसमें लाइंस होंगी ना, इसमें कट्स होंगे जहाँ पे भी इस थ्री डी मॉडल में, वो आपको नज़र आ जाएंगे। अभी के लिए मैं इस लाइट्स इन लाइट्स को हाइड कर देता हूँ ताकि आपको तंग ना करें बीच में, ठीक है। आप देख सकते हैं इनके सारी जो भी वायर फ्रेम्स हैं वो नज़र आ रहे हैं आपको, ठीक है। अ, अगर मैं नॉर्मली इस मोड में आऊँ और फिर अगर मैं इस मोड में जाऊँ ना, इसको कहते हैं look dev mode. Look dev mode में क्या होता है, आपके जितने भी मटीरियल्स होते हैं ना सारे नज़र आते हैं। अभी के लिए क्या हमारे पास कोई मटीरियल नहीं है इसमें, मटीरियल्स हम बाद में ऐड करेंगे ताकि लाइक वो फिर इसमें कलर्स वगैरह आ जाते हैं और फिर सारा कुछ वो रियलिस्टिक किस तरह बनाते हैं वो मटीरियल्स का काम होता है। अगला यहाँ पे आता है, इसको कहते हैं रेंडर्ड मोड, ठीक है। रेंडर्ड लुक में क्या होता है कि आपकी जो भी लाइटिंग होती है सारा कुछ वो उसमें शो कर रही होती है। अगर मैं लाइट्स को वापस ऑन कर दूँ तो आप देख सकते हैं इस मोड में हम पहले थे। अभी अच्छा तो लग रहा है लेकिन बात यह है कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा। <laughs> आ, उसकी रीज़न ये है कि आ, अभी हम एक रेंडर इंजन में, ठीक है, रेंडर इंजन होता है आ, जो आपको आपके इमेज को रेंडर रेंडर कर रहा होता है, ठीक है। अब अभी जो जैसे हम रेंडर इंजन में है ना, अगर हम इस सेटिंग्स में आते हैं रेंडर प्रॉपर्टीज़ में, आ, अभी आप देख सकते हैं ईवी है, ईवी रेंडर इंजन में हम, ठीक है। अगर हम साइकिल्स में जाते हैं ना तो साइकिल ज़्यादा रियलिस्टिक होता है इससे, लेकिन वो रेंडर होने में टाइम भी ज़्यादा लेता है, ठीक है। यूजुअली जो सारे रेंडर्स मैंने पोस्ट किए हैं वो साइकिल्स में ही बने हुए होते हैं। साइकिल्स आप देख सकते हैं इसमें नॉइज़ आ गया था हल्का सा, लेकिन ये लग बहुत बेहतर है ना, काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है काफ़ी। तो अगर हम इसे मूव करते हैं तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही नॉइज़ी हो जाता है, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता सही होता है, ठीक है।
अब देख सकते हैं ये काफ़ी शुरू में नॉइज़ी होता है बहुत ज़्यादा। तो इसको कहते हैं साइकिल्स रेंडर इंजन। और जब जो भी चीज़ आप रेंडर करेंगे ना, मेजॉरिटी चीज़ें आप इसी में रेंडर करेंगे साइकिल्स रेंडर इंजन में। अब मैं आपको ये मैंने इंट्रोड्यूस अभी इसलिए किया है क्योंकि मैं एक और लाइटिंग मेथड आपको इंट्रोड्यूस करना चाह रहा था, जो कि आप यूजली आउटडोर रेंडर्स के लिए और कुछ मतलब रेंडर्स के लिए जो ज़्यादा रियलिस्टिक होते हैं उनके लिए आप यूज़ करेंगे। उसको कहते हैं एच डी आर आई, ठीक है। एच डी आर आई का मतलब जो होता है वो होता है हाई डायनामिक रेंज इमेज, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे एनवायरनमेंट पे आऊँ ना तो ये जो वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सरफेस जो है ना, ये आपके पूरी पूरा जो वर्ल्ड है ना, पूरा जो मतलब इसमें जो आपका बैकग्राउंड है उसके कलर को डिफाइन करता है, ठीक है। अगर मैं इसके कलर को आऊँ, यहाँ पे कलर पे क्लिक करूँ और इसको चेंज करूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं ऐसे इसका जो आ, मतलब जो ब्राइटनेस है इंक्रीज़ करूँ और कलर को किसी किसी भी तरह का कर दूँ, तो तो फिर आप देख सकते हैं अगर मैं लाइटिंग को ऑफ भी कर दूँ ना, इन सारी इन सारी लाइट्स को अगर मैं हाइड भी कर दूँ, फिर भी आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ना उस पर उस लाइट का इफेक्ट आ रहा है, जो मतलब ये सरफेस पे कलर है, ठीक है। इसके आप स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं, अगर मैं टू करूँगा तो ये डबल ब्राइट हो जाएगा, ठीक है। आ, लेकिन ये यूजुअली हम अगर एच डी आर आई नहीं यूज़ करें ना तो इसको हम ब्लैक पे रखते हैं, ठीक है, बिल्कुल ब्लैक पे रखेंगे ताकि जो हमारी लाइट्स है ना वही सिर्फ हमारी ऑब्जेक्ट को अफेक्ट करें, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितना ही हमारा अच्छा इसमें लुक दे रहा है हमें, ठीक है। अब हम आते हैं एच डी आर आई की तरफ। एच डी आर आई होता है एक इमेज होता है, ठीक है, थ्री सिक्सटी डिग्री इमेज होता है जिसको आप यूज़ करते हो अपने सीन को लाइट करने के लिए। अब ये इमेजेस आप खुद बना सकते हो, लेकिन हम यूजली डाउनलोड करते हैं इमेजेस, ठीक है। अगर मैं सर्च करूँ एच डी आर आई, नहीं सिर्फ एच डी आर आई अगर मैं सर्च करूँ तो फिर आप देख सकते हैं ये सबसे ऊपर जो वेबसाइट आएगी पॉली हेवन, इसको मैं ओपन करूँगा। यही वेबसाइट होती है जिससे यूजली हम डाउनलोड करते हैं बिकॉज़ इसमें फ्री आपको एच डी आर एस मिल जाते हैं, बाकी वेबसाइट से आपको पेड मिलते हैं। आ, तो अगर आप वो लेना चाहते हैं आपके पास वो ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो अगर हम इसमें ब्राउज एच डी आर आईज में जाएँ तो आप देख सकते हैं ये सारे हमारे पास ना H D R I images पड़े हुए हैं, ठीक है। अब इन इमेजेस का पर्पज़ ये है कि इनमें जो लाइट्स है ना वो आपके ऑब्जेक्ट को लाइट करेंगी, ठीक है। अब मुझे पता है शुरू में थोड़ा कॉन्सेप्ट ये अजीब लगता है, लेकिन जैसे ही मैं इंपोर्ट करूँगा ब्लेंडर में तो आप समझ जाएंगे। तो कोई भी हमें एच डी आर आई से पसंद आ गए, फॉर एग्जांपल अगर हमें ये वाला एच डी आर आई पसंद आ गया, ठीक है, तो फिर हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ पे जाके ना डाउनलोड का बटन दबा देंगे। अब इसकी क्वालिटी आप देख लीजिएगा, अगर आपका पीसी थोड़ा स्लो है तो आप थोड़ी कम क्वालिटी कीजिएगा, अगर आपका पीसी स्ट्रॉन्ग है तो आप लाइक सिक्सटीन के तक जा सकते हैं। मैं तो यूजली फोर के करता हूँ, उससे ऊपर मैं जाता नहीं हूँ। तो इसको वेट करें इसका डाउनलोड होने में, ठीक है। तो अब बात ये एच डी आर आई सेलेक्ट हम किस तरह करते हैं, कौन सा H D R I choose करते हैं हम। बात यह है कि आपका जो ऑब्जेक्ट है ना, जहाँ पे ज़्यादा सूट करता है ना, वो जिस जिस जगह पे सूट करता है वो वो वाला एच डी आर आई पिक करना चाहिए यूजली रियलिस्टिक लाइटिंग के लिए। अब हमारी परफ्यूम बॉटल है, परफ्यूम बॉटल हमारी ऐसे मतलब घास में तो नहीं पड़ी होगी ना, मतलब सेंस नहीं बनाता, तो ऐसे रोड पे भी नहीं पड़ी होगी ऑब्वियसली, किसी घर के अंदर होगी, यहाँ पर किसी स्टूडियो के अंदर होगी प्रेफरेबली, ठीक है। तो उस तरह की आपने चीज़ चूज़ करनी है। ये एक स्टूडियो भी देख सकते हैं, ये आप इस तरह का भी कर सकते हैं। um, तो यूजली आपने उसी तरह की चीज़ चूज़ करनी होती है जहाँ पे आपका object like it's likely to be found there, ठीक है। तो जब भी डाउनलोड हो गया तो हम इसे क्या करेंगे कि हम इसे लेट से डेस्कटॉप पे ले आते हैं।
ठीक है, यहाँ पे डेस्कटॉप में मैंने सेव कर लिया। तो अभी हम अगर मैं आके यहाँ पे आता हूँ ना सरफेस में, अब एच डी आर आई ऐड किस तरह करते हैं, इसका तरीका जो है ना आपने याद करना पड़ेगा तरीके, ठीक है। पहले हम रेंडर मोड से बाहर निकल जाते हैं बात हुए, तरीका आपने याद करना पड़ेगा, इसकी कोई एज सच लॉजिक है नहीं। इसमें हम बेसिकली एक टेक्सचर नोड ऐड करते हैं इसमें, ठीक है। इस येलो डॉट को आप दबाएँ, ठीक है, इन्वायरमेंट टेक्सचर को क्लिक करें और यहाँ पे ओपन में जाएँ और यहाँ पे आप जाके सेलेक्ट कर लें जहाँ भी आपने एच डी आर आई सेव किया था। अ, अगर मैं जाऊँ यहाँ पे ये, अ, फ़ोटो, अ, ब्राउन फ़ोटो स्टूडियो वन, ठीक है, इसको ओपन इमेज कर लूँ। अब आपका देख सकते हैं हमारे एच डी आर आई लोड हो गया है, लेकिन हमें कोई डिफरेंस फील नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि हम अभी अपने, अ, मॉडलिंग वाले मेन्यू में ना, मोड में, अगर मैं रेंडर्ड मोड में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये सारा जो बैकग्राउंड है ना वो असल में उस ऑब्जेक्ट, उस जगह का बन गया है, ठीक है। अब इसके अगर लाइट्स को भी मैं हाइड कर दूँ तो आप देख सकते हैं इसमें जनरली एक बहुत ही रियलिस्टिक जो लाइटिंग जिस तरह की होती है ना, अ, जिस तरह का, जिस तरह की लाइटिंग इस ऑब्जेक्ट पे आती है, अगर ये यहीं पे पड़ा होता, इसी जगह पे अगर ये ऑब्जेक्ट पड़ा होता, उस तरह की लाइटिंग इस पर आती तो वो आ रही है इसमें, ठीक है। सेव कर लें अपने प्रोजेक्ट को बाय द वे। तो ये ला-, ये जो एच डी आर है इतना ज़्यादा ख़ास नहीं लग रहा बिकॉज इसमें लाइक बहुत ही वाइट लाइटिंग है, ठीक है। अ, अगर हम फॉर एग्जांपल कोई और चूज़ करें, लेट्स से हम ये करते हैं क्रिसमस फ़ोटो स्टूडियो, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें थोड़ा सा कलर वेरिएशन ज़्यादा है, तो डाउनलोड करते हैं इसे, ठीक है। इसे डाउनलोड होने दें। अम, इसको ऐड करने का एक और भी तरीका होता है, नोड बेस्ड तरीका, लेकिन वो मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा बिकॉज थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। जब हम टेक्सचर्स की तरफ चलेंगे और हम properly like node work flow introduce कराएंगे तो फिर इंशाल्लाह मैं आपको वो तरीका भी बता दूंगा। अम, ओके, सो डाउनलोड हो गया अभी। अच्छा, आपने लेट से एच डी आर आई चेंज करना है तो फिर ये जो बटन है ना यहाँ पे, अ, ओपन इमेज, इसको आपने क्लिक करना है और फिर आपने कहीं भी जाके जो भी दूसरा आपने एच डी आर आई डाउनलोड किया है उसको आपने ओपन करना है। अब मैं इसको ओपन करता हूँ, देख सकते हैं ये आप थोड़ा सा बेहतर लग रहा है बिकॉज इसमें क्या है कि इसमें हल्की सी कलर वेरिएशन है, यहाँ से वाइट लाइटिंग है, यहाँ से येलो लाइटिंग है हल्की सी, बिकॉज वो वहाँ से येलो काफ़ी शेड आ रहा है इसका। तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी ये बेहतर लग रहा है, uh, इन माई ओपिनियन। तो आप कोई भी एच डी आर आई चूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस, इस स्पेसिफिक रेंडर के लिए ना हम एच डी आर आई यूज़ नहीं करेंगे। मैंने आपको सिर्फ दिखाना था कि ये भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है। अब मैं अपना आपको कुछ काम दिखाता हूँ जिसमें मैंने एच डी आर आई यूज़ किए हुए हैं। अच्छा, तो रिसेंटली अगर मैं अपने काम की बात करूँ तो ये जो है इसमें ये जो पीछे बैकग्राउंड है सारा, ये सारा एक एच डी आर आई ही है, ठीक है। अगर हम बात करें लेट से हम, आ, कौन से वाले में यूज़ किया था, अगर हम फॉर एग्जांपल बात करें इसकी, तो इसमें ये जो बैकग्राउंड है सारा ये वाला, ये तो टेबल तो मैंने खुद बनाई थी, लेकिन ये जो सारा बैकग्राउंड है ये आपका एच डी आर आई ही है। आ, अगर हम थोड़ा और पीछे, बल्कि नहीं ऊपर चलते हैं, हाँ ये, ये जो कोक का रेंडर था, ठीक है, इसमें ये जो बैकग्राउंड है ना सारा ये, ये एच डी आर आई ही है, ठीक है। और ये मैंने यहीं से इसी वेबसाइट से उठाए थे एच डी आर आई सारे। तो एच डी आर आई यूजली हम काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये भी एच डी आर आई है मेरे ख्याल में, हाँ ये इसका जो बैकग्राउंड है ना फॉरेस्ट वाला, बस मैंने एच डी आर आई इस, अ, सर्च किया for example H D R I forest, आराम से आप कोई भी डाउनलोड कर लें। तो मेरे ख्याल में यही वाला था। तो एनीवेज, तो कोई भी आप सेलेक्ट करके वो डाउनलोड कर सकते हैं आराम से। तो ये आपका हो गया। अभी इस रेंडर के लिए, इस स्पेसिफिक रेंडर के लिए हम एच डी आर आई को नहीं यूज़ करेंगे। तो जब मैं यहाँ पे क्रॉस दबाता हूँ तो ये देख सकते हैं पूरा पर्पल हो जाएगा। अब कोई भी चीज़ अगर पर्पल हो ना, कोई भी टेक्सचर आपको पर्पल हो ब्लेंडर में, उसका मतलब ये होता है कि कोई भी इमेज उसमें लोड नहीं हुआ हुआ, ठीक है। अ-, अगर इसको आपने बिल्कुल ही ख़त्म करना है तो आप इसको यहाँ पे इस क्रॉस को दबा सकते हैं ताकि टेक्सचर पूरा जो है, मतलब जो वर्ल्ड, अ, पूरा आपकी जो, अम, जो बैकग्राउंड उस पर लगा हुआ है वो सारी ख़त्म हो जाए। और आप ऑल्ट एच दबाएँ ताकि आपकी लाइटिंग जो है वो वापस आ जाए, ठीक है। अ, प्रोजेक्ट को सेव कर लें और हम इसी के साथ हम चलेंगे, यही हमारी लाइटिंग होगी। और अब हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ जो है टेक्सचर्स ऐड करना। अच्छा, अब सबसे पहले तो टेक्सचर्स और मटेरियल्स में डिफरेंस क्या होता है। टेक्सचर्स और मटेरियल्स में डिफरेंस ये होता है, मटेरियल्स वो होते हैं जो आप इन ऑब्जेक्ट्स के ऊपर लगाते हैं, और टेक्सचर्स वो होते हैं अगर आपने किसी इमेज को यूज़ करके, किसी इमेज के टेक्सचर, उसकी जो, अ, जो उसकी रफनेस होती है या उसके जो बम्प्स होते हैं उनको यूज़ करके आपने एक और नया टेक्सचर बनाया है, उसको कहते हैं टेक्सचरिंग, ठीक है। अब क्या पता आपको समझ ना आ रहा हो ये, लेकिन आपको मैं इंट्रोड्यूस इसको प्रॉपर्ली लाइक समझा दूंगा तो कोई मसला नहीं है। तो शुरू में हम मटेरियल्स के साथ, साथ स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब मैं लेट से इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये जो, अ, बॉल बना हुआ है अजीब, अ, अजीब तरीके का, इसको आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे मटेरियल प्रॉपर्टीज़ लिखा आएगा, इसको आप क्लिक करें। अब यहाँ पे ना ये आपको बाय the way नज़र नहीं आएगा, ये वाली चीज़ है ना, ये प्लगइन है, ये हम बाद में इंस्टॉल करेंगे, इसको अभी आप इग्नोर करें, आपको सिर्फ ये वाली चीज़ अभी नज़र आएगी, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आपके जितने भी इस मटीरियल्स इस ऑब्जेक्ट पे लगे हुए हैं ना, वो आपको नज़र आएंगे। अभी हमारे पास एक भी मटीरियल नहीं है तो हमें ऑब्वियसली कुछ भी नहीं नज़र आ रहा। अगर हमने नया मटीरियल क्रिएट करना है तो यहाँ पे आप न्यू बटन को क्लिक कर सकते हैं, और अगर आपने कोई ऐसा मटीरियल यूज़ करना है जो पहले से क्रिएट हुआ हो, फिर आपने इस लिस्ट को क्लि-, क्लिक करना है। लेकिन अभी हमारे पास कोई मटीरियल्स बने हुए हैं नहीं, ठीक है। तो, अ, इसलिए मैं इसको न्यू क्लिक करूँगा। न्यू क्लिक किया, आप देख सकते हैं कोई डिफरेंस नहीं आएगा। अ, इसके लिए बाय the way हम इस मोड में चले जाते हैं ताकि हम आराम से मटीरियल्स को देख सकें और हमारा जो कंप्यूटर है वो स्लो डाउन भी ना हो। अ, इसको लेट से हम नेम कर देते हैं बॉडी, ठीक है, परफ्यूम की बॉडी है ये। तो बेस कलर जो है ना, अभी बहुत ज़्यादा सेटिंग्स आपको लग रही होंगी कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, मैं आपको सारा लाइक एक्सप्लेन कर दूंगा। प्लस में इसमें मोस्टली जो चीज़ें ना हम यूज़ भी नहीं करेंगे, वो लाइक बहुत ही एडवांस होती है, आगे चल के इंशाल्लाह हम करेंगे। तो सबसे पहले बेस कलर, इस पर आप ऑब्वियसली बहुत सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, काफ़ी आप, अ, समझ सकते हैं ऐसे कि कोई भी आप कलर करेंगे वो उस कलर का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं जैसे येलो करता हूँ और फिर रेंडर करता हूँ उसे, आप देख सकते हैं काफ़ी रियलिस्टिक येलो लग रहा है, ठीक है। अ, अगर मैं फॉर एग्जांपल इसे किसी तरह का लेट से ब्लू करता हूँ तो ब्लू भी हो जाएगा। अभी मैं क्या करूँगा, सैचुरेशन को ज़ीरो कर दूँगा, ह्यू को ज़ीरो कर दूँगा और लाइक ग्रे कलर मैं इसे दे दूँगा, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। अभी के लिए, बाद में इंशाल्लाह इसे चेंज करेंगे। अगर हम नीचे आते हैं, सब सरफेस को अभी आप इग्नोर करें। मेटालिक, मेटालिक काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। अ, इसको अगर आप इंक्रीज़ करेंगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट है वो ज़्यादा एक मेटल की तरह लग-, लगने लग जाएगा। और आगे चल के जब हम गाड़ियों को टेक्सचर करेंगे तो हम उसमें जो व्हील्स होते हैं गाड़ियों के, वो लाइक मेटालिक शाइनी लुक होता है उनका। अगर मैं आपको ये लेटेस्ट रेंडर में दिखाऊं, ये जो टेक्सचर है यहाँ पे जो आपको नज़र आ रहा है काफ़ी रियलिस्टिक है और काफ़ी, अ, लाइक मेटालिक है बेसिकली। इसमें भी अगर आप देखें, एक सेकेंड, अ, ये एनिमेशन अगर मैं प्ले करूँ, इन टायर्स पे आप गौर कीजिएगा जहाँ पे अगर नज़र आते हैं, ये देख सकते हैं ये लाइक मेटालिक टेक्सचर है, इसमें रिफ्लेक्शन भी हो रही हैं, रफनेस भी काफ़ी इसकी कम है। तो ये हम टेक्सचर्स इंशाल्लाह बनाना सीखेंगे आगे चल के, ठीक है। तो अभी के लिए ये हो गया। अगर आप मेटालिक को ख़त्म करते हैं तो ये बिल्कुल ये एक प्लास्टिक और इस तरह का लगेगा। अगर आप मेटालिक इंक्रीज़ करते हैं तो एक मेटल की तरह लगेगा। स्पेकुलर को आपने बिल्कुल हाथ नहीं लगाना, बिकॉज स्पेकुलर क्या होता है, कितनी रिफ्लेक्शन आपका ऑब्जेक्ट में आ रही है, ठीक है, उसको हम कंट्रोल करते हैं इस रफनेस से, ठीक है। रफनेस अगर आप कम करेंगे तो ऑब्वियसली आपका जो है वो ज़्यादा एक ग्लास की तरह लगने लग जाएगा और ज़्यादा इसमें शाइनी रिफ्लेक्शन होंगी। अगर आप रफनेस को बिल्कुल ही इंक्रीज़ कर देते हैं फिर आपका बिल्कुल ये डल कलर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यूजुअली रफनेस ना किसी चीज़ में ज़ीरो होती है रियल लाइफ में, और ना ही किसी चीज़ में बिल्कुल ही वन होती है, बिल्कुल इतना भी रफ कोई चीज़ मतलब एज सच होती नहीं है, ठीक है, except for like rubber I think. तो यूजुअली आपने ज़ीरो को बिल्कुल अवॉइड करना है। इवन अगर आप गाड़ी बहुत कोई शाइनी गाड़ी बना रहे हो उसमें आपने थोड़ी सी रिफ्लेक्शन रखनी होगी ताकि हल्का सा वो रियलिस्टिक इफेक्ट आए कि यार हल्का सा मतलब थोड़ा सा ब्लर हो जाती है रिफ्लेक्शन आपकी, बिल्कुल ही लाइक शार्प नहीं है अगर आपने रियलिस्टिक लुक के लुक आपने देना है ऐसे। तो ये रफनेस हो गया। रफनेस को अगर हम थोड़ा इंक्रीज़ कर दें अभी के लिए, इतना I think ठीक रहेगा। अगर हम नीचे आते हैं तो ये sheen, sheen tint, clear coat वगैरह इन सबको आप इग्नोर करें, काफ़ी लाइक एडवांस चीज़ें हैं। ट्रांसमिशन जो है, ट्रांसमिशन होता है ग्लास के लिए। अगर मैं ट्रांसमिशन को इंक्रीज़ करता हूँ आप देख सकते हैं ये बेसिकली ग्लास बन गया है। अभी लाइटिंग हमारे पास इतनी ज़्यादा वो नहीं है जो ग्लास को सपोर्ट करे। अगर मैं इसमें एच डी आर आई दोबारा ऐड करता हूँ आपको दिखाने के लिए, H D R I environment texture open, अब कहीं पे भी आप जाके एच डी आर आई सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने अपनी पूरी एच डी आर आई की लाइब्रेरी बनाई हुई है जिसमें मैं सारे जो जितने भी एच डी आर आई मैं यूज़ करता हूँ यूज़ करता हूँ यूजुअली सारे मैंने इसमें डाले हुए हैं। आप भी इस तरह की लाइब्रेरी बना सकते हैं। अब ये देख सकते हैं ग्लास हमारा बन गया, लेकिन काफ़ी रफ़ है हमारा। तो ग्लास अब जब आप यूजुअली बनाएंगे तो आप इसकी रफनेस को काफ़ी कम रखेंगे ताकि रियलिस्टिक ग्लास लगे। अभी देख सकते हैं ये ग्लास बन गया, प्लस में इसका जो बेस कलर है, बेस कलर को भी अगर हम इंक्रीज़ करें आप देख सकते हैं आप बिल्कुल ये नॉर्मल जिस तरह ग्लास होता है उस तरह का आपको लुक दे रहा है, ठीक है। ग्लास में ऑब्वियसली और भी काफ़ी सेटिंग्स होती हैं जो आपको जहन में रखनी पड़ती हैं। ग्लास बनाना और प्लस में पानी बनाना, इन दोनों चीज़ों का टेक्सचर काफ़ी मुश्किल होता है बनाना ना यूजली। अभी आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा रियलिस्टिक लग नहीं रहा है ये, तो मैं हम इंशाल्लाह बाद में ग्लास को भी होपफुली कवर करेंगे। तो अभी अगर मैं इसे अनडू करूँ, कंट्रोल ज़ी से अनडू होता है बाय द वे अगर आपको नहीं पता तो। ट्रांसमिशन को मैं ज़ीरो ले आऊँ वापस तो ये नॉर्मल जैसे हमारा टेक्सचर था पहले वैसे बन गया। तो एमिशन जो है, एमिशन है आपने फॉर एग्जांपल किसी ऑब्जेक्ट को लाइट बनाना है, किसी ऑब्जेक्ट में से लाइट निकल रही हो, फिर आपने इस एमिशन की यूज़ करना है, ठीक है। एमिशन को अगर अभी ये देख सकते हैं आप ब्लैक है, अगर मैं इसे वाइट कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं इसमें से लाइट निकल रही है। अगर मैं इसके सामने कोई और ऑब्जेक्ट प्लेस करता हूँ ना, जैसे मैं अगर एक क्यूब ऐड करता हूँ और इसको मैं आगे ले आता हूँ जी, तो इसकी लाइट ना, इसकी लाइट इस ऑब्जेक्ट पे भी लगेगी, ठीक है। इसकी हर ऑब्जेक्ट में से जो लाइट निकल रही होती है वो दूसरे ऑब्जेक्ट को भी अफेक्ट करती है, ठीक है। तो अब इसको अगर मैं आ, तो इसकी अगर मैं स्ट्रेंथ इंक्रीज़ करना चाहूँ, एमिशन स्ट्रेंथ जो है इसको अगर मैं लेट से थ्री कर दूँ तो ये इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। और इसका कलर भी मैं चेंज कर सकता हूँ, कलर इसका मैं लेट से येलो कर दूँ। अब अगर मैं ऑब्जेक्ट ऐड करूँ तो आप देख सकते हैं इस पर फिर येलो लाइट इफेक्ट करेगी इसे, ये देख सकते हैं पूरा ये येलो हुआ हुआ है आगे से, ठीक है। तो इस तरह से आप अगर आपने लेट से लाइट नहीं यूज़ करनी कोई, आपने लेट से लाइट नहीं यूज़ करनी तो आप प्लेन बना के एक, ठीक है, आप प्लेन ऐड करें, ऐड अ प्लेन, ठीक है। इस पर आपने टेक्सचर ऐड करना है जो आपका जिसमें आपकी वो हो एमिशन ऑन हुई हो, ठीक है आपकी। अब अभी लेट से मैंने इस प्लेन को ये टेक्सचर देना है, ठीक है, ये मटीरियल ऐड करना है प्लेन पे मैंने, लेकिन मैं दोबारा से बनाना नहीं चाह रहा पूरा। तो फिर क्या करूँगा मैं इस इस मेन्यू में आऊँगा और ये बॉडी वाला जितने भी मटीरियल्स हमारे पास होंगे ना उस उस सीन में, लेट से बॉडी वाला मटीरियल हमारे पास अवेलेबल है, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो इस पर भी यही मटीरियल लग जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। जी जी अगर मैं इसे नीचे ले जाता हूँ तो ये हमारे पास टेक्निकली एक लाइट ही बन गई है हमारे पास, ठीक है। इसके आप एमिशन वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस ये इसका फ़ायदा ये होता है दोनों तरफ से लाइट होती है, ठीक है। इन एरिया लाइट्स का नुकसान थोड़ा सा ये कह सकते हो कि सिर्फ एक तरफ से ही लाइट निकलती है। तो अगर आपको एक तरफ से ही चाहिए तो फिर आप एरिया लाइट्स यूज़ करें, दोनों तरफ से चाहिए तो फिर आप आ, किसी ऑब्जेक्ट पे एमिशन ऐड कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल आपने लेट से गाड़ी की हेडलाइट्स बनानी है, अब हेडलाइट्स की जगह पे आप लाइटें तो नहीं छोटी छोटी जाके लगाएंगे ना, आप उसी ऑब्जेक्ट को जो हेडलाइट वाला ऑब्जेक्ट होगा उसको आप जाके उसमें ऐड कर देंगे। फॉर एग्जांपल इस रेंडर को आप लें, ठीक है, तो ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ना, जो ये लाइनें हैं लाइटों की, इस इस ऑब्जेक्ट में ना मैंने जाके एमिशन नोड लगा दिया, एमिशन मतलब एमिशन टेक्सचर लगा दिया बेसिकली, ठीक है। तो इसी तरह इसमें काम करता है ये। अभी के लिए हमें ऑब्वियसली इस <laughs> परफ्यूम बॉटल में से लाइट नहीं चाहिए हमें, तो आप आइदर इसको ब्लैक कर दें या फिर आप एमिशन स्ट्रेंथ को ज़ीरो कर दें जाके, दोनों सेम काम ही करेंगे। अल्फ़ा इसको अभी अभी छोड़ दें, ठीक है। नॉर्मल वगैरह ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आगे चल के जब हम नोड्स को इंट्रोड्यूस करेंगे। तो अभी के लिए आप देख सकते हैं ये हमारा बहुत ही बेसिक मटीरियल बन गया। तो अब हम जाके ना सब चीज़ों पे ये मटीरियल ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब लेट से हमें जो कवर है, कवर हमने बनाना है ग्लास का, नया मटीरियल ऐड करते हैं, इसको हम नाम रखते हैं ग्लास। अभी क्या पता बाय द वे आपको थोड़ी चीज़ें मुश्किल लग रही हों, इसलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा सारी वीडियोस को दो तीन दो दो तीन तीन बार देखें। प्लस में आप ये करें कि सारी वीडियोस को आहिस्ता आहिस्ता करके लाइक पॉज करके बार बार और करें और साथ साथ लाइक फॉलो भी करें उन वीडियोस को, ताकि आपकी जो बेसिक्स हैं वो पक्की बनती जाएँ। तो एक बार आपकी बेसिक्स बन गई फिर आपका आगे सीखने में मुश्किल नहीं होगी ज़्यादा। तो अभी इसका बेस कलर यहीं पे रहने देते हैं, रफनेस थोड़ी कम कर देते हैं हल्की सी, और इसके जाके ना हम ट्रांसमिशन इसकी बढ़ा देते हैं। बेसिकली हमने इसे ग्लास बनाना है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी हमारा अच्छा ग्लास बन गया, ठीक है। अब हम इसमें आके मैं चेक करना चाह रहा हूँ कि वो जो मॉडल था हमारा जो हमने आ, हमने जैसा बनाना था उसमें कैसे है। अच्छा, यहाँ पे मेटल टेक्सचर लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हम ये वाला टेक्सचर बनाना सीखेंगे, ये काफ़ी लाइक रफ टेक्सचर है। आ, यहाँ पे अभी पहले हम मेटल टेक्सचर ऐड करते हैं, ठीक है।
अच्छा, उससे पहले मैं एक और चीज़ करना चाहूँगा कि इस मॉडल को थोड़ा सा मैं ट्वीक करना चाहूँगा। इसको मैं अगर मैं ऊपर जाके थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूँ ऐसे, और इन दोनों चीज़ों को भी मैं थोड़ा सा ऊपर इंक्रीज़ कर दूँ इस तरह से, तो ये प्रॉब्ली थोड़ा बेहतर रहेगा। बिकॉज़ अगर हम मेटल टेक्सचर यहाँ पे लगा रहे हैं तो मैं चाह रहा हूँ थोड़ा नज़र तो आए ना, वो बहुत ही छोटा उसका एरिया था। तो यहाँ पे अगर हम मेटल टेक्सचर ऐड करते हैं, ठीक है, अब बाय द वे इस ये जो बैकग्राउंड है ना, इसको हम ब्लैक की कर देते हैं ताकि थोड़ा हमारा लाइक लुक बेहतर आए। ओके, सो अभी हम क्या करेंगे, हम इसमें मटेरियल ऐड करेंगे, न्यू मटेरियल, इसको करते हैं हम मेटल। अब मेटल टेक्सचर मैं आपको बनाना सिखाता हूँ। हाँ, सबसे पहले आपने क्या करना है, मेटालिक को हंड्रेड परसेंट कर देना है। देख सकते हैं ऑलरेडी एक मेटल की तरह लग रहा है, ठीक है। अच्छा, एक और मैं टिप आप, टिप आपको यहाँ पे देना चाहूँगा कि अगर आपके पास कोई एनवीडिया का आर टी एक्स ग्राफिक कार्ड है ना, फिर आप यहाँ पे रेंडर सेटिंग्स में जाके इस डी नॉइज़ को ऑन करें, ठीक है, डी नॉइज़ वाले ऑप्शन को, और ये डी नॉइज़र को आप ऑप्टिक्स डी नॉइज़र कर दें। अब इससे क्या होगा, जो आपका नॉइज़ आता है ना इसमें, जो आप जब आप मूव करते हैं वो नॉइज़ आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा लाइक फीचर उन्होंने रिसेंटली ऐड किया है ब्लेंडर में। थोड़ी क्वालिटी शुरू में लाइक आपको इमेज की बुरी लगेगी, लेकिन फिर नॉइज़ से तो बहुत बेहतर होता है ये। तो ये चीज़ मैं हमेशा यूज़ करता हूँ, और आप भी अगर आपके पास आर टी एक्स का ग्राफिक कार्ड है, एनवीडिया आर टी एक्स वाला, तो फिर आप डेफिनेटली यूज़ करें उसे। अच्छा, मेटालिक हमने इंक्रीज़ कर दिया तो ये मेटल की तरह लगने लग गया, लेकिन बहुत ही ज़्यादा वो है रफ़ है, तो इसकी रफनेस हम कम करेंगे थोड़ी सी। आप देख सकते हैं अभी थोड़ा रियलिस्टिक ज़्यादा लग रहा है मेटल की तरह। अगर आपने फॉर एग्जांपल कोई इस तरह का आप रेंडर कर रहे हैं चीज़ जिसमें आपने एक स्पेसिफिक एरिया को आप अभी देखना चाहते हैं, बाकी सारी चीज़ को आपने, बाकी सारे सीन को आपने नहीं देखना, मतलब आपको ऑब्वियसली अगर आप ज़्यादा चीज़ें रेंडर करेंगे तो आपका सी पी यू थोड़ा स्लो हो जाएगा, कंप्यूटर थोड़ा स्लो हो जाएगा। उसके लिए क्या करना होता है, आप कंट्रोल बी दबाएँ, आपके पास ये चीज़ आ जाएगी। उससे ना आप एक एरिया छोटा सा सिलेक्ट करें और फिर उस वक्त के लिए सिर्फ वही एरिया रेंडर होगा, ताकि फिर हम आराम से उसी एरिया पे काम कर सकें। तो ये एक और हैंडी टिप है आपके लिए। रफनेस थोड़ी सी अगर हम डिक्रीज़ करें, कलर बेस कलर अगर हम फुली वाइट कर दें इसका, और जो है हम आई थिंक रफनेस अगर हम ज़्यादा इंक्रीज़ करते हैं तो फिर ब्लैक की तरफ से चला जाता है। तो आई थिंक इतनी रफनेस काफ़ी होगी। रेफरेंस पे देखें कैसा है, रेफरेंस पे भी इसी तरह का लाइक कलर है इसका। तो रेफरेंस में जो है लाइटिंग थोड़ी सी डिफरेंट है, वो हम लाइटिंग बाद में ऐड करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन अभी के लिए इसी से काम चलाते हैं। आ, तो अभी आई थिंक अभी फॉर नाउ इट्स फाइन, या हाँ अभी के लिए आई थिंक रफनेस इतनी ठीक है, बाद में हम ट्वीक करेंगे इसे थोड़ा सा। तो अभी अगर आप बाय द वे ये जो हमने किया था ये रेंडर रेंडर रीजन कहते हैं इसे, रेंडर रीजन जो जो डिफाइन किया था, कंट्रोल ऑल्ट पी अगर आप दबाएंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आ, अगर हम ऊपर जाएं और इस वाले अंदर वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करें, इस पर भी हम वही मेटल वाला मटेरियल ऐड कर देते हैं। अब ज़रा हम इसे थोड़ा रेंडर होने दें, फिर देखते हैं कैसा लग रहा है, ये रियलिस्टिक लग रहा है कि नहीं लग रहा। ओके, सो अभी आप देख सकते हैं कि हमारा जो ये जो लेबल है इस पर हमने टेक्सचर नहीं ऐड किया हुआ है ना, तो इसको ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे जाएंगे, जो हमारे मटेरियल्स प्रीवियसली बने हुए हैं, और हम मेटल का टेक्सचर इस पर ऐड कर देते हैं। अब मसला है कि यहाँ पे इस रफनेस के साथ यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन ऊपर ये टेक्सचर मटेरियल अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो अगर हम इसकी रफनेस इंक्रीज़ करते हैं तो मसला ये है कि ऊपर भी इंक्रीज़ हो जाएगी इसकी। तो अब करेंगे हम क्या, अभी आप देख सकते हैं ये जो मटेरियल का नाम लिखा हुआ है ना, इसके आगे एक नंबर भी लिखा हुआ है, ठीक है। ये जो नंबर है ना, ये बेसिकली ये बता रहा है हमें कि कितने आ, कितने ऑब्जेक्ट्स हैं वो इस मटेरियल को अभी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अभी वन टू ये वाला अंदर वाला, आ, दो ये हो गया और तीसरा ये हो गया, ठीक है। तो तीन ऑब्जेक्ट्स अभी इसे यूज़ कर रहे हैं। अगर हम इसे क्लिक करते हैं ना तो आप देख सकते हैं ये मेटल डॉट ज़ीरो ज़ीरो वन लिखा आ गया है। अगर हम इस लिस्ट में जाएँ तो ये देख सकते हैं कि मेटल अलग मटीरियल है और मेटल डॉट ज़ीरो ज़ीरो वन जो है वो अलग मटीरियल है। मतलब इसने बेसिकली क्या किया, उस मटीरियल को डुप्लीकेट कर दिया और वो जो नया मटीरियल है वो सिर्फ इस पर लगा हुआ है। तो अगर हम इसे लेट से इसकी रफनेस इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है, तो उसको ऊपर वाले को इफेक्ट बिल्कुल नहीं करेगा ये, ठीक है। तो प्रोजेक्ट को सेव करना है और लाइक अभी हम इसको खुद ही अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। Something like that should be good probably. Obviously हम इसका ये वाला जो बॉडी वाला टेक्सचर है इसको हम चेंज करेंगे। इनफैक्ट हम इसे थोड़ा सा भी कर लेते हैं हल्का सा इस तरह से, और इसकी जो रफनेस इंक्रीज़ कर लेते हैं थोड़ी सी, समथिंग लाइक दैट। तो अगर हम इसे साइड से देखें तो ये मेटालिक जो इसका लुक है हल्का सा आ, मतलब वो हो रहा है, हाईलाइट हो रहा है थोड़ी सी। अगर हम इसे इस तरह करें, हाँ नहीं, रफनेस हमें इंक्रीज़ करनी पड़ेगी, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पर टेक्स्ट ऐड करेंगे। अब मैं आपको ये बेसिकली रीज़न इसको ऐड करने का ये था कि ताकि आपको टेक्स्ट ऐड करना भी सिखा दूँ मैं ब्लेंडर में। तो होता ही है कि आपने सबसे पहले जाना है ऐड में, ऐड में जाके आपने आना है टेक्स्ट में, ठीक है। आप देख सकते हैं आपके पास टेक्स्ट आ गया। अब इसको एडिट किस तरह करना है, चेंज किस तरह करना है, आप यहाँ पे सेटिंग्स में आएंगे, जो ए लिखा हुआ है यहाँ पे आपको कुछ मिलेगा नहीं एडिटिंग का, ठीक है। करना क्या, आपने टैब दबाना है, एडिट मोड में जाना है। एडिट मोड में जाके ना आप इसमें जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, ठीक है। अब मैं लिखता हूँ, मैंने इसमें क्या लिखा था जो, अच्छा तो आपने लेट से आ, मैं लिखता हूँ लेट से Nafay शेख फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो टैब दबा दें, आप बेशक अपना नाम लिख लें या कुछ भी लिख लें। अब मैं इसको आर एक्स और नाइन्टी करता हूँ ताकि आर मतलब रोटेट, एक्स मतलब एक्स एक्सिस और नाइन्टी वाला नाइन्टी डिग्रीज, ठीक है। आर जी और नाइन्टी दोबारा करूँगा, इस तरह हो जाएगा रोटेट। ये साइज़ थोड़ी छोटी करता हूँ इसे, थोड़ी और छोटी कर लेते हैं, शिफ्ट एक्स, इसको यहाँ पे ऐसे आ लें, साइज़ इसकी अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। आप देख सकते हैं आप फ़ॉन्ट जो इसका है ना, फ़ॉन्ट अच्छा नहीं लग रहा डेफिनेटली, बिकॉज हम ऑब्वियसली जो इसका फ़ॉन्ट है वो इतना ख़ास नहीं है, डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट है ना। अब मैं इसको टेक्स्ट को सेलेक्ट करता हूँ, पहले तो इसमें आगे ले आता हूँ एक्स एक्सिस में, ठीक है। और ये आई थिंक पूरा आगे नहीं आया, G X something like that, हाँ ये इतना अभी ठीक है, इसको बाद में हम एडजस्ट कर लेंगे। तो अभी अगर आप देख सकते हैं इसका फ़ॉन्ट जो है वो बहुत ही बेसिक है। तो इसको फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए हमने क्या करना होगा कि हम यहाँ पे जाएंगे फ़ॉन्ट में, ठीक है। अब ब्लेंडर का मसला ये है कि आपके जो फ़ॉन्ट्स आपके इंस्टॉल हुए हैं ना, आप ज़रूरी नहीं है कि आप उन सबको यूज़ कर सको, आपको एक फ़ॉन्ट फाइल चाहिए होगा इनके लिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, गूगल पे जाते हैं, हम सर्च करते हैं डा फॉन्ट। डा फॉन्ट एक वेबसाइट है जिसमें आपको फ्री फ़ॉन्ट्स मिल जाते हैं। तो यहाँ से आप कोई भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। लेट से हम करते हैं, एक मैंने किया था जो मैंने उसमें यूज़ किया था, जो मैंने रेंडर था। तो अभी मुझे जो फ़ॉन्ट चाहिए वो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, ये डेस्कटॉप पे ये पड़ा हुआ है, ठीक है, क्वेकीज़ नाम है इसका। आपने अगर ये ये यूज़ करना है तो आप भी इस पर फॉन्ट पे सर्च कर लें क्वेकीज़ और आपको डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको जब आपके पास ये फॉन्ट फाइल आ जाएगा ना, फिर आपने क्या करना है, रेगुलर को क्लिक करना है, यहाँ पे ये जो ओपन फाइल है इसको क्लिक करना है और फिर आपने जाके सेलेक्ट कर देना है, ठीक है, इसको। और मैंने सेलेक्ट कर लिया ओपन फॉन्ट। अब देख सकते हैं आपका जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिकली उसी फॉन्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब मैं इससे ज़रा पोजीशन सही तरीके से कर लेता हूँ। बाय द वे अगर आप किसी चीज़ को मूव कर रहे हैं ना और आपको बहुत ही प्रिसाइज मूवमेंट्स करनी है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आपने बहुत ही लाइक आहिस्ता आहिस्ता मूव करना है, फिर आप शिफ्ट दबाएंगे उसके लिए, ठीक है। अब मैं आर एक्स करता हूँ, अभी देखें कितना तेज़ी से मूव हो रहा है। अगर मैं शिफ्ट दबाई करता हूँ कितना स्लो आहिस्ता आहिस्ता मूव हो रहा है। तो ये चीज़ आप अपने ज़हन में रखें, काफ़ी हेल्पफुल टूल है ये। इस तरह से करूँगा मैं इसे साइड से आके मैं ज़रा चेक कर लूँ कि इसके आगे ही रहे, पीछे ना जाए। अब ऑब्वियसली इसको करने के और काफ़ी अच्छे तरीके, बेहतर तरीके हैं, लेकिन अभी मैं आपको बेसिक वाला तरीका सिखा रहा हूँ। आगे चल के हम इसे मॉडिफायर्स के थ्रू भी कर सकते हैं। इसमें हम सोलिडिफाई ऐड, इसका जो सोलिडिफाई मॉडिफायर है वो हम ऐड कर सकते हैं इसमें, ताकि इसमें थोड़ी थिकनेस भी आ जाए। प्लस में तरीके लाइक काफ़ी इसके हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम यही करेंगे। अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगा इसको, अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ ग्लोबल और लोकल एक्सिस से। अगर मैं इसे अभी मूव करता हूँ, ठीक है, अगर मैं लेट से अपने ऑल्ट के ऑल्ट बटन को क्लिक करके और मैं अपने मिडिल माउस बटन से ऐसे मूव करता हूँ ऐसे, ठीक है, लाइक मतलब उसको पकड़ के मैंने ड्रैग किया है, उससे क्या होगा, मैं साइड व्यू में चला जाऊँगा, ठीक है, ये लाइक बिल्कुल ही साइड व्यू है, लाइक मतलब ऑर्थोग्राफिक व्यू कहते हैं इसे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लेट से आया और इसको मैंने यहाँ पे पोजीशन कर दिया। अब इसका सीन ये है कि अगर मैं इसे नीचे मूव करता हूँ ना, जी जी करता हूँ, तो ये ग्लोबल एक्सिस में नीचे मूव होगा। अगर मैं लेट से इसे ऊपर मूव कर लेता हूँ तो ये तो इसके इसके पीछे चला जाएगा ना वापस, ये हम नहीं चाहते, ठीक है। हम चाहते हैं कि ये अपना जो एक्सिस है ना, जो ये टेढ़ा वाला एक्सिस है, इसके अलोंग ही मूव करे। उसके लिए क्या करना होगा, हमने इसको ये ग्लोबल लिखा हुआ ना यहाँ पे, इसको आके आपने लोकल क्लिक कर देना है। अब मैं अगर जी और जी करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये बेसिकली जी एक्सिस का ये वाला है, लेकिन अगर मैं इसको फॉर एग्जांपल वाई करता हूँ तो वाई ये टेढ़ा वाला एक्सिस होगा, ठीक है। तो हम इसके अलोंग ही से मूव कर सकते हैं आराम से। तो ये बहुत ही एक हैंडी टूल है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो ये सीन है। अब ये वैसे ही अंदर गया हुआ है तो वैसे तो ज़रा बाहर ले आऊँ हम, हल्का सा जी जी से ऐसे लाते हैं आगे, प्रॉबेबली समथिंग लाइक दैट, ठीक है। अब हम अगर इसे रेंडर करें तो आप देख सकते हैं कि हमारा नज़र आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इसे हम ऐसे रख लेते हैं फ़िलहाल अभी, और हम इसे बाय द वे प्रोजेक्ट को सेव कर लें, और हम ये जो पीछे रफनेस है इसकी रफनेस थोड़ी ज़रा इंक्रीज़ कर देते हैं ताकि हल्का सा आपको अच्छा लगता है। और प्लस में ये जो है इस पर भी हम एक मेटालिक टेक्सचर ऐड करते हैं, लेकिन इस पर हम वो वाला मेटल टेक्सचर ऐड करते हैं ताकि ये बहुत ब्लैक सा कलर बन जाए, ठीक है। और देख सकते हैं हमारी परफ्यूम बॉटल जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट है, ठीक है। इस पर हमने बस ये थोड़ा सा इसके बॉडी के टेक्सचर पे काम करना है। अब उसके लिए हमने करना ही होगा, उसके लिए हमने फर्स्ट ऑफ ऑल आके रफनेस को थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं हम, ठीक है, और कलर हल्का सा और ब्लैक कर देते हैं।
अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ नोड बेस्ड वर्क फ्लो से, ठीक है। नोड बेस्ड वर्क फ्लो क्या होती है, अगर आप इस, ये आप देख सकते हैं ऊपर टैब्स हैं, ठीक है। आपको बेसिक यूजुअली आप हमेशा लेआउट मोड में रहेंगे, ठीक है। लेआउट मोड में जब आप मॉडलिंग करेंगे वो आप लेआउट मोड में करेंगे। मॉडलिंग वाले टैब में भी आप कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली मैं तो यूज़ नहीं करता ऐसे। अगर आपने स्कल्पटिंग करनी होगी जिसमें आप कैरेक्टर्स बनाते हैं, कैरेक्टर्स बनाने के लिए आप इस मोड में जाएंगे, ठीक है। यूवी एडिटिंग अभी हमने कवर नहीं किया, ये टेक्सचर पेंटिंग भी हमने कवर नहीं किया। अगर आप शेडिंग में आते हैं ना, शेडिंग में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको आते साथ ही ऐसा इंटरफेस मिलेगा। आप देख सकते हैं पूरा आपको जो इंटरफेस है वो चेंज हो गया है, ठीक है। अब पहली बात घबराना नहीं है आपने, ठीक है, आ, कोई मतलब मसले वाली बात नहीं है, आराम से इंशाल्लाह कवर कर लेंगे इसे। आ, लेकिन पहले आपको ये बाकी वाले भी इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। एनिमेशन जो आपकी होगी, एनिमेशन यूजली या तो लेआउट मोड में होगी या फिर आपके एनिमेशन टैब में होगी। जो ज़्यादा एडवांस्ड एनिमेशन होती है वो आपकी एनिमेशन टैब में होती है। रेंडरिंग के लिए आप ये यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यूजली इसे यूज़ नहीं करता। कंपोजिटिंग होती है कि अगर आपने रेंडर कर लिया कोई चीज़, उसके बाद आपने कुछ कुछ उस पर इफेक्ट्स ऐड करने हैं। लेट्स से आपने ब्लूम ऐड करना है उसमें। ब्लूम का मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, ब्लूम क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ब्लूम अगर हम सर्च करें तो आप देख सकते हैं कि अच्छा ये तो ये ब्रांड आ गया, एक सेकेंड, इन इन ब्लेंडर अगर हम ऐड करते हैं इसमें, ठीक है। आप देख सकते हैं जो ब्लूम होता है ना वो ग्लो होती है ये, ठीक है। ये जो फॉर एग्जांपल लाइट के आसपास जो ग्लो होती है ना उसको कहते हैं ब्लूम। तो यूजुअली तो आपको नॉर्मली साइकिल्स रेंडर इंजन में आपको ब्लूम नहीं मिलता, लेकिन आप कंपोजिटिंग के थ्रू इसे अचीव कर सकते हैं। अभी देखें इसमें काफ़ी वो ड्रीमी लुक है ना, ड्रीमी वाइब है इसमें थोड़ी सी, कि ब्लूम है इसमें बहुत ज़्यादा। तो अगर आपको वो चाहिए तो वो आपने फिर ऐड करनी पड़ती है कंपोजिटिंग के थ्रू, ठीक है। तो अभी हम आप यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे कि वही जो आपके पास ऑप्शंस है ना सारे, आ, जो हमारे पास यहाँ पे मटेरियल टैब में थे, ये सारे आपके यहाँ पास यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो उसका क्या चक्कर है? इसका चक्कर ये है कि आप यहाँ पे वही एग्जैक्ट चीज़ें कर सकते हैं जो आप उस मेन्यू में कर सकते हैं। तो फिर हम ये वाला क्यों यूज़ करें? ये हम इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि ये जो इनपुट्स हैं ना, इसकी इनपुट्स जो आपको नज़र आ रही हैं सारी, ये जो सर्कल्स बने हुए हैं, ठीक है, इनकी वजह से हम यूज़ करते हैं। अब लेट से मैंने कलर नहीं इसमें ऐड करना, फॉर एग्जांपल इसमें मैंने कोई तस्वीर ऐड करनी है इस आ, इस टेक्सचर में, तो मैं करूँगा क्या, पहले तो मैं तस्वीर चूज़ करूँगा कि कौन सी मैंने ऐड करनी है। लेट से अगर मैंने लेट से ये तस्वीर ऐड करनी है मैंने, ठीक है, क्या करूँगा, इसको सिलेक्ट, इसको उठाऊँगा, उठा के मैं ब्लेंडर के अंदर ले जाऊँगा और यहाँ पे मैं कहीं पे भी ड्रॉप कर दूँगा। तो आप देख सकते हैं ये as as an image texture ये इंपोर्ट हो गया है, ठीक है। इसको करने का एक और तरीका, एक और ये होता है कि आप शिफ्ट ए दबाएँ, शिफ्ट ए से ऐड होता है। अगर आप ऑब्जेक्ट्स भी ऐड करने होते हैं तो वो भी आप याद करें कि शिफ्ट ए से हम ऑब्जेक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर आपने ऐड करनी हो ना तो उसमें शिफ्ट ए हो जाता है। सर्च करेंगे हम इमेज, इमेज टेक्सचर, अगर हम यहाँ पे ये लाते हैं और यहाँ पे हम जाके ओपन करके और हम वो इमेज सेलेक्ट करते हैं तो फिर भी हमारी यही एग्जैक्ट चीज़ बन जाएगी। लेकिन ये ऑब्वियसली ये थोड़ा छोटा तरीका है तो हम इसे यूज़ करेंगे, ठीक है। अब इसको हम ये जो इसका येलो वाला आउटपुट है ना, इसको कहते हैं आउटपुट, ठीक है। येलो वाले को अगर हम इस येलो वाले बेस कलर के साथ जोड़ेंगे ना, फिर क्या होगा, इस इस पूरी बॉटल पे वो कलर आ जाएगा, जो भी आपका ये जो इमेज होगा वो इमेज आ जाएगा उस पर। अब ये इमेज किस तरह इस पर मैप हुआ हुआ है, किस तरह लाइक थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, ये आपको इस पर इसको कहते हैं यूवी अनरैपिंग, ठीक है। यूवी अनरैपिंग थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है, क्या पता इस कोर्स में हम वो कवर ना करें, आ, लेकिन ये है कि अगर आपने कोई टेक्स्ट, अगर अगर आपने कोई पिक्चर ऐड करनी है तो फिर आप इस तरह से कर सकते हैं इसमें, ठीक है। अब यूवी अनरैपिंग जो जनरल जो बेसिक यूवी अनरैपिंग होती है वो वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। उसके लिए आपने करना होता है, आप लेआउट मोड में वापस आएँ, ठीक है। आप रेंडर मोड, लेट से हम इसमें लुक डेव मोड में चले जाते हैं ना, तो इसका होगा ये, ऐसे होगा ये कि हमने करना है टैब को प्रेस करना है, ठीक है। इसमें क्या होगा कि इसमें हम, हम एडिट मोड में आ जाएंगे, ए दबाएँ, ए से एवरीथिंग विल बी सिलेक्टेड, ठीक है। यू दबाएँ, यू से आपका यूवी मैपिंग जो मेन्यू है वो खुल जाएगा, ठीक है। और हम इसको प्रेस करेंगे स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट और फिर इसको ओके कर दें। अब इसमें होगा ये कि इसमें कट्स वगैरह जो होते हैं ऑब्जेक्ट्स में और सारा जो यूवी अनरैपिंग होती है वो खुद ही कर देगा हमारे लिए। अगर हम इसे मैनुअली करते हैं ना तो फिर क्या पता रिजल्ट्स थोड़े बहुत बेहतर होते, लेकिन मैनुअली करना ऑब्वियसली मुश्किल होता है, इसमें टाइम लग जाता है, लोगों को घंटे लग जाते हैं यूवी अनरैपिंग करने में, तो इसलिए बेहतर है कि हम इसी तरीके से यूवी अनरैपिंग इसी कर लें, ठीक है। यूवी अनरैपिंग थोड़ा एडवांस टॉपिक है, इसलिए वो हम कोर्स में क्या पता कवर ना करें, लेकिन आ, मैंने आज तक लाइक जितने भी रेंडर्स बनाए हैं ना, तो अगर मैं अपने Instagram पे जाता हूँ तो आप देख सकते हैं जितने भी रेंडर्स हैं ना, मैंने उनमें यूवी अनरैपिंग बहुत कम की और जब भी की है तो मैं सिर्फ उसके थ्रू करता हूँ, क्या कहते हैं स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट जो मैंने अभी आपको दिखाया। फॉर एग्जांपल इस रेंडर की अगर हम बात करें, इसमें जो मार्बल का टेक्सचर लगा हुआ है दोनों चेस्ट पीसेस पे, वो मैंने उसके थ्रू किया है यूवी अनरैपिंग के थ्रू, और मतलब यो स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट के थ्रू, ठीक है। यूवी अनरैपिंग मैनुअली बहुत ही कम किया मैंने, ठीक है, और आपको इतनी ऐसा ज़रूरत पड़ती नहीं है वैसे इसकी। तो अभी मैं ये आपको इंट्रोड्यूस करने का मकसद ये था कि मैं आपको दिखा सकूँ कि आप कलर्स या फिर कोई भी चीज़ इनमें प्लग इन कर सकते हैं, ठीक है। अब ऑब्वियसली बेस कलर तो हम प्लग इन नहीं करेंगे, इसमें बेस कलर तो हमारा यही रहेगा। हमने करना क्या है, अगर मैं इसको डिलीट कर दूँ, हमने करना ये कि हमने इसका जो नॉर्मल है ना, नॉर्मल क्या होता है, आपकी जितने भी बम्प्स होते हैं, जितनी भी रफनेस होती है ना आपकी, आ, जो आपका फॉर एग्जांपल यहाँ पे बहुत अगर आप जूम करें तो यहाँ पे जो हल्के हल्के बम्प्स होते हैं, जो मतलब रियलिस्टिक चीज़ों में हल्के हल्के मतलब इम्परफेक्शंस होती हैं, वो आप नॉर्मल और यहाँ पे अगर आप ऊपर आएँ रफनेस, रफनेस और नॉर्मल के थ्रू आप वो चीज़ें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं फॉर एग्जांपल जाऊँ यहाँ पे और मैं यहाँ पे सर्च करूँ लेट से नॉइज़ टेक्सचर, अब ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं क्या पता थोड़े आपको मुश्किल लग रहे हों, लेकिन शुरू में आपने थोड़ा सा डील करना है। नॉइज़ टेक्सचर नॉर्मल लिख देते हैं हम, ठीक है, नॉर्मल नहीं नॉर्मल, ठीक है। आप देख सकते हैं ब्लू कलर की चीज़ें आ गई हैं कुछ, ठीक है, जो कि बहुत ही कंफ्यूजिंग लग रही होंगी अभी फ़िलहाल। तो अगर हम कोई रैंडम सेलेक्ट करते हैं इनमें से और हम इसको लोड होने दें, अच्छा ये तो कुछ है ही नहीं इस पर, यहाँ ये वाला फॉर एग्जांपल अगर हम सेलेक्ट करें, ठीक है, ये अब आपके पास आ गया नॉर्मल मैप। अब इसको अपने राइट क्लिक करके सेव इमेज अगर कर लें हम, और हम इस वाले को यहाँ पे इंपोर्ट कर लें, ठीक है। अब होगा ये कि ये जो नॉर्मल टेक्सचर है ना, इसको अगर हम इस नॉर्मल में प्लग इन करेंगे ना तो फिर हमारे पास अच्छे रिजल्ट्स लाइक हमारे पास इस तरह की चीज़ें बन जाएगी, ठीक है। अच्छे रिजल्ट्स नहीं है अभी फ़िलहाल ये, मैं आपको बताता हूँ इसको अच्छा किस तरह करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कभी भी आप अगर नॉर्मल में कोई चीज़ प्लग इन करें ना, तो फिर आपको पहले शिफ्ट ए दबा के एक नॉर्मल मैप इंट्रोड्यूस करना होता है। नॉर्मल मैप आप ले आए इसका नोट और ये बीच में आप इसके क्लिक लगा दें, ठीक है। हर चीज़ जो कलर जो भी आपने इमेज टेक्सचर लेके आपने नॉर्मल में प्लग इन करना है वो पहले नॉर्मल मैप के, के थ्रू जाएगा, फिर उसमें से नॉर्मल आउटपुट जो होगी वो आपके नॉर्मल उसमें जाएगी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि हम इसको, आप देख सकते हैं ये काफ़ी लाइक अजीब सा लग रहा है, एंड दैट इज़ बिकॉज हमारा जो उसका स्केल है ना, स्केल स्केल हमारा थोड़ा सा ज़्यादा हुआ, मतलब इसकी साइज़ बहुत ज़्यादा हुई भी हमारी, ठीक है। उसको कम करने के लिए हमने करना ये होगा कि पहले मैं आपको रेंडर करके बाद में दिखा देता हूँ कि असल में लग कैसा रहा है। अब देख सकते हैं कलर तो हमारा वैसे ही है जैसा पहला था, लेकिन इसके जो बम्प्स हैं ना, इसमें जो मतलब थोड़ा सा जो अनइवननेस होती है वो काफ़ी ज़्यादा आ गई है, ठीक है। कोई ऐसे लग रहा है जैसे कोई पानी की वेव है, ठीक है, मतलब ये प्लास्टिक नहीं लग रहा। तो इसकी साइज़ हमने छोटी करनी है। साइज़ छोटी करने के लिए हम क्या करेंगे, हम पहले ही जाएंगे एडिट में, प्रेफरेंसेस और एड ऑन्स में। एड ऑन्स में हम एक एड ऑन इनेबल करेंगे नोड रैंगलर के नाम से। नोड अगर आप लिखते हैं नोड रैंगलर, यहाँ पे एड ऑन एड ऑन आ जाएगा। ये ब्लेंडर के साथ ही आता है, तो आपको इसको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं अलग से। इंस्टॉल करना मैं एड ऑन्स आपको बाद में सिखाऊंगा जब हम ब्लेंडर किट और पॉलीगॉन मटेरियल कन्वर्टर हम इंस्टॉल करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आप उन्हें छोड़ दें। अभी फ़िलहाल ये आपके पास ऑलरेडी इसमें आता है, बस आपने क्या करना है, ये जब आप देखेंगे ना आपका ये इनेबल नहीं हुआ हुआ होगा, ठीक है। आप बस आगे इस टिक को दबाना है और फिर आपका इनेबल हो जाएगा, ठीक है। फिर आप ब्लेंडर रीस्टार्ट कर लें अगर आपने कंफर्म करना कि हुआ या नहीं। फिर आपने इसको क्लिक करना है, कंट्रोल और टी जब आप दबाएंगे ना इसको क्लिक करने के बाद, फिर क्या होगा, आपके पास ये मैपिंग नोड्स आ जाएगा। मुझे पता है काफ़ी कंफ्यूजिंग लग रहा होगा आपको, काफ़ी आप कह रहे होंगे कि पता नहीं क्या पढ़ा रहा है हमें ये तो <laughs> लेकिन बात यह है कि थोड़ा सा शुरू में मुश्किल लगता है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये सारी वीडियो जो हैं आराम से एक या दो दो तीन बार बल्कि देखें आप, ठीक है। अब इसमें होगा ये कि हम हमें ये जो मैपिंग नोड है ना, इस मैपिंग नोड में हमने इसका जो स्केल है ना, सिंपल हमने स्केल की वैल्यू कम करनी है। हम इसको कम करेंगे, इसको लेट्स हम कर देते हैं ज़ीरो पॉइंट वन कर देते हैं। अब ज़ीरो पॉइंट वन करने से आप देखेंगे कि स्केल जो है कम नहीं हुआ, इंक्रीज़ हो गया है। तो इसमें जो वैल्यूज़ होती हैं उल्टी काम करती हैं। अब हम इसे ट्वेंटी कहते हैं, ट्वेंटी बहुत कम हो जाएगा फिर स्केल, ठीक है, इस तरह का बन गया। अब हमने इसको वाई को भी ट्वेंटी करना है, जी को भी ट्वेंटी करना है। अब आप बार बार ये कर तो सकते हैं, लेकिन ये ऑब्वियसली इसमें ख्वारी भी ज़्यादा है। तो फिर इसका आसान तरीका ये है कि अगर मैं इसे अनडू करूँ, आसान तरीका इसका ये है कि हमने ए को क्लिक किया, दबा वही हो, ठीक है, दबा वही हो, और हम इसे ड्रैग करें नीचे, तीनों सेलेक्ट हो गए। अब हम जो भी चेंज करेंगे ना वो सब में अप्लाई हो जाएगा एक साथ ही, ठीक है। ये बहुत ही आपका हैंडी टिप है आपके लिए। तो अब दे, आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे छोटे इसमें बम्प्स आ गए हैं, काफ़ी रियलिस्टिक आपको ये लुक दे रहा है। अब हम अगर हम इसे रेंडर करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छी हमें वाइब दे रहा है, ठीक है। अगर हम लेआउट मोड में वापस जाएं और हम यहाँ पे आके प्रोजेक्ट को सेव करना मत भूलिएगा, because I don't want you to lose your precious project. Blender crash होता रहता है काफ़ी, ये ब्लेंडर का थोड़ा सा मसला है कि क्रैश हो जाता है रैंडम फॉर सम रीज़न, तो प्रोजेक्ट फ्रीक्वेंटली आप सेव किया करें। आप देख सकते हैं, आप बिल्कुल करीब अगर आते हैं तो ये आपको छोटे छोटे बम्प्स नज़र आते हैं जो कि इसकी जो लुक है उसको काफ़ी इंप्रूव करते हैं। तो अगर आपको ऑब्वियसली स्मूथ लुक चाहिए तो फिर आप स्मूथ भी, स्मूथ के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन मैं पर्सनली ये प्रेफर करता हूँ। अगर मैं यहाँ से आऊँ तो like you get the point, ठीक है। अब आपके पास ये जो नॉर्मल टेक्सचर ही अप्लाई हो गया है। अब ये पार्ट थोड़ा सा मुश्किल था, आई एग्री विद यू, लेकिन इसकी मेरी सजेशन आपको यही होगी कि आप इसे बार बार इस वीडियो को देखें, तीन चार बार देखें आराम से, अ, फिर आपको इंशाल्लाह इवेंचुअली समझ आ जाएगा। तो हमारे पास परफ्यूम बॉटल जो हमारी बेसिकली कंप्लीट हो गई है, अ, इसका मॉडल टेक्सचर वगैरह सब कुछ ऑलमोस्ट डन है। अ, हम अगर आएँ अपनी रेफरेंस की तरफ, जो रेफरेंस मैंने आपको बताया था कि मैं आपको वैसे ही बनाना सिखाऊंगा, ये रेफरेंस था। अब इसमें आप देख सकते हैं हल्के हल्के जो, अ, टेक्सचर वो हैं, अ, हल्के हल्के जो बम्प्स हैं इसमें भी आपको नज़र आ रहे हैं। वो ऑब्वियसली ये जो इसका, अम, जो इसका लेबल है उसमें मैं ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता आपका। अम, ऑब्वियसली आप अगर इसको, अ, जो ये है, अम, टेक्स्ट है, इसको आप शिफ्ट डी करके जी दबाएँ और जी नहीं सॉरी वाई दबाएँ और आप नीचे आके इसको लाइक चेंज कर दें टेक्स्ट जो भी आपने करना है, ठीक है। लेकिन मैं उसमें नहीं जा रहा अभी, अभी मैंने आपको सिर्फ बेसिक एक चीज़ बनानी है, बनाना सिखानी है। आप उसमें ऑब्वियसली अपनी वेरिएशंस और एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं। तो ये आपका लेबल भी, लेबल भी बन गया है, आ, ये बन गया आपका टॉप भी बन गया। अब हम आते हैं इस बेस की तरफ, ठीक है। बेस की तरफ हम आते हैं तो, अम, उसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक ऑब्जेक्ट ऐड करेंगे, सॉरी ऐड करेंगे एक मैश को, जिसका होगा एक सिलेंडर, ठीक है। अब सिलेंडर को हम ऐड करेंगे और हम फ्रंट व्यू में जाते हैं जी ज़ी, और हम यहाँ पे तकरीबन इसे थोड़ा अगर जूम करें, पिन पॉइंट करके हम इसे थोड़ा सा लाइक ऑलमोस्ट जो ये ताकि टच हो रहा हो वहाँ तक ले आएंगे हम इसे। अभी साइज़ इसकी इंक्रीज़ नहीं करते, आई थिंक काफ़ी है इतनी, या थोड़ी अगर कर देते हैं। हम इसे साइज़ इस तरह इंक्रीज़ करेंगे कि हम पहले एडिट मोड में जाएंगे, हम एस दबाएंगे और फिर शिफ्ट ज़ी दबाएंगे। शिफ्ट जी से क्या होगा कि सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस में, अ, मूव होगा, मतलब स्केल होगा, जी एक्सिस में स्केल नहीं होगा। अगर मैं ऐसे ऐसे करता हूँ तो फिर आप देख सकते हैं सिर्फ इन दो एक्सिस में हो रहा है। अगर मैं वैसे एस दबा के शुरू हो जाता तो फिर ये ऊपर भी आ जाता ना, तो ये हमें चाहिए नहीं, हमें सिर्फ इतना इससे स्केल करना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि ये इसमें जो लाइंस हैं काफ़ी, अ, वो हैं, रफ़ हैं काफ़ी, तो उसको राइट क्लिक शेड स्मूथ, वही जो हमने तरीका सीखा था पहले कि हम वर्टेक्स इसमें, अ, ऑब्जेक्ट डाटा प्रॉपर्टीज़ में आएंगे, नॉर्मल और ऑटो स्मूथ, ठीक है। ऑटो स्मूथ हमने कर दिया। एक और मसला, एक और मसला ये है कि यहाँ पे ये जो एज है ये वाली बहुत शार्प है, हालांकि इस पिक्चर में तो ये स्मूथ है। तो वो मैं आपको ज़रा बताता हूँ कि किस तरह करते हैं। तो आपने फर्स्ट ऑफ ऑल जो बेवल हमने सीखा था, बेवल टूल, डबल क्लिक करें इसे, ठीक है, कंट्रोल बी, और आप बेवल इसे आराम से कर सकते हैं। इसको हम इंक्रीज़ करेंगे सेगमेंट्स इसके, something like that should be good, ठीक है। तो ये आपका, अ, जो बेस है वो भी बन गया। आप नीचे से भी कर सकते हैं, लेकिन नीचे वाला नज़-, नज़र नहीं आएगा, इसलिए हम इसे इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते, ठीक है। अब हम इसे रेंडर करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो इसका टेक्सचर है, इसका मटेरियल है, वो इसमें अप्लाई नहीं हुआ हुआ। अब एक चीज़ है कि इसके इसके टेक्सचर के लिए ना मैंने एक मार्बल का टेक्सचर यूज़ किया था। अब मैं आपको बताता हूँ कि वो इंपोर्ट किस तरह करते हैं। आ, कोई भी एक्स्ट्रा टेक्सचर, ठीक है, जो हम इंटरनेट से जो हमने पिक्चर उठाई है वो उसको हम इंपोर्ट किस तरह करते हैं और उसको हम किसी ऑब्जेक्ट पे लगाते किस तरह हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे, यहाँ पे सर्च करूँगा मैं मार्बल टेक्सचर, ठीक है। आ, अगर हम अनस्प्लैश पे जाएँ, अनस्प्लैश बाय द वे एक free stock footage, stock image और स्टॉक फुटेज वेबसाइट है। उस पर आपको फ्री इमेजेस मिल जाते हैं जो आप अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। अगर मैंने उस वाले प्रोजेक्ट में ये वाला ये एग्जैक्ट इमेज यूज़ किया था तो मैं अभी दोबारा भी यही कर लेता हूँ। हम इसकी साइज़ जो है मीडियम सेलेक्ट कर लेते हैं। ऑब्वियसली अगर ज़्यादा बड़ी साइज़ होगी तो आपको कंप्यूटर पे लोड ज़्यादा पड़ेगा, तो अगर आपके पास ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंप्यूटर है तो आप हाई साइज मतलब हाई क्वालिटी वाली साइज़ यूज़ करें, अदरवाइज़ आप लो क्वालिटी यूज़ करें। तो अभी हमारे पास ये डाउनलोड हो गया है, लेकिन पहले मैं जाऊँगा इसको सेलेक्ट करूँगा, शेडिंग मोड में जाऊँगा। अभी फ़िलहाल इस हम लुक डेव मोड में आ जाते हैं ताकि कंप्यूटर पे ज़्यादा लोड ना पड़े। नया मटेरियल ऐड करते हैं हम, इस मटेरियल का नाम हम रखते हैं मार्बल, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास principled B principled B S D F shader हमारे पास मौजूद है, जो हमारे पास नॉर्मली यूजली होता है। uh, इसमें हम ये बस ऐड कर देते हैं टेक्सचर ये, और बहुत ही आसानी से हम इसे बेस कलर में ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली इसकी जो यूवी अनरैपिंग है काफ़ी अच्छी हुई है, तो हमें इसको यूवी अनरैप करने की ज़रूरत आज सच नहीं है। अगर होती भी तो टैब ए यू और स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट, ठीक है। ये देख सकते हैं ये भी हमारे पास आ, आ गया, लेकिन I think I preferred the previous one. इसमें लाइक ऊपर ये थोड़ा वाइट कलर के लाइन ज़्यादा आ रही हैं तो इसको रहने देते हैं। और देख सकते हैं बिल्कुल लाइक नॉर्मल जिस तरह मार्बल उसमें लग रही है उसी तरह से लग रही है इसमें भी, ठीक है। um, इसमें एक चीज़ मैं ये करना चाहूँगा कि इसकी जो रफनेस है और उसको मैं थोड़ा सा कम करना चाहूँगा ताकि लाइक मार्बल असल में, क्योंकि मार्बल इतनी ज़्यादा वो नहीं होती ना, इतनी ज़्यादा क्या कहते हैं रफ नहीं होती, थोड़ी सी शाइनी होती है, तो ये मैं इसमें लुक ऐड करना चाहूँगा। ठीक हो गया। अब सीन ये है कि इस रेंडर ये रेंडर आपको अच्छा इसलिए लग रहा है क्योंकि इसमें डेप्थ ऑफ फील्ड भी है, पीछे बैकग्राउंड ब्लर हुआ हुआ है, प्लस में इसमें जो है ये ब्लैक एंड वाइट हुआ हुआ है, ठीक है। अब वो असल में हमने किया है कैमरा से, कैमरा से किया है, प्लस में हमने लाइटिंग के साथ थोड़ा सा खेला है, तो वो ऑब्वियसली अभी इंक्लूडेड नहीं है इसमें आ, इस इस वीक में, तो वो इंशाल्लाह कैमरा लाइटिंग वो हम आगे चल के सीखेंगे। मैं आपको ज़रा करिकुलम दिखा देता हूँ कि हमने अभी कहाँ तक किया है। आ, ये हमने फंडामेंटल्स ऑफ लाइटिंग कर लिया हमने, ठीक है, और हमने ये जो है मॉडलिंग टेक्सचरिंग के बिल्कुल बेसिक्स हैं वो हमने कर लिए हैं। और शेडिंग भी जो view port shading, material preview और साइकिल्स और ये भी रेंडर, ये भी मैंने आपको बता दिया कि ये होता है आपका व्यू पोर्ट शेडिंग मोड, ठीक है, इसमें आप मॉडलिंग करते हैं। ये आपका होता है लुक डेव मोड, ठीक है, इसमें आप टेक्सचर्स देख सकते हैं अपने, और ये आपका होता है रेंडर्ड मोड, इसमें आप अपना फाइनल जो रेंडर है उसको देख सकते हैं। अब एक चीज़ मैं इसमें नोटिस कर रहा हूँ कि लाइटिंग जो है हमारी काफ़ी डल है, काफ़ी वो है, क्या कहते हैं इसे यार, इंटेंसिटी बहुत कम है लाइट की, ठीक है। तो मैं इसे पहले सेव करूँगा और अभी मैं आके इसे इस लाइट की इंटेंसिटी को ज़रा इंक्रीज़ करता हूँ। Let's say we will make it hundred watts, let's see how it looks now. I think ये बेहतर लग रहा है पहले से, या लाइक हंड्रेड थोड़ा ज़्यादा हो गया, maybe sixty watts something like that should be good, ठीक है। तो अभी हमारे पास ये फाइनल रेंडर है हमारा, ठीक है। और अगर आपको ये लाइंस नहीं चाहिए, लाइंस अगर आपको डिस्टर्ब करनी है तो फिर ये जो है इसको कहते हैं व्यू पोर्ट गाइड्स, ठीक है। इसको आप क्लिक करें और इसको क्लिक करें तो ये लाइट्स आपकी सारी ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। अभी इस हफ्ते हमने ये प्रोजेक्ट बनाया है, ठीक है। हमारा ये प्रोजेक्ट था इस हफ्ते का, ये ऑब्वियसली बेहतर लग रहा है बिकॉज इसमें हमने डेप्थ ऑफ फील्ड ऐड की है, कैमरा ऐड की है, जो कि हम इंशाल्लाह आगे वाली वीडियोज़ में इसी इसी रेंडर पे हम काम करेंगे और इसी को फाइनलाइज करेंगे। अब ये फाइनल नहीं हुआ रेंडर, प्लस में ये जो चीज़ है, ये चीज़ आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी ब्राइट है और इसमें काफ़ी डार्क है, तो इससे ज़रा इस पर ज़रा हम काम कर लेते हैं थोड़ा सा। वो हम इस तरह करेंगे कि जो इसकी इसका मैंने आई थिंक किया ये था कि एक एक्स्ट्रा लाइट बनाई थी, इसको मैंने शिफ्ट डी डुप्लीकेट किया, शिफ्ट सी, ताकि मैं एक्स और वाई एक्सिस में मूव कर सकूँ। लेकिन मैंने पहले ऐसे ग्लोबल करना था, ये चीज़ मैं भूल गया था। शिफ्ट टी शिफ्ट सी, ठीक है। और इसके लिए मैंने किया ये था मेरे ख्याल में कि मैंने एक एक्स्ट्रा लाइट बनाई थी जो कि मैंने सिर्फ इस पर पॉइंट करवाई थी ताकि इसकी मुझे रिफ्लेक्शन अच्छी मिल सके इस तरह से। आई थिंक सही है, समथिंग लाइक दैट प्रोबेबली। और इसकी जो रफनेस है थोड़ी अगर हम कम करें तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक हमें दे रहा है। um, इसको भी मैं एक नया मटेरियल में कन्वर्ट करना चाहूँगा और इसकी जो है हम रफनेस थोड़ी सी इंक्रीज़ कर देते हैं। नहीं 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 नहीं, नहीं रफनेस इंक्रीज़ नहीं करनी, रफनेस यहाँ तो बिल्कुल ही हम कर दें, कम कर दें। तो इससे क्या होगा कि इससे हमें काफ़ी लाइक ब्लैक एक डार्क टेक्सचर मिल जाएगा। आ, अब मुझे पता है शुरू में आपको काफ़ी मुश्किल लग रहा होगा सारा कुछ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे आप वीडियोस देखते रहेंगे, इस कोर्स में आगे चलते रहेंगे, तो फिर इंशाल्लाह आपका जो है प्रोग्रेस होता रहेगा। तो बस इस वीडियो के लिए यही था और इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। सो अल्लाह हाफ़िज़। ओके गाइस, सो आज हम सीखेंगे कि ब्लेंडर में बेसिक कुछ मटेरियल्स होते हैं वो किस तरह बनाते हैं। तो मैंने एक नया ब्लेंडर फाइल खोला है, ठीक है। तो मैं इसमें कि पहले क्या करूँगा कि पहले मैं सब कुछ डिलीट कर देता हूँ, सारा सेलेक्ट करके मैं डिलीट कर देता हूँ। डिलीट की मैंने दबा दी अपने उस पर कीबोर्ड पे। अब मैं क्रिएट करूँगा मैश, यूवी स्फीयर क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। अब अभी आप देख सकते हैं कि इसकी जो है काफ़ी ये मतलब वो है, ज़्यादा इसमें एजेस हैं और शार्प है बहुत ज़्यादा ना, तो स्मूथ नहीं है इतना ज़्यादा। तो ये अगर आप किसी और चीज़ को क्लिक किए बगैर यहाँ पे नीचे बॉटम लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे आते हैं तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा ऐड यूवी स्फीयर का। इसमें अगर आप ये इस, इसको दबाते हैं साइड पे तो फिर क्या होगा, फिर आपको ऑप्शंस बनेंगे उसकी इसके रिलेटेड ना, स्फीयर के रिलेटेड। अब अगर आप इन सेगमेंट्स को इंक्रीज़ करते हैं ना, फॉर एग्जांपल अगर मैं सेगमेंट्स को इंक्रीज़ करता हूँ थोड़ा सा, आप देख सकते हैं ये जो आ, मतलब ये जो वर्टिकल सेगमेंट्स हैं ना ये बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं रिंग्स को इंक्रीज़ करता हूँ तो ये इस तरह से बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो इसे दोनों को लेट से मैं अगर हंड्रेड हंड्रेड कर देता हूँ, ठीक है, हंड्रेड और हंड्रेड, देख सकते हैं काफ़ी आप स्मूथ है, ठीक है। लेकिन अभी भी अगर हम बहुत ही जूम इन करें तो ये थोड़ा सा आ रहा है हल्का सा इशू ना, बिकॉज़ um, थोड़ी बहुत तो एजेस हैं। तो मैं क्या करूँगा, इसे सेलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर दूँगा। आप देखेंगे परफेक्टली स्मूथ हो गया हमारा, ठीक है। अब पहले तो हम एक बेसिक लाइटिंग सेटअप सेटअप करते हैं, ठीक है। ऐड लाइट एरिया लाइट, ठीक है, एरिया लाइट ऐड करते हैं। जी शिफ्ट जी मूव करते हैं इसको तकरीबन यहाँ पे। वो जो basic three point lighting setup हमने सीखा था वही मैं क्रिएट करने वाला हूँ। जी जी थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं, टॉप व्यू में जाते हैं, हल्का सा इसे इधर ले आते हैं, और आई थिंक बस हम इसे पोजीशन कर लें सही तरीके से। तो ये एक लाइट होगी हमारी, इसको हल्का सा सेंटर में पोजीशन करते हैं, ठीक है। एक ये हमारी लाइट होगी। अगर मैं ऊपर जाऊँ और इसको लाइट को सेलेक्ट करके शिफ्ट डी दबाऊँ और इसको यहाँ पे ले आऊँ और मैं इसे रोटेट कर लूँ आर दबा के, और अब मैं इसे अगर अगर मैं इसे ऐसे ऊपर रोटेट करूँ, ठीक है, और मैं इसे जी जी नीचे ले जाऊँ, तो ये बेसिकली हमारी जो है फिल लाइट जो है वो बन गई है, ठीक है। तो एक second, I think that should be fine, ठीक है। ये हमारी फिल लाइट बन गई है, ये हमारी की लाइट बन गई है। और back light, oops my bad, back light अभी के लिए मैं नहीं बना रहा, ठीक है, बिकॉज um, इसमें आई डोंट थिंक ज़रूरत है इतनी बैक लाइट की, तो ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जाता हूँ पहले रेंडर करता हूँ इसे। रेंडर्ड मोड में अगर मैं जाऊँ तो आप देख सकते हैं कि अभी तो ऑब्वियसली बुरा लग रहा है, बिकॉज पहली बात हम ई वी रेंडर इंजन में इसको हम स्विच करते हैं साइकिल्स में। बाय द वे अगर आपके पास जी पी यू है तो आप just make sure to switch in this G P U compute. इस पर आप आएंगे तो फिर ज़्यादा थोड़ी फास्ट रेंडरिंग होगी अगर आपके पास जी पी यू है तो। अगर नहीं है तो फिर फ़ायदा नहीं है इसका करने का, ठीक है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही डार्क है, ठीक है। पहले तो मैं जाता हूँ वर्ल्ड वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में, और जो कलर है इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है। um, अब अब जो सिर्फ इस पर लाइट आ रही है ना स्फीयर पे, वो हमारी इन दो लाइटों से आ रही है, ठीक है। तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसकी जो स्ट्रेंथ है उसको, अच्छा नहीं सॉरी इसकी स्ट्रेंथ नहीं, इस पर लाइट पे पहले जाना है, ग्रीन कलर का जो बल्ब बना हुआ है, इसकी जो पावर है इसको मैं कर देता हूँ हंड्रेड फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। देख सकते हैं काफ़ी ये वो हो गया है, ब्राइट हो गया, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे जाके इस वाली को इंक्रीज़ करूँ तकरीबन ट्वेंटी अगर मैं कर दूँ उसे, एक्चुअली टेन ही ठीक था बिकॉज फिर बहुत कम डिफ्रेंसिएशन बन रही है, थोड़ी डिफ्रेंसिएशन ज़्यादा होनी चाहिए, इतना ठीक है आई थिंक, ठीक है। अब इस पर ना हम मटेरियल्स ऐड करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, लेट्स क्रिएट अ मटीरियल। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि एक नॉर्मल जो रफ मटीरियल होता है किसी कलर का वो किस तरह क्रिएट करते हैं। तो मैं इसमें जाता हूँ न्यू मटीरियल में, ठीक है। अब हमारे पास मटीरियल आ गया, इसका आप कोई भी नाम रख सकते हैं। बेस कलर में मैं जाता हूँ तो यहाँ पे आप कोई भी कलर सेलेक्ट करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैं ये कलर सेलेक्ट करता हूँ तो फिर आप देख सकते हैं कि ये उस कलर का बॉल बन गया है। अब मैं व्यू पोर्ट गाइड्स को मैं ऑफ़ कर देता हूँ बिकॉज़ हम सिर्फ ताकि इसको देख सकें, बिकॉज़ हमें सिर्फ मटीरियल्स दे मटीरियल्स ही देखने ना, अभी और कुछ नहीं देखना हमने। तो इसको मैं थोड़ा साइज़ भी इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं ये सिंपल नॉर्मल एक वो है, um, क्या कहते हैं इसे, रफ एक बॉल बन गया हमारा, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमें इसे थोड़ा सा ग्लास वाला लुक देना था, ठीक है। ग्लास वगैरह देना है, ग्लास वाला लुक देना है, तो हम इसकी रफनेस को डिक्रीज़ करेंगे।
आप देख सकते हैं आप ये ग्लास लग रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है। ऑब्वियसली इसे हम जैसे चेंज करते जाएंगे तो ये हल्का हल्का आपको ग्लास की वाइब देगा। आप ऑब्वियसली इसमें रेफरेंस रफनेस जो है ज़ीरो पॉइंट वन टू एट मैंने रखी है। अगर आप इसे बिल्कुल ही ज़ीरो कर देते हैं तो ये बहुत ही एक अनरियलिस्टिक ग्लास बन जाएगा, बिकॉज़ रियलिटी में ना किसी चीज़ की जो रफनेस होती है वो ज़ीरो होती है बिल्कुल ही, और ना किसी की वन होती है, ठीक है। आ, हमेशा रियलिटी में वैल्यूज़ मतलब एक ग्रेडियंट ही होता है, ठीक है। आ, मतलब एक value like in between zero and one होती है। तो अगर आपको रियलिस्टिक रिजल्ट चाहिए तो आप फिर ज़ीरो और वन के बीच में कोई वैल्यू चूज़ करें। अब फॉर एग्जांपल अगर मुझे इस तरह का हल्का सा एक रफ़ चाहिए लुक, अब ये आपको यूजुअली प्लास्टिक का लुक देता है, ठीक है। um, अगर मैं इसका कलर कोई फॉर एग्जांपल इस तरह का कर देता हूँ, ठीक है, और मैं इसको हल्का सा अगर इंक्रीज़ करता हूँ तो ये आपका बेसिकली जो शाइनी प्लास्टिक होता है ये वो वाला आपको लुक देता है। अगर लेट से मैंने इसे मेटालिक बॉल बनाना था तो इसका मेटालिक जो है मैं उसको इंक्रीज़ कर दूँगा, वन कर दूँगा। अब देख सकते हैं आप बिल्कुल ही मेटल बन गया ये। अगर इसकी मैं रफनेस इंक्रीज़ करूँ तो फिर ये ज़्यादा एक मेटल बॉल की तरह लग रहा है, ठीक है। तो इस तरह मेटल बना सकते हैं। अगर मैंने लेट से इसे ग्लास का बॉल बनाना था, ठीक है, मतलब लाइक जिसमें से नज़र भी आ रहा हो, जिसके थ्रू नज़र भी आ रहा हो, रफनेस कम करूँगा मैं इसकी, मेटालिक ज़ीरो करूँगा बिकॉज़ ग्लास और मेटल टोटली डिफरेंट चीज़ें हैं। अब मैं इसकी ट्रांसमिशन वन कर दूँगा, ठीक है। ट्रांसमिशन इसकी अगर मैंने वन कर दी ना, अब क्या है, अब ये ग्लास बन गया आपका, ठीक है। इसके थ्रू आप देख सकते हैं। अब इसकी अगर मैं रफनेस थोड़ी सी इंक्रीज़ करता हूँ या फिर लाइक इसको मैं कलर इसका थोड़ा चेंज करता हूँ, आप देख सकते हैं कि असल में मसला ये है अभी ना हमारे पास पीछे कोई बैकग्राउंड है नहीं, इसलिए हमारा कोई ख़ास नज़र नहीं आ रहा। अगर मैं इनकी व्यू पोर्ट गाइड्स को ऑन करता हूँ और मैं अगर इसके पीछे कोई ऑब्जेक्ट ऐड करता हूँ, ऐड ऑब्जेक्ट क्यूब, इसको अगर मैं जी एक्सिस में पीछे ले जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट जो है ना, इसके जो पीछे पड़ा हुआ है वो आपको हल्का से यहाँ पे नज़र आ रही है, जो है ये आपको बेसिकली क्यूब नज़र आ रहा है, ठीक है, पीछे वाला इसका। बिकॉज़ ऑब्वियसली अगर मैं इसे रिमूव करता हूँ फॉर एग्जांपल तो देख सकते हैं ये आगे जो था वो क्यूब वो चला गया ऑब्वियसली, ठीक है। तो इस तरह आप पीछे अगर ऑब्जेक्ट्स ऐड करेंगे तो फिर ही आपका ग्लास रियलिस्टिक लग सकता है। और असल में अगर आप फॉर एग्जांपल किसी एच डी आर आई का यूज़ करें, लेट्स अगर हम हम कोई H D R I add करते हैं, कलर में जाके इन्वायरमेंट टेक्सचर और ओपन, यहाँ पे हम कोई H D R I add कर देते हैं। इसमें अगर फॉर एग्जांपल अगर हम ये होम टू वाला H D R I add करते हैं, इसमें आप देख सकते हैं जनरली काफ़ी चीज़ें होती हैं पीछे जिनको फिर वो रिफ्लेक्ट करता है। और एच डी आर आई से यूजली जो लुक होता है ना आपको ज़्यादा रियलिस्टिक मिलता है। अभी आप इमीडिएटली नोटिस कर सकते होंगे, अगर मैं इसकी डी नॉइजिंग ऑन करूँ, आप इमीडिएटली इमीडिएटली नोटिस करेंगे कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा है, काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है। तो यूजली जो एच डी आर आईज होते हैं आपको बेहतर लुक प्रोवाइड करते हैं। आ, तो मैं रिकमेंड करूँगा आप एच डी आर आई यूज़ करें। लेकिन फिर एच डी आर आईज़ का जो डिसएडवांटेज होता है वो ये होता है कि उनका रेंडर टाइम ज़्यादा होता है, यूजली ज़्यादा टाइम लेते हैं रेंडर होने में वो। तो ये बस आपने चीज़ जहन में रखनी होगी। अब फॉर एग्जांपल अगर हम अगले मटीरियल की तरफ चलें, फॉर एग्जांपल अगर हमें चाहिए कोई, बाय द वे जो पुराने हमने मटीरियल्स बनाए थे वो मैं आपको एच डी आर आई में वो भी विजुलाइज़ करवा देता हूँ ताकि आपको पता लगे कि हम असल में वो किस तरह के मटीरियल्स लगेंगे। ये आपका थोड़ा सा प्लास्टिक और वो जो रबर टाइप आपका फील देता है कि रफनेस थोड़ी सी कम हो और आपका कलर भी सेट हुआ हो, और रफनेस बिल्कुल ही अगर ज़ीरो कर देंगे तो भी आपका ग्लास वाला लुक या फिर मतलब जैसे आ, कहते हैं कह सकते हैं कि प्लास्टिक या फिर ग्लास वाला आपको लुक दे रहा है, जो बहुत ही ग्लॉसी प्लास्टिक होती है, वो वाला आपको लुक दे रहा है। अगर आपने बनानी है स्किन, अब स्किन जो होती है ना, स्किन बनाना, उसमें हम एक और चीज़ यूज़ करते हैं, उसको कहते हैं सब सरफेस स्कैटरिंग। अब सरफेस सब सरफेस स्कैटरिंग ये होती है कि आपकी जो लाइट होती है ना, यूजली ऑब्जेक्ट्स में क्या होता है, आपकी लाइट आपके ऑब्जेक्ट को हिट करके या तो रिफ्लेक्ट करती है या फिर रिफ्रैक्ट करती है, ठीक है। अब सब सरफेस स्कैटरिंग अगर आप इंक्रीज़ करते हैं ना तो रिफ्रैक्शन ज़्यादा इंक्रीज़ होती है, ठीक है। तो इसमें होता ये कि आपकी ऑब्जेक्ट के अंदर लाइट ज़्यादा ज़्यादा आ रही होती है, जिसकी वजह से आपके ऑब्जेक्ट को एक ग्लो मिलती है अंदर से, ठीक है, इंटरनल ग्लो उसे मिलती है ऑब्जेक्ट को, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा स्किन की तरह लगने लग जाता है। अगर मैं इसकी रफनेस इंक्रीज़ करूँ और कलर अगर मैं इसका थोड़ा स्किन वाला कलर कर दूँ, फॉर एग्जांपल अगर इस तरह का कलर कर दूँ मैं, इस तरह का, रादर समथिंग लाइक दैट, इस तरह का अगर मैं इसका कलर कर दूँ और अगर मैं सब सरफेस स्कैटरिंग को इंक्रीज़ करूँ तो आप देख सकते हैं इसमें हल्की सी वो अभी तो खैर थोड़ी ज़्यादा हो गई है, अगर बहुत कम इंक्रीज़ करूँ, ये देख सकते हैं आप स्किन वाली वाइब जो होती है ना वो आ रही है इसमें। अगर कोई फॉर एग्जांपल आपने कोई बंदे का सर बनाया है तो आप इस तरह का स्किन टेक्सचर आप बना सकते हैं उसके लिए। अब इसमें एक चीज़ आप इंक्रीज़ कर, एक चीज़ आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, वो है कि सब सरफेस कलर जो है ना ये, इसको अगर आप जो जो कलर चेंज करेंगे ना उस कलर की वाइब आएगी इसमें, इसकी जो लाइट रिफ्रैक्ट होगी ना वो उस कलर की आपको अंदर से नज़र आएगी। अब इसमें आप अगर मैंने ग्रीन किया इसे, आप देख सकते हैं हल्की हल्की इसमें इसमें से ग्रीन ग्लो आ रही है। अब मुझे पता नहीं आपको नज़र से आ रही है या नहीं, अगर मैं इसके इंक्रीज़ करता हूँ तो फिर एक ग्रीन ग्लो जो है बढ़ती जाएगी। अब आप देख सकते हैं पूरा ऑब्जेक्ट ग्रीन हो गया हमारा, ठीक है। अगर मैं इसे थोड़ा सा हल्का सा रखता हूँ, और यूजली जो होती है स्किन में जो होती है ना वो रेड कलर की होती है सब सरफेस स्कैटरिंग, ठीक है। आ, तो इस तरह का अगर मैं हल्का सा इसे इंक्रीज़ करूँ और रफनेस को अगर मैं बढ़ा दूँ, because skin is pretty rough ना, स्किन शाइनी नहीं होती ज़्यादा, तो ये आपका बेसिकली जो है स्किन का वाला मटेरियल या स्किन वाला टेक्सचर जो है वो बन गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो गया। अब हम अगली तरफ आते हैं। अगर आपने मेटल बनाना है, ठीक है, अगर मैं सब सरफेस को वापस ज़ीरो करूँ, कलर इसका मैं वाइट कर दूँ, सैचुरेशन इसकी ज़ीरो कर दूँ, हल्का सा ग्रे की तरफ ले आते हैं इसे और इसका मेटालिक बढ़ा देते हैं। अब ये बेसिकली आपका मेटल बन गया, ठीक है। लेकिन अब अगर आपको फॉर एग्जांपल अब अभी अगर आप इसे रेंडर होने देंगे ना तो बिल्कुल ही स्मूथ ये मेटल बन जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ही स्मूथ आपको टेक्सचर मिलेगा, जो कि रियलिस्टिक नहीं होता, बिकॉज असल में ऑब्वियसली नथिंग इज़ परफेक्ट, मतलब इस तरह परफेक्ट टेक्सचर आपको मिलना बहुत ही मुश्किल होता है असल में। तो अगर आपको आ, इस तरह का लाइक थोड़ी हल्के से इसमें बम्प्स ऐड करना है, अगर मैं इसमें जूम करूँ आप देख सकते हैं बिल्कुल ही परफेक्ट हो जाएगा ये, ठीक है, कुछ देर बाद। तो अगर आपने इसमें बम्प्स ऐड करना है ना, अगर आपने हल्का सा इसमें वो रियलिटी वाला फैक्टर ऐड करना है, फिर आप शेडिंग टैब में जाएंगे और ये किसी भी मटेरियल के लिए चल सकता है। इवन अगर आपने लेट से स्किन बनाई है, स्किन के भी पोर्स अगर आपने बनाने हैं तो उसमें भी आप इसी तरह का आ, काम करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पे आता हूँ और अब मैं क्या करूँगा, अब मैं ना वही जो पहले हमने बनाया था ना नॉइज़ टेक्सचर हमने यूज़ किया था, नॉइज़ टेक्सचर, कोई भी मैं सेलेक्ट करता हूँ फॉर एग्जांपल नॉइज़ टेक्सचर, और मैं लिखूँगा नॉर्मल, ठीक है। अब नॉइज़ टेक्सचर किसी का भी हम नॉर्मल मैप यूज़ करेंगे। अब अगर फॉर एग्जांपल मैं ये वाला पिक करता हूँ, इसको इमेज सेव कर लेता हूँ ये, ठीक है, और इसे मैं इंपोर्ट करता हूँ इसमें, ठीक है। मैंने जस्ट ड्रैग इन कर लिया, इसमें कोई इसमें मुश्किल काम नहीं है। अब अगर मैं इसको लिंक कर दूँ, इसको मैं प्लग इन कर दूँ इसमें नॉर्मल में, अब होगा ये शुरू में आपको रिजल्ट ऑब्वियसली थोड़ा सा बुरा मिलेगा। आ, देख सकते हैं कि थोड़ा अजीब सा लग रहा है, ठीक है। ये इसलिए क्योंकि हमने बीच में नॉर्मल मैप ऐड नहीं किया। अब हम शिफ्ट ए दबाएंगे, सर्च करेंगे नॉर्मल मैप और इसको हम बीच में प्लग इन कर देंगे। अब देख सकते हैं आपको जिस तरह लाइक आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उसी तरह का आपको लुक दे रहा है। um, बस ये हुआ क्या है कि इसके ऊपर नॉर्मल मैप लग गया। अब ये बहुत बड़ा है ऑब्वियसली, तो इस पर कंट्रोल टी दबाते हैं ताकि हम फिर इसकी साइज़ जो है, स्केल जो है हम कम कर सकें। स्केल इसको हम दबाते हैं और इसको हम कर देते हैं लेट से ट्वेंटी। अब जितना आप इंक्रीज़ करेंगे ना स्केल को, उतना ज़्यादा आपका वो होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। ट्वेंटी देख सकते हैं आप बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। तो इसे हम ट्वेंटी नहीं करते, इसे लेट से हम कर देते हैं एट कर देते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब मसला इस टेक्सचर का मैं बताऊँ क्या है। मसला इस टेक्सचर का ये है, आपको नॉइज़ वाला इफेक्ट तो आ रहा है, ठीक है, आपको मतलब जो हल्का सा रफनेस थी जो चाहिए थी वो तो आ रही है हमारे पास, लेकिन मसला ये है कि वो जो टेक्सचर है ना वो बार बार बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है। जब रिपीट वो टेक्सचर हो रहा है ना तो इसका हो क्या रहा है कि इसमें हल्की सी आपको लाइन्स नज़र आ रही हैं, बिकॉज वो टेक्सचर सीमलेस नहीं है। जहाँ पे अभी देखो ये तो एक इमेज है ना, कर बेसिकली क्या रहा है ब्लेंडर कि उस इमेज को ना बार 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 रख रहा है, ठीक है, इसको बार बार प्लेस कर रहा है उसे। अब उससे मसला ये हो रहा है कि वो इमेज जब बार बार रिपीट किया जा रहा है ना तो फिर हमें ये रिपीटिंग में पैटर्न्स नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इसलिए आपको यूजली जब आप कोई टेक्सचर सर्च करें ना, आपने लिखना होता है सीमलेस नॉइज़ टेक्सचर नॉर्मल, या कुछ भी आपको अगर आपने लिखना है सीमलेस, सीमलेस की स्पेलिंग मैंने गलत लिखी थी एनीवेज, इस तरह का आपने करना है, ठीक है। अब ये जो है ये सीमलेस टेक्सचर है। अब इसको आप कितना भी अगर आप वो करते हैं, इसे लेयर करते हैं, तो फिर ये होपफुली नहीं होना चाहिए, इसमें वाला मसला नहीं होना चाहिए। अब ये जो वेक्टर्स हैं ये मैं इसमें प्लग इन कर देता हूँ और इसको मैं इसमें नॉर्मल में कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कि ऑल्दो सीमलेस है लेकिन अभी भी साइज़ बहुत छोटी है, इसलिए थोड़ा सा इफेक्ट आपको दे रहा है वो। तो इसको अगर लेट से हम फाइव कर लेते हैं तो अब मोस्टली आप देख सकते हैं हमारे पास वो जो सीम वाला इफेक्ट था वो इतना ज़्यादा नहीं है। तो आप देख सकते हैं इसमें जो हमें रफनेस वाला हल्का सा एलिमेंट जो चाहिए था वो मिल गया है। अब ऑब्वियसली एक स्फेयर के ऊपर तो बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है ये टेक्सचर, लेकिन असल में जब आप किसी एक्चुअल ऑब्जेक्ट के ऊपर इसे यूज़ करेंगे आ, तो फिर यूजली जनरली काफ़ी अच्छा लगता है ये। अगर आपने इसे बिल्कुल ही इस तरह का बनाना है, अब ये आपको यूजली इस तरह का टेक्सचर आपको मिलेगा पानी में। पानी का जो टेक्सचर होता है आप देख सकते हैं पानी की वेव्स लग रही हैं। अगर मैं इसे लेट से किसी प्लेन पे ऐड करता हूँ, लेट से मैं लेआउट में जाता हूँ और ऐड मैश प्लेन, ठीक है। अब मैं इसको ज़रा स्फीयर को ज़रा साइड पे करता हूँ स्फेयर को साइड पे कर दिया मैंने, पानी को मैंने सेलेक्ट किया और पानी पे वही वाला हम मटेरियल ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये जो है इसकी अगर हम ट्रांसमिशन भी ऑन कर दें ना, ट्रांसमिशन अगर इसकी ऑन कर दें, ठीक है, तो ये बेसिकली आपको पानी वाला जो है फील दे रहा है, ये पानी है। ऑब्वियसली अभी रियलिस्टिक इतना नहीं लग रहा बिकॉज़ हमने एक घर के अंदर पानी रखा हुआ है, तो मतलब वो ऑब्वियसली आपको वो वाली वाइब नहीं देगा। आ, लेकिन अगर आप इसको प्रॉपरली किसी अच्छे एच डी आर आई के साथ यूज़ करेंगे, किसी अच्छे एनवायरनमेंट में ब्लेंड इन करेंगे, तो ये काफ़ी फिट आपको रिजल्ट देगा। मेटालिक अगर आप ऑन करना चाहें, लेकिन ये डिपेंड करता है ना आपको किस तरह का लुक चाहिए। अगर आपको इस तरह का पानी चाहिए तो इस तरह का रख लें, मेटालिक ऑन कर दें आपका इस तरह का बन जाएगा। तो it really depends on what you want. तो मतलब आहिस्ता आहिस्ता आप जैसे सीखेंगे अपने मटेरियल्स क्रिएट करना तो उस हिसाब से आपको आ जाएगा। तो ये मटेरियल यहाँ पे हो गया। तो अभी ये चीज़ हमने कवर की है कि बेसिक बेस कलर जो है उससे आप कलर ऑब्वियसली चेंज कर सकते हैं इसका। सब सरफेस से आप आपको अगर स्किन चाहिए, यहाँ पर आप किसी फ्रूट का बना रहे हैं, फ्रूट का जो टेक्सचर होता है, अगर आप फॉर एग्जांपल एक एप्पल बना रहे हैं, यहाँ पर एक पीच बना रहे हैं, तो उसमें आप सब सरफेस यूज़ करेंगे। सब सरफेस कलर जो होता है वो सब सरफेस के आ, जो उसमें इफेक्ट जो आपको आता है उसको कंट्रोल करता है। सब सरफेस आई ओ आर को और सब सरफेस एनिसोट्रॉपी को आप अभी इग्नोर करें, आ, इसका भी एज सच यूज़ नहीं आएगा। मेटालिक से आप ऑब्वियसली कंट्रोल कर सकते हैं कि आपका ऑब्जेक्ट जो है कितना मेटालिक होगा, और अगर आपको मेटल यूज़ करना है तो आप करेंगे। यूजुअली ये जो वैल्यू होती है ये एक वैल्यू मतलब ये बीच की वैल्यू नहीं होती, ये आइदर इट्स मेटालिक और इट्स नॉट, ठीक है। मतलब आपकी या तो वैल्यू ज़ीरो पे होगी या तो वन पे होगी। अगर मेटालिक है तो वन पे होगी, नहीं है तो ज़ीरो पे होगी। स्पेकुलर से आप रिफ्लेक्शन को जो है कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली हम ये नहीं करते, हम रफनेस से वो करते हैं। स्पेकुलर को बस हम जहाँ पे हैं वहाँ पे रहने देते हैं। तो रफनेस अगर आप कम करेंगे तो रिफ्लेक्टिव ज़्यादा हो जाएगा, रफनेस इंक्रीज़ करेंगे तो रफ हो जाएगा ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा, ठीक है। एनिसोट्रॉपिक को आप इग्नोर करें, स्पेकुलर टिंट को इग्नोर करें, ये चीज़ें जो है ना ये यूजली यूज़ नहीं होती। शीन जो है, शीन कपड़े में यूज़ होता है। कपड़े का अगर आप टेक्सचर बना रहे हैं क्लॉथ का, तो फिर उसमें आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो काफ़ी एडवांस चीज़ें आगे चल के आता है, तो इस कोर्स में क्या पता हम कवर ना करें। क्लियर कोट और क्लियर कोट रफनेस भी हम नहीं कवर करेंगे। अच्छा, आई ओ आर जो होता है ना, आई ओ आर थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है। मैं आपको आई ओ आर का बताता हूँ वो क्या होता है। अगर हम इसका नॉर्मल अनप्लग करें और इसको हम मेटालिक ना बनाएं और इसको हम वो कर दें, हम ट्रांसमिशन की वन कर दें, और अगर हम इसकी रफनेस थोड़ी कम कर दें, बेसिकली ग्लास का टेक्सचर मैंने पूरा बना दिया, ठीक है, ग्लास का बॉल बन गया हमारे पास। तो इसका ना, इसकी जो रिफ्लेक्शन इसके अंदर नज़र आ रही है वो कितनी ज़्यादा डिस्टॉर्ट हुई हुई हैं, ये आप कंट्रोल कर सकते हो आई ओ आर से, इंडेक्स ऑफ रिफ्रैक्शन से, ठीक है। अगर मैं इसे कम करता हूँ ना तो आप देख सकते हैं बहुत ही डिस्टॉर्ट हो रही है जो है हमारी इसके अंदर की रिफ्लेक्शन जो है। और अगर हम इसे कम करते जाएंगे आप देख सकते हैं ये हमें इफेक्ट आ रहा है कि एक पॉइंट आएगा जिस पे हमारी बहुत कम वो होगी, डिस्टॉर्ट होगी। अभी आप देख सकते हैं बहुत कम हमारी डिस्टॉर्ट हो रही है। तो आप अब सिचुएशन के हिसाब से देखेंगे कि कितना इस पर रिफ्लेक्शन आनी चाहिए, कितना जो इसमें आ, वो है कितनी हमें इसके थ्रू नज़र आना चाहिए, वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। यूजली जो आ, पानी का आई ओ आर होता है वो I think it's around one point four something, और ग्लास का जो होता है वन, वो भी one point three, one point four इस तरह का होता है। तो यूजली ये वैल्यू जो होगी one point three, one point four, one point five इसके, इसके दरमियान ही चलेगी। इसी में आपको जो ऑप्टिमल रिजल्ट्स हैं वो मिलेंगे। आ, ये सीन है इसका। बाकी आप देख सकते हैं ये अगर इस पर अप्लाई करते हैं तो फिर इस पर भी आपको काफ़ी डिस्टॉर्शन मिल रही है, आ, लेकिन अगर हम इसे चेंज करते जाएंगे तो डिस्टॉर्शन का जो लेवल है वो चेंज होता जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो गया। सो I think जो बेसिक मटेरियल्स थे वो मैंने कवर कर लिए हैं इस वीडियो में। और बाकी ये है कि हम यूजुअली जो हम, हम चीज़ें बनाएंगे ना, फॉर एग्जांपल अगर मैं अपने Instagram पे जाऊँ, अगर मैं अपने प्रोफाइल पे जाऊँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो यूजुअली जो चीज़ें बनाता हूँ ना मैं, उनके टेक्सचर्स में मैंने खुद नहीं बनाए हुए होते, उनके मैं प्री मेड टेक्सचर्स यूज़ करता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर ये वुड का टेक्सचर है तो ये एक वेबसाइट है पॉलीगॉन, वो मैं आपको इसका इंट्रोड्यूस करवाऊँगा आगे चल के, उसके आप टेक्सचर्स पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि खुद अगर आप बनाने बैठ गए ना टेक्सचर्स तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और इनएफिशिएंट होता है बहुत ज़्यादा। तो टेक्सचर बस आप उठाओ, और ये इवन मार्बल का जो टेक्सचर है ये वही टेक्सचर है बाय the way जो इस पर, um, इस चेस्ट वाले पीस पे लगा हुआ है, ये सेम टेक्सचर है, वही टेक्सचर मैंने यूज़ किया था। प्लस में इवन ये जो मून, मून मैंने बनाया था इसका भी मैंने क्या किया था, स्फेयर लिया, उस पर मून का टेक्सचर मैंने लगा दिया, ठीक है। तो, um, इस तरह आप डिफरेंट टेक्सचर्स को मिक्स एंड मैच करते हैं, and that's how it works. लेकिन ये जो गाड़ी है फॉर एग्जांपल, गाड़ी का मैंने खुद बनाया था टेक्सचर, बिकॉज ये बहुत बेसिक टेक्सचर था। आपको सिंपली बस, um, मैंने क्या किया, मैंने कलर्स का ब्लैक सेट किया, रफनेस कम की और मेटालिक ज़ीरो किया मैंने, बस एग्जैक्टली <laughs> दैट्स डन। इसी तरह का टेक्सचर होता है। प्लस में ये जो था, uh, ये जो हमारी एनिमेशन थी, इसमें मैंने क्या किया था, इसमें मैंने वही किया कि कलर मैंने ऑरेंज किया, रफनेस मैंने बहुत कम कर दी, ज़ीरो नहीं की थी, ज़ीरो पॉइंट लाइक बहुत लाइक कम वैल्यू थी उसकी, तो वो किया। बाकी मैंने इसका मेटालिक मेरे ख्याल में मैं ज़ीरो ही रखा था, तो दैट्स दैट. और कभी कभार ये होता है कि इवन आपका जो uh, ये जैसे गाड़ी है, ऑल्दो है तो मेटालिक, ठीक है, लेकिन आप इसे इसका मेटालिक जो होगा वो ज़ीरो सेट करेंगे, बिकॉज क्योंकि क्या होगा कि आपको फिर मेटालिक में ना बहुत ही अजीब सी लुक दे रहा होता है, तो वो आप अपने हिसाब से चेक करेंगे कि um, किस तरह का आपको लुक चाहिए, तो उसके हिसाब से चेक कर सकते हैं आप। जैसे ये मटीरियल है, इसमें मैंने क्या किया, इसमें मैंने नॉर्मल ऐड किया, ठीक है, रफनेस में ऐड किया, और फिर मैंने इसको मेटालिक हंड्रेड सेट कर दिया, वन सेट कर दिया मेटालिक मैंने इसका, और जो रफनेस है उसको मैंने काफ़ी कम कर दिया। तो ये सीन है। um, काफ़ी सिंपल टेक्सचर्स हैं, काफ़ी बेसिक मटेरियल्स ऐड करते हैं चीज़ों में, um, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। अब ये फॉर एग्जांपल अगर आप इसे ले लें तो इसे मैंने क्या किया, बस कलर ऐड किया मैंने, और मैंने इसमें जो रफनेस है वो मतलब तकरीबन आधे से थोड़े कम कर दी, ताकि लाइक रफ़ हो लेकिन बिल्कुल ही रफ़ ना हो। और प्लस मैंने इसमें भी वही three point lighting setup use किया था। तो बस ये सीन है, और ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस के साथ सीख जाएंगे ज़्यादा। और बस ये है कि आपने प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है। आपने अब फॉर एग्जांपल आज का आ, वैसे ही मैं आपको असाइनमेंट दे रहा हूँ, असाइनमेंट आपका ऑल्दो जो ऑफिशियल असाइनमेंट है वो तो डिफरेंट होगा, लेकिन आपका असाइनमेंट ये है कि आपने ये चीज़ बनानी है, ठीक है, ये चीज़ बनानी है आपने, बिल्कुल बेसिक इसमें शेप्स यूज़ हुए हैं, ये स्फेयर हैं, ये मैंने सिंपली एक टोरस लिया और उसको आधा काट दिया मैंने, तो इस तरह बन गया। प्लस में ये सिलेंडर्स थे जिनको मैंने बेवल किया था साइड से, और इनको मैंने लाइक स्मूथिंग की थी थोड़ी बहुत। um, अब बात यह है, इसमें सब डिवीजन सरफेस मैंने यूज़ किया था। सब डिवीजन सरफेस जो होता है वो एक मॉडिफायर होता है और मॉडिफायर्स अभी तक हमने कवर नहीं किए। तो आप देख सकते हैं, चेक करें जहाँ तक आपसे बन रहा है ना वहाँ तक आप बनाएं। कुछ चीज़ें इसमें ऐसी हैं जैसे ये टोरस है, इसको मैंने, इस पर मैंने सब डिवीजन सरफेस यूज़ किया था। फॉर एग्जांपल ये है, इस, इसकी मैंने मॉडलिंग की थी, इसको मैंने इंसेट यूज़ किया था इसमें और मैंने एक्सट्रूड यूज़ किया था। तो ये आप आराम से बना सकते हैं। Um, बाकी जो है कुछ चीज़ें आप इसमें बना सकते हैं, कुछ चीज़ें नहीं बना सकते, लेकिन I like you to try. आप ट्राई करें और चेक करें आपसे कितना बनता है। तो इंशाल्लाह फिर आगे चल के क्या पता हम ये एक ट्यूटोरियल भी मैं इसका बना दूँ ताकि आप फिर फॉलो कर लें उसे। तो that is it for today guys, और मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूँगा अगली वीडियो में। So just be sure to practice Blender. आपने प्रैक्टिस करते रहना है क्योंकि प्रैक्टिस से ही आप सीखेंगे। इवन आप चाहे कितने भी ट्यूटोरियल्स देख लें, अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी तो फिर आप नहीं सीख पाएंगे। तो वैसे ही आपने चीज़ ध्यान रखनी है कि प्रैक्टिस आप करते रहें बहुत ज़्यादा। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट की तरफ जो कि है ये रूबिक्स क्यूब। तो ये काफ़ी आसान है, इसमें क्यूब्स हमने लिए हुए हैं जिनको हमने बेवल किया हुआ है, उसके ऊपर ये मैंने प्लेन्स ऐड किए हुए हैं जिनको मैंने थोड़ा सा बेवल किया हुआ है जिससे, प्लस में हमने एक फ्लोर बनाया हुआ है जो एक बेसिकली प्लेन है जिस पर हमने एक वुडन टेक्सचर लगाया है और हमने पीछे एच डी आर लगाया है। तो आपको सारा शुरू से बताऊंगा, तो कोई मसले की बात नहीं है, आराम से इंशाल्लाह हम सीख जाएंगे। तो अगर मैं ब्लेंडर में आता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारे पास नया प्रोजेक्ट बना हुआ है। अगर आपके पास क्यूब और वो लाइटें वाइटें आ रही हैं तो फिर आप उसे डिलीट कर दें सब कुछ और एक नए प्रोजेक्ट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक मैश ऐड करूँगा जो कि होगा क्यूब। अब मैं करूँगा इसमें ये कि मैं इसमें पहले एडिट मोड में जाऊँगा, टैब दबा के, ठीक है। अब सारा कुछ सेलेक्ट हुआ हुआ है तो मैं एज, एज, एज मोड में जाऊँगा और फिर मैं कंट्रोल बी दबाऊँगा और हल्का सा इसे बेवल कर दूँगा। इसकी सेगमेंट्स में थोड़े बहुत इंक्रीज़ कर रहा हूँ, इस तरह का तकरीबन मेरे ख्याल में होना चाहिए। I think something like that should be good. थोड़ा ज़्यादा करना चाहिए था। कंट्रोल जी अंडू करेंगे और हम इसे हल्का सा इस तरह का आई थिंक काफ़ी है, थोड़ा ज़्यादा हो गया मेरे ख्याल में। अब इसका हम वैसे आगे एक और आसान तरीका पढ़ेंगे मॉडिफायर्स के थ्रू, लेकिन अभी वो थोड़ा सा एडवांस्ड है इसलिए मैं आपको अभी नहीं बता रहा। अब इसको राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर दें और शेड स्मूथ करने के बाद आप देखेंगे हल्की सी जो शेडिंग है वो अजीब सी हो गई है। तो उसको फिक्स करने के लिए हम वही तरीका यूज़ करेंगे जो हम सिलेंडर्स में यूज़ करते हैं, which is gonna be normals में जाके uh, पहले आप इसमें आए, ये जो ग्रीन कलर का ट्रायंगल बना हुआ है, और फिर नॉर्मल्स में आए और ऑटो स्मूथ को क्लिक करें। तो आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा फ़र्क आपको फील नहीं होगा, लेकिन एक्चुअली फ़र्क पड़ा है इसमें, ठीक है, थोड़ा बहुत। तो अब हमारे पास एक जो है पीस उसका रूबिक्स क्यूब का वो आ गया हमारे पास। अब हमने इसे डुप्लीकेट करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, जी दबाएंगे और हम इसको करेंगे कि हम इसको वाई एक्सिस में मूव करते हैं हल्का सा, लेकिन आप देख सकते हैं हमने एग्जैक्टली अगर यहाँ पे मूव करना हो बिल्कुल एक सेंटर के साथ मिला के, तो हम इसे हमने अंदाज़ा लगाना पड़ेगा ना, हम एग्जैक्टली करने का कोई तरीका नहीं हमें समझ आ रहा। तो अगर आप कंट्रोल दबाते हैं ना अपने कीबोर्ड पे तो आप एग्जैक्टली फिर इंक्रीमेंट्स में मूव कर सकते हैं। तो कंट्रोल दबा के मैं एग्जैक्टली यहाँ पे इसे ड्रॉप कर दूँगा। अगर मैं इसे शिफ्ट डी दबा के वाई दबाता हूँ तो आप इसे दोबारा डुप्लीकेट कर सकते हैं। और अगर दोबारा अंदाज़ा लगाने से बेहतर है कि मैं कंट्रोल दबा लूँ ताकि फिर लाइक एग्जैक्टली जहाँ पे वो पहला ख़त्म हो रहा है वहाँ पे दूसरा स्टार्ट हो जाए।
और अब मैं इसे दोबारा एक और बार करता हूँ, शिफ्ट टी वाई और कंट्रोल दबाया, ठीक है, ये बन गया। सारे को मैंने सेलेक्ट किया, शिफ्ट टी एक्स और यहाँ पे दोबारा मैं इसे डुप्लीकेट करता हूँ, इस सारे को सेलेक्ट करके शिफ्ट टी एक्स और दोबारा एक बार फिर, ठीक है, ये हमारे पास पहला लेयर जो है वो बन गया। अब मैं अगर सारे को सिलेक्ट करूँ और फिर शिफ्ट टी ज़ी करूँ और कंट्रोल दबाऊँ तो ऊपर ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसे कर लिया है और ये सिलेक्ट हुआ हुआ ये सारा इसे दोबारा शिफ्ट डी दबा के जी दबाएंगे और फिर हम इसे ऊपर ले आएंगे। इस तरह हम देख सकते हैं हमने आसानी से पूरा जो क्यूब रूबिक्स क्यूब है उसकी मॉडलिंग तो हमने कर ली है, ठीक है। अब देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्यूब्स बन गए ना हमारे इसमें आउटलाइनर में। तो हम इसे थोड़ा अगर हमने इसे वो करना हो ना, ऑर्गेनाइज़ करना हो प्रोजेक्ट को, तो उसका तरीका ये होता है कि आप इस कलेक्शन को अगर आप क्लोज़ करें इस तरह से तो आप देख सकते हैं हमारे पास पूरी क्यूब्स की कलेक्शन है। अब इसका हम नाम रख देते हैं क्यूब्स फॉर एग्जांपल, ठीक है, क्यूब्स नहीं क्यूब्स, ठीक है। अब अगर हम कोई और ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो वो फिर हम नई कलेक्शन में डालेंगे, ठीक है। अब लेट से हम एक प्लेन ऐड करते हैं जो कि हम जिस पे जिसके ऊपर कलर्स होंगे। हमने ये ब्लैक वाले बॉक्सेस तो बना लिए, ब्लॉक्स तो बना लिए, लेकिन अभी हम इसके ऊपर कलर जो होंगे ना वो हमने ऐड करने हैं अभी। तो अगर हम इनको लाएँ यहाँ पे कंट्रोल दबा के तकरीबन यहाँ पे अगर हम ले आएँ और हम इसकी थोड़ा स्केल कम करें हल्का सा इस तरह से, ठीक है, और फिर हम इसे जी ज़ी करें और ऊपर ले जाएँ तकरीबन इतना। ये बिल्कुल आप देख सकते हैं सेंटर में, क्योंकि मैं कंट्रोल दबा के कर रहा हूँ। अब इसे आर वाई और 90 करेंगे ताकि 90 डिग्रीज रोटेट हो जाए, और हम इसे थोड़ा सा आगे भी ले आते हैं, जी एक्स और कंट्रोल दबा के अगर हम करेंगे तो एग्जैक्टली उसके सरफेस के ऊपर आएगा। अब मसला इसका ये है कि इस सिचुएशन में ना एग्जैक्टली हमें सरफेस के ऊपर चाहिए नहीं, हमें थोड़ा सा ना बाहर चाहिए उससे, तो इसलिए हम जी एक्स करेंगे और हल्का सा हम ऐसे आगे ले आएंगे, ज़्यादा नहीं, अदरवाइज़ फिर बुरा लगेगा, और थोड़ा सा हम आगे लेंगे। अभी आप देख सकते हैं इसकी जो साइज़ है काफ़ी बड़ा है, तो हम इतना तकरीबन साइज़ आई थिंक सही रहेगा। हाँ आई थिंक इतना ठीक है, हल्का सा अगर छोटा कर लें आई थिंक इतना ठीक है अभी। लेकिन आप देख सकते हैं काफ़ी शार्प है, तो बाय द वे अपना प्रोजेक्ट सेव करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी शार्प है, तो हम इसे टैब दबा के उसमें एडिट मोड में जाएंगे, आ, हम वर्टेक्स सेलेक्ट मोड में जाते हैं और फिर आगे अगर हम कंट्रोल बी दबाएँ तो आप देख सकते हैं कुछ नहीं होगा, बिकॉज जैसे कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था, आ, पहले वीक में बताया था कि पॉइंट्स को बेवल करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट बी दबाना होता है। अब हल्का सा ऐसे करके इतना सा तकरीबन बेवल कर लें और ये हमारा जो है कलर पहला बन गया है। हल्का सा आई थिंक छोटा करना चाहिए ऐसे, इतना ठीक है मेरे ख्याल में। अगर हम साइड मोड साइड व्यू में जाते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास है, और शिफ्ट डी हम दबाएंगे और हम दबाते हैं वाई दबाते हैं और कंट्रोल होल्ड करते हैं ताकि हम सेंटर में एग्जैक्टली सबके कर सकें। एक और बार शिफ्ट डी वाई कंट्रोल, इस तरह से हमने इसे डुप्लीकेट कर लिया। हम तीनों को सिलेक्ट करते हैं और फिर हम नीचे जाते हैं, शिफ्ट डी जी और कंट्रोल होल्ड करते हैं, तकरीबन इतना आई थिंक ठीक रहेगा। शिफ्ट डी जी और फिर हम यहाँ पे दोबारा इसे डुप्लीकेट कर लेते हैं। अब सीन ये है कि एक साइड हमारी बन गई है, ठीक है। अब हम करेंगे ये कि इस पूरे सारे को सिलेक्ट करेंगे हम और इसको फिर हम सबको शिफ्ट डी दबा के और हम एक्स दबाएंगे और हम इसे पीछे ले आएंगे। अब मैं जान के थोड़ा आगे ले आया हूँ ताकि हम इसे यहाँ पे ज़रा अंदाजे से सही पोजीशन पे हम प्लेस कर लें इसे। आप देख सकते हैं, आप अंदर अगर चली जाती है कलर्स का चेंज होता है हल्का सा, तो इसे ऐसे करने के अंदर ना जाए, हल्का सा बाहर है, लेकिन इतना ज़्यादा फील ना हो कि बाहर निकला हुआ है, ठीक है। अब दो साइडें आपकी बन गई हैं। अब बाकी साइडों पे काम करते हैं। तो दोबारा सारे सेलेक्ट करते हैं। थोड़ा सा रिपीटेटिव काम होगा इसका। असल में हम एक और आसान तरीका सीखेंगे आगे चल के, लेकिन अभी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि असली जो तरीका होता है ना करने का वो ये होता है, ताकि मैं आप, आपको लाइक सारे तरीके आते हो ना। आ, अगर मैं इसको आर जी और नाइन्टी दबाता हूँ तो रोटेट हो जाएगा नाइन्टी डिग्री जी एक्सिस में। आ, फिर मैं इसे जी वाई दबाऊँगा तो यहाँ पे आके हल्का सा मैं इसे बाहर अगर निकाल लूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आ गया। अब मैं इसे दोबारा शिफ्ट डी वाई यहाँ पे ले आता हूँ और हमारी थर्ड लास्ट साइड जो है वो हो गई है। अब इसको मैं डी सेलेक्ट नहीं करूँगा, सेलेक्ट हुआ वही हो। शिफ्ट डी दबा के दोबारा मैं वाई दबाऊँगा, फिर कंट्रोल दबाऊँगा ताकि सेंटर में बिल्कुल आ जाए, और फिर इस बार मैं आर एक्स और नाइन्टी दबाऊँगा ताकि नाइन्टी डिग्रीज एक्स एक्सिस में रोटेट हो जाए। और फिर हम इसे जी जी दबाएंगे, हल्का सा ऊपर ले आएंगे, जी जी इस तरह ठीक रहेगा आई थिंक। और जी जी दोबारा एक्स और नीचे ले जाएं इसे, जी जी बिल्कुल करीब आके इस तरह प्लेस कर दें आप। अब ये काफ़ी आपको बोरिंग तरीका लगा होगा, लेकिन अच्छी बात यह है कि मॉडलिंग जो है हमारी हो गई है। अब एक मुझे मसला आ रहा है, ऊपर से है क्यों नहीं, ऊपर से है, अच्छा है सही ऊपर से, लेकिन मसला ये है कि सारे सेलेक्ट नहीं हुए हुए, मतलब वो हल्का से नीचे चले गए हैं। तो इसको मैं ज़रा अंडू कर लेता हूँ यहाँ तक, हल्का सा मैं बाहर ले आता हूँ, जी जी हल्का सा बाहर ले आएँ ताकि हमारे नज़र आएँ ऑब्वियसली। और शिफ्ट डी जी और नीचे ले आएँ और हम जी जी करके हल्का सा ऐसे करें, ठीक है। अब ऑब्वियसली ये वाली साइड तो नीचे होगी तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप इसकी लेट्स से एनिमेशन बनाते हैं जिसमें um, चारों साइडें इसकी नज़र आएंगी, मतलब छः के छः साइडें नज़र आएंगी, तो फिर आपको ऑब्वियसली ये करना ज़रूरी होगा। तो अभी हमारी मॉडलिंग इसकी हो गई है। अभी हम इसमें टेक्सचर्स ऐड करेंगे, उसके बाद फिर इसके इसमें हम वो करेंगे, um, क्या कहते हैं, लाइटिंग वगैरह ऐड करेंगे, एच डी आर ऐड करेंगे, इसका फ्लोर वगैरह बनाएंगे। तो काफ़ी इंशाल्लाह आसान प्रोजेक्ट होने वाला है। अच्छा, अब इसकी मॉडलिंग तो होगी, तो अब हम इसमें ना मटेरियल्स ऐड करते हैं, मतलब कलर्स ऐड करते हैं हम इसमें। तो उसके लिए हम पहले इस लुकड अप मोड में जाते हैं, जो मटेरियल प्रीव्यू मोड भी कहलाता है, और um, इसमें आप मटेरियल्स बेसिकली देख सकते हैं सारे अपने लाइटिंग करने से पहले। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे इसमें किसी भी, भी कुछ भी मटेरियल नहीं लगा हुआ, जिसकी वजह से सारा ये वाइट वाइट हुआ हुआ है, ठीक है। पहले तो हम एक क्यूब को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, और इसको अगर हम इसे ऊपर करें ज़रा थोड़ा, हम ऐसे एक मटेरियल ऐड करते हैं जिसका हम नाम रखते हैं ब्लैक प्लास्टिक, क्योंकि इसमें ब्लैक प्लास्टिक वाला हमने थोड़ा फील लानी है वाली, ठीक है। अब इसे हम पूरा ब्लैक नहीं करेंगे, हल्का सा ग्रे छोड़ेंगे, मतलब हल्का सा ऊपर ब्लैक से, ठीक है। इस तरह का कुछ लेंगे और इसकी रफनेस जो है हम रफनेस थोड़ी कम कर देंगे ताकि थोड़ा प्लास्टिक वाला लुक हमें दे, <clears throat> ठीक है। अब एक पे लग गया। अब हमारे पास बाकियों में लगाने के दो ऑप्शन हैं। एक तो ये हम पहले एक सेलेक्ट करें, फिर इसमें जाएं और फिर ब्लैक प्लास्टिक इसमें अप्लाई करें, जो कि बिल्कुल ही सही तरीका, गलत तरीका नहीं है। <clears throat> लेकिन एक और थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट तरीका वो ये है कि हम यहाँ पे जाएँ क्यूब्स में और यहाँ से हम अगर यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे ना तो ये सारे जो क्यूब्स हमारे जितने भी हमने बनाए हैं ना वो सारे आ, हमारे सेलेक्ट हुए हैं। अगर आप मूव करके देखें तो ये सारे मूव भी हुए हैं साथ, ठीक है। अब इन सारों को सेलेक्ट करके ना हम शिफ्ट दबाएंगे और हम पहले वाले को क्लिक करेंगे दोबारा। अब अगर आप थोड़ा गौर करें तो बाकी सब पे ऑरेंज लाइन है आउटलाइन और उस पर येलो आउटलाइन है, मतलब ये सबसे आखिर में सेलेक्ट हुआ है, ठीक है। तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, हम कंट्रोल एल अगर दबाएँ ना, ठीक है, लिंक लिंक और ट्रांसफ़र डाटा हम कर सकते हैं इसमें। इसमें हम करेंगे क्या, अगर हम इसके कहते हैं लिंक मटेरियल्स, अगर इस पर दबाते हैं ना तो सारों पे वही मटेरियल जो इस जो आखिरी वाला सेलेक्ट किया ना, जो जो उस पर मटेरियल होगा वो सारों पे लग जाएगा। तो ये बहुत ही हमारा लाइक एफिशिएंट तरीका ही है, ठीक है, और इसको हम आसानी से कर सकते हैं। तो अभी ये देख सकते हैं आप, हमारा क्यूब अच्छा लग रहा है, लेकिन ऑब्वियसली कलर्स नहीं है इसमें। अगर आप इस तरह का बनाना चाहते हैं, थोड़ा स्टाइलिस्टिक बनाना चाहते हैं जिसमें कलर एक ही हो सबका, आ, सारे इस मतलब सब पीसेस का, तो वो आप बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। आ, लेकिन अभी हम इसमें कलर्स ऐड करेंगे। तो कलर्स ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, हम पहले एक न्यू मटेरियल बनाते हैं, किसी भी रैंडम को सेलेक्ट करके हम न्यू मटेरियल बनाते हैं। इस कलर से नाम रखते हैं ग्रीन, ठीक है। तो इसमें हम ग्रीन मटेरियल अप्लाई कर देते हैं इसको, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। और हम इसकी जो रफनेस है हल्का सा से कम कर लेते हैं, something like that should be good, ठीक है। और हम अच्छा ये जो ग्रीन मटेरियल हमारा बन गया है ये हम किसी को भी फिर अप्लाई कर सकते हैं। लेट्स से हमने ये सिलेक्ट किया तो फिर इसको हम इस पर ग्रीन लगा देते हैं, इस पर भी हम ग्रीन लगा देते हैं, मतलब रैंडमली आप आ, सब पे लगाते जाएँ, ठीक है। इस पर लगा दिया, इस पर भी लगा दिया। अभी आपने थोड़ा सा एक चीज़ मेक श्योर करनी है कि सेंटर पीसेस ऑब्वियसली अगर एक ग्रीन यहाँ पे आ गया है तो अगर मैं दूसरे पे भी ग्रीन लगा दूंगा तो ऑब्वियसली ये बहुत फेक लगेगा। और जब पहले मैंने जब अपना पहला रूबिक्स क्यूब बनाया था तो उस पर मैंने यही गलती की थी, ग्रीन मेरे दो थे, तो ये गलती नहीं करनी आपने। इसके लिए हम एक और मटेरियल बनाते हैं। इनफैक्ट हम नया मटेरियल बनाने से के बजाय ना तरीका ये बेस्ट बेहतर तरीका ये है कि हम ग्रीन वाला सेलेक्ट करें और इस नंबर को दबा दें ताकि हमारे पास नया मटेरियल बन जाए। इसका हम नाम लेट से रखते हैं ब्लू फॉर एग्जांपल, ठीक है। ब्लू हम इसका मटेरियल इसका नाम रखते हैं और फिर हम इसका जो कलर है उसको चेंज करके ब्लू कर देते हैं इस तरह का। अब ऑब्वियसली जो ग्रीन और ब्लू हैं वो ऑपोजिट डायरेक्शंस में होते हैं, ऑपोजिट जगहों पे होते हैं। रूबिक्स क्यूब अगर आपको असल में सॉल्व करना आता है तो यहाँ पे हम ब्लू तो नहीं लगा सकते, इसलिए मैं इसको ज़रा हटा दूँगा। हम माइनस को दबाएंगे तो मटीरियल हट जाएगा। एक नया हम क्रिएट करते हैं मटीरियल जिसका हम जिसको पहले तो हम नंबर को दबाएंगे ताकि डुप्लीकेट हो जाए। और आई थिंक येलो होता है ग्रीन के साथ, although I am not exactly sure.
तो अगर ये ना होता हो तो मुझे माफ़ कीजिएगा, मुझे सारे आके आप लोगों ने ग्रुप में आके ये नहीं बोलना सबने कि तुम्हें रूबिक्स क्यूब नहीं आता। एनीवेज तो ये हमने कर लिया, इसका नाम हमने येलो रख दिया और हम अभी इसको सिलेक्ट करते हैं, इसको हम ब्लू लगा देते हैं, इसका नाम ब्लू ही है, ठीक है। तो अभी हम लेट से अगर यहाँ पे एक ब्लू लगा दें, और मैं रैंडमली बस कलर्स ऐड करता जा रहा हूँ, ठीक है। इसमें ऑब्वियसली कोई गलत गलतियाँ हो सकती हैं, लेकिन आपने कोशिश करनी है कि आप एक, अगर आप प्रॉपरली एक किसी क्लाइंट के लिए बना रहे हैं या फिर आप इवन इंस्टा पे पोस्ट करने के लिए भी बना रहे हैं ना आप, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा आप एक असली रूबिक्स क्यूब की पिक्चर देखें और उसमें से फिर कलर्स कॉपी करें आप, ताकि आपकी कलर्स में गलती ना हो। अदरवाइज़ अगर गलती होगी तो फिर वो काफ़ी एम्बेरसिंग हो जाता है। अब मैं कलर्स बस में ऐड करता जा रहा हूँ और आई थिंक रेड कलर होता है, रेड कलर बना लेते हैं हम। ब्लू को सिलेक्ट करते हैं लेट से, और हम इसका नाम रखते हैं, आ, नाम पहले हमें के ये करना है, हमने इस बटन को दबाना है, नाम हमने इसका रेड रख दिया, ठीक है, और कलर का कर देते हैं रेड, इस तरह कुछ सही रहेगा। तो हम लेट से अगर इसे भी रेड कर देते हैं, इसे हम कर देते हैं येलो, इसे हम ग्रीन कर देते हैं। मतलब आप रैंडमली ना कलर्स असाइन करते जाएँ सबको। इसको करने का एक और तरीका होता है जिसमें हम नोड्स के थ्रू आप एक ऐसा मटेरियल बनाते हैं जो कि ख़ुद ही चेंज होता रहता है। तो मटेरियल्स ऐड करते जाएँ इसमें और बस आप रैंडमली अपनी तरीके अपनी तरफ से जो मटेरियल्स ऐड करना चाहते हैं हम कर लें। वैसे इसमें आई थिंक वाइट भी होता है ना, तो वाइट में कुछ लोग कुछ आम, जो ये पीसेज हैं उनको मैं मटेरियल ऐड नहीं करता इन पर, बस इन्हें रहने देता हूँ। वैसे तो वाइट है ना बाई डिफ़ॉल्ट, तो तो मैं वाइट ही रहने देता हूँ मैं फिर, ठीक है। तो अब आई थिंक हमारा क्यूब जो है वो काफ़ी हद तक बन गया। यहाँ से थोड़े ज़्यादा वाइट रह गए तो इनको मैं ज़रा मटेरियल ऐड कर देता हूँ इन पर। सो आई थिंक ये सही है, ठीक है। हमारा क्यूब बेसिकली कंप्लीट हो गया है और टेक्सचर्स वगैरह हमने इस पर ऐड कर दिए। अब हम चलते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ जो कि है लाइटिंग का। आ, तो वो ऑनेस्टली इन माई ओपिनियन वो सबसे ज़्यादा मज़े का पार्ट होता है और आसान भी होता है काफ़ी। तो अब हम एक और मैश ऐड करते हैं जो कि होगा प्लेन। साइड व्यू में जाते हैं और इसे बिल्कुल नीचे से हम एग्जैक्टली अलाइन नहीं करते, लेकिन हम थोड़ा सा अंदाजे से इसे इस तरह कर लेते हैं कि ये क्यूब जो है इसके ऊपर पड़ा हुआ है और ये इसकी प्लेन की साइज़ बहुत छोटी है, तो हम साइज़ ऑब्वियसली इंक्रीज़ करेंगे इसकी, ठीक है। और इस पर हम अब वुडन टेक्सचर लगाने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम ये करेंगे कि हम ज़रा लाइटिंग को चेक करते हैं अभी कैसी है। अगर मैं रेंडर्ड व्यू में जाऊँ और इसको स्विच करूँ साइकिल से ईवी में, और मेरे पास जीपीयू है तो मैं जीपीयू कंप्यूट में स्विच करता हूँ। सेव कर लें प्रोजेक्ट को बाय द वे। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें लाइटिंग है ही नहीं कोई, तो ये बहुत बुरा लग रहा है इसलिए। अब अगर, अगर हम जाएँ इस वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में और यहाँ पे जाके हम एच डी आर ऐड करें, जिसका तरीका मैं आपको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि कलर के येलो डॉट को दबाएँ, इन्वायरमेंट टेक्सचर ऐड करें, सब कुछ पर्पल हो जाएगा। फिर आपने ओपन करना है और कोई भी एच डी आर अगर आपने कोई डाउनलोड किया हुआ हो तो उसको आप फिर ऐड कर सकते हैं। मैं अपनी एच डी आर लाइब्रेरी में जाता हूँ और यूजुअली मैं इनमें से कोई सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर मैं इसमें कुछ मैंने डाउनलोड भी किए थे तो मैं ज़रा उनको उनमें से चेक कर लेता हूँ। एक्चुअली आई थिंक उन्हीं में से सही थे जो पहले मैंने खोले थे। होम वन ऐड कर देता इसमें। तो ये देख सकते हैं आपके काफ़ी अच्छा लुक तो दे रहा है, लेकिन मैं कोई और एच डी इसमें ट्राई करता हूँ ताकि वो क्या पता बेहतर लगे। आई थिंक दैट्स बेटर. हाँ, मेरे ख्याल में ये इन माई ओपिनियन बेहतर लग रहा है। आ, तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी इसमें रियलिस्टिक फील आ रही है, लेकिन इस मटेरियल को थोड़ा सा मैं इस तरह ट्वीक करना चाहूँगा कि इसमें मैं ज़रा सा इसकी जो रफनेस है थोड़ी और कम करना चाहूँगा, बल्कि नहीं थोड़ी इंक्रीज़ कर लेते हैं। इनफैक्ट आई थिंक अब बेहतर लग रहा है। um, ये थोड़े वाइट ज़्यादा आ गए हैं यहाँ पे, तो ज़्यादा मैं ज़रा इन पे मटेरियल ऐड कर देता हूँ थोड़ा। इस पर चलें ब्लू ऐड कर देते हैं, थोड़े से ज़्यादा वाइट लग रहे हैं वैसे, तो ज़रा ऐड करते जाते हैं। तो नहीं, ग्रीन थोड़े ज़्यादा हो गए, इस पर येलो ऐड कर देते हैं, बल्कि दो कैसे हो सकते हैं एक साइड पे ये येलो। um, तो इस पर ज़रा हम क्या ऐड करें, इस पर ब्लू ऐड कर देते हैं, चले या रेड कर देते हैं, फिर रेड की भी लाइन बन जाएगी। चले ब्लू ही कर देते हैं फाइनली। ओके, तो अभी हमारा क्यूब जो है वो कंप्लीट हो गया है और इस तरह का आपको अभी लुक आ रहा है इसमें। ऑब्वियसली काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन आ, इसमें आप देख सकते हैं इससे इस जितना अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है ऑनेस्टली। तो उसकी वजह यह है कि पहली बात तो हमने फ्लोर नहीं ऐड किया हुआ, तो पहले चलें फ्लोर ऐड करते हैं हम। अगर मैं जाऊँ यहाँ पे, लेट से मैं सर्च करूँ वुड टेक्सचर, और इनमें से आप कोई भी पिक कर सकते हैं। लेट से अगर हम करें ये वाला, अगर हम पिक कर लें इसको, जो सेव इमेज, और हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। फिर हमें काम करते हैं, इस पर एक नया मटेरियल ऐड करते हैं इस प्लेन में, और फिर हम जाते हैं शेडिंग मेन्यू में, ताकि हम यहाँ पे फिर उसको नोड एज ए नोड हम ज्वाइन कर सकें। तो हम पहले क्रोम में जाते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं ये, इसे ड्रैग इन करते हैं इसमें, हमारे पास ये इमेज टेक्सचर आ गया, इसको हम बस हम लोड कर देंगे इसमें सिंपली, ठीक है। आ, इसका जो है कंट्रोल टी दबा के ना थोड़ा मैं साइज़ का छोटा करना चाहूँगा इस सारे को सिलेक्ट करके। लेट्स से अगर हम टू कर दें ऐसे तो ये साइज़ उसका हाफ हो गया। और इसकी जो बीच में आप देख सकते हैं ये थोड़ी लाइन आ रही है बीच में ना, तो इसकी मैं लोकेशन जो है ना, लोकेशन वाई जो है उसको मैं हल्का सा एडजस्ट करूँगा ताकि थोड़ा बेहतर लगे। इनफैक्ट मुझे आई थिंक स्केल थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, वन पॉइंट फाइव करना पड़ेगा। बस अपने हिसाब से एडजस्टमेंट्स करते रहिएगा। आई थिंक वन ही सही था प्रॉबेबली, और इसको भी ज़ीरो कर देते हैं। हाँ मेरे ख्याल में सही लग रहा है ये, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी इसमें रियलिस्टिक लुक आ रही है, लेकिन एक बात है कि इसमें जो है ना बम्प्स और जो है वो रफनेस जो है वो इसकी सही मैच नहीं हुई। तो फिर हम क्या करेंगे कि इस इसी इस, इसी को सिलेक्ट करके ना इसी कलर टेक्सचर को हम रफनेस में भी इनपुट कर देते हैं। अब इससे होगा ये कि आप देख सकते हैं शुरू में तो बहुत ज़्यादा ये आ, वो हो गया है, शाइनी हो गया, लेकिन आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि कुछ जगहों पे शाइनी है, कुछ जगहों पे शाइनी नहीं है, जिस तरह मेटल को होना, जिस तरह वुड को होना चाहिए, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर लग रहा है ये, नहीं? आ, लेकिन अगर आपको इसमें ऑब्वियसली इसे बेहतर बनाना है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आप एक नया नोड बना सकते हैं जिसका नाम है कलर रैम्प नोड। अभी इसकी लॉजिक शुरू में आपको समझ नहीं आएगी, I am pretty sure, because मुझे खुद शुरू में इसकी लॉजिक समझ नहीं आई थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे आपका ब्लेंडर में एक्सपीरियंस होता जाएगा, आप डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए इसे यूज़ करेंगे तो फिर आपको इसकी लॉजिक समझ आने लग जाएगी। इसका बेसिकली जो पर्पज़ है मेन वो ये है कि कलर रैम्प नोड अगर आप लाते हैं, अगर मैं ब्लैक वाली साइड को ज़्यादा इधर करूँगा ना तो ज़्यादा शाइनी होता जाएगा, ठीक है। वाइट वाली साइड को अगर मैं ज़्यादा इधर करूँगा तो ज़्यादा रफ होता जाएगा। तो इसमें बस आपने अपने हिसाब से इसे खेलना होता है थोड़ा सा और अपनी जो है रफनेस को एडजस्ट कर सकते हैं आप इसके ज़रिए, ठीक है। इमेजेस के लिए ऑब्वियसली कोई स्लाइडर तो नहीं होता ना कि आप जैसे रफनेस का स्लाइडर था यहाँ पे, कोई भी आप टेक्सचर कनेक्ट करेंगे तो वो जो ऊपर नीचे करने वाला होता है वो कम ख़त्म हो जाता है ना, तो इस तरह से आप इसे कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम वापस आते हैं लेआउट मोड में, तो अभी पहली पहली बात तो ये है कि आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर जो है काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है और अच्छा लग रहा है काफ़ी। तो इसको हम ज़रा पहले तो हम ज़रा देखते हैं कि हमने रेंडर से करना कहाँ से है। अगर आप यहाँ से करेंगे तो यहाँ से थोड़ा ज़्यादा मतलब वो आपको रिफ्लेक्शन थोड़ी हाईलाइट होंगी ज़्यादा, जिससे आपका रेंडर बेहतर लग सकता है। आ, लेकिन मैं इसे तकरीबन यहाँ से करना चाहूँगा, इस जगह से इसे रेंडर करना चाहूँगा, ठीक है। तो इसको हम जी और शिफ्ट जी दबाएंगे तो आगे थोड़ा मूव कर लें, साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए आई थिंक। तो आ, अभी हम पहले कैमरा बनाते हैं एक, ठीक है। प्रोजेक्ट बाय द वे अपना सेव करना नहीं भूलना आपने। <clears throat> ऐड कैमरा और कैमरा के अंदर जाते हैं हम, और वही वाला जो हमने किया था व्यू में जाके लॉक कैमरा टू व्यू, और हम फिर इसे पोजीशन अपने अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन पहले मैं इसका जो है जो आउटपुट प्रॉपर्टीज़ में जाके इसका जो रेजोल्यूशन वाई है उसको ट्वेंटी वन हंड्रेड कर लेता हूँ ताकि ये वर्टिकल हो जाए। और इसके लिए ना, इसके लिए मैंने ये लुक देना है कि जैसे ये किसी आईफोन से तस्वीर ली हुई है, किसी नॉर्मल फ़ोन से तस्वीर ली हुई है, ठीक है। डिस्कॉर्ड क्यों खुल गया है। अब हम देखते हैं आईफोन कैमरा फोकल लेंथ, ठीक है। देखते हैं इसकी फोकल लेंथ कितनी आती है। तकरीबन इसको ना इसकी तकरीबन थर्टीन मिलीमीटर के आ, थर्टीन मिलीमीटर का इसका जो अल्ट्रा वाइड होता है वो होता है और ट्वेंटी सिक्स मिलीमीटर का इसका स्टैंडर्ड फोकल लेंथ होती है। तो हम स्टैंडर्ड वाले को यूज़ करते हैं, ट्वेंटी सिक्स मिलीमीटर कर देते हैं। अभी हमारा फिफ्टी है तो इसको ट्वेंटी सिक्स अगर मैं करूँगा तो अब आपको बिल्कुल आईफोन जैसी लुक आएगी कि आपने आईफोन से तस्वीर ली है, ठीक है। लेकिन इसका मैं ऑब्वियसली वो भी करना चाहूँगा, बैकग्राउंड ब्लर भी करना चाहूँगा, तो डेप्थ ऑफ फील्ड इसमें ऐड करते हैं। आ, हम इसमें एक एम्प्टी बना देते हैं, ऐड एम्प्टी प्लेन एक्सिस, और जी शिफ्ट जी इसको मूव करके मैं यहाँ पे तकरीबन ले आता हूँ इस जगह पे, ताकि ये फिर यहाँ पे फोकस हो जाए। कैमरा में हम जाते हैं और कैमरा किधर हमारी ऊपर ये कैमरा पड़ी है, यहाँ पे हम फोकस ऑब्जेक्ट को इस एम्प्टी को सिलेक्ट कर देते हैं। जिसके ऊपर आप जाएंगे ना वो आपको नाम भी उसका बताएगा कि आप क्या चीज़ सेलेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ज़रा नज़र नहीं आ रहा, तो मैं एक काम करता हूँ ना कि अभी इसको कैंसिल आउट कर देता हूँ, थोड़ा नीचे करके एम्प्टी यहाँ पे नज़र आ रहा है ना, फिर मैं इसको जाके इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे ऐसे, ठीक है। अब जो एफ स्टॉप है उसको मैं कम करना पड़ेगा मुझे बहुत ज़्यादा, ताकि थोड़ी ये जो चीज़ें ये ब्लर हो जाएँ, बिकॉज़ ये ऐसे अब्रप्टली एंड हो रहा है ना तो उतना रियलिस्टिक लगेगा नहीं वो। तो एक और चीज़ करना चाहूँगा, कंट्रोल बी दबा के इसको सबको ऐसे बना ले ताकि ज़्यादा बेहतर लगे। एफ स्टॉप कम कर लेते हैं, ज़ीरो पॉइंट टू कर लेते हैं नेट से, ठीक है। आ, फिर भी इतना ज़्यादा ब्लर नहीं हुआ। तो अभी हमें काम करते हैं, थोड़े से और कम करना पड़ेगा हमें, ज़ीरो पॉइंट वन कर लेते हैं। यहाँ पर हम इसकी फोकल लेंथ जो है ना थोड़ी तकरीबन लाइक थर्टी तक बढ़ा लेते हैं और थोड़ा करीब ले जाते हैं ऐसे ऐसे। अभी आप देख सकते हैं काफ़ी ये बेहतर लग रहा है पहले से, है ना। um, इसको अगर व्यू पोर्ट गाइड्स को ऑफ़ करें तो काफ़ी बेहतर लग रहा है। एक चीज़, एक मसला जो मैं हाईलाइट करना चाहूँगा इसका वो ये है कि कलर्स ना थोड़े ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, असल में इतने ज़्यादा वाइब्रेंट नहीं होते। इसमें आप देखेंगे थोड़े हल्के से डल कलर्स हैं, ठीक है। तो उसको करने के लिए हम क्या करेंगे, उसको पहले तो हम वो करते हैं अपनी कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज़ करते हैं ना, ताकि हम देखें कि फाइनली हमारा लुक कैसा होगा। कलर मैनेजमेंट जाके हाई कॉन्ट्रास्ट कर देंगे। हाई कॉन्ट्रास्ट में बुरा लग रहा है इसलिए हम मीडियम हाई कॉन्ट्रास्ट कर लेते हैं। या एक्चुअली ये ऐसा रेंडर है जिसमें आई फील लाइक जो नन था ना वो ज़्यादा बेहतर लग रहा था, तो हम इसमें यही यूज़ करते हैं। आ, लेकिन यूजुअली काफ़ी रेंडर्स में हम वो भी यूज़ करेंगे। तो आ, अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इसमें इसका मटेरियल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आके जो इसकी जो वाइब्रेंस है ना उसको हमें थोड़ा सा कम करना है। तो हम बेस कलर में जाते हैं और सैचुरेशन जो इसको थोड़ा हल्का सा कम कर लेते हैं, ज़्यादा नहीं, तकरीबन थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं, इतना शुड बी गुड, ठीक है। और ग्रीन को सेलेक्ट करके ग्रीन की भी हम जो सैचुरेशन है हल्की सी कम कर लेते हैं इस तरह की, रेड की भी थोड़ी कम कर लेते हैं, समथिंग लाइक दैट। और ब्लू की आई थिंक सही है, ब्लू को थोड़ा या तो आपकी जो है ना हम वैल्यू बढ़ा देते हैं ताकि थोड़ा ब्राइट हो जाए हल्का सा, लेकिन इतना मेरे ख्याल में ठीक लग रहा है। तो इसमें अभी ऑब्वियसली थोड़ा सा डल लग रहा है आपका ये पूरा रेंडर ओवरऑल, लेकिन उसकी वजह ये है कि अभी हमने इसमें पोस्ट प्रोसेसिंग जब करेंगे तो इंशाल्लाह बेहतर लगेगा। अभी हमारा ये बेसिकली कंप्लीट हो गया रेंडर, और मेरे ओपिनियन में तो इससे भी बेहतर लग रही है जो अभी हमने बनाया है, थोड़ा डिफरेंट है ऑब्वियसली, बिकॉज वही चीज़ें रेप्लिकेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है। तो हम इसे एडिट करते हैं अभी। आ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, हम अपने सैम्पल्स चेक करेंगे। सैम्पल्स इसके कर देते हैं हम लेट से पाँच सौ कर देते हैं।
पाँच सौ कर दिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम जाएंगे रेंडर में, रेंडर इमेज, और हमारा रेंडर स्टार्ट हो गया। तो अब इसका होने का वेट करते हैं, उसके बाद हम इसकी पोस्ट प्रोसेसिंग करेंगे। ओके, तो अभी हमारा रेंडर जो है कंप्लीट हो गया। हम इमेज में जाएंगे, सेव एज, और हम कहीं पे भी सेव कर सकते हैं ऐसे। मैं डेस्कटॉप में सेव कर लेता हूँ, हम रूबिक्स क्यूब उर्दू कोर्स, ठीक है, सेव एज इमेज। और अब हम जाते हैं अपने उसी एडिटर में जो हमने पहले यूज़ किया था। अ, अब मैं ये इसलिए इसलिए बता रहा हूँ ताकि ताकि सब लोग कर सकें। अगर आपके पास फ़ोटोशॉप है या लाइटरूम है तो उसमें आप इवन मेरे ख्याल में बेहतर तो एडिटिंग कर सकते हैं, अ, लेकिन ऑब्वियसली सबके पास फ़ोटोशॉप या लाइटरूम नहीं होगा, तो मैं इसमें आपको बता देता हूँ। ओपन इमेज, और हम जाके सेलेक्ट करते हैं इस रेंडर को। अभी आप देख सकते हैं ये हमारे पास रेंडर है, और इसका हम क्या करेंगे, इसमें हम जाएंगे एडजस्ट एंड फिल्टर, वाइब्रेंस इसकी हम नहीं इतनी बढ़ाएंगे बिकॉज वाइब्रेंस जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा आपको थोड़ा अनरियलिस्टिक लगेगा। हल्का इसका जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर मैं कम करना चाहूँगा बिकॉज काफ़ी येलो येलो रेंडर हुआ हुआ है ये पूरा येलो, इसमें बहुत ज़्यादा वाइब आ रही है। तो अगर हम इसे करते हैं इस तरह से तो थोड़ा मेरे ख्याल में ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। ब्राइटनेस थोड़ी मैं इसकी हल्की सी इंक्रीज़ करूँगा, और इसका जो है कॉन्ट्रास्ट भी थोड़ी सी मैं हल्की सी इंक्रीज़ करना चाहूँगा, ज़्यादा नहीं, हल्की सी। एक्सपोजर भी हल्का सा इसका इंक्रीज़ करते हैं, something like that should be good. बाकी जो है हाईलाइट्स को हम थोड़ा सा, इनफैक्ट हाईलाइट्स को रहने नहीं देते हैं, ठीक है। डिटेल्स में हम जाएंगे, थोड़ा शार्पनिंग हम इसकी इंक्रीज़ करेंगे हल्की सी, ज़्यादा नहीं, और क्लैरिटी भी थोड़ी सी हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि ये जो वुड है ना ज़्यादा थोड़ी हाईलाइट हो जाएगी, ताकि ज़्यादा थोड़ी रियलिस्टिक लगे। ग्रेन में ऐड करना चाहूँगा डेफिनेटली इसमें, बिकॉज़ ये काफ़ी जगहों से बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है, बहुत ज़्यादा परफेक्ट परफेक्शन है इसमें, मतलब काफ़ी स्मूथ है ज़्यादा ना। तो इसमें ग्रेन हम ऐड करेंगे तो हल्का सा इसमें रियलिस्टिक लुक आ जाएगी। इनफैक्ट क्लैरिटी को मैं थोड़ा कम ही करना चाहूँगा बिकॉज़ um, थोड़ी ज़्यादा वो फिर बुरी लग रही थी। हम हल्का सा इसमें विनियट ऐड कर सकते हैं। विनियट क्या होता है कि विनियट आपका बेसिकली जो कोनों से जो काला काला हो जाता है ना, थोड़ा सा डार्क हो जाता है कोनों से हल्का सा, उसका फ़ायदा बस ये होता है कि आपका जो फोकस है ना व्यूअर का, वो ज़्यादा रेंडर की तरफ जाता है, ज़्यादा कोनों में बंदा देखता नहीं है। और ग्लैमर ये क्या चीज़ है इसमें, इतना ज़्यादा इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन चलिए थोड़ा सा ऐड कर देते हैं। ब्लूम ब्लूम ऑल्दो मैं आपको उसमें ब्लेंडर में आगे चल के क्या पता सिखाऊँ कि ब्लूम ऐड किस तरह करते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। डीहेज करने की भी ज़रूरत नहीं है, टोनिंग इसकी भी ज़रूरत नहीं है, फिल की भी ज़रूरत नहीं है हमें। तो आई थिंक अप्लाई करते हैं इसमें, और ये हमारा फाइनल रेंडर है, तो इसको बस सेव करें, और मैं बस इसे सेव कर लेता हूँ जल्दी से, आ, इस तरह से एडिटेड, ठीक है, फाइल हमारा सेव हो गया, और I think we are good to go. So आज हमने बनाया है ये वाला रेंडर, जो कि इनफैक्ट काफ़ी अच्छा लग रहा है इन माय ओपिनियन। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे खुद बनाने का। अब आपने अगर इस ट्यूटोरियल को फॉलो नहीं किया ना, तो आप ट्यूटोरियल बंद करके, वीडियो बंद करके अपने तरफ से खुद से बनाएं, ठीक है। और इसमें एडजस्टमेंट्स करें, एडिशंस करें, H D R I change करें, जो वुड का टेक्सचर है वो चेंज करें, या थोड़ा सा आप क्रिएटिविटी भी इसमें ऐड कर सकते हैं कि क्यूब जो है ज़मीन पे पड़ा हुआ ना हो, हवा में उड़ रहा हो या ऐसा कोई सीन हो रहा हो, तो इसमें थोड़ा आप क्रिएटिविटी वाला एस्पेक्ट भी ऐड कर सकते हैं। बाकी ये है कि अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आए बीच में, कोई आपको लेट से कोई किसी चीज़ में आप अटक जाएँ तो फिर आप वापस ही ट्यूटोरियल वीडियो लगा के और आप दोबारा इसको फॉलो अलॉन्ग कर सकते हैं। So yeah thanks for watching and I see you in the next one. अल्लाह हाफ़िज़। और गाइस, सो इस हफ्ते का जो असाइनमेंट है वो जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया था कि आपने ये वाली चीज़ बनानी है, ठीक है, ये वाला जो आर्ट वर्क है पूरा आपने बनाना है। अब आपको मटेरियल्स भी साथ आ गए, मटेरियल्स भी आपको जो बेसिक मटेरियल्स आपको बनाना मैंने सिखा दिए हैं, तो आप इसमें कलर्स भी ऐड करेंगे, प्लस में लाइटिंग भी इसमें आप थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप से कर सकते हैं, या फिर आप एच डी आर आई भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस तरह के रेंडर में मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप के साथ ही जाएँ। आपने ये बना लिया, उसके बाद आप बनाएंगे ये। अब ये क्या है, ये आपकी वही परफ्यूम बॉटल है, लेकिन इसमें जो टेक्सचर है ना इसका, वो टेक्सचर हमने चेंज किया हुआ है और इसका ग्लास टेक्सचर में लगाया हुआ है। किया क्या है मैंने कि इसमें ग्लास टेक मैंने जो ट्रांसमिशन है उसको वन कर दिया है, ठीक है। Um, उसके बाद मैंने इसके इसकी अंदर वाली मॉडलिंग जो है ना, अंदर वाली मॉडलिंग थोड़ी सी आपके लिए क्या पता मुश्किल हो, ऊपर से बेसिकली मैंने इंसर्ट किया हुआ है और फिर एक्सट्रूड करके अंदर से इसके एक्सट्रूड करके पूरा शेप बनाया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपके लिए चैलेंजिंग होगा, आ, लेकिन वही बात है ना कि आपने खुद अपने से सीखने की, अपने से um, डिफरेंट चीज़ें एक्सप्लोर करने की, ट्राई करने की आपने वो सलाहियत अपने में पैदा करनी है। ऑब्वियसली उसी से फिर आपका जो है थ्री डी आर्ट में आप सही प्रॉपरली सीख सकते हैं। तो ये चीज़ आप ट्राई करें। उसके बाद प्लस में ये है कि इसकी रफनेस थोड़ी सी मैंने इंक्रीज़ की थी और इसकी जो ट्रांसमिशन है मैंने वन कर दी थी, ठीक है। तो और प्लस में अंदर से जो है ना, अंदर से जो इसका मटेरियल है, मैंने क्या किया, एक और क्यूब लिया जिसको अंदर से शेप किया और फिर उसका ना जो टेक्सचर है ना वो मैंने इसकी ट्रांसमिशन वन की पहले, ठीक है, और इसका कलर जो हल्का सा मैंने ब्लू कर दिया। तो आप देख सकते हैं अंदर से हल्का सा जो ब्लू वाले शेड आ रहा है तो उसकी वजह से आ रहा है, ठीक है। ऊपर से मैंने वही इसका वही वाला यही वाला जो मटीरियल है वही लगा दिया, ठीक है। आ, ये आपका हो गया। उसके बाद अब मेरी Instagram पे जाएँ, ठीक है, डिफरेंट जो चीज़ें ना बेसिक बेसिक वो बना सकते हैं, ये आप बना सकते हैं, बहुत ही लाइक बेसिक शेप्स के साथ बनाया हुआ है हमने, ठीक है। एक एक मैं ऑब्वियसली बनाना सिखा बनाना इसलिए नहीं सिखा रहा बिकॉज मैं आपको ट्यूटोरियल्स का ना आदी नहीं करना चाह रहा। मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग खुद सीखें। कोई प्रॉब्लम हो किसी को भी तो मुझे ज़रूर टेक्स्ट करें आप, I will be more than happy to help you. लेकिन um, ये बात है कि मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग खुद भी ज़रा अपने अपने सेल्फ पे आप सीखें। और प्लस में ये, ये भी आप बना सकते हैं गाड़ी, ये भी सिंपल एक क्यूब लिया है, उसको मैंने एक्सट्रूड किया है, प्लस में ये चीज़ें बनाई हैं सारी, प्लस में सिलेंडर्स को यूज़ करके मैंने टायर्स बनाए हैं। आगे से टोरस लिया, टोरस आप अगर जाएँ ब्लेंडर में, अगर मैं ब्लेंडर खोलूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऐड मैश और यहाँ पे टोरस का भी ऑप्शन है। टोरस बेसिकली डोनट वाली शेप होती है, ठीक है, इस तरह का आप टोरस बना सकते हैं। तो इसको मैंने यूज़ करके ये आगे वाली चीज़ बनाई है, ठीक है। ये सिलेंडर्स हैं, ये भी आ, वो है आ, एक क्यूब था जिसको मैंने थोड़ा सा बेवल किया था साइड से, और यहाँ इसको मैंने लाइट वाला टेक्सचर दे दिया था, मतलब वो इसकी मैंने जो है एमिशन उसको वन कर दिया था। ये भी सिलेंडर है जो कि आधा मैंने उसके अंदर डाल दिया था, ये भी सिलेंडर है और ये क्यूब है। मतलब इस तरह से आप बहुत बेसिक शेप्स हैं, आप आसानी से बना सकते हैं इन्हें। तो जितने ज़्यादा आप प्रोजेक्ट्स करेंगे ना उतने ज़्यादा आपके लिए अपना फ़ायदा होगा। तो ऑब्वियसली मैं तो रिकमेंड करूँगा जितने आप ज़्यादा कर सकें करें। अ, अभी इन वाली चीज़ों पे आगे आप नहीं बढ़ें बिकॉज़ ये आप नहीं बना सकते, ये हमने um, अभी अगली इंशाल्लाह हफ्ते में या कुछ हफ्तों बाद हम सीखेंगे ब्लेंडर किट ऐड ऑन किस तरह यूज़ करते हैं। उससे फिर आप ये मॉडल्स इंपोर्ट करेंगे और फिर ये किचन वगैरह या फिर इंटीरियर्स जो हैं ये भी हम फिर बनाना सीखेंगे प्रॉपरली इंशाल्लाह। तो अभी के लिए इतना ही है। आपने ये चीज़ बनानी है, ये चीज़ बनानी है, ये बनाना है, और आप ये बनाना अगर चाहें तो बना सकते हैं और ये भी बना सकते हैं। आप जितने ज़्यादा बनाएंगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी। प्लस में सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर को यूज़ करते हुए आप ये भी बना सकते हैं, लेकिन sub division surface modifier I am not exactly sure कि मैंने अभी आपको इंट्रोड्यूस कराया है, तो अभी आप ये नहीं बना सकते। अभी इंशाल्लाह अगले जो वीक है उसमें आई बिलीव हम सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर सीखेंगे, जिसके थ्रू फिर आप ये भी बना सकते हैं। तो ये प्रॉब्ली अगले हफ्ते का प्रोजेक्ट होगा। तो या that's it for today guys, I see you in the next one. अल्लाह हाफिज़। ओके सर, मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ब्लेंडर के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और वो है मॉडिफायर्स। अगर आप नया एक फाइल खोलते हैं <clears throat> तो साइड पे यहाँ पे ऑलरेडी मॉडिफायर मेन्यू एक खुला हुआ होगा, ठीक है। यहाँ पे एक मतलब टूल बना हुआ है यहाँ पे ब्लू कलर का, इसको आपने क्लिक करना है, ठीक है। अगर आप किसी और मोड में, फॉर एग्जांपल अगर आप रेंडर प्रॉपर्टीज़ वाले मोड में, तो यहाँ पे आप इस टूल पे क्लिक करेंगे तो आप मॉडिफायर मेन्यू में आ जाएंगे, ठीक है। अब मॉडिफायर मेन्यू क्या होता है, इसमें आपको डिफरेंट मॉडिफायर्स मिलते हैं। अब मॉडिफायर जनरली होता ही है कि आपकी जो मैश होती है ना, मैश कहते हैं इस चीज़ मतलब जो भी आपका कोई ऑब्जेक्ट होता है, <clears throat> ऑब्जेक्ट एक क्यूब भी हो सकता है, एक स्फेयर भी हो सकता है, एक गाड़ी भी हो सकती है, एक घर भी हो सकता है, जो भी आपने 3D में बनाया है उसको हम मैश कह सकते हैं, ठीक है। अब उसको किसी भी तरीके से मॉडिफाई करना ना, वो काम होता है मॉडिफायर्स का। अब काफ़ी डिफरेंट तरीक़ों से हम मॉडिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले मैं कैमरा ज़रा डिलीट कर दूँगा और ये लाइट भी मैं डिलीट कर दूँगा बिकॉज इनकी हमें ज़रूरत एज सच नहीं पड़ेगी इस वीडियो में। तो um, सबसे पहले क्या करूँगा मैं, मैं इस क्यूब को सिलेक्ट करूँगा और ऐड मॉडिफायर में जाऊँगा। अब आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आपके पास मॉडिफायर्स अवेलेबल हैं, ठीक है। लेकिन इनमें से मेजॉरिटी जो हैंगे होंगे, इनफैक्ट जो सेवेंटी एटी परसेंट है वो हम कभी यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। बहुत कम चांस होता है कि हम यूज़ करेंगे। कुछ जो मेन है ना मॉडिफायर्स वो मैं आपको इंट्रोड्यूस करा दूँगा और आपके लिए इंशाल्लाह काफ़ी आसान होगा, मुश्किल नहीं होगा। सबसे पहले हम ऊपर आते हैं यहाँ पे जनरेट मॉडिफायर्स में, जनरेट वाले जो होते हैं, इसमें सबसे पहले आपको मिलेगा एरे मॉडिफायर। एरे मॉडिफायर क्या होता है, अगर मैं इसे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं मॉडिफायर हमारे पास आ गया, ठीक है। ये पूरा मतलब आ, कुछ सेटिंग्स आ गई हमारे पास। और हमारा क्यूब भी जो है वो सडनली पता नहीं क्यों फॉर सम रीज़न बड़ा हो गया, ठीक है, लाइक मतलब एक्स एक्स एक्सिस में ना बड़ा हो गया, ठीक है। तो अब इसका मैं आपको रीज़न बता दूँ क्या है। अब सीन ये है कि अरे मॉडिफायर क्या करता है, एक ऑब्जेक्ट को लेता है और उसकी कॉपीज़ बना देता है एक लाइन में, ठीक है, एक लाइन में उसकी कॉपीज़ बना देता है। अब यहाँ पे अगर आप आएंगे तो आप देख सकते हैं कि कुछ आपको ऑप्शन मिलेंगे ना, तो इसके साथ हम ज़रा ट्वीक करते हैं इन ऑप्शंस को, फिर हम चेक करते हैं कि इसके हम किस तरह चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले फिट टाइप में आ जाएंगे। यहाँ पे क्या होगा कि अगर आप फॉर एग्जांपल किसी कर्व को उठा के अगर आप ऐड में जाते हैं, कर्व में जाते हैं और ये कोई कर्व इनमें से बनाते हैं, जो कि अभी हमने बाय the way cover नहीं किया, इंशाल्लाह हम आगे चल के कवर करेंगे उन्हें। अगर आप वो ऐड करते हैं तो फिर उनमें आपको इस तरह का जो है हम मिल सकता है ऑप्शन होगा आपके पास कि आप उन पे इसे मॉडिफाई करें, लेकिन अभी के लिए हमें ज़रूरत नहीं है इसकी, अभी के लिए हम फिक्स्ड काउंट पे ही रहेंगे।
काउंट जो है ना, काउंट, इससे आप ये डिटरमिन कर सकते हैं कि कितने आपको कितने क्यूब्स चाहिए आपको, ठीक है। लेट से हमें पाँच क्यूब्स चाहिए, तो आप देख सकते हैं ज़्यादा लंबा हो गया। अभी क्यों लंबा हुआ मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली जो ये है ना रिलेटिव ऑफसेट, इसकी इसमें होता ही है कि आपको एक्स एक्स डायरेक्शन में कितना आपको गैप चाहिए हर क्यूब के दरमियान, ठीक है, वाई डायरेक्शन में कितना गैप चाहिए और जी डायरेक्शन में कितना गैप चाहिए। अब इसका मकसद ये है कि हमने अभी जो सेट किया हुआ है ना, एक्स को हमने वन किया हुआ है, बाकी सारे ज़ीरो हैं। अब <clears throat> एक्स डायरेक्शन में हर क्यूब और उससे अगले क्यूब के दरमियान में ना बेसिकली क्या है, एक क्यूब का डिफरेंस है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ से क्यूब शुरू होता है, एक क्यूब का डिफरेंस यहाँ आ गया, फिर अगला क्यूब स्टार्ट हो गया, फिर अगला क्यूब स्टार्ट हो गया, इस तरह से। अगर हम वन से ज़्यादा करते हैं ना तो फिर आप देख सकते हैं इनमें जो डिफरेंस है ना वो बढ़ता जा रहा है। असल में एक लंबा क्यूब नहीं था, असल में ये पाँच पाँच लंबे क्यूब थे जो हमने यहाँ पे काउंट सेट किया था। अगर लेट से हमें कोई बीस चाहिए थे तो हम आराम से बीस कर देंगे, ठीक है। अब ये क्यों ज़रूरी है और इसका फ़ायदा क्या है मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने एक वो बनाना है, लेट से हम गाड़ी का एनिमेशन बना रहे हैं, हमने एक बिल्डिंग बनाई है, ठीक है। अब यहाँ तो हमारे पास ये ऑप्शन होगा कि इसको हम अगर यहाँ पे जाके क्रॉस दबा दें, मतलब ये ख़त्म हो जाएगा। तो हम यहाँ तो ये कर सकते हैं कि शिफ्ट डी दबाएँ, फिर यहाँ पे आएँ, फिर शिफ्ट डी दबाएँ, फिर यहाँ पे इसे बनाएँ। प्लस में इसका जो डिफरेंस होगा, गैप जो होगा इनके दरमियान, वो भी हम यूनिफॉर्म नहीं रख पाएंगे। तो इसका बहुत ही आसान तरीका ये है कि बस मॉडिफायर में जाओ, अरे मॉडिफायर सेलेक्ट करो, ऑफ सेट अपनी मर्ज़ी का सेट करो जो भी आपने सेट करना है, और फिर काउंट सेट कर दो। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे हंड्रेड चाहिए थे तो एक ही क्लिक में मेरे पास हंड्रेड बॉक्सेस आ गए। एज अपोज टू मैं एक एक को शिफ्ट डी करके shift D shift D shift D, मतलब टाइम ज़्यादा होता है ना उससे। मॉडिफायर्स होते ही हैं यूजली कि आपको आ, उन जो काम करते हैं ना मॉडिफायर्स, वो आप कर सकते हो मॉडिफायर्स के बगैर, लेकिन उसमें फिर आपको टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो यूजली टाइम बचाने के लिए आपके जो हैं मॉडिफायर्स वो होते हैं। तो अरे मॉडिफायर हमारा कवर हो गया। अब इसमें क्या होता है कि इसमें आप रिलेटिव ऑफसेट का मतलब ये होता है कि आप क्यूब की डायमेंशंस के हिसाब से आप ऑफसेट रखें उनमें, ठीक है। अगर आपको कांस्टेंट ऑफसेट ऑफसेट चाहिए तो अगर मैं इसको टिक करता हूँ और इसको अनचेक कर देता हूँ तो अभी आप देख सकते हैं ये मीटर्स में हम डिफाइन करेंगे कि हमें कितना गैप इनके दरमियान रखना है। अगर मैं मीटर को इंक्रीज़ करता हूँ, for example like let's say three meters कर देता हूँ, तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं। लेकिन यूजली हम रिलेटिव ऑफसेट यूज़ करेंगे, uh, ये ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शन होता है। प्लस में ऑब्जेक्ट ऑफसेट भी होता है जो कि जिसको आप कोई ऑब्जेक्ट डिफाइन कर सकते हैं, बस उसके हिसाब से ऑफसेट होगा, लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, मतलब इसलिए हम उसे कवर नहीं करेंगे अभी। तो ये हमारा हो गया, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ यहाँ पे। रिमूव करने से पहले हम पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि फॉर एग्जांपल अगर मैं रिलेटिव ऑफसेट लगाता हूँ और इसको टेन कर देता हूँ फॉर एग्जांपल, अब हो ये रहा है हमें यहाँ पे मॉडिफायर का जो काम है वो अपने व्यू पोर्ट में, इसको कहते हैं व्यू पोर्ट कहते हैं बाय the way, इसमें नज़र आ रहा है हमें, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपको व्यू पोर्ट में नज़र ना आए, ठीक है, तो फिर अब ये जो बटन है, ये जो बटन है ना यहाँ पे जो स्क्रीन बनी हुई है, इसको क्लिक करेंगे आपको व्यू पोर्ट में नज़र नहीं आएगा, ठीक है। आ, बहुत ही स्पेसिफिक रीजंस होते हैं कि आप ये क्यों करना चाहेंगे, लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़ती है कि आपने मॉडिफायर के बगैर अपने सीन को देखना है, क्योंकि यूजली ये होता है कि आ, अगर आपने कोई ऐसा मॉडिफायर लगाया जिसमें बहुत ज़्यादा जो आपके कंप्यूटर पे हैवी है, आ, बहुत ज़्यादा लोड पड़ा है आपके कंप्यूटर पे, तो अगर आपका कंप्यूटर स्लो होना जा स्लो होता जा रहा है तो मोमेंटरीली आप उसे बंद कर सकते हैं, लेकिन यूजली इतना ज़्यादा काम नहीं आता। अगर आप चाहते हैं कि रेंडर में जब आप रेंडर करें एनिमेशन को या एनिमेशन को या फिर इमेज को यहाँ पे जाके, तो फिर आपका नज़र ना आए तो फिर आप इसको आ, ये जो बटन है ना कैमरा बनी हुई है इसको अनचेक कर देंगे। तो अगर मैं इसे रेंडर करता हूँ जाके रेंडर इमेज, अभी तो खैर नहीं कर सकते हम बिकॉज हमारे पास कैमरा नहीं है, लेकिन अगर मैं कर लेता ना तो मुझे सिर्फ ये नज़र आता, ये एक, एक क्यूब नज़र आता बिकॉज मैंने रेंडर वाला ऑफ किया हुआ है। तो मैं दोनों को ऑन कर लेता हूँ और हम इसको रिमूव कर देते हैं मॉडिफायर को, ठीक है। अब नेक्स्ट मॉडिफायर जो हमारे पास है वो है, यहाँ पे अगर मैं जाऊँ वो है बेवल मॉडिफायर। अब बेवल मॉडिफायर एग्जैक्टली वही चीज़ करता है जो हम अगर लेट से एडिट मोड में जाएँ, ठीक है, और हम कंट्रोल बी करें और इसको वो करें, हम बेवल करें, ठीक है। इसके हम ये सेगमेंट्स हम डिफाइन कर सकते हैं, हम कितना ज़्यादा स्मूथ है वो डिफाइन कर सकते हैं, हम पे है ना, वो हमारी मर्ज़ी है, ठीक है। तो यही एग्जैक्ट चीज़ ये मॉडिफायर भी करता है। <clears throat> लेकिन इसका फ़ायदा क्या है फिर मॉडिफायर का, अगर ये भी एक चीज़ सेम चीज़ कर रहा है तो मॉडिफायर हम क्यों यूज़ करें? उसका रीज़न ये है कि लेट से अगर मैंने इसको बेवल कर दिया, ठीक है, मैंने इसको इतना बेवल कर दिया, <clears throat> अब आगे जाके लेट से मैंने पूरा सीन बिल्ड आउट किया, ठीक है, उसके बाद मैं कहता हूँ यार ये इतना बेवल नहीं होना चाहिए था, थोड़ा कम होना चाहिए था इससे। तो अब मेरे पास कोई तरीका है इसको वापस करने का? नहीं है हमारे पास तरीका। हम इंडिविजुअली वर्टिसेस को मूव कर सकते हैं, लेकिन वो मतलब ऑब्वियसली पागल ही करेगा इतने इतनी ज़्यादा मेहनत, आ, मतलब इंडिविजुअली वर्टिसेस को मूव करेंगे तो तीन चार दिन लग जाएंगे पूरे इसमें, लेकिन प्रैक्टिकल तरीका कोई नहीं है हमारे पास। मॉडिफायर का फ़ायदा ये होता है, आप किसी वक्त भी ना मॉडिफायर को अगर आपने अप्लाई नहीं किया हुआ मॉडिफायर को तो आप फिर उसे आराम से आ, वो कर सकते हैं, हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं लेट से इस पर एक मॉडिफायर ऐड करता हूँ, बेवल मॉडिफायर, ठीक है। आप देख सकते हैं मैंने बेवल हो गया, सिंपल। हम अमाउंट को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है, जितना हमने बेवल करना है इसे, और सेगमेंट्स हम इनमें इसमें इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेट से हमने इतने सेगमेंट्स कर लिए। अब मैंने पूरा सीन बिल्ड आउट किया, सब कुछ किया, उसके बाद मुझे रियलाइज़ होता है कि यार मैंने इसका जो अमाउंट है ना थोड़ा कम करना चाहिए था, तो कोई मसला ही नहीं है, हम इसे थोड़ा कम कर लेंगे, मतलब एक एडजस्ट बंदा बाद में भी आराम से कर सकता है। इसलिए ये काफ़ी यूज़फुल मॉडिफायर होता है। और यूजली ये इस तरह से बेवल करना ना एडिट मोड में जाके वो बहुत ही मतलब बुरा तरीका होता है, नहीं करना चाहिए यूजली इस तरह, बिकॉज़ उसमें फिर आपके जो थ्री डी मॉडल्स होते हैं वो काफ़ी फिर वो हो जाते हैं, एडिट नहीं हो सकते बाद में, फिर मतलब फाइनलाइज हो जाते हैं आपके मॉडल्स ना, तो ये सीन होता है। अगर आपको अब अगर आपको लेट से एक चीज़ आप अगर सोच रहे हो कि हमें अगर हम टैब में जाते हैं तो हमें सिर्फ क्यूब ही नज़र आ रहा है, फॉर एग्जांपल अगर हमने इस जो नई वर्टिसेस उसमें बनती हैं, जो नई एजेस बनती है, उनको अगर मॉडिफाई करना हो तो फिर क्या करें हम? और प्लस में एक और चीज़ है कि अगर हमने लेट से फाइनलाइज कर लिया कि यार हमें मॉडिफाई नहीं करना, ठीक है, चेंज नहीं करना, बाद में हमें यही शेप चाहिए एग्जैक्ट, और फिर हमने इसे इंडिविजुअली हमने एजेस को मूव करना है, तो फिर कैसे करें हम? फिर अगर हम अभी हम एडिट मोड में जाते हैं तो हमें तो सिर्फ क्यूब नज़र आ रहा है, तो उसका हल ये है कि आप यहाँ पे जाएँ, ये जो ड्रॉप डाउन मेन्यू है इसको नीचे जाएँ और अप्लाई कर दें। इसे अप्लाई किया तो ये समझो मॉडिफाइड चला गया, बस इस पर लग गया। अब अगर आप आएंगे ना यहाँ पे तो आपको एग्जैक्टली वही चीज़ मिलेगी जो आपको पहले बेवल जब आपने एडिट मोड में किया था जिस तरह मिल रही थी उसी तरह का सीन मिलेगा। लेकिन यूजली हम ये मॉडिफायर्स अप्लाई नहीं करते होते बिकॉज फिर मॉडिफायर का सारा मकसद ही ख़त्म हो जाएगा ना, आप फिर बाद में उसे एडजस्ट नहीं कर सकते। तो ये सीन है इसका। बेवल मॉडिफाई कवर हो गया, इसमें बहुत ही लाइक सिंपल ये चीज़ें। लिमिट मेथड एंगल ही रहेगा हमेशा आपको, और एंगल थर्टी डिग्री ही होगा। आ, इन चीज़ों को आपने बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, मतलब ये बहुत एडवांस चीज़ें हैं। और विड्थ टाइप जो है इसको भी ऑफसेट पे रहने दें आप, ठीक है।
वर्टिसीज और एजेस का डिफरेंस ये है कि अगर आप जैसे आपको पता होगा कि अगर हम शिफ्ट और बी करते हैं तो हमारा एजेस वाला होता है। अगर लेट से आपको, आपके पास सिर्फ पॉइंट्स हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं एक मैश ऐड करता हूँ जो कि है प्लेन, अगर मैं इसको ऊपर ले आता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मैं इसमें एक बेवल मॉडिफायर लगाऊँ और ये एजेस पे हो तो कुछ करेगा नहीं, ठीक है। अमाउंट कितना भी इंक्रीज़ करना कुछ नहीं होगा, इसको मुझे वर्टिस पे लाना पड़ेगा फिर जाके होगा ये, ठीक है। और इससे मैं सेगमेंट्स इंक्रीज़ कर सकता हूँ, जिस तरह वही कंट्रोल शिफ्ट बी हम करते थे ना, इसी तरह समझो इसमें कंट्रोल शिफ्ट बी हो रहा है, ठीक है। अब इसको मैं इस ये रिमूव करता हूँ बिकॉज़ हमें समझ आ गई किस तरह यूज़ होता है। हम चलते हैं अपनी तीसरा मॉडिफायर की तरफ। अच्छा, अब तीसरा जो मॉडिफायर है वो है हमारा मिरर मॉडिफायर। अब इन सबको आप बाय द वे इग्नोर कर दें बिकॉज़ ये इतने यूज़फुल नहीं है अभी फ़िलहाल। आगे चल के क्या पता मैंने मैंने कवर करें अगर हमारे कोई किसी प्रोजेक्ट में इसका काम आ गया, लेकिन यूजुअली मैं तो यूज़ नहीं करता अपने अपनी वर्क फ्लो में। तो हम मिरर मॉडिफायर पे जाते हैं। अब मिरर मॉडिफायर करता है ये बेसिकली कि आपने फॉर एग्जांपल एक ऑब्जेक्ट बना दिया यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इसे जी वाई यहाँ पे लेट्स फॉर एग्जांपल ले जाऊँ, ठीक है। अब मैंने आ, करना ही है, इसको मैं अभी हटा देता हूँ बाय द वे, ठीक है। अब सीन ये है कि मैंने इसको ना लेट से इस एक्स एक्सिस के अक्रॉस मिरर करना है, ठीक है। यहाँ तो मैं इस तरह कर सकता हूँ कि मैं शिफ्ट डी करके यहाँ पे ले जाऊँ, ठीक है। आ, और लेकिन इसका ये कि यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो मुझे पता नहीं कि यहाँ से यहाँ तक सेम होगा या नहीं। अब इसका मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल आपने गाड़ी की हेडलाइट्स बनाई है, आपने एक साइड की हेडलाइट बना दी, ठीक है। अब दूसरी साइड की हेडलाइट आपने बनानी है, तो वो आप यहाँ तो फिर सारा दोबारा से बनाएँ, ठीक है, यहाँ तो फिर आप सिंपली मिडल मॉडिफायर मिरर मॉडिफायर लगा दें। तो मिरर मॉडिफायर काम इस तरह करता है कि अगर हम मॉडिफायर ऐड करें मिरर मॉडिफायर, अभी आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। अब सीन ये है कि इसकी एक्सिस जो है ना, एक्सिस होती हैं आपने जिस एक्सिस के अक्रॉस आपने मिरर करना होता है, और आपको इसके लिए एक मिरर ऑब्जेक्ट भी चाहिए होता है। अब मिरर ऑब्जेक्ट का सीन ये होता है कि अगर मैं एक एम्प्टी ऐड करूँ, लेट्स से प्लेन एक्सिस ऐड करते हैं बिल्कुल सेंटर में, ठीक है। अब मैं इसको मिरर करूँगा और इसका मिरर ऑब्जेक्ट जो होगा वो इस एम्प्टी को रख दूँगा। फिर आप देखेंगे कि कुछ होगा नहीं बिकॉज हमने कोई एक्सिस सेलेक्ट नहीं की। अगर मैं एक्स एक्सिस सेलेक्ट करता हूँ तो कट कट। अच्छा, अगर मैंने इसे एक्स एक्सिस के अक्रॉस अगर मैंने करना है ना, तो मैं इस एक्स नहीं सेलेक्ट करूँगा, मैं वो सिलेक्ट करूँगा जिस लाइन पे मुझे चाहिए, ठीक है। अगर मुझे वाई एक्सिस पे चाहिए, ठीक है, तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा वाई। वाई मैंने सेलेक्ट किया तो उसी आ, उस ऑब्जेक्ट के अक्रॉस जितना डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक है उस उतना ही वहाँ से वहाँ तक हमें एक और ऑब्जेक्ट मिल गया। अब इसका फ़ायदा ये है, लेट से मैंने इसे मूव करना है, इसको मैंने मूव करना है, तो ये उस हिसाब से दोनों साथ ही मूव होंगे, ठीक है। उनका डिस्टेंस हमेशा बीच आपस का सेम ही रहेगा, ठीक है। अब एक और फ़ायदा जो उसका ये है, जो कि हमें कॉपी करने में या डुप्लीकेट करने में नहीं मिलता, वो ये कि लेट से हमने चेंजेस करने हैं इसमें। फॉर एग्जांपल अगर मैंने इस एज को उठा के मैंने इधर मूव करना है, ठीक है, लेट से ऐसे करना है मैंने इसे, तो इसमें क्या होगा कि इसमें हमें दोनों को ऑब्वियसली हम दोनों पे इफेक्ट हो जाएगा और हमें इंडिविजुअली करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये इसका फ़ायदा होता है। प्लस में इसको यूज़ करना भी काफ़ी ईजी होता है। बाइसेक्ट और फ्लिप को आप बिल्कुल लाइक ज़रूरी नहीं यूज़ करना। एक्सिस को बस आप सेलेक्ट कर दें, जिस लाइन पे आपको चाहिए ऑब्जेक्ट वो आप यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि नेचुरली जो नेचुरली हमारा जो जहन में आती है बात वो होता है कि हमने एक्स एक्सिस के थ्रू हमने करना है तो हम एक्स सेलेक्ट कर देंगे, लेकिन उससे होगा नहीं। अगर आप फॉर एग्जांपल ये ऑब्जेक्ट लेट से इधर होते, इधर होता, ठीक है, फिर मैं एक्स सेलेक्ट करता तो फिर यहाँ पे आ जाते, बिकॉज़ ये एक्स एक्सिस पे हैं, ठीक है। तो आप दो एक्सिस को साथ भी कर सकते हैं। अगर लेट से हम इन्हें नीचे भी ले जाएँ, नीचे ले जाएँ और फिर हम जी कर दें तो ये ऊपर भी आ जाएंगे। तो इसी तरह ना हम जो रूबिक्स क्यूब जो हमने बनाया था ना वो भी हम इसी तरह बना सकते थे, ठीक है। काफ़ी आसान हमारे लिए हो जाता है। इनफैक्ट मैं आपको बना के दिखाता हूँ उससे मिरर मॉडिफायर से। सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि आ, मैं इसको यहाँ पे ले आऊँगा, हम वाई एक्सिस पे कंट्रोल दबाऊँगा ताकि साथ हो जाए बिल्कुल, ठीक है। इस पर हम बाय द वे वो भी लगा देते हैं, क्या कहते हैं इसे, हम बेवल मॉडिफायर भी लगा देते हैं ताकि थोड़ा सा वो हो जाए, स्मूथ हो जाए। अभी आप देख सकते हैं दोनों जो है ना जुड़ गए आपस में। तो मैं करूँगा मैं ये कि मैंने सेपरेट कर दूँगा ताकि मतलब अलग अलग हो जाएँ दोनों आपस में, और इन्हें बहुत ही करीब ला के मैं ऐसे रख दूँगा, ठीक है। ये हो गया। अब इसको लेट से मैंने डुप्लीकेट करना है, ठीक है। मैंने इसे बनाना है, इस तरफ लाना है ना, तो मैं इसे पहले इधर लेके जाऊँगा कंट्रोल दबा के इस तरह से, और फिर मैं यहाँ पे इसको एक्स को भी ऑन कर देता हूँ ताकि ये हो जाए। लेकिन अब ये दोबारा से एक बन गया, तो इसलिए मैं क्या करूँगा कि इसको जी और एक्स हल्का से दूर लेके जाऊँगा ताकि ये सेपरेट ऑब्जेक्ट्स बन जाएँ। इस तरह से हम एक रूबिक्स क्यूब बना सकते हैं। रूबिक्स क्यूब जो हमारा था उसमें थ्री बाई थ्री था, थ्री हर साइड पे थे, तो हमें एक और क्यूब बनाना पड़ेगा। लेट से हम यहाँ इसको कॉपी करके यहाँ पे ले आते हैं वाई एक्सिस में, और इस इस वाले पे हमने मिरर मॉडिफायर हटाना पड़ेगा बिकॉज हमें सिर्फ एक ही साइड चाहिए। इनफैक्ट नहीं, हटाना नहीं पड़ेगा, हमें इसका जो है वाई एक्स हटाना पड़ेगा बिकॉज हमें एक्स वाले पे डुप्लीकेट करना है। तो फिर हम इसको सिलेक्ट करके सॉरी इसको माय बैड, हम इसको शिफ्ट डी करेंगे और एक्स एक्सिस पे ले जाएंगे इस तरह से, और इसका जो है हम एक्स वाला, सॉरी इसका नहीं, इसका हम एक्स वाला बंद कर देंगे ताकि लाइक वहाँ पे मॉडिफाई ना हो रहा हो। और फिर हम यहाँ से कॉपी करके इधर ले आएंगे, इसका भी हम इसका मिरर मॉडिफायर ही बेसिकली हम रिमूव कर देते हैं। अब हमारे पास ये बन गया। अब इसका फ़ायदा ये हुआ कि मैं सारे को उठा के ना आइदर मैं इसे डुप्लीकेट कर सकता हूँ, फिर यहाँ पर दोबारा जी एक्सिस वाला मिरर मॉडिफायर लगा के इसको थोड़ा नीचे ला के फिर जी वाला लगाऊंगा तो ये आराम से ऊपर हमारा बन सकता है रूबिक्स क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा मिरर मॉडिफायर हो गया। काफ़ी आप देख सकते हैं यूज़फुल है काफ़ी। हम हटा के ना इसको एक, अब मैं आपको बताता हूँ सब डिवीजन सर्फेस मॉडिफायर को हम यूज़ किस तरह करते हैं। तो हम पहले इसको रिमूव करते हैं, ठीक है। अभी हमारे पास बॉक्स आ गया। अब लेट से हमने एक बहुत ही बेसिक बंदे की शक्ल बनानी है, ठीक है, बंदे का पूरी बॉडी बनानी है, ठीक है। अब मैं इसको जी जी पहले ऊपर ले आता हूँ। ये लेट से बंदे का मुंह बन गया, ठीक है। अब मुंह के बाद हम क्या करेंगे, मुंह के बाद हम इसको नीचे वाला फेस सेलेक्ट करेंगे, एक्सट्रूड करेंगे, साइज़ छोटी करेंगे, ये हमारी नेक बन जाएगी। थोड़ा थोड़ा और एक्सट्रूड करेंगे, उसके बाद हम ज़्यादा एक्सट्रूड करेंगे, इतना तकरीबन ठीक रहेगा आई थिंक।
ये क्या होगा, ये बंदे की बॉडी होगी। इसको हम सेलेक्ट करके चारों साइडों से सेलेक्ट करते हैं और इसको हम स्केल अप करेंगे। स्केल अप करेंगे लेकिन हम शिफ्ट शिफ्ट जी दबाएंगे ताकि इसकी जो वो है ना, अम, सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस में ही स्केल अप हो। लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी ऊपर से भी हो रहा है ना, ऊपर वाला ये भी इफेक्ट हो रहा है, तो हम इसलिए स्केल अप नहीं करेंगे, पहले ई दबाएंगे ताकि एक्सट्रूड हो, ठीक है। अब हम एस दबाएंगे और फिर हम शिफ्ट जी दबाएंगे ताकि एक्सट्रूड करके फिर हम स्केल अप करें उसे, ठीक है। इस तरह का हमने सीन करना है इसके साथ, ठीक है। ये सीन हो गया। तो आ, उसके बाद अगर मैं नीचे वाले सारे फेसेस सेलेक्ट करता हूँ और उनको थोड़ा सा जी जी थोड़ा सा नीचे ले आता हूँ, ये हमारा बंदा बन रहा है। और हम इन दोनों को सिलेक्ट करके अगर थोड़ा स्केल डाउन करें एक्स एक्सिस में, इस तरह का हमारा शेप बन रहा है। प्लस में यहाँ पे अगर हमने ज्योमेट्री एक्स्ट्रा ऐड करनी हो तो आपको याद होगा इंशाल्लाह पिछली क्लास से कि अगर हम कंट्रोल आर दबाते हैं और लूप कट ऐड करते हैं इस यहाँ कहीं, तो आप देख सकते हैं ये हमारी एक्स्ट्रा हमारे पास ज्योमेट्री आ गई है, जो कि हमने यहाँ पे जाके इसको ज़रा इंसर्ट करते हैं। ये बेसिक मॉडलिंग टेक्निक्स जो मैंने आपको पहली वीडियो में बताई थी वो हम यूज़ करें अभी। यहाँ पे आप इसे एक्सट्रूड एक्सट्रूड कर लें, बाहर निकाल लें, और यहाँ से भी आप सेम कर लें कि हम पहले इंसर्ट करें, थोड़ा और स्केल डाउन करते हैं इसे, फिर हम एक्सट्रूड कर लेते हैं इसे, ठीक है। इस तरह का सीन कर लें। ओके सो इसकी जो आर्म्स की जो एंड्स हैं उनको भी थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं, समथिंग लाइक दैट, इस तरह का ठीक रहेगा। ये हमारा बहुत ही बेसिक सा बंदा बन रहा है। हम इन चीज़ों इन इन को उठा के ना नीचे एक्सट्रूड कर लेते हैं, ये हमारी टांगें बन गई, ठीक है, सिंपल सी। अब ये आप देख सकते हैं इतना शार्प लग रहा है ना कि मतलब वो अच्छा नहीं लग रहा ऑब्वियसली, ठीक है। इसमें ऑब्वियसली स्मूथनेस नहीं है कोई भी। तो अब हम स्मूथ करने के लिए पहले हम इनको थोड़ा सा टांगों को दोनों को सिलेक्ट करके एक को पहले करते हैं, फिर हम साइज़ छोटी करते हैं, दूसरे को भी साइज़ थोड़ी छोटी कर देते हैं, ठीक है। अब इस पर अगर हम लगाते हैं सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर, तो आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर लग रहा है ये, मतलब थोड़ा स्मूथ हो गया है, लेकिन ऑब्वियसली अभी भी अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है। तो हम इनकी ज़रा पहले इंक्रीज़ करते हैं, लेवल्स थ्री कर देते हैं। अब लेवल्स का ये सीन है कि जितनी ज़्यादा लेवल्स होंगे ना उतना ज़्यादा आपका जो है कंप्यूटर पे लोड पड़ेगा, लेकिन उतनी ज़्यादा क्वालिटी भी ऑब्वियसली बेहतर होगी। अब सीन ये है, स्मूथ तो ये कर रहा है, ठीक है, वो तो सही है, वो बात तो सही है, लेकिन मसला ये है कि हम कितना स्मूथ करें, मतलब वो कंट्रोल नहीं है हमारे पास कि यार हम कितना स्मूथ करें। लेट से इस एरिया को थोड़ा कम स्मूथ करें, इस एरिया को थोड़ा ज़्यादा करें, मतलब वो डिपेंड करता है ना आपकी मर्ज़ी पे। तो उसको करने के लिए आप क्या करेंगे, उसको करने के लिए हम यूज़ करेंगे लूप कट्स। अब लूप कट्स आपको पता होगा कि हम पहले उसमें से ज्योमेट्री बना रहे थे जिस पर हम एक्सट्रूड कर रहे थे। अब सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर में जिस जगह पे ज़्यादा लूप कट्स होते हैं ना, वो जगह कम स्मूथ होती है, ये इसका रूल है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाके कंट्रोल आर दबाता हूँ और लूप कट एक बना देता हूँ, यहाँ पे कोने पे ले जाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कितना कम स्मूथ हो रहा है यहाँ पे as compare to this this point. अब ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हुई भी है, ये पॉइंट कम स्मूथ हुई भी है, क्योंकि यहाँ पे एक लूप कट लगाया हुआ हमने। अब शुरू में क्या पता ये चीज़ सेंस ना बनाए इतनी ज़्यादा आपको, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको इसकी आदत पड़ जाएगी। तो आपने बस ये करना है कि लूप कट्स आपने यूज़ करना है, और आप देख सकते हैं कि ये जो है हम अब सही लग रहा है जिस तरह हम चाह रहे हैं। एक चीज़ मैंने करनी है कि इसकी मैं ऑल्ट जी मैंने बाय द वे दबाया, जिससे हम एक्सरे मोड में चले जाते हैं ताकि हम इसके थ्रू देख सकें और हम इसके थ्रू चीज़ें सेलेक्ट कर सकें, ठीक है। हम अगर हम ये सेलेक्ट करते हैं इसको हम ऑल्ट जी दबाते हैं दोबारा ताकि वापस आ जाए। एस और एक्स अगर हम करते हैं तो इस तरह से हम इसे हम हाथों को थोड़ा छोटा कर सकते हैं। और सेम विद दिस साइड, ठीक, ओप्स एक सेकेंड, एस और एक्स हम इस तरह से छोटा कर लेते हैं इसे, ठीक है। अब लेट्स से हम इस जगह पे ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्मूथिंग है, यहाँ पे थोड़ी कम करनी है हमने। हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लूप कट ऐड करेंगे हल्का सा इस तरह से, और यहाँ पे एक और लूप कट ऐड करेंगे इस तरह से, ठीक है। अब ये ऑब्वियसली बंदा अच्छा तो नहीं लग रहा, लेकिन ये सारी जो एक्सरसाइज थी, ये सारा बनवाना जो था वो मैंने आपको इसलिए करवाया है ताकि आपको बेसिकली आइडिया हो सके कि लूप कट जो होते हैं, मतलब वो जो सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर होता है उसको किस तरह यूज़ करते हैं और मतलब वो उसके प्रैक्टिकल पर्पज़ क्या होता है उसका, ठीक है। तो ये चीज़ है कि ये बंदा बस हम बन गया है अभी फ़िलहाल, तो इसे आप इग्नोर ही करें, आ, मतलब आप ये ना ही कॉपी करें। बस मकसद ये था दिखाने का आपको कि हम स्मूथ आउट कर सकते हैं चीज़ों को। लेट्स से हमने इसका सर जो है सर सीधा बनाना है, फ्लैट करना है, for example for some reason अगर कोई एलियन बंदा है तो हम इसे ऐसे जाके कर सकते हैं, नीचे से भी हम ला, ला सकते हैं। जहाँ पे भी लूप कट होगा ना वहाँ पे आपकी जगह जो है कम स्मूथ होगी, और जहाँ पे नहीं होगा वहाँ पे आपका आपकी जगह ज़्यादा स्मूथ होगी, ठीक है। आ, अगर लेट से हम यहाँ पे एक ऐड करते हैं तो आप देख सकते हैं थोड़ी एरिया शार्प होता जा रहा है ये वाला। अगर हम एक इसके नीचे भी ऐड करते हैं तो ये देख सकते हैं कितना शार्प हो गया ये वाला एरिया ना। जितना ज़्यादा आप लूप कट्स ऐड करेंगे उतना ज़्यादा हो जाएगा। प्लस में अभी आप देख सकते हैं थोड़ी सी थोड़ी सी लाइनें हैं, एजेस हैं थोड़ी शार्प, तो इसकी आप लेवल्स इंक्रीज और इंक्रीज़ कर सकती हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं वो एक्चुअली रिकमेंड नहीं करूँगा आपको, मैं कहूँगा कि बस आप राइट क्लिक और शेड स्मूथ कर दें, उससे आपका लाइक लुक भी अच्छा आ जाएगा और प्लस में आपका कंप्यूटर पे इतना ज़्यादा जोर भी नहीं पड़ेगा। अगर आपकी लेवल्स बहुत ज़्यादा होती हैं तो फिर आपके कंप्यूटर पे काफ़ी ज़्यादा जोर पड़ता है। तो ये हमारा छोटा सा एलियन सा बंदा है, इसको अगर आप चाहें तो इसकी टेक्सचरिंग करें, ठीक है, इस पर फिर लाइटें वाइटें लगाएं अगर आपका दिल चाह रहा है तो, लेकिन अदरवाइज़ तो um, यही है बस इस वीडियो के लिए। और अब होपफुली आपको सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया समझ तो कोई मसले की बात नहीं है, इंशाल्लाह आगे फ्यूचर में भी इसे डिस्कस करते रहेंगे और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में हम इसे इंप्लीमेंट करेंगे ना तो फिर आपको ज़्यादा इसका आइडिया होता जाएगा। मुझे भी काफ़ी टाइम लगा था सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर समझने में, शुरू में तो मुझे भी समझ नहीं आया था। तो बाकी ये ज़रा मॉडिफायर्स को देख लेते हैं, कोई ऐसा ऐसा कोई ज़रूरी मॉडिफायर है तो नहीं यहाँ पे। um, कुछ इनमें से थोड़े बहुत ज़रूरी हैं, जैसे डिस्प्लेस मॉडिफायर हो गया, सिंपल डिफॉर्म मॉडिफायर हो गया, लेकिन वो थोड़े ज़्यादा एडवांस्ड है। तो मैं इंशाल्लाह आगे चल के जैसे हम आ, हम थोड़ा सा क्या कहते हैं, हम थोड़ा सा लाइक एडवांस करेंगे ब्लेंडर में तो फिर इंशाल्लाह मैं आपको समझा दूंगा। तो अभी के लिए इतना ही है। आ, बस इसको पहले पहली बात आप इन वीडियोस को आ, जो अभी मॉडिफायर्स वाली वीडियोस हैं उन्हें बार बार देखें और अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। प्लस में आप खुद एक्सपेरिमेंटेशन भी करें डिफरेंट चीज़ों के साथ, आप डिफरेंट चीज़ों पे अप्लाई करके देखें कि किस तरह के रिजल्ट्स आ रहे हैं। प्लस में आप इवन गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं अगर आपको आ, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर चीज़ एक कोर्स ही सिखाए, आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, डिफरेंट आपको काफ़ी सोर्सेज अवेलेबल हैं। तो बस यही है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।
ओके गाइस, तो इस वीडियो में हम बेसिकली क्या करेंगे, हम सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर को समझने के लिए ये बर्ड बनाएंगे, ठीक है। पहले हम इसकी मॉडलिंग करेंगे, उसके बाद मैं आपको एज अ बोनस इसकी टेक्सचरिंग और लाइटिंग वगैरह वो भी करवा दूंगा, और प्लस में पूरा हम ये रेंडर बनाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। अभी आप सोच रहे होंगे क्या पता कि अभी हम रियलिस्टिक चीज़ें क्यों नहीं बना रहे, अभी हम सिर्फ कार्टून्स क्यों बना रहे हैं। रीज़न उसका ये कि कार्टून्स कंपैरेटिवली आसान होते हैं थोड़े, तो बिगिनर लेवल पे अगर आप कार्टून से स्टार्ट करें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा, बिकॉज रियलिस्टिक चीज़ों में फिर थोड़ी सी टेक्निकल लाइक एस्पेक्ट होता है उनका, uh, तो वो इंशाल्लाह हम आगे चल के कवर करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। uh, सबसे पहले ब्लेंडर में जाऊँगा मैं। ब्लेंडर में हम ये कैमरा और जो है लाइट इसको डिलीट कर देते हैं। प्रोजेक्ट सेव करना मत भूलिएगा। uh, एक हमारे पास क्यूब आ गया, ठीक है। अब करेंगे हम ये, अगर मैं वापस अपने रेफरेंस की तरफ जाऊँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किया ये कि मैंने क्यूब लिया है, ठीक है, सब डिवीजन सरफेस लगाया उस पर, उसको भी नीचे एक्सटेंड किया मैंने, एक्सट्रूड किया है, ठीक है, और फिर यहाँ से मैंने इसे पीछे एक्सट्रूड कर दिया है। तो ये मैं सारा आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, तो फिर आप होपफुली समझ जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। पहले मैं लेफ्ट व्यू में जाता हूँ, ठीक है, और इसको ना हम पहले इस पर लगा देते हैं sub division surface modifier, sub division surface, ठीक है। आप देख सकते हैं ऐसा बन गया है। इसकी लेवल्स हम थ्री कर देते हैं अभी फ़िलहाल के लिए, ठीक है। आ, आगे चल के क्या पता मैं इसे एडजस्ट करें। अगर अब मैं जाऊँ, इसको जी जी थोड़ा ऊपर कर देते हैं ताकि मैं चाह रहा हूँ इसके पैर जो हो ना बर्ड के वो नीचे आएँ। अगर मैं टैब दबा के एडिट मोड में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये आ गया है, और हम फेस मोड में जाएंगे, नीचे वाले फेस सेलेक्ट किया और हम जाके इसे एक्सट्रूड करते हैं। इस तरह का हमने तकरीबन एक्सट्रूड कर लिया। ये हमारे पास इसका ये वाला जो हिस्सा ये बन गया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको पीछे से पकड़ के ना पीछे से एक्सट्रूड कर लेते हैं, ठीक है। एक्सट्रूड ई, इस तरह का हमारे पास ये आ गया शेप, ठीक है। आप ऑब्वियसली देख सकते हैं इसमें काफ़ी ये तो यहाँ से जो एज है पीछे जा रही है वो शार्प है काफ़ी, हमारा जो है बहुत ही बड़ा लाइक कर्व बना है, ठीक है। तो उसको ज़रा एडजस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कि पहले तो हम पहले मैं कहता हूँ इस ऊपर वाले फेस को उठा के ना थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर ले जाता हूँ, जी जी हल्का सा ऊपर ले जाता हूँ इस तरह से, और यहाँ पे मैं एक लूप लूप कट ऐड करते हैं ताकि थोड़ा सा जो है शार्प हमारा कट बन जाए। तो ऊपर से भी हम क्या पता लूप कट ऐड करें, बिकॉज इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी ऊपर से शार्प है, इतना ज़्यादा राउंड नहीं हुआ हुआ, पूरा बॉल नहीं बना हुआ ऊपर से, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं ज़्यादा थोड़ा राउंड है, तो हम क्या पता ऊपर यहाँ पे ऐसे एज एक लूप कट ऐड करें, लेकिन अभी के लिए कंट्रोल जी मैंने कर दिया, अभी के लिए मैंने अभी के लिए वो नहीं करेंगे, ठीक है। तो एक और चीज़ मैं करना चाहूँगा यहाँ पे, वो होगी कि पीछे से आप देख सकते हैं कि पीछे से यहाँ से जाके ऐसे ऊपर जा रहा है, ठीक है। हमने जो किया हमने ऐसे पीछे आके हमारा स्ट्रेट जा रहा है, ठीक है। तो मैं करूँगा ये कि मैं पॉइंट पॉइंट में जाऊँगा। अब अभी अगर मैं यहाँ पे लेट्स ये वाला पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ ना, ठीक है, तो मसला ये होगा कि हम अभी जिस मोड में है ना उस मोड में हम सिर्फ एक साइड देख सकते हैं इसकी, ठीक है। और आपका जो है ये सिलेक्शन टूल है ये सिर्फ वो सिलेक्ट करता है जो आपकी स्क्रीन पे आप देख सकते हो। तो अभी अगर मैं इसके हट निकलता हूँ इस मोड से, आप देख सकते हैं सिर्फ एक पॉइंट सेलेक्ट हुआ है, ठीक है। ये वाला इसका पीछे वाला नहीं सेलेक्ट हुआ। अगर मैं ये पकड़ के आराम से बस ऐसे ऊपर कर देता तो आप देख सकते थे कि एक पॉइंट ऊपर होता एक ना होता। तो ये बहुत ही मतलब यूनिफॉर्मिटी नहीं रहती ना फिर आपकी। तो इसलिए हम क्या करेंगे, ये क्या हम ऑल्ट जी दबाएंगे अपने कीबोर्ड पे, उससे ये थोड़ा सा मतलब इसकी ओपेसिटी कम हो जाएगी अभी आप आ गए एक्सरे मोड में। इसको करने का एक और तरीका ये होता है, इस बटन को आप दबाएंगे तो ये एक्सरे मोड में आप आ जाएंगे। अब होगा क्या, अभी सिर्फ एक सेलेक्ट हुआ है ना, अगर वैसे डी सेलेक्ट कर दूँ और फिर मैं दोबारा सेलेक्ट करूँ तो आप देख सकते हैं कि दोनों सेलेक्ट हो जाएंगे। तो यूजली जो आपकी मॉडलिंग होगी, जो आप साइड व्यू से या किसी व्यू से करेंगे, वो आप, अ, एक्सरे मोड के अंदर रह के ही करेंगे। जी जी दबाऊँगा, हल्का सा ऊपर ले जाऊँगा और, अ, एक सेकेंड ये ओके, सो यहाँ से नीचे से भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा ज़्यादा कर्व है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा काफ़ी, अ, सीधा हुआ है। तो मैं इसको ज़रा लेके हल्का सा अगर इधर ला, ले आता हूँ ताकि हल्का सा कर्व बन जाए हमारा। प्लस मैं इनको भी हल्का सा एडजस्ट कर लूँगी। आप एडजस्टमेंट्स आराम से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि अभी अगर हम सिर्फ इसको, इसको हटा दें तो हम बेसिकली ये शेप बना रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर इस पर हम सब डिवीजन सर्फेस ऐड करते हैं तो कितना हमारा स्मूथ और अच्छा बन जाता है। तो सब डिवीजन सर्फेस का बेसिकली काम यही होता है कि आपकी चीज़ों को स्मूथ करे वो। अ, तो ये यहाँ से हो गया। यहाँ से आके हम पीछे ऊपर जा रहे हैं। ऊपर जाने में हम हल्का सा इसे ज़्यादा ऊपर ले जाते हैं। अप्स, अ, उप्स, दोबारा मैंने गलती की कि ऑल्ट जी मैंने नहीं दबाया, ऑल्ट जी पहले दबाएँ, फिर इसे ऊपर ले जाएँ, G Z something like that. इसको उठा के जी जी इसको भी कर देते हैं, something like that should be good. अगर हम आगे से देखें तो हमें थोड़ी बहुत ये उस इसकी जैसी लुक दे रहा है, ठीक है, हल्का सा दे रहा है लुक। बस ये कि ऊपर से हमें लूप कट ऐड करना था, ऊपर से हम लूप कट ऐड कर देते हैं इस तरह का, I guess ठीक रहेगा। इससे ज़्यादा अगर हम शार्प कर देंगे तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो अब एक चीज़ आप देख सकते हैं कि हम सीन ये इसका कि अगर हमें लेट से जाके पीछे से एडजस्टमेंट्स करनी हो और लेट से हमें लेट से इस, इस वाले, अगर हम फेस मोड में जाएँ, इस वाले फेस को अगर हमने बाहर लाना हो, जी एक्स करें अगर हम बाहर लाएँ, ठीक है, तो फिर हमें वहाँ से भी ये सेम चीज़ करनी पड़ेगी दोबारा, जी एक्स इस तरह, ठीक है। तो इस, इस ख्वारी से बचने के लिए और यूनिफॉर्मिटी इंश्योर करने के लिए हम करेंगे क्या, हम बेसिकली इसमें एक बीच में बिल्कुल लूप कट लगाएंगे, कंट्रोल आर, बिल्कुल बीच में लूप कट लगा दें, हम मूव करने की ज़रूरत नहीं है इसे, राइट क्लिक करेंगे तो जो डिफ़ॉल्ट पोजीशन होती है वहीं पर रह जाएगा, ठीक है। अब इसका करने का मकसद ये है कि हम क्या करेंगे, हम ऑल्ट आर दबाते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा मोड में जाते हैं, पॉइंट मोड में जाते हैं, हम ये सारी एक साइड सेलेक्ट कर गए ना, एक पूरी साइड हमने सेलेक्ट कर दिया, उसको पकड़ के हमने कर दिया डिलीट, ठीक है। अब क्या हुआ, अब हमारे पास सिर्फ आधा जो है वो रह गया। अब इसको करने का मकसद ये है कि अगर मैं अब इस पर मिरर मॉडिफायर ऐड करता हूँ ना, इसमें मिरर मॉडिफायर अगर लगाता हूँ तो ये देख सकते हैं आप पूरा भी हो गया। अब इससे फ़ायदा ये हुआ कि हमारे पास सिर्फ आधी ज्योमेट्री है। अगर मैं इसको पकड़ के इसको पकड़ के लेट से बाहर लाता हूँ, जी एक्स करता हूँ, तो आप देख सकते हैं इसकी दूसरी साइड पे भी वही एग्जैक्ट चीज़ मिरर होगी, ठीक है। तो ये काफ़ी मतलब यूज़फुल टूल होता है और आप ये आराम से यूज़ कर सकते हैं अपने उसमें। लेकिन अब एक मसला आप नोटिस करेंगे कि अभी ये काफ़ी स्क्वायर सा बन गया है, ठीक है, काफ़ी बॉक्सी बन गया, हालांकि ये जो है ये बहुत ही स्मूथ है। तो इसको स्मूथ करने का तरीका ये है बेसिकली हमारे पास आ, कि हम लेट से अगर इस पॉइंट को, लेट से अगर हम आ, इस एज को पूरा सेलेक्ट करें, ठीक है, और फिर इसको हम ज़रा ऐसे मूव कर दें ताकि लाइक ये हल्का सा वो हो जाए, राउंड हो जाए। आ, हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे एक और लूप कट ऐड कर सकते हैं, ठीक है, जिसको फिर हम इस लूप कट को पकड़ के हम ज़रा जी एक्स कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा बाहर आ जाए। अभी आप एक मसला नोटिस कर सकते हैं कि ये जो है अगर हम इसे दूर दूर लाते हैं ना एक दूसरे से तो ये खुल जाता है बीच में। इसको इंश्योर करने के लिए कि ताकि ये खुले ना, हम क्या करेंगे, ये क्लिपिंग जो है ना, क्लिपिंग इस बटन को हम दबा देंगे। जब इसको दबाएंगे तब हम जी जी कितना भी लाइक कुछ भी करें फिर ये नहीं खुलेगा, ठीक है, इनकी लाइक इंटेग्रिटी जो है वो मेंटेन रहेगी।
जी एक्स हल्का सा इस तरह से कर लेते हैं। थोड़ा सा एक मसला मुझे नोटिस, जो मैं नोटिस कर रहा हूँ वो ये कि थोड़ा सा मोटा बन गया ज़्यादा हमारा ना, आ, थोड़ा मतलब हल्का सा ऐसे पतला करना पड़ेगा। जी एक्स इस तरह से लाते हैं हम हल्का सा ऐसे, ठीक है, ऐसे, परफेक्ट। तो अभी भी लेकिन आप देख सकते हैं काफ़ी बॉक्सी है, तो मैं इस लूप कट को सिलेक्ट करूँगा, मतलब इस लूप को सिलेक्ट करूँगा और इसको हम एक सेकेंड, हम ज़रा टॉप व्यू में जाते हैं और इसको हल्का सा ऐसे पोजीशन करते हैं, ठीक है, इस तरह से। अब एक मसला आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे जो है बीच में एक लाइन नज़र आ रही है आपको, ठीक है। अब इस लाइन का हल ये है कि आप शेड स्मूथ कर दें ऐसे यहाँ तो, ठीक है, लेकिन हल्की सी फिर भी आपको नज़र आएगी, ठीक है। तो इसका बेसिकली जो हल है ना, मतलब एक ही इसका हल है, वो है कि आपको बेसिकली इस इस एज को, एक सेकंड अगर मैं टॉप व्यू में जाऊँ, इस एज को आपने इस पॉइंट से पीछे नहीं लाना। अगर आप पीछे लाएंगे तो फिर आप देख सकते हैं कि ये स्मूथनेस ऑब्वियसली नहीं बनेगी। एक और इसका हल ये भी हो सकता है कि आप सब डिवीजन सर्फेस को मिरर मॉडिफायर के नीचे ले आएँ, ठीक है। अब इसका मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ ये हुआ क्या है, ज़रा मैं आपको बताता हूँ। जो ये मॉडिफायर जो होता है ना, मॉडिफायर बेसिकली काम करते हैं ऊपर से नीचे तक। अब कर क्या रहा है, ये इस मैश को उठा रहा है, एक सेकेंड, ये वाली मैश है, मैश है, ठीक है, हमारी बेस मैश ये है, हमने बेसिकली चीज़ ये बनाई है, ठीक है। इसको पहले इस पर सब डिवीजन लगा रहा है तो ऐसा बन जाता है, उसके बाद ये क्या कर रहा है, उसके बाद ये मिरर मिरर लगा रहा है इस पर। तो जैसा यहाँ पे है ना वैसे ही एग्जैक्ट सेम इस साइड पे आ रहा है। तो अगर यहाँ से एक शार्प एज होगा तो वहाँ से भी शार्प एज आ जाएगा। अगर हम सब डिवीजन को नीचे लाते हैं ना तो फिर होगा ये कि पहले वो मिरर करेगा, मैं इसको ज़रा अंडो करके दिखाता हूँ। पहले हमने ये बनाया, इसको इसने मिरर कर लिया, ठीक है। अब एज तो है यहाँ पे शार्प, लेकिन सब डिवीजन क्या करता है, सब डिवीजन एज को स्मूथ आउट कर देता है। तो अगर अब हम इसे ऑन करते हैं तो ये देख सकते हैं आप बिल्कुल स्मूथ हो गया। तो ये बहुत ही हैंडी टिप है जो आप उम्मीद है कि आपको बहुत यूज़फुल लगेगी। और इसकी आप एक मैंने दोबारा वही गलती कर दी कि मैंने ऑल्ट सी पहले नहीं दबाया, जी वाई इस तरह से हल्का सा करें, ठीक हो गया। उसके बाद क्या करना है, ये ऊपर से थोड़ा सा ज़्यादा बॉक्सी हो गया एज़ कम्पेयर टू दिस, तो मैं इसे ज़रा करूँगा ये कि मैं इस लूप को डबल क्लिक करके सिलेक्ट करूँगा, फिर से जी और जी करूँगा तो हल्का सा नीचे आ जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो इसे आप देख सकते हैं हल्का सा बेहतर लग रहा है। ओके, सो एक और चीज़ मैं करना चाहूँगा कि ये हल्का सा मैं इस ओवरऑल जो ये है ना शेप, इसको मैं थोड़ा पीछे लेना चाहूँगा, जी वाई हल्का सा ऐसे। लेकिन ये ऑब्वियसली पर्सनल प्रेफरेंस है, आप आपको जैसे सही लगे आप वैसे करें। आ, मुझे फील हो रहा है कि हल्का सा इस तरह से होना चाहिए। और मैं आपको इनफैक्ट रिकमेंड करूँगा कि आप मेरा जो मैं बना रहा हूँ एग्जैक्टली वही कॉपी ना करें, आप अपनी चीज़ बनाएं अलग से, ताकि आपकी क्रिएटिविटी जो है वो भी यूज़ हो आपकी, और उससे इंशाल्लाह आप बेहतर सीख पाएंगे। तो अभी एक और मसला, एक मसला अभी तक ये है कि थोड़ा सा बॉक्सी लग रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम इस लूप का लूप कट को इस लूप को हम डबल क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं और डिलीट अगर हम दबाएं तो हमारे पास इतने ज़्यादा ऑप्शन जो आ रहे थे ना, इनको हम यूज़ करेंगे।
अगर मैं इसमें करता हूँ डिज़ोल्व एजेस, तो ये हुआ ये बेसिकली कि उसने वो वाला लूप कट हटा दिया बीच में से, और जो उसके लेफ्ट साइड पे था उसको ज्वाइन कर दिया उसके साथ जो उसके राइट साइड पे था, ठीक है। अगर मैं इसे अंडू करता हूँ, यहाँ पे था, ये हट गया, तो ये वाले आपस में ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हम करेंगे इसमें। आ, अगर मैं इसको सेलेक्ट करके ज़रा यहाँ ले आता हूँ ऐसे, तो आप देख सकते हैं जितने कम लूप्स होंगे ना, जितने कम कट्स होंगे इसमें, उतना ज़्यादा स्मूथ आपका ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। आ, लेकिन अब एक मसला यहाँ पे जो आ रहा है ना, वो मसला ये है कि ऊपर से एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। अब टोपोलॉजी में जो मतलब आपकी जो 3D animation की जो 3D मॉडलिंग की जो टोपोलॉजी होती है, उसका मसला ये होता है अगर आपके पास ट्रायंगल्स बन रहे हैं ना, तो क्या पता अगर आप एक आगे चल के थोड़ा ज़्यादा एडवांस काम करें, इसमें क्या पता थोड़े मसले आ जाएँ, ठीक है। पॉसिबिलिटी होती है थोड़े मसले आने की, आ, लेकिन अभी के लिए हम उसकी उसकी इतनी ज़्यादा परवाह नहीं करेंगे बिकॉज़ अभी इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है स्टेज पे। लेकिन आप ये जहन में रखें कि जहाँ हो सके आपने ट्रायंगल्स को अवॉइड करना है, ठीक है। अब ये हो गया, नीचे से आप देख सकते हैं काफ़ी राउंड है जो कि हमारा नहीं है, हमारा काफ़ी शार्प बन गया। तो हम ज़रा राइट साइड पे जाते हैं और इसको सेलेक्ट करके इन चीज़ों को ज़रा ऊपर ले आते हैं थोड़ा हल्का सा इस तरह से, और फिर इसको भी। लेकिन आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी नीचे भी ट्रायंगल बना हुआ है, इसलिए हम वो हो रहा है। लेकिन एक हम मसला इसमें हाईलाइट करना चाहूँगा, एक हम इसमें इसका हल ये है, अगर हम इस एज को उठाएँ, अगर हम एज में जाके इस एज को उठाएँ और इसे हम हटा दें फॉर एग्जांपल, फिर क्या होगा, वन टू थ्री और फोर, फिर ये चार बेसिकली एक क्वाड बन जाएगा, लाइक जिस तरह हमारे हमें चाहिए, ठीक है। ट्रायंगल ख़त्म हो जाएगा हमारा। तो इस एज को उठा के मैं डिजॉल्व एज कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं हमारा रेक्टेंगल बन गया। अब ऊपर भी मैं यही चीज़ करना चाहूँगा, डिजॉल्व एजेस। क्या पता आपको थोड़ा सा ट्रिकी लग रहा हो और आपको समझ ना आ रहा हो कि हम क्यों कर रहे हैं ये, लेकिन आप बस जनरली जहन में रखें कि आपने ट्रायंगल्स को अवॉइड करना है किसी भी तरह से, ठीक है। ट्रायंगल्स अगर आपकी मैश में ना हो तो वो ज़्यादा बेहतर होता है, बिकॉज़ वो फिर आगे चल के जब आप यू वी अनरैपिंग में आते हैं और लाइक जब आप एनिमेशन में आते हैं तो फिर थोड़ा बहुत मसला करता है वो। तो ट्रायंगल्स को आपने अवॉइड करना है, बस ये चीज़ है। इसको मैं सेलेक्ट करके ज़रा ऊपर ले आता हूँ हल्का सा इस तरह से, और इसको सेलेक्ट करके मैं ज़रा ऐसे ऊपर ले आता हूँ ऐसे। अभी ऑब्वियसली जो हम पूरी मैश बना रहे हैं ये तो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है कि आपने किस तरह बनानी है। तो इसको ज़रा मैं इस वाले को सिलेक्ट करके ना थोड़ा ऐसे लाता हूँ, ऐसे इस तरह से। आई थिंक उसका भी इसी तरह से शेप है। इस वाले को इस वाले को सिलेक्ट करके ना हल्का सा पीछे अगर मैं ले आऊँ तो ये ज़्यादा थोड़ा यूनिफॉर्म बन जाएगा। तो अभी हमारा काफ़ी सिमिलर शेप बन रहा है, लेकिन एक मसला जो मैं नोटिस कर रहा हूँ वो ये है कि यहाँ से काफ़ी करीब आ गया लूप कट ये, जिसकी वजह से ये जो कट है बहुत ज़्यादा शार्प हो गया है। इसका अगर आप देखें तो हल्का सा स्मूथ है। तो इस इसको डबल क्लिक करके और जी जी हम कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ आप नोटिस करेंगे, अगर हम जी जी करते हैं ना तो ये ग्लोबल जी एक्सिस में मूव कर रहा है और ये हमारा फिर लाइन सीधी नहीं रह रही। तो लाइन सीधी रहने का तरीका एक होता है, आप जी को दो बार दबाएँ, जी को आप दो बार दबाएंगे ये मूव होगा, लेकिन इसी की लाइन में, ठीक है, इसी की अपनी लाइन में मूव होगा। तो जी को आपने दो बार दबाना है, ये आपके लिए एक नया टूल इंट्रोड्यूस हो गया। तो ये सीन है। उसके बाद आपने करना ये है कि इसको, इस लूप को लेट्स अगर हम डबल क्लिक करें और हम ऐसे जाएँ तो हल्का सा इसे ऐसे मूव कर देते हैं ताकि थोड़ा सर्कल बन जाए, इस तरह से ठीक रहेगा। और आई थिंक इतना काफ़ी है, बस पीछे चलते हैं फिर। और हम यहाँ से जाके अगर हम इस वाले को सिलेक्ट करें जी एक्स हल्का सा ऐसे ले आए हम, ठीक है। और हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा स्मूथनेस हमें चाहिए होगी यहाँ पे, बिकॉज़ ये बहुत ज़्यादा शार्प है, तो हम इसको सेलेक्ट करके जी जी कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है। और ये जो है ना, हम ये वाला फेस, फेसेस में जाते हैं, हम इस वाले फेस को हल्का सा हम बाहर ले आते हैं, जी एक्स हल्का सा बाहर ले आते हैं। एक्चुअली नहीं, ये नहीं करते, इसमें इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसको यहीं पे फ़िलहाल छोड़ते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे एक विंग ऐड करते हैं, ठीक है, विंग्स ऐड करते हैं दोनों। तो उसके बाद फिर हम इसमें ज़रा ट्वीक्स वगैरह करेंगे। तो विंग ऐड करना बहुत ही आसान है, आप क्यूब लें, ठीक है, आप साइड मोड में जाएँ, क्यूब को पोजीशन करें जिस तरह से आपको चाहिए। आ, हल्का सा इस तरह से कर लेते हैं पोजीशन। आई थिंक कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, हाँ यहीं से तकरीबन स्टार्ट हो रहा है ना। तो यहाँ से आप ले आएँ, प्लस में से जी और एक्स करें, इधर ले आएँ, एडिट मोड में जाके इसे एस एक्स करें, स्केल डाउन करें इसे थोड़ा सा, इतना आई थिंक ठीक होगा। um, और फिर आप क्या करेंगे कि फिर आप एडिट मोड में जाएंगे, पॉइंट सेलेक्ट मोड में जाते हैं, वर्टिसी मोड में, वर्टेक्स मोड में, और फिर इसको आप पकड़िए, एक्सट्रूड कर दें, और फिर आप इसकी साइज़ जो है एस ज़ी दबाना है आपने। ज़ी इसलिए दबाना है क्योंकि अगर हम इसे वैसे नॉर्मली स्केल डाउन करें ना, तो आप देख सकते हैं यहाँ से भी ऐसे छोटा होता जा रहा है, जो कि हम नहीं चाहते। हम चाहते हैं सिर्फ ज़ी एक्सिस में छोटा हो, ठीक है। और ये पकड़ के हम फिर इसे ज़रा ऊपर ले आते हैं और हल्का सा रोटेट भी करते हैं ताकि थोड़ा क्या पता बेहतर लगते हैं हमें। अभी देख सकते हैं हमने ब्लॉकी वर्जन इसका बना लिया। अब इस पर जब हम सब डिवीजन सरफेस लगाएंगे तो इंशाल्लाह हमें फिर आ, ये लेकर अच्छा लगेगा। अभी लाइक देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लाइक इसमें स्मूथिंग हो गई है, तो इसमें ज़रा पहले तो हम लेवल्स इंक्रीज़ करते हैं, और स्मूथिंग आई थिंक इतनी काफ़ी है। हम बस करेंगे कि इसका जो स्केल है ना उसको बढ़ा देंगे थोड़ा सा, हल्का सा इस तरह से बढ़ा देंगे। आ, हम ज़रा टॉप मोड में जाते हैं और इस तरह करते हैं और जी दबा के ऐसे कर लेते हैं। और अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम इसकी ज़रा ये सिलेक्ट करके, अच्छा अब यहाँ पे एक हम यूज़ करेंगे लासो सेलेक्ट टूल, क्योंकि अगर मैं ऐसे आता हूँ तो ये मैं सेलेक्ट, अगर इसे इस साइड को सिलेक्ट करना है तो ये नहीं हो रही, ये वाली भी हो रही है सिलेक्ट। तो अगर हम लासो टूल में आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से मैं शेप बना लूँगा आराम से, और फिर इस शेप से मैं ये वाले सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसको ज़रा जी जी करके, नहीं सॉरी जी जी नहीं करेंगे, हम जी एक्स करेंगे इसे, ठीक है। और इस तरह से हम कुछ ऐसे मूव कर देंगे, कुछ इस तरह, ठीक है। अब हमारे पास विंग जो है हमारा रेडी हो गया। तो हल्का सा ऐसे पोजीशनिंग में आप इसे थोड़ा काम कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी आपका टाइम ज़्यादा ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग ख़ुद ज़रा एक्सपेरिमेंटेशन करें और ख़ुद ज़रा अपनी क्रिएटिविटी को यूज़ करें। आ, तो बस ये सीन है। बाकी इसको अगर हम ऊपर ले आते हैं, थोड़ा सा शेप को ट्वीक करते हैं, चीज़ ही हल्का सा, something like that should be good. पर जो है इसको हल्का सा रोटेट कर देते हैं इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे, अब हम या तो फिर दूसरी साइड पे जाके दोबारा सारा काम कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, बहुत ज़्यादा ख्वारी होगी हमारी। आ, जो आसान तरीका है वो है कि सिंपली आप मिरर मॉडिफायर लगा दें, लेकिन अभी बाय डिफ़ॉल्ट ये मिरर मॉडिफायर यहाँ पे एक्ट करेगा, लेकिन इसका जो मिरर ऑब्जेक्ट है अगर हम इसे सेट करते हैं ना तो फिर इसके अक्रॉस एक्स एक्सिस में हमें एक और मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सीन है बस सिंपल सा।
और यहाँ तक हमारा बन गया। जो मुश्किल पार्ट था वो हमारा मेनली हो गया, आ, बस सिर्फ एक जो मुश्किल पार्ट रहता है हमारा वो है कि पीछे के विंग्स बनाना, ठीक है। अब विंग्स हम किस तरह बनाएंगे, पहले तो हम ज़रा इसको लेके ना थोड़ा हल्का सा ऐसे मूव कर देते हैं ताकि ज़रा सा विंग्स जैसे ही हमें शेप आए। आ, जो ये आ, पीछे तो फेदर्स बनाने हैं हमने, उसके लिए हम एक काम कर सकते हैं कि हम कंट्रोल आर लूपर लगा सकते हैं यहाँ पे, लेकिन ये एक्चुअली मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आपको, बिकॉज़ इससे फिर क्या होगा कि अगर मैं लूपर लगाता हूँ ना नीचे से बहुत ज़्यादा शार्प हो जाता है, ठीक है। अब इसका ऑब्वियसली वर्क अराउंड ये तो है कि हम इसको ज़रा पकड़ के ऊपर ले आएँ ताकि स्मूथ शार्पनेस ना हो, और इनफैक्ट हम ये यूज़ कर लेते हैं, ये ज़्यादा आसान रहेगा इस तरह करके ना। और फिर ये आपके पास ये चीज़ आ गई, इसको इस फेस को पकड़ के आप एक्सट्रूड करें, लेकिन अगर आप एक्सट्रूड करेंगे ना तो आप देख सकते हैं कि जो है ये सारे दोनों साथ एक्सट्रूड हो रहे हैं, ठीक है। और हमें तो दो विंग्स चाहिए, हम अगर यहाँ पे मतलब फेदर्स जो हैं फिर देख सकते हैं हम दोनों वेदर दोनों फेदर्स हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम करेंगे ये कि हम पहले तो इस इस वाला जो है ना मिरर मॉडिफायर, इसको हम क्लिपिंग ऑफ करते हैं इसकी। अब हम एक्सट्रूड करते हैं तो आप देख सकते हैं दो हमारे पास आ रहे हैं, ठीक है। हम इसे हल्का सा स्केल डाउन करते हैं, बिल्कुल थोड़ी देर के लिए हमने क्लिपिंग ऑफ किया, हम दोबारा से ऑन कर देंगे, टेंशन नहीं लेनी। आ, इस तरह के हमें विंग्स बन गए, सॉरी फेदर्स बन गए, विंग्स क्यों बोल रहा हूँ बार बार। लूप कट एक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन I am not exactly sure कि कैसा लगेगा, इसको रहने देते हैं, आई थिंक ठीक है ऐसा। आ, थोड़ा सा ऑब्वियसली डिफरेंस तो होगा जैसा रेफरेंस है और जैसा हमारा है, बिकॉज़ मैंने उस पर काफ़ी टाइम लगाया था, और ये मैं आपको ट्यूटोरियल के उस पर फॉर्म में थोड़ा जल्दी करके दिखा रहा हूँ। अगर मैं इसे रोटेट करता हूँ हल्का सा तो आप देख सकते हैं प्रॉब्लम आ रहा है। दिस इज़ बिकॉज़ हमारा जो है बिल्कुल एक करीब हुआ है ना एक दूसरे के। हम इसे ज़रा जी और जी करते हैं, क्लिपिंग लेकिन ऑफ करनी पड़ेगी हमें, जी जी हल्का सा दूर ले जाएँ एक दूसरे से, फिर हम आराम से रोटेट कर सकते हैं इस तरह से। तो हमने इसे ज़रा रोटेट किया है और थोड़ा और कर देते हैं, हल्का सा पीछे ले जाते हैं। ऑब्वियसली ये तो पर्सनल प्रेफरेंस है, मैं जानबूझ के ज़्यादा इसमें चीज़ें नहीं कर रहा बिकॉज़ मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद अपनी क्रिएटिविटी यूज़ करें। और बस थोड़ा सा मैं आपको प्रोसेस दिखाना चाह रहा हूँ कि यूजुअली आर्ट में किस तरह का प्रोसेस होता है। और इसी तरह थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो गया, मतलब यू गेट द पॉइंट ना कि आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इसे। अब ज़्यादा मैं इस पर टाइम ज़ाया नहीं करूँगा आपका, हल्के से नीचे लें, एडजस्ट करें अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये जो चीज़ बनाना चाह रहे थे हम ऑलमोस्ट उससे ऐसी बन गई है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट चीज़ पे जो कि है ये चीज़ बनाना, ये इसका फेस पूरा बनाते हैं। फेस बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम एक स्फेयर लेंगे, ऐड मैश और यू वी स्फेयर, ठीक है। अभी आप देख रहे होंगे कि हर चीज़ जो है थोड़ी सी ज़्यादा वो है, मतलब लाइनें लाइनें नज़र आ रही हैं, इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही, तो उसका आपने बिल्कुल उसकी आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, आ, हो जाएगा इंशाल्लाह बाद में करेंगे। तो इसको ज़रा स्केल डाउन करते हैं हम, और इसको ज़रा हम फ्रंट मोड फ्रंट व्यू में जाके ना साइड से ऐसा ऐसे पोजीशन करते हैं कि जैसे एक आँख की तरह बाहर निकले। लेकिन अब हम क्या करेंगे, हम इसे एस जी करेंगे, एस एक्स करेंगे ताकि हम इसे लाइक स्केल डाउन करें थोड़ा सा। फिर टॉप व्यू में जाके हम इसे ज़रा रोटेट कर लेंगे ताकि इस तरह से ऐसे एक आँख की तरह बाहर निकल जाएगा।
ठीक है। लेकिन अभी देख सकते हैं बहुत ही अजीब लग रही है। आ, वो इसलिए क्योंकि बिल्कुल साइड पे और हमारी जो है थोड़ी सी सेंटर में, लाइक थोड़ी सी बीच में। रोटेट करके इस तरह से ले जाते हैं हम, और हल्का सा इसकी स्केल अगर इंक्रीज़ करें और रोटेशन अगर हम इसमें वाई एक्सिस में अगर हम रोटेट करें हल्का सा ऐसे, तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है, बुरा नहीं लग रहा। एक एक और चीज़ कर सकते हैं कि एस एक्स थोड़ा सा ज़्यादा स्केल डाउन करें और हम इसे थोड़ा बाहर ले आएँ। अब एक जो ये बड़ा वाला था वाइट वाला वो तो बन गया। अब इसके डुप्लीकेट करके एक हम एक और बनाएंगे जो भी ये ब्लैक वाला हिस्सा होगा, ठीक है। इसे बस आप शिफ्ट डी कर दें और एक्स कर दें, थोड़ा सा बाहर ले आएँ, टॉप व्यू में जाते हैं, हल्का सा छोटा स्केल, इसे स्केल डाउन करते हैं और ये आप देख सकते हैं हमारी आंखें जो हैं हमने सक्सेसफुली बना ली हैं। जी जी हल्का सा करें ओ इस तरह से, एक्स जी वाई, ये छोटे छोटे एडजस्टमेंट्स मैं कर रहा हूँ जो आप अपने हिसाब से, अपने हिसाब से अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसे ट्वीक करना चाहूँगा कि एक सेकंड, इसको ज़रा मैं डबल क्लिक करके और हल्का सा इधर ले आता हूँ, ऐसे ठीक रहेगा। तो अब मैं इस दो, इन दोनों को सिलेक्ट करके जी एक्स हल्का सा अंदर ले जाता हूँ, R Y R Z sorry, और जी एक्स दोबारा लाइक थोड़ा सा अंदर ले जाता हूँ, ठीक हो गया, परफेक्ट। तो एक हमारी एक साइड की आंखें बन गई हमारी, और दूसरी साइड की बनाते हैं। सिंपल तरीका है, एक सेलेक्ट करें, add modifier, mirror modifier, object जो है उसको ये ये सेलेक्ट कर दें, एक सेकंड ये ये चीज़ सेलेक्ट कर दें, उस तरफ बन गया। फिर एग्जैक्टली सेम प्रोसेस है दूसरे के साथ, मिरर मॉडिफायर और ऑब्जेक्ट ये बन गया आपका, ठीक है। अभी आपका सारा सीन हो गया। अब उसके बाद क्या करना है आपने, उसके बाद हमने बनाना है, बाय the way अपना प्रोजेक्ट सेव करना मत भूलिएगा ताकि आपका प्रोग्रेस लूज़ ना हो अगर आप साथ साथ कर रहे हैं। तो उसके बाद हम ये बीक बनाते हैं, ठीक है। बीक जो है ये येलो कलर की होगी, लेकिन अभी के लिए हमें सिर्फ क्या चाहिए, हमें एक क्यूब चाहिए। स्केल डाउन करते हैं इसे, आगे ले आते हैं, जी वाई जी जी इस तरह से। अभी बहुत बड़ी है ऑब्वियसली, हम इसे एडिट मोड में ज़रा जाते हैं और ज़रा हम इसे एक सेकंड थोड़ा टॉप टॉप व्यू में जाके थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं हम इसे। अब ये जो साइड है इसको हम ज़रा स्केल डाउन करते हैं थोड़ा सा, ठीक है, जी वाई इस तरह से, और एक्सट्रूड करके हम हल्का सा लाइक बहुत ही छोटा कर देते हैं ताकि लाइक ये बीक वाला शेप आ जाए इसका, ठीक है, इस तरह का। और हम इसे जी वाई हल्का सा आगे ले आते हैं, something like that should be good. और हम इसमें मॉडिफायर ऐड करते हैं, वही sub division surface modifier simple, और ये हमारी बीक जो है आसानी से हमने बना लिया है। um, ठीक है, हल्की सी नीचे होनी चाहिए आई थिंक, जी जी। वो एडजस्टमेंट्स आप अपने हिसाब से जो आपको दिल चाहे वो कर लीजिएगा आप, मैं ज़्यादा इसमें टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, ठीक है, ओके। अब इसके लेवल्स जो हैं वो भी हम बढ़ा देते हैं ताकि ये थोड़ा स्मूथ भी हो जाए। इसके आई थिंक टू ही काफ़ी हैं। इन सबको हम स्मूथ करेंगे बाद में। मैं आपको ज़रा सिंपल तरीका है, राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर दो, लेकिन मैं अभी जब एडिट कर रहा हूँ तो तब मैं चाहता हूँ कि ना करूँ, मैं बाद में फिर मैं कर लेता हूँ इसे यूजली। अब मैं जाऊँगा क्यूब ऐड करूँगा एक और, ये बीक के ऊपर जो ये वाली चीज़ है छोटी सी, इसको बनाना है हमने। ऊपर जाके इसके स्केल डाउन करो और जी जी ऊपर ले आए, ठीक है, और जी वाई हल्का सा आगे लें, ठीक है, इस तरह से। और हम इसे थोड़ा स्केल डाउन करना पड़ेगा। फ्रंट व्यू में जाते हैं हम, ऊपर ले आते हैं इसे, हल्का सा छोटा स्केल डाउन करते हैं, ऐसे करके हम इसे ले आते हैं। अब मैं करूँगा ये कि इसमें मैं दोबारा से एक मिरर मॉडिफायर लगाऊंगा, बिकॉज़ सीन ये है कि अगर मैं यहाँ पे जाके uh, एक सेकंड पहले से ना इसे हम आगे ले आते हैं, जी वाई हल्का सा आगे ले आते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो अब मैं करूँगा ये कि पहले तो मैं इसको सेलेक्ट करके अगर मैं एक्सट्रूड करूँ, फिर इसे नीचे लाऊँ, लेकिन वो जो शेप है पूरा हमने पहले वो ब्लॉक फॉर्म में बनाना है, उसको फिर हम कन्वर्ट करेंगे स्मूथ में through through the use of sub division surface modifier. लेकिन मेरे पास दो ऑप्शन हैं, या तो मैं इसको लाइक मैनुअली करूँ सारा, ठीक है, जो कि थोड़ी ख्वारी होगी, uh, लेकिन ऑब्वियसली हमारे पास सब डिवीजन सर्फेस वाला तरीका है, लेकिन मैं चलो ये लाइक इसे ऐसे ही जल्दी हो जाएगा। मिरर मॉडिफायर भी लगा सकते हैं हम इस पर। स्केल डाउन हल्का सा ऐसे लाएँ, इधर लाएँ, और ये इसको something like that should be good, ठीक है। और वही सेम एग्जैक्ट चीज़ हम दूसरी साइड पे भी करनी है हमने। पे सेलेक्ट किया, एक्सट्रूड, हल्का सा और आ, नहीं इसको पहले एक सेकंड पहले स्केल डाउन थोड़ा कर लेते हैं, समथिंग लाइक दैट। अब तभी मिरर मॉडिफायर इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपको फिर अभी मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने क्या किया था उस साइड पे, तो फिर मैं एग्जैक्टली रेप्लिकेट नहीं कर सकता वो, तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा आप हमेशा वो यूज़ किया करें, मिरर मॉडिफायर यूज़ किया करें। हल्का सा ऐसे मूव करते हैं, ठीक है। अभी ऑब्वियसली यूनिफॉर्म तो नहीं है, लेकिन खैर है, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं अब मैं इसे में अगर ऐड करता हूँ सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ही स्मूथ बन गया। आ, इसकी लेवल्स हम टू कर देते हैं, जी वाई थोड़ा सा आगे ले आते हैं इसे, something like that should be good, ठीक हो गया। आ, हाँ हल्का सा बड़ा है वैसे ये, मतलब थोड़ा बड़ा होना चाहिए, इस तरह हम कर लेते हैं। जी वाई हल्का सा आगे ले आते हैं, और फिर इसकी एडजस्टमेंट्स वगैरह वो तो आप करते रहेंगे बेशक आराम से अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पे हो गया। उसके बाद हम आते हैं ज़रा अगली चीज़ पे, वो है हमारी टांगे। ठीक है, सिर्फ टांगे बचती है हमारी। अब टांगों को करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाएंगे नीचे, यहाँ पे हम आ, एक मैश ऐड करेंगे जो कि होगा क्यूब। वो एग्जैक्ट सेम प्रोसीजर है। सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं, इसको स्केल डाउन करते हैं थोड़ा सा, जी जी, ठीक है, जी जी हमने किया, और हल्का सा स्केल डाउन करें इसे थोड़ा सा, something like that should be good. इसको बस बेसिकली हमने करना ही है कि हमने टांग को एक्सट्रूड करना होगा, लेकिन इससे पहले ज़रा हम फ्रंट व्यू में जाते हैं और इसे एक्सट्रूड कर लेते हैं। एक्सट्रूड करने के बजाय यहाँ तो हम इसे स्केल अप भी कर सकते हैं इन द जी एक्सिस, ठीक है, इस तरह से। बाद में हम लूप कट्स वगैरह ऐड करके जो हमें थिकनेस चाहिए होगी वो हम इसकी अचीव कर लेंगे इंशाल्लाह। तो ये सीन हो गया यहाँ पे।
जी वाई थोड़ा पीछे ले आते हैं, इसको यहाँ पे पोजीशन कर दें। अगर मैं इस पर अब ऐड करता हूँ सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गया है। मतलब इसके आई थिंक थ्री काफ़ी होगी इसके लिए। ठीक है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऊपर एक लूप कट ऐड करेंगे। पहले तो हम इसको सेलेक्ट करके ना ज़रा जी जी ऊपर थोड़ा ऊपर ले जाते हैं और यहाँ पे फिर एक लूप कट ऐड कर देते हैं ताकि हमारी जो टांग हो वो निकल रही हो तो बिल्कुल एक स्मूथनेस ना हो उसमें, ठीक है। लाइक शुरू में वो हम अच्छी लगे। और प्लस में यहाँ से एक्सट्रूड करके हम नीचे ले आते हैं, ठीक है, यहाँ पे ऐसे। इसके इसके बाद हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे कि हम इस फेस को सिलेक्ट करेंगे और उसको एक्सट्रूड कर लेंगे बाहर, ठीक है, इस तरह से। फिर हम यहाँ पे एक लूप कट ऐड करते हैं इस तरह से, इस फेस को सेलेक्ट करते हैं, फिर यहाँ से एक्सट्रूड कर लेते हैं, ठीक है, और फिर यहाँ से भी एक्सट्रूड करके ऐसे कर लेते हैं और फिर इन दोनों जगहों पे हम लूप कट्स भी ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारी होगी टांगें। अब ये बहुत ज़्यादा बड़ी बन गई हैं कंपेयर टू our face. अब इसमें आप देख सकते हैं ये जो हैं ये लाइक यूनिफॉर्म थोड़ी बेहतर लग रही हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी यूनिफॉर्म नहीं है, यहाँ पे हल्की सी जो है विड्थ है वो ज़्यादा है as compare to the height. तो उसको हम फिक्स करने के लिए क्या करेंगे कि हम यहाँ पे नीचे जाएंगे, नीचे वाला फेस सेलेक्ट करते हैं, जी जी हल्का सा ऐसे नीचे ले आते हैं ताकि बेसिकली सेम लगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा स्केल डाउन करेंगे बिकॉज़ ये बहुत ज़्यादा बड़ी बन गई हैं। हल्का सा स्केल अप कर लेते हैं, ठीक है, इस तरह का कुछ ठीक होना चाहिए। और हम हम इस सारे को सिलेक्ट करके ना इसको भी हम स्केल डाउन कर सकते हैं हल्का सा इस तरह से, और फिर हम इसको भी करके जी एक्स में हम स्केल डाउन कर लेते हैं इसे, ठीक है। तो ये तो कुछ ज़्यादा ही छोटा बन गया, हल्का सा स्केल अप करें, वो स्केल आप अपने हिसाब से ऑब्वियसली देख लेंगे, एडजस्ट कर लीजिएगा अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इस तरह का कुछ ठीक होना चाहिए मेरे ख्याल में, ठीक है। तो ये जो है इसको हम सेलेक्ट करके हल्का सा ज़रा थोड़ा अंदर ले आते हैं, और इसके साथ भी हम सेम चीज़ करते हैं, हल्का सा अंदर ले आते हैं, ठीक है। आ, तो ये टांग बिल्कुल सही लग रही है। एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा इसमें कि यहाँ से आप देख सकते हैं ये कट, ये जो लूप है आ, बहुत स्मूथ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक और लूप कट ऐड करते हैं ताकि हल्का सा शार्प हो जाए। ओके, दैट लुक्स बेटर। और हम टांग थोड़ी लंबी हो गई है ज़्यादा, तो इसे ज़रा ऊपर ले आते हैं, दैट शुड बी गुड, ठीक है। तो हम इसके बाद क्या करेंगे, इस पर हम बस सिंपली एक मिरर मॉडिफायर लगाएंगे जिसका ऑब्जेक्ट होगा ये, और यहाँ पे एक और टांग आ जाएगी। अब देख सकते हैं कि थोड़ा सा हमने टांग को क्या पता बाहर मूव करना पड़े बिकॉज़ हम आपस में इंटरसेक्ट हो रहे थे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा बेसिकली ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया काम। थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है उससे, ऑब्वियसली वो तो होगा बिकॉज़ हम कोई भी चीज़ आप रेप्लिकेट करते हैं तो वो एग्जैक्ट सेम नहीं बनती। आ, ठीक है, हम इसको ज़रा थोड़ा सा सिमिलर बनाने की कोशिश करते हैं। चीज़ ही हल्का सा नीचे ले आते हैं, थोड़ा ज़्यादा लंबा बन गया था। और इन सब चीज़ों को भी सिलेक्ट करके जी जी हल्का सा, ठीक है, तो दैट इज़ मच बेटर और ये ठीक रहेगा आई थिंक। हल्का सा इसे अगर हम इन दोनों चीज़ों को पकड़ के रोटेट कर देते हैं थोड़ा सा इस तरह से, और थोड़ा बाहर भी निकाल लेते हैं, ठीक है। और ये जो है इसको भी हम ज़रा जी वाई थोड़ा बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। आ, तो ये हो गया, यहाँ पे ये सीन हो गया सारा। और अब हमारा जो मॉडल है वो दैट्स बेसिकली कंप्लीट। हल्का सा पीछे से मैं एडजस्टमेंट्स करूँगा इसमें आ, इस तरह से। फिर ये जो है पॉइंट मोड में जाके इसको सेलेक्ट करते हैं और फिर इसको भी थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं हम अपने हिसाब से, ठीक है। और ये जो है थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो गया था तो इसे ज़रा छोटा कर लेते हैं हम, स्केल अप करके, और ज़रा जी जी थोड़ा नीचे ले आते हैं। और प्लस में यहाँ से जो है ना ये वाला फेस, एक्चुअली इनफैक्ट हम करेंगे ये कि ऊपर वाला फेस सेलेक्ट करके इसे हम ज़रा जी एक्स ज़रा थोड़ा साथ मूव कर देते हैं, प्लस में ये वाला फेस भी एक्स, ठीक है, ये हो गया। तो ये हमारा ऑलमोस्ट काफ़ी सिमिलर बन गया जो जो रेफरेंस था हमारा। और अब हम इसमें कलर्स वगैरह ऐड करते हैं, फिर टेक्सचरिंग करते हैं, इसकी लाइटिंग करते हैं, और फिर हम फाइनली इसे रेंडर कर लेंगे ताकि आपके पास एक प्रोजेक्ट बन जाए जो आपको आप एटलीस्ट किसी को दिखा दे सकें कि मतलब हमने ये सीखा है इसमें, ठीक है। तो आ, तो चलिए टेक्सचरिंग के साथ स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अब इसकी टेक्सचरिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये जो शेप है, इसका जो बर्ड का शेप है वो बेहतर क्यों है एज़ कम्पेयर टू दिस। इसका रीज़न ये है कि मैंने इस पर तकरीबन कोई दो तीन घंटे लगाए थे और इस पर मैंने आधा घंटा लगाया है। तो बेसिकली मैं पॉइंट ये प्रूव करना चाह रहा हूँ कि जितना आप ज़्यादा टाइम अपनी आर्ट को ट्वीक करने में लगाएंगे ना, जितना आप छोटा छोटा लाइक चीज़ें उठा के और मतलब आप उन्हें ट्वीक करेंगे थोड़ा बहुत थोड़ा, तो उतना आपका ज़्यादा बेहतर चीज़ें लगती हैं आपकी, ठीक है। जनरली मतलब ये रूल होता है, इसलिए लोग कहते हैं कि आप अपनी आर्ट पे ना काफ़ी टाइम स्पेंड करें, ठीक है। और मतलब ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने एक बार बना लिया है तो आप उसी को उसी को लाइक एंड तक लेके चलें। काफ़ी लोग इस तरह करते हैं कि एक बार उन्होंने आर्ट बनाई, ठीक है, कोई चीज़ बनाई उन्होंने, फिर उसको पूरा डिलीट करके मतलब पूरा स्क्रैच स्क्रैच से दोबारा स्टार्ट करेंगे। अब इससे होता ये है कि फ़ायदा जो मिलता है ना लोगों को वो होता है कि उनका पहली बात तो उन्हें मज़ा आता है, ठीक है, आर्ट बनाने में, आ, मतलब ऑब्वियसली मज़े का प्रोसेस है काफ़ी। दूसरा ये होता है कि आप जब दूसरी बार बना रहे होते हैं ना तो आपके जो डिसीजंस होते हैं ना वो काफ़ी बेहतर होते हैं पहले से कंपैरेटिवली, ठीक है। आपने जो गलतियाँ पहले में की होती हैं, पहली बार में की होती हैं, वो आप गलतियाँ दोबारा नहीं करते। तो यूजुअली मैं तो बहुत ही कम ही करता हूँ कि लाइक दो दो बार चीज़ें बना रहा हूँ, लेकिन काफ़ी लोग इस तरह करते हैं। तो मैंने कहा ज़रा आपको इन्फॉर्म कर दूँ कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने एक बार ये चीज़ बना दी है तो मतलब आप फिर आइंदा दोबारा वो चीज़ ना बनाएँ। आप इस तरह कर सकते हैं, आप एक बार बनाएँ फिर दूसरी बार बनाएँ। और ऑफन टाइम जिस तरह होता है, अगर आप दूसरी बार फुल बना के टाइम स्पेंड करते हैं ना अगर उस पर, तो फिर वो चीज़ सेकंड टाइम वाली ज़्यादा बेहतर लगती है। तो अभी तो मैंने इस पर टाइम स्पेंड नहीं किया, लेकिन अभी सिर्फ मॉडलिंग की मैंने आपको सब डिवीजन सर्फेस की टेक्निक्स बतानी थी। तो अभी इंशाल्लाह हम इसकी टेक्सचरिंग स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स बिगिन। सो सबसे पहले मैं इसको ज़रा शेड स्मूथ कर दूँ सबको, राइट क्लिक करके शेड स्मूथ, और इन सबको आप बारी बारी करते जाएँ।
ये आप शुरू में भी कर सकते थे, लेकिन मैं जनरली प्रेफर करता हूँ कि जब मेरी मॉडलिंग हो जाए ना सारी, उसके बाद मैं एक ही बार जाके सबको शेड स्मूथ कर दूँ, क्योंकि उसमें फिर अगर कोई टोपोलॉजी कोई गलत होती है, किसी का लिए कोई मसला होता है ना, तो पहले ही हाईलाइट हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं मैं साथ साथ लाइक ट्वीक्स कर रहा हूँ इसमें, और ये एडजस्टमेंट्स तो हमारी आखिर तक चलती रहती है। इवन रेंडर करने से दो मिनट पहले तक बंदा जो है वो एडजस्टमेंट्स कर रहा होता है। तो आप ऐसे में समझेगा कि एक बार मॉडलिंग हो गई तो बस हो गई, नहीं, आपने एडजस्टमेंट्स करते रहना है। तो ये आई थिंक ठीक लग रहा है, फिट लग रहा है। तो अब इसकी इसमें मटेरियल्स ऐड करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं इस लुक डेव मोड में, मटीरियल प्रीव्यू मटीरियल प्रीव्यू मोड जिसे कहते हैं, और हम स्टार्ट करते हैं इसमें मटीरियल्स ऐड करना। सबसे पहले हम बॉडी का मटीरियल ऐड करते हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें दो मटीरियल्स ऐड किए हैं। अब ये ये आपको मैं करवाने का रीज़न ये है कि ताकि मैं आपको बता सकूँ कि एक ऑब्जेक्ट पे दो मटीरियल्स किस तरह ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ तो आप एक भी ऐड कर सकते हैं, मतलब एक भी अच्छा ही लगेगा। तो रीज़न इसका ये है, मतलब वो तरीका उसका ये है, सबसे पहले आप जाएँ एक मटीरियल ऐड करें। लेट्स से हम अगर ब्लू ऐड करते हैं इसमें, ठीक है, मतलब एक्चुअली ब्लू नहीं, पहले पिंक ऐड कर लेते हैं, पहले पिंक वाला ऐड कर लेते हैं क्योंकि वो ज़्यादा ज़्यादा मतलब एरिया ना उसका, जो मटीरियल जिसका ज़्यादा एरिया हो ना, फॉर एग्जांपल ये लाइक सारे उसमें है पिंक, ब्लू सिर्फ छो, छोटे ऊपर वाले एरिया में, तो जो जिसका ज़्यादा हो वो आपने पहले ऐड करना है हमेशा, ठीक है। तो पिंक ऐड कर लिया हमने, अब इसका कलर हम पिंक कर लेते हैं, तकरीबन आई थिंक इतना सही होगा। और रफनेस जो इसकी रफनेस कम कर लें बिकॉज हमने हमेशा थोड़ा सा जो कार्टून वाला इफेक्ट है वो देना है, ठीक है। अब ये हो गया। अब आपने करना ये है, आपने इसको सेलेक्ट करना है ऑब्जेक्ट को और एडिट मोड में जाना है। अब एडिट मोड में जाने के बाद आप करेंगे ये कि आप लेट से अगर आप ऑल्ट जी दबा के सेलेक्ट करते हैं, एक आपके मेक श्योर कि आपकी पीछे वाली भी चीज़ें सेलेक्ट हुई हो, आप अगर इतना सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद आप क्या करेंगे, सेलेक्ट करके ना फिर आप इस प्लस को दबाएंगे, इससे एक नया मटेरियल बन जाएगा, ठीक है। आप न्यू करके आप नया मटेरियल बना लें, इसका नाम रख लें ब्लू, ठीक है। अब इस मटेरियल का मैं जो भी कलर रखूँगा ना, वो शुरू में तो ऑब्वियसली आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन अगर मैं ये सिलेक्ट हो, होते हुए ही असाइन दबा दूँ ना, तो अब अगर मैं असाइन प्रेस करता हूँ ना, तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास इशू आ गया। अब हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे, एक्सपेक्ट तो हम ये कर रहे थे कि ऊपर ये ब्लू वाला मटीरियल लग जाएगा। इसका रीज़न ये है कि अगर मैं एडिट मोड से बाहर निकलता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारा ब्लू मटीरियल लग चुका है। अब इसकी वजह यह है कि इसमें ये हो रहा है क्योंकि हमारा जो मिरर मॉडिफायर है और हमारा सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर है ना, वो भी अप्लाई नहीं हुआ हुआ, ठीक है। अगर मैं उसे जाके अप्लाई करूँगा ना, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसे अप्लाई करता हूँ और इसे भी अप्लाई करता हूँ, फिर आप देख सकते हैं जैसा हमारा था उसमें, इसमें भी ऐसा ही है। लेकिन ये यूजली मॉडिफायर्स अप्लाई नहीं करने होते, आ, मैं नहीं करूँगा बिकॉज आगे चल के क्या पता कोई एडजस्टमेंट्स करनी पड़े, कोई ट्वीक्स करने पड़े, तो उस हिसाब से बंदा फिर कर, कर सकता है आराम से। तो इसकी भी जो रफनेस है, रफनेस मैं थोड़ी कम कर दूँगा। अब ऐड करते हैं ये वाइट वाला मटीरियल आँख पे। वाइट तो आप खैर ऐसे ही छोड़ सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा मैंने रफनेस कम करनी है इसकी, इसको नाम रख देते हैं मटीरियल का वाइट। मेक श्योर कि आपके जो प्रोजेक्ट्स हों वो ऑर्गेनाइज्ड हों। अब मेरा मसला है मैं थोड़ी ऑर्गेनाइज कम रखता हूँ यूजली, मतलब मटीरियली नाम उसका उसका यूजली रहता है, आ, लेकिन वो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा बिल्कुल भी, बिकॉज़ फिर आगे चल के अगर आपके जैसे प्रोजेक्ट्स बड़े होते जाते हैं फिर कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा बढ़ती जाती हैं, इसलिए अपने मटीरियल्स का नाम पहले से रखें तो बेहतर है। आ, इसको लाइक फुल ब्लैक मत कीजिएगा, हल्का सा ऊपर छोड़िएगा, बिकॉज़ जैसे कि मैंने बोला था कि असल लाइफ में कोई भी चीज़ ना फुल ब्लैक होती है और ना ही फुल वाइट होती है, तो इसलिए इसका क्या कहते हैं हल्का सा अगर आप, अ, छोड़ गैप छोड़ेंगे तो फिर, अ, वो ज़्यादा रियलिस्टिक लगता है। बीक जो थी इसकी वो थी येलो, तो इसमें हम येलो ऐड कर देते हैं। मटेरियल का नाम रखेंगे येलो, और इसमें हम कलर्स का गेस करें क्या कलर करेंगे हम, हाँ येलो ही करेंगे ऑब्वियसली। और ये जो था ये वाइट था ऊपर वाला, आई थिंक ये वाइट ही था, तो इस पर हम वही जो वाइट मटेरियल बना हुआ है पहले से वही हम इस पर अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अब रह गया हमारे पास ये, अ, फ-, अ, इसके पर विंग्स, तो विंग्स पे हम वही जो ब्लू मटेरियल हमने बनाया था वही हम ऐड कर देते हैं इस पर, और लेग्स पे हम वही, अ, बीक वाला मटेरियल ही ऐड कर देते हैं। अब जब मैं इसे, जब हम इसे रेंडर करेंगे ना तब हम, तब आप देखेंगे कि काफ़ी इसमें लाइक डिफरेंसेस हम, अ, चेंजेस वगैरह क्या पता मटेरियल्स को करें, बिकॉज वो डिपेंड करता है कि मटेरियल्स अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे। अच्छा, एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि इसमें जो बैकग्राउंड है ना, पहली बात तो ये एक फ़र्श पे खड़ा है तो हम पहले फ़र्श बना लेते हैं, एक प्लेन ऐड करूँगा मैं, फ्लोर हमारा बन जाएगा। अ, अब इसको जो है ना साइड मोड में जाके और मैं इसकी पोजीशन ऐसी एडजस्ट करूँगा कि ये बेसिकली इसके ऊपर ही बैठा हुआ ना, लाइक, अ, डिफरेंस ना हो उन दोनों में। अब साइज़ इंक्रीज़ करूँगा तो ये फ्लोर तो हमारा आ गया, ठीक है। अब फ्लोर का मटीरियल जो टेक्सचर था वो भी मैंने रखा था, अ, कोई एक पर्पल आई थिंक था, तो पर्पल, और इसमें मैं ऐड कर देता हूँ लाइक लाइट सा पर्पल ऐड कर देता हूँ इस तरह का, आई थिंक ठीक रहेगा। इसको एडजस्टमेंट से कर सकते हैं हम बाद में ऑब्वियसली। तो ये अब ऐड कर दिया। अब मसला ये है अगर मैं इसे रेंडर करूँगा ना तो अभी तो खैर लाइटिंग नहीं है, लेकिन अगर आप, अ, वैसे इसे विजुलाइज़ करें तो ये मसला है कि ये बैकग्राउंड पीछे जाके ख़त्म हो जाता है। अगर मैं इसकी साइज़ बड़ी करूँ फिर भी लाइक एक पॉइंट आएगा जिसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं बैकग्राउंड ख़त्म नहीं हो रहा है, ये ऊपर एक्सटेंड हो रहा है। तो वो करने के लिए, अ, वो, अ, अचीव करने के लिए आप करेंगे ये, उसको कहते हैं इन्फिनाइट बैकग्राउंड, ठीक है। अब इन्फिनाइट बैकग्राउंड हम बनाने वाले हैं, तो सीन ये है उसका, आप एडिट मोड में जाएंगे, ठीक है, एज मोड में जाएंगे और एक एज सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसको फिर आप एक्सट्रूड करेंगे ऊपर, लेकिन आप जी दबा देंगे ताकि सिर्फ जी एक्सिस में एक्सट्रूड हो, ठीक है। ऐसे एक्सट्रूड कर दिया आपने, अब आपका जो बैकग्राउंड है ऊपर एक्सटेंड हो गया। लेकिन अभी भी मसला ये है कि आपकी बीच में लाइन नज़र आ रही है। अब इस लाइन को ख़त्म करने का तरीका बहुत सिंपल जो है वो है कि इसे बेवल कर दें, बेवल करके इसके आप सेगमेंट्स बढ़ा दें, तो इस तरह से आपने इन्फिनाइट बैकग्राउंड ही क्रिएट कर देना है। और अभी आप देख सकते हैं हल्की हल्की लाइनें हैं, तो इसको मैं राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर दूँगा और इसको, अ, ये हमारा ऐसे बन गया। अब हम ऐड करते हैं अपनी कैमरा, जिसके बाद हम लाइटिंग पे काम करेंगे और उसके बाद हम इसे रेंडर करेंगे। तो कैमरा ऐड करें। अ, बाय द वे अगर आप, अ, उसमें हैं, अ, आप साइकिल्स पे स्विच कर लें रेंडर करने से पहले, और अगर आपके पास जीपीयू है तो जीपीयू कंप्यूट में चले जाएं। और, अ, अगर आपने स्ट-, अगर आपको स्टेबिलिटी चाहिए ना परफॉर्मेंस में, तो फिर आप जाके, अ, कहाँ गया, सिस्टम में जाके, अ, इसको प्रोसेसर को ऑफ कर लें, सिर्फ ग्राफिक कार्ड ऑन रहने दें अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड अच्छा है तो। अ, अगर नहीं है तो फिर आपको सिर्फ प्रोसेसर ही रखेंगे आप। कैमरा सेलेक्ट हुई हुई है, जी जी करें, ऊपर ले आएँ। इनफैक्ट मैं कैमरा के अंदर जाके ना फिर इसको इसे मूव कर लेता हूँ। अ, इसको खोलें, व्यू में जाएं और लॉक कैमरा टू व्यू जो हमने उस दिन की क्लास में सीखा था। तो अब ये जो है इसकी जो, अ, वो हैं रेजोल्यूशन बाय को मैं इंक्रीज़ करूँगा 2100 ताकि ये वर्टिकल रेंडर बन जाए।
ठीक है। और इसकी जो वो होगी फोकल लेंथ होगी, जो हमने डिस्कस की थी कि जितनी ज़्यादा फोकल लेंथ होती है उतना ज़्यादा जूम होता है और उतनी ज़्यादा डेप्थ ऑफ फील्ड भी होती है। तो मैं इसे तकरीबन 80 मिलीमीटर्स के करीब रखूँगा। रेंडर जो है हमने साइड से करना है जिस तरह इसमें किया था, तो तकरीबन इतना लाइक ठीक रहेगा। लेकिन अभी आप एक मसला नोटिस कर सकते हैं, अगर मैं इसे बाय द वे इसे मैं लॉक को हटा दूँगा, मसला ये कि ये जो बैकग्राउंड है हमारा वो तो उस तरफ है, तो इसे हम सिंपली जी आर और जी करेंगे तो हम इसे रोटेट कर सकते हैं, कैमरा की डायरेक्शन में रोटेट करेंगे और ये हमारा बेसिकली सीन जो है बन गया है। थोड़ा सा मैं कैमरा को मॉडिफाई करना चाहूँगा कि इसको मतलब हल्का सा करीब ले आऊँ, फ्रेमिंग थोड़ी बेहतर हो जाए हमारी, something like that should be good, इस तरह का ठीक रहेगा। um, हाँ ठीक है। तो चलें अब अब इसे हम रेंडर करते हैं। रेंडर करने में आप देखेंगे कि इसमें लाइटिंग ऑब्वियसली नहीं है कोई भी, इसलिए बहुत बुरा लग रहा है। तो पहले पहले मैं जाऊँगा इस वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में और इसका जो कलर इसका ब्लैक कर दूँगा ताकि सिर्फ जो इस पर लाइट एक्ट करी हो वो हमारी अपनी लाइटों की हो। तो पहले मैं ऐड करूँगा एक, अच्छा अब एक मज़े की बात बताता हूँ, ये जो है ना इसकी आंखें, उसमें ना रिफ्लेक्शन हो रही हैं। तो रिफ्लेक्शन में आप देख सकते हैं सर्कल कलर का बना हुआ है। अगर हम इसमें वो करते हैं ना एरिया लाइट ऐड करते तो फिर बेसिकली वो स्क्वायर आता जो कि बहुत बुरा लगता है इसमें। अब सर्कल करने के लिए हम क्या करेंगे, डिस्क लाइट ऐड करेंगे, डिस्क लाइट, ठीक है। अब हम लाइट ऐड करेंगे, अब शुरू में हम एरिया लाइट ही करेंगे, लेकिन इसकी सेटिंग्स में जाके ना हम यहाँ पे इंस्टेड ऑफ शेप स्क्वायर के बजाय हम करेंगे डिस्क। अब आप देख सकते हैं अगर मैं इसे ऊपर लाऊं, जी जी ऊपर लाऊं, तो आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा अगर मैं इसे मूव करूँ हल्का सा इधर, जी जी साइज़ थोड़ी इंक्रीज़ कर दूँ इसकी, और आ, हम ज़रा अब एक काम करते हैं, हम के व्यू पोर्ट को ना स्प्लिट कर देते हैं। व्यू पोर्ट स्प्लिट हम इसलिए करेंगे कि ताकि हम एक साइड पे हम लाइट को पोजीशन कर सकें, दूसरी साइड पे हम देख सकें कि हमारा रेंडर कैसा लग रहा है। तो यहाँ पे आप आएँ, इस एज पे राइट क्लिक करें और वर्टिकल स्प्लिट कर दें। अब आपके पास ये लाइन आ जाएगी, जहाँ पे आप ये ड्रॉप करेंगे वहाँ पे दो आपकी जो व्यू पोर्ट्स हैं वो बन जाएंगी। लेट्स से मैं यहाँ पे ड्रॉप करता हूँ तो ये मेरी दो दो व्यू पोर्ट्स बन गई हैं। अब एक में मैं जाऊँगा कैमरा के अंदर, ठीक है, यहाँ पे जाके ऐसे मैंने छोड़ दिया यहाँ पे, और प्लस में इसे मैं रेंडर कर देता हूँ। और दूसरे वाले को मैं रेंडर नहीं करता, उसमें सिर्फ मैं कैमरा लाइट्स को और हर चीज़ को एडजस्ट करता रहूँगा। तो अगर मैं इसे ज़रा टॉप मोड में जाके थोड़ा सा यहाँ पे ले आऊँ इस तरफ, बिकॉज द थिंग इज़ कि आपको ये डिसाइड करना है कि किस तरफ से आपने लाइट ऐड करनी है इसमें। इसमें भी बाय द वे हम थ्री पॉइंट लाइटिंग सेटअप ही करेंगे, बिकॉज वही इसमें अच्छा लगता है। यहाँ से तकरीबन जा रहा हूँ, ये कैमरा हमारा आ रहा है, यहाँ पे हमारी की लाइट होगी, यहाँ पे फिल लाइट होगी और पीछे से हम बैक लाइट ऐड करेंगे। तो अगर मैं इसे थोड़ा ऊपर ले जाता हूँ हल्का सा और इसका जो ये येलो डॉट है इसको पकड़ के मैं इस पर एम कर देता हूँ ताकि इस पर सीधी लाइट आए। और अब इसकी इंटेंसिटी जो है मैं इंक्रीज़ करूँगा। लेट्स से अगर मैं हंड्रेड करता हूँ, हंड्रेड बहुत कम है, लेट्स से इसमें मैं फॉर एग्जाम्पल फाइव हंड्रेड करता हूँ, फाइव हंड्रेड शुड बी गुड, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर सकते हैं, आठ सौ कर देते हैं, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं इसके शेडोज़ हैं काफ़ी हार्श हैं, तो उनको फिक्स करने के लिए हम ज़रा इसमें एक वो फिल लाइट भी लगाते हैं, डुप्लीकेट करके इधर ले आएँ और इसको रोटेट कर दें इस तरह से।
फिल लाइट आ गई। अभी ऑब्वियसली इसमें जो है इंटेंसिटी दोनों की सेम है। फिल लाइट की यूजली इंटेंसिटी तकरीबन आधी आधी से थोड़ी कम होती है, तो आधा चार सौ होगा तो मैं इसका तीन सौ कर देता हूँ। या फिर आप इसे लाइक इवन थोड़ा और भी कम जा सकते हैं अगर आपको थोड़ा मूडी रेंडर चाहिए, मतलब थोड़ा आपको थोड़ा सा मूडी रेंडर मतलब उसका उस तरह का आपको चाहिए। हमें बिकॉज़ वो चाहिए थोड़ा सा न्यूट्रल रेंडर चाहिए, हमें क्यूट सा रेंडर चाहिए, तो हम चार सौ तकरीबन रख लेंगे आधे में, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो गया। अब हल्का सा जो की लाइट जो फिल लाइट है ना, उसको मैं थोड़ा दूर रखूँगा और इसकी साइज़ इंक्रीज़ कर दूँगा। इसका रीज़न ये है कि ये ज़्यादा फिर एरिया को फिल करता है और शेडोज़ को थोड़ा सॉफ्ट बनाता है, ठीक है। तो ये इसका रीज़न होता है। इवन मैं इसको की लाइट को भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूँगा ताकि इससे ये जो रिफ्लेक्शन आ रहा है आंखों में ये थोड़ा साइज़ बड़ी हो जाए इसकी, हल्की सी इस तरह से, ठीक है। अब एक चीज़ आप नोटिस करेंगे, एक मसला है। मसला ये है कि हमारा ये ऑब्जेक्ट तो सही लाइट इस पर हुई हुई है, बैकग्राउंड जो है ना, बैकग्राउंड काफ़ी डार्क आ रहा है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे बैकग्राउंड भी हमारा काफ़ी अच्छा अच्छी लाइटिंग है बैकग्राउंड में भी। तो उसको हम करने के लिए क्या करेंगे, हम इसको पहली बात तो हम लाइट को डुप्लीकेट कर देते हैं। डुप्लीकेट कर लिया, पीछे ले आए हम। अब सीधा हम ऐसे इस पर अगर ये वाली लाइट लगाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा फिर ब्राइट हो जाएगा हमारा बैकग्राउंड। तो इसके बजाय हम क्या करेंगे, इसमें पॉइंट लाइट, इसको एक पॉइंट लाइट बना देंगे, ठीक है। इसकी साइज़ हम इंक्रीज़ कर देंगे, लेकिन साइज़ आप ऐसे इंक्रीज़ नहीं कर सकते। पॉइंट लाइट की साइज़ इंक्रीज़ करने के लिए आपको इस रेडियस को इंक्रीज़ करना पड़ता है। ऐसे इंक्रीज़ करके और फिर से थोड़ा सा जी जी हल्का सा नीचे ले आए और आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैकग्राउंड है उसकी लाइटिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। और प्लस में ये जो पॉइंट लाइट है, this is also acting as a back light, because यहाँ से आपको फिर ये थोड़ा सा वो भी मिल रहा है, um, हल्का सा जो फ्लेयर होता है वो पीछे से, और बैक लाइटिंग का जो ग्लेयर आता है पीछे से जो वो भी आ रहा है। हल्का सा अगर मैं इसे साइड पर मूव कर दूँ ताकि थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर हमें लुक आए। तो आप देख सकते हैं काफ़ी हमारा रेंडर जो है फिट लग रहा है और बस यही है, <laughs> दैट्स प्रीटी मच इट। और इसके अलावा हम एक चीज़ करेंगे कि रेंडर सेटिंग्स में जाके हम कलर मैनेजमेंट में लुक को हाई कॉन्ट्रास्ट कर लेते हैं ताकि थोड़ा और ज़्यादा हमारा पॉप करे render. Actually medium high contrast कर लेते हैं, हाई थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो इतना फिट लग रहा है। बाकी जो है हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट है। और ये एक ऐसा रेंडर है इनफैक्ट जिसको मैं जिसमें मैं कह सकता हूँ कि जो हमारा अभी वाला बना है वो थोड़ा ज़्यादा बेहतर है इससे, बिकॉज़ वो ज़्यादा उसमें वाइब्रेंस है, थोड़ी कॉन्ट्रास्ट ही है ज़्यादा वो। तो अब हमारा जो रेंडर है वो कंप्लीट तो हो गया, लेकिन हम इसे हम रेंडर करते हैं, इसे इमेज में कन्वर्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे आएंगे आउटपुट प्रॉपर्टीज़ में, यहाँ पे हम रेजोल्यूशन आप चेक कर लें, ठीक है। रेंडर में जाएँ और सैम्पल्स इसके जो हैं वो आप कोई रीजनेबल रीजनेबल अमाउंट रख लें, फॉर एग्जांपल एक पाँच सौ रख लें, ठीक है। उसके बाद सिंपली आपने आना है यहाँ पे रेंडर और रेंडर इमेज। तो अब ये रेंडर हो जाएगा, इसका ज़रा दो मिनट वेट कर लेते हैं। ऑब्वियसली रेंडर की जो स्पीड है वो आपकी कंप्यूटर पे डिपेंड करती है, अगर आपका कंप्यूटर फास्ट है तो रेंडर फास्ट होगा, अदरवाइज़ रेंडर जो है वो स्लो होगा। uh, अच्छा, इसकी लाइटिंग के लिए ना आप एच डी आर आई भी यूज़ कर सकते थे, एच डी आर आई यूज़ कर सकते थे। इनफैक्ट मैं आपको लगा के दिखाता हूँ एक एच डी आर आई। अगर मैं ये जो सारी लाइटें हैं इनको मैं सारे को हाइड कर लूँ, एच हाइड, अब हम एक एच डी आर आई ऐड करते हैं। फिर मैं आपको रीज़न बताता हूँ कि हमने क्यों नहीं ऐड किया इसमें एच डी आर आई और मैनुअल लाइटिंग क्यों की।
लेट्स से हम होम वाला एच लगा देते हैं। अब इसमें हम देखेंगे काफ़ी लाइक मतलब वो डल सी फीलिंग आ रही है, मतलब इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट नहीं है एज़ कंपेयर टू दिस. ये रेंडर जो है हमारा काफ़ी इसमें कॉन्ट्रास्ट है। तो ये जनरली एच डी आर आईज़ का एक नुकसान होता है कि उसमें फिल लाइटिंग बहुत ज़्यादा होती है और की लाइट जो होती है ना बहुत थोड़ी कम होती है, तो उसमें हल्का सा आपको जो है रिज़ल्ट इतना ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता यूजली इस इस तरह के प्रोडक्ट रेंडर्स में। तो मैं प्रेफर करता हूँ कि आप मैनुअल लाइटिंग करें इसमें, लेकिन ऑब्वियसली चॉइस तो आपके पास है ही है। तो एक और चीज़ ये होगी कि जो रिफ्लेक्शन है इसमें इसमें आप देख सकते हैं खिड़की की रिफ्लेक्शन आ रही हैं, तो इतना ज़्यादा वो नहीं है, मतलब अच्छा लुक नहीं दे रहा एज़ कम्पेयर टू हमारी जो पुरानी लाइटिंग थी। इसमें देख सकते हैं आप ये बहुत ही स्मूथ और अच्छे रिफ्लेक्शन आ रहे हैं, और प्लस में इसमें ये एक रेंडर था जिसमें हमारी मैनुअल लाइटिंग जो है वो ज़्यादा बेहतर लग रही है, लेकिन obviously depends on your scenario कि किस तरह का आपको रेंडर चाहिए। अगर आपको कोई लेट से कोई ज़्यादा रियलिस्टिक रेंडर चाहिए जिसमें आपको असली दुनिया में चीज़ें कैसी लगती हैं उस तरह का लुक चाहिए आपको, तो फिर ऑब्वियसली आप H D R I prefer करेंगे। लेकिन बस ये इमेज आ गया, इमेज सेव एज, और आप कहीं पे भी सेव कर दें। और कंग्रेचुलेशन, आपने अपनी बर्ड बना ली अगर आपने इसे फॉलो किया ट्यूटोरियल को। तो बस आज की वीडियो के लिए यही था, और इंशाल्लाह I see you in the next one. अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, तो बाय वीक थ्री आपको sub division surface modifier introduce हो चुका है। तो अब आप बेसिकली कोई भी मॉडल, तकरीबन कोई भी मॉडल बना सकते हैं। आप ये बना सकते हैं। इसमें मैंने क्या किया है कि मैंने स्फेयर्स लिए हैं, ठीक है, स्फेयर लिया है, ऊपर सर बना दिया इसका, स्फेयर से बॉडी बनाई है। प्लस में एक मैंने क्यूब लिया, क्यूब का मैंने हल्का सा ऐसे ब्लॉक से शेप बनाया, ठीक है। उसके बाद मैंने सब डिवीजन लगा दिया तो फिर काफ़ी लाइक स्मूथ हो गया, ठीक है। टांगों का भी मैंने ये किया, टांगों को मैंने क्यूब बनाया, नीचे ले गया एक्सट्रूड करके, फिर एक्सट्रूड करके आगे ले आया, और फिर इसमें मैंने सब डिवीजन लगा दिया, तो फिर um, जो है um, काफ़ी स्मूथ हो गया, ठीक है। तो ये आप आसानी से बना सकते हैं। इसका फेस जो है, फेस भी एक क्यूब है बेसिकली, ये जो चीज़ है क्यूब है, और प्लस में उस पर मैंने सब डिवीजन लगाया हुआ है। उसको बस शेप आप एक्सट्रूड करके शेप बनाएं, ठीक है, फिर आप आराम से उस पर सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर लगा सकते हैं, कोई इतना ज़्यादा मुश्किल है नहीं। अगर लेकिन कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। उसके अलावा ये है कि उसके अलावा क्या बना सकते हैं आप, आप ये कुर्सी बना सकते हैं। बाय द वे इस कुर्सी का मैंने बेहतर वाला वर्जन बनाया था, वो आपको दिखाता हूँ मैं। um, ये वाला, ये वाली आप कुर्सी आराम से बना सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। आप एक क्यूब लें, ठीक है, क्यूब को आपने सब डिवीजन सर्फेस मॉडिफायर लगा दिया, आपने ये दो टांगे बना दी। टांगे दोनों बार बार मॉडल नहीं करनी है आपने, आपने एक बार बना के मिरर मॉडिफायर लगा देना है, ठीक है। फिर पीछे वाली एक बनानी है, मिरर मॉडिफायर लगा देना है। फिर एक सेंटर में आप एक क्यूब लें, उसको इस, इस शेप का बनाएं, फिर उस पर सब डिवीजन लगाएं, लूप कट्स लगाएं ताकि ज़्यादा स्मूथ ना हो। अब मेन आपका जो वो होगा ना चैलेंज होगा, वो होगा कि ये पीछे वाली चीज़ कैसे बनानी है। बेसिकली आपने करना है ये सब डिवीजन सर्फेस मॉडिफायर लेना है, ठीक है, और उसको एक्सट्रूड करते करते जाके पीछे से बनाना है। मैं आपको इनफैक्ट ये दिखा भी देता हूँ थोड़ा सा बना के, ताकि आपको एक जनरल सा आइडिया हो जाए ना। <clears throat> सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि मैं सबसे पहले ज़रा इन कैमरा को और लाइट को डिलीट कर दें। ये जब होती है ना यहाँ पे तो बहुत तंग करती है मुझे, ठीक है। अच्छा, अब मैं टॉप व्यू में जाता हूँ, ठीक है, इसको मैं ज़रा यहाँ ले जाता हूँ वाई एक्सिस में इस तरह से, ठीक है। अब करूँगा मैं क्या कि मैं एडिट मोड में जाता हूँ टैप करके, और प्लस में शिफ्ट ऑल्ट जी दबा देता हूँ ताकि मैं ज़रा एक्स्ट्रा मोड में चला जाऊँ। एक्सट्रूड करके ऐसे ले गया, हल्का सा रोटेट किया मैंने, हल्का सा ऐसे ले गया, फिर मैं एक्सट्रूड करके ऐसे ले गया, ऐसे हल्का सा थोड़ा आगे मूव कर देते हैं, ऐसे रोटेट ज़्यादा कर देते हैं इस तरह से, इसे थोड़ा सा रोटेट करें तकरीबन लाइक वर्टिकल हो जाए और यहाँ पे आप ला के ऐसे कर दें ऐसे, ठीक है। ये हमारे एक साइड बन गई। आ, मैं आपको बिल्कुल ही बेसिक तरीका बता रहा हूँ, आपने ऑब्वियसली इसमें चेंजेस करने होंगे। अब मैं इस पर लगाऊंगा मिरर मॉडिफायर, लेकिन इस तरफ से नहीं, मैं इसकी जो एक्सिस है वो वाई सेट करूँगा बिकॉज मैंने वाई एक्सिस से करना मॉडिफायर से वो। लेकिन अभी आप देख सकते हैं मसला ये है कि ऑब्वियसली अजीब सा लग रहा है, उसकी वजह से मैं क्या करूँगा, ऐसे एक एम्प्टी क्रिएट करूँगा बीच में, जो हमने मैं जो मैंने आपको बेसिकली पहले तरीका बताया था कि आप फिर ऑब्जेक्ट जो है मिरर ऑब्जेक्ट उसको एम्प्टी कर दें ताकि फिर um, इस तरह का आपका शेप बन जाए। अब ये जो है जनरल आपको आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह बनाना है। इसी को आप ज़रा फिर सब डिवीजन इस पर लगा दें, सब सर्फेस मॉडिफायर लगा दें। अब करना आपने ये कि सबसे पहले लगाना है, ठीक है। इनफैक्ट नहीं, इससे फ़ायदा नहीं होगा। आपने करना ये है कि आपने पहले um, एक सेकंड, आप इसको ज़रा हटाएं सब डिवीज़न को, ठीक है, और आप जाके इन्हें ना ज़रा जोड़ दें आपस में, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं अलग हो सकते हैं ना, आप फुल एक बार जोड़ेंगे तो फिर आगे भी चले जाएंगे। तो आप इसकी क्लिपिंग ऑन करें, अब आप देख सकते हैं प्रॉपरली लाइक जुड़ गए हैं। अब ये इंशाल्लाह हटेंगे नहीं। अब एक चीज़ आपने करनी है, एक चीज़ प्रॉब्लम आप नोटिस करेंगे <clears throat> कि अगर मैं बीच में जाऊँ ना, यहाँ पे बीच में एक एक्स्ट्रा फेस आ गया इनके बीच में, जिसको हम पकड़ के अगर डिलीट कर देते हैं तो वो ज़्यादा फिर सही हो जाएगा हमारे लिए, बिकॉज हम ऑब्वियसली हम चाहते नहीं कि बीच में अंदर से एक फजूल में फेस हो, वो सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर में फिर मसले करता है। अगर अब हम इस पर ऐड करते हैं तो आप देख सकते हैं आराम से बन गया, ठीक है। अब इसमें ऑब्वियसली मसले काफ़ी हैं, बिकॉज एक तो करूँगा मैं क्या कि मैं एज मोड में जाके और इन एजेस को सिलेक्ट करके शिफ्ट दबा के इन सबको सिलेक्ट करूँगा, इट्स नॉट दैट, इसको सिलेक्ट करूँगा, फिर इसको सिलेक्ट करूँगा और इन सबको जो है हम इनको सिलेक्ट कर लेते हैं सबको। उप्स, जी दबा के मैं ज़रा पीछे ले जाऊँगा थोड़ा सा, ठीक है। प्लस में मैं यहाँ पे लूप कट्स ऐड करूँगा। और अब आप क्या करेंगे कि अब आप कर ये सकते हैं कि आप पॉइंट पॉइंट में जाएँ, ठीक है, इन दो पॉइंट्स को सिलेक्ट करें। अब आप इसमें यूज़ कर सकते हैं प्रोपोर्शनल एडिटिंग। अगर प्रोपोर्शनल एडिटिंग में मैं जाऊँ और इसे मैं ज़रा ऊपर मूव करूँ ना, जी और ज़ी, तो आप देख सकते हैं ये ग्रेजुअली सारे भी साथ साथ इसके मूव हो रहे हैं, ठीक है, इस तरह से हल्का सा ऐसे। फिर आप ये जो है नीचे वाले से <clears throat> आप नीचे वाले हिस्से जो फेसेस हैं उनको सिलेक्ट करके आप फिर जी जी नीचे ले आएँ, और लेकिन इसमें आप प्रोपोर्शनल एडिटिंग आपको बंद करनी पड़ेगी। ऐसे ला के आप कर सकते हैं, प्लस में इसे रोटेट भी आप कर लें ताकि सीधा हो जाए। इसी तरह से आप बेसिकली आपको मेन आइडिया मिल गया ना कि आपने किस तरह बनाना है। ऑब्वियसली आप इस पर ज़्यादा टाइम लगाएंगे, um, <clears throat> इस पर थोड़ा टाइम आप स्पेंड करेंगे तो आपके लिए इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होना चाहिए ऑब्वियसली, um, लेकिन जनरली आपको आइडिया मिल गया कि आपने किस तरह बनाना है। तो इसमें मैं रिकमेंड करूँगा कि बिल्कुल एग्जैक्टली वैसी ना बनाएं, ऐसी चेयर ना बनाएं। आप इंटरनेट पे जाके सर्च कर सकते हैं चेयर चेयर रेफरेंस, ठीक है, तो आपको रेफरेंस मिल जाएगी। अगर आप रेफरेंस ऑब्वियसली यूज़ करेंगे कोई, अगर आप रेफरेंस के ऊपर रख के आप मॉडलिंग करते हैं, ठीक है, आपको फॉर एग्जांपल अगर इस तरह की कोई पिक्चर मिल जाती है जिसके ऊपर आप रख के मॉडलिंग करते हैं तो वो ऑब्वियसली ज़्यादा क्लीन होगी आपके लिए, ज़्यादा वो होगी, um, क्या कहते हैं उसे, थोड़ी आसान हो जाएगी आपके लिए मॉडलिंग उसकी। तो ये मैं रिकमेंड करूँगा। बाकी उसके अलावा बस ये है कि आप ये बना सकते हैं थ्री डी चेयर। उसके अलावा आप क्या बना सकते हैं, खैर बनाने को तो आप ये गन भी बना सकते हैं अगर आप ज़्यादा मेहनत करें तो, बिकॉज़ बात यह है कि बस इसमें सब डिवीजन सर्फेस मॉडिफायर है ना, ये मैंने सिलेंडर लिया है, बीच में से मैंने एजेस को अंदर पुल किया है, ठीक है। बस एज सच कोई मॉडलिंग का है नहीं, बस आप जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे वैसे वैसे आप इंशाल्लाह सीखते जाएंगे। आप और उसके अलावा क्या बना सकते हैं, वॉच भी आप आराम से बना सकते हैं, बिकॉज़ ये सिलेंडर लिया मैंने, ठीक है, उसको एजेस से एक्सट्रूड किया, लूप कट्स लगाया ताकि कट थोड़ा शार्प हो जाए। प्लस में यहाँ से बस ये लेदर मटीरियल मैंने पॉलीगॉन से उठाया, पॉलीगॉन आई डोंट थिंक हमने कवर किया अभी तक, अगर कर लिया होगा तो आप कर लेंगे, अदरवाइज़ हम फ्यूचर वीक्स में कर लेंगे कवर पॉलीगॉन भी, उससे आप टेक्सचर्स वगैरह इंपोर्ट कर सकते हैं। प्लस मैंने टेक्स्ट को यूज़ करके अपना नाम लिखा है यहाँ पे, और ये हैंड्स वगैरह मैंने सिंपली क्या किया, सिलेंडर लिया जिसकी एक फेस को सिलेक्ट करके मैंने उसको एक्सट्रूड कर दिया। तो अगर कोई प्रॉब्लम हो आपको तो आप फिर um, जो है मुझे रीच आउट करें, मैं आपको हेल्प कर दूँगा, कोई मसला नहीं है। प्लस में थ्री डी बर्ड तो आई बिलीव हमने सीखा है इसी हफ्ते में, हाँ इसी हफ्ते में हम सीखेंगे। तो बस हाँ दैट्स बेसिकली इट। और इंशाल्लाह आपको प्रोजेक्ट में कोई मसला नहीं होगा। अगर ये मसला होता है तो आप you can you can feel free to text me और आप मैं आपकी मैं हेल्प कर दूँगा, ठीक है। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम everybody, my name is Abdul Nafay और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ तक जो है कोर्स वो देख लिया यूट्यूब पे। Um, अब सीन ये है कि ये जो कोर्स बाकी जो है ये अवेलेबल है Udemy पे। Udemy पे आप अगर जाएंगे um, और आप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है um, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, उस पर अगर आप जाएंगे तो आपको कोर्स वो मिल जाएगा। Um, इसकी फुल प्राइस जो है फोर्टी डॉलर्स है, लेकिन अभी ये डिस्काउंट पे लगा हुआ है थर्टीन डॉलर्स। तो hopefully by the time you are watching this फिर भी डिस्काउंट होगा। Um, आप जाके चेक कर लें, uh, तो यहाँ से आप कोर्स जो है परचेज़ कर सकते हैं। अभी बाकी आपने जो वीडियोज़ देखी हैं अभी तक um, वो आपने देखी हैं वीक फोर तक, ठीक है। Cursive text project I think ये आखिरी था हमारा। Actually I think week three तक देखी है आपने, हाँ वीक थ्री तक देखी है। तो बेसिकली नेक्स्ट जो वीक है ना, वीक फोर से स्टार्ट होगा, उसमें पहले हम चेस का प्रोजेक्ट करेंगे, हम कर्सिव टेक्स्ट बनाएंगे जो थ्री डी कर्सिव टेक्स्ट होता है। um, उसके बाद हम वीक फाइव पे जाएंगे जिसमें रियलिस्टिक लाइट बल्ब का प्रोजेक्ट है, आर्किटेक्चर विजुअलाइजेशन सीखेंगे हम, um, और फिर हम कार्स वाली कार्स के कुछ रेंडर्स वगैरह बनाएंगे, और um, फिर एनिमेशन हम स्टार्ट करेंगे। एनिमेशन वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग काम है, um, आप, आपको बहुत उम्मीद है आपको बहुत मज़ा आएगा, उसमें आप काफ़ी कुछ सीखेंगे भी। मर्सिडीज़ के हम एनिमेशन एक बनाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम ये इंट्रोडक्शन टू पाथ्स और बेसिकली एक और मर्सिडीज़ की एनिमेशन जो हाईवे एनिमेशन थी, आई थिंक आपने इंट्रो इंट्रोडक्शन वीडियो में देखी होगी वो, um, वो हम करेंगे। फिर रिजिड बॉडी सिमुलेशंस वगैरह थोड़ी बहुत करेंगे। उसके बाद हम करेंगे soft body simulations, cloth simulations, और फाइनली हम वी एफ एक्स वगैरह करके और प्रोडक्ट विजुअलाइजेशन हम सीखेंगे, और फिर uh, हमारा जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी काफ़ी ज़्यादा कोर्स मटेरियल जो है वो रहता है। um, अभी आप ये मत समझिएगा कि कोर्स जो है ख़त्म हो गया और आपके पास काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी जो है वो सीखने की बाकी है, राइट। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं सीखने में तो आप डेफिनेटली मेरा Udemy पे ये कोर्स चेकआउट करें, and I hope you like this course. अगर आप अगर आपको और कोर्सेज चाहिए, अगर आप फर्दर ब्लेंडर को um, या अनरियल इंजन फाइव को सीखना चाहते हैं तो फिर आप कंटिन्यू कर सकते हैं ये भी। और प्लस में अनरियल इंजन अनरियल इंजन फाइव का भी मेरा एक कोर्स है, वो भी मेरा um, इस पर what do you call it, Udemy पे मेरा अवेलेबल है कोर्स, वो भी, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.